चलो आज आजो फटाफट नेक्स टॉपिक क्यों पर चलते हैं, Residential Status. Jiaan, Residential Status, एक ऐसा टॉपिक जो अगेन आप हात नहीं लगाएंँगे, हात लगाएंगे भी तो कितना, सिर्फ और इन्डिविजूल उसका Residential Status कैसे निकलता है, लेकिन मेरा objective आपके section 5 से लेके section 9 तक के और मजबूत करने का है क्योंकि मुझे strong believe है कि इस बार इसके उपर question आ सकता है so residential status शुरुबात करते हैं फिर से एक छोटे से motivation से at the end only success matter जिसका मतलब क्या है मतलब बहुत simple है साब आप कितनी भी महमत कर लो अगर आप successful नहीं है तो आपके आसपास के लोग आपको हमेशा यह बात करेंगे कि boss यह तो सिफ लग था जिसके कारण तुम पास हो गया और याद रखना मेरे भाई अपने को यह चीज़ हटाना है कि मैं लग से नहीं अपनी मेहनत से आगे बढ़ा हूं हम सब को यह चीज़ करके दिखाना बहुत जरूरी है आपका दस बार मन होगा कि नहीं यार बहुत हो गया सुबेर से 5-6 गंटे का मैराथान देख लिया अब बस खतम हो गया अब मुझे उठना ही है यह मैं थोड़ा सा चाहित ही क्या आता हूं मेरे भाई एक बात याद रखना यह डिग्री तरह सा कटाल करते है यह यह जागे नहीं हो सकता तो आप लोगों को भी मे derived को ही जबरदस तरीके से महनत करनी है तोपिक है क्टमच्ट करते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं कुछ बहुत चोटे बेसिक्स की और आप देख सकते हैं मैं पूरे marathon के अंदर में जहां जहां जो जो point आ रहा है फटा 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 आपको बोले जा रहा हूं objective बड़ा clear है मैं चाहता हूं marathon ही क्यों ना हो पर वो बहुत ज़्यादा detail में हो आप एक confidence के साथ अपने आपको भी बोल सके कि हा मेरा सब कुछ हो गया और अपने दोस्त को भी बोल सके कि भाई तु बस यह देख ले तरह सारा काम खतम हो जाएगा और बस हमें वही चीज़ ensure करनी है let us start residential status के अगर हम बात करें residential और citizenship एक है क्या answer is no residential status आप क्यों निकालते हैं क्या हर साल निकालते हैं answer is yes residential status निकाला क्यों जाता है इससे आपकी total income determine की जाती है section 5 को ध्यान में रखते हुए तो assessi resident है या नहीं है इसके उपर depend करता है कि उसकी total income क्या होगी residential status हर साल निकालना जरूर हर assessi के लिए निकालना जरूर है एक head के लिए अगर आप resident है तो हर head के लिए आपको resident माना जाता है अच्छा जी सर आप मुझे बताइए यह proof कौन करता है individual और company के case में department को proof करना होता है कि वह resident है या नहीं है बाकी cases में assessi proof करता है वह resident है या नहीं है residential status section 5 से लेके 9 तक के है लेकिन इसको पढ़ने का सही तरीका क्या होगा मैं आपको बताऊं आप सबसे पहले 6 पे जाए 6 से 5 पे जाए 5 से 7 आट और 9 अगर आप इस sequence में पढ़ते हैं तो आपको residential status by heart learn हो सकता है residential status का महत्वा मैं आपको बताऊंगा जब आप international tax में होंगे CA final में international tax CA final के अं और non-resident taxation में एक topic आता है taxation of non-resident उस angle के लिए भी आज से अभी से intermediate में ही आपका ये point बहुत strong होना चाहिए अगर ये point आपका strong है तो CA final में आपको इसकी बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी दोनों paper में paper 60 as well as paper 7 के अंदर में तो strong बनाईएगा इस point को सबसे पहले कुछ points इसको आप highlight करके लखने हैंगे ज्यादा बेटर होगा पहला residential status is determined for each category of person separately right total income cannot be computed unless we know the residential status it is always determined in the previous year it is calculated for every year बस इतना काम आपका easy हो जाएगा a person can be resident in more than one country at a time एक के टाइम पे एक सजाधे जगा resident हो सकता है क्योंकि यह सिर्फ और सिर्फ एक ही criteria पे depend करता है कि आप कितने दिन एक particular city sorry country के अंदर है residential status में majorly section 6 के अंदर के चार पार्ट 61626364 61626364 61 is for individual एक आदमी individual होता है 6162 दो लोग मिलके घर बनाते हैं H.U.F. Hindu undivided family company तीन प्रकार की होती है 6.3 private public OPC company तीन प्रकार की होती है और बाके सब को चारो दिशाओं में fake दो 6.4 यह था section याद करने का बहुत easy तरीका 6.1 एक आदमी individual होता है 6.2 दो लोग मिलके घर बनाते है 6.3 company तीन प्रकार की होती है 6.4 अदर चारो दिशाओं में fake दो शुरुबात करते हैं सबसे पहले 6.1 से residential status of individual important की category में इसे सबसे उपर रखा जाता है क्योंकि इसमें से सबसे ज़्यादा question आते हैं आपको परसन के नाइदर भी resident और non-resident एक व्यक्ति को आप या तो resident या non-resident के अंदर में classify करोगे अगर उसे resident बना है तो उसको 6.1 की कोई भी दोनों में से दीवी एक condition को satisfy करना होगा 6.1 की दोनों में से दीवी कोई भी एक condition को satisfy करना होगा 6.1 की क्या condition है he stays in India for 182 days or more in previous year अगर कोई व्यक्ति at least 182 days भी इंडिया में रह जाता है in the previous year तो हम उसे resident मान लेंगे at least 182 days or more in previous year यहां पर जो वर्ड है इंडिया इसका definition में आपको basic chapter में बताऊंगा राइट हाला कि कोई बहुत बड़ा नहीं है कस्तम के अंदर में वो important है जो आपको विशाल सर भी बहुत अच्छे से clear कर देंगे if you see if he stays in India for 182 days or more in previous year he will be treated as resident अगर यह condition आप नहीं भी satisfy करते है तो दूसरा condition आपको दिया है you stays in India for at least 60 days in previous year and 365 days in 4 previous preceding year अगर आप 182 days नहीं भी है at least 60 days in previous year and 365 days in 4 previous preceding year है तो भी आपको resident माना जाएगा कुछ चीज़े जो आपको ध्यान में रखनी है पहला यह 182 days क्या continuous होना ज़रूरी है answer is no क्या एकी city में रहना ज़रूरी है answer is no क्या एकी country में रहना ज़रूरी है answer is no अगर आप 182 days इंडिया में है किसी भी प्रकार से तो आप resident माने जाएगे दो बाते और एक the day he comes in India and the day he leaves India both are counted मतलब जिस दिन वो इंडिया में आया और जिस दिन वो इंडिया से जा रहा है दोनों दिन को calculation purpose के लिए count किया जाता है अगर hours का calculation है जो hours basis पर decide होता तो फिर calculation जो किया जाएगा वो hourly किया जाएगा sir day को क्या मानेंगे हम लोग what is a day क्या morning से लेके evening तक का shift day होता है answer is no 24 hour has to be treated as one day so अगर calculation hourly basis पर होता है तो 24 hour has to be treated as one day so person के नाइधर भी resident और non resident resident है तो दो या दुनों में से एक condition he stays in India for 182 days or more in previous year or 60 days in previous year and 365 days in 4 previous preceding year अगर इन दोनों में से एक भी condition satisfy हो गई he is resident अगर एक भी condition satisfy ने होई he is simply non resident sir ये जो 365 days है क्या ये continuous for previous preceding year होना चाहिए answer is yes ये जो 365 है ये continuous for previous preceding year होना चाहिए इस बात का ध्यान आपको रखना होगा अच्छा जी sir अगर resident है तो individual का एक further classification होता है into ROR और RNOR so सिर्फ resident होने से काम नहीं चलता मम्मी को बो कॉम प्लाइन पिलाए इसे या तो ROR classify करे या RNOR classify करे यह एक point आपको याद रखना होगा ये question हमेशा थेरी question होता है तो आपको जब भी ये question आए आपको 6-1 भी पूरा लिखना है 6-6 भी पूरा लिखना है और फिर conclusion देना है he is resident or not 6-6 अगर assessi को ROR बनना है अगर assessi को ROR बनना है तो section 6-6 की 2-9 condition को satisfy करना होगा section 6-6 की 2-9 condition को satisfy करना होगा 6-6 क्या condition देता है condition number 1 he is resident for 2 out of 10 previous preceding year 10 में से कोई भी 2 साल इसने इंडिया में resident होना चीए 10 में से कोई भी 2 साल अब यहाँ पे continuous 2 साल होने की जरुरत नहीं है 10 में से कोई भी 2 साल अगर वो resident हो जाता है तो he will be ROR provided the other condition is also satisfied now what is the other condition so 2 out of 10 if he is resident plus he stays in India for 730 days in 7 previous preceding year अगर 7 previous preceding years के अंदर में 730 days at least वो इंडिया में रह जाता है he will be treated as ROR so resident बनने के बाद उसा further classification होगा into ROR, RNOR, ROR के लिए किती condition दो 2 out of 10 वो कहा होना चीए इंडिया में resident होना चीए and 730 days in 7 previous preceding year वो इंडिया में होना चीए अगर यह दोनों condition satisfy होती है तो we will call him as resident and ordinarily resident अगर यह condition satisfy नहीं होती तो हम उसे कहेंगे resident but not ordinarily resident आईए provision पड़ते हैं चार्ट की खुबसूरती से आप मुझे thank you बोलेंगे और इसे share भी करेंगे resident as well as non-resident non-resident कब if they fail to satisfy any condition of 6-1 resident अगर बनना है दोनों में से कोई भी एक condition को satisfy करना होगा क्योंकि बीच में क्या लिखा है और लिखा है if stays in India for 182 days or more in previous year और 60 days in previous year and 365 days in 4 previous preceding year तुरन नीचे आईए कुछ notes को हमें highlight करना होगा the day he leaves and the day he comes to India both are counted जिस दिन जा रहे हो जिस दिन आ रहे हो वो भी count किया जाएगा 24 गंटे को हम एक दे मानते हैं अच्छ जी क्या वो एक ही place होना जरूरी है answer is no it should not be at a same place continuous day is not important एक ही जगह पे 182 days रहना important नहीं है यह सभी के उपर institute question पोच चुका है और इसी के लिए हम इसको यहाँ पे ला करके एक साथ note बना दिये यह सारे notes बिल्कुल अलग अलग कहीं RTP के अंदर एक question था कहीं module के अंदर एक question था कहीं practice panel के अंदर एक question था वो ला करके एक जगह compile कर दिया साथ next अगर वो resident है तो वो further classify होता है into ROR and RNOR ROR बनना है तो उसको 66 की condition को satisfy करना होगा कौंची condition को satisfy करना होगा बोलो 66 की condition को satisfy करना होगा क्या दिया है condition में he is resident for 2 out of 10 previous preceding year and लिखा है यहाँ पे यहने दोनों condition satisfy करने होगी and he stays in India for 730 days in 7 previous preceding year अगर यह condition वो satisfy कर देता है तो वो RNOR हो जाएगा and if he fails to satisfy 66 he will be RNOR ROR, RNOR या NR इससे क्या फरक पड़ता है taxability में पता चलेगा section 5 as of now पहले सिफ यह सीख लो अच्छा जी तीन लोग ऐसे हैं तीन लोग ऐसे हैं जिनके लिए resident का मतलब सिर्फ 182 days होगा और उनके लिए यह 60 days वाला criteria applicable नहीं है जिसका meaning if they are in India for 182 days resident otherwise straight away non-resident 60 days वाला criteria है ही नहीं कौन है यह तीन लोग आईए बताता हूं फोर बिलो थ्री resident person means resident means only 182 days पहला person leaving India for employment अगर कोई व्यक्ती employment के लिए out of India जा रहा है 182 days इंडिया में है resident otherwise straight away non-resident second ship crew members अगर वो ship crew members है इंडिया छोड़ करके जा रहा है 182 days इंडिया में है resident otherwise non-resident ship crew member की अगर मैं बात करूं तो ship crew member के number of days को कैसे count किया जाता है इस बारे में एक point भी था और यह था notification जो 2015 में आया with retrospective effect 2015 में आया था point क्या हो रहा था समझ लीजे rule क्या आया समझ जाएगा problem यह हो रही थी practically problem यह हो रही थी कि जब कोई person है और यह foreign ship के लिए निकला जैसे कि मैं आपको एक छोटा से example दे रहा हूं मान लीजे कोई Mumbai port से चड़ा और यह ship जो थी Mumbai port से Goa port पे गया या चिन्नाई port पे गया तब यह इंडिया में ही था और यह जो असेसी था जैसी यह foreign ship के ऊपर चड़ता था यह page sign कर देता था I am going in an international ship बरे बरे तो उसके हिसाब से तो वह international ship पे चालू हो गया तो मुमेंट ही Mumbai port लीव करता है पर income tax department बूला आप यहां पे बता रहे हो कि आप क्या कर रहे हो Mumbai port को छोड़ चुके हो पर Goa में भी आप इंडिया में ही हो चिन्नाई में भी आप इंडिया में हो तो मैं आपको यहां पे इंटरनाशनल कैसे मान लू मैं a day count नहीं करूंगा इस चीज को हटाने के लिए क्य यह certified किया जाता है कि यह foreign ship के लिए निकल चुका है और अब उसे इंटरनाशनल ship के लिए ही मान लिया जाता है यह जो Goa और Chennai वाला पारट है इसको count नहीं किया जाता तो जब आप ship crew member के लिए number of days count करते रहेंगे उतना period जो CDC में लिखा है जिस दिन CDC एंटर हुआ उस दिन का और जिस दिन गया उस दिन का बोथ inclusive जितना period CDC continuous discharge certificate में लिखा है उतना period हम मान लेते हैं कि वो इंडिया में है ही नहीं उतना period हम मान लेते हैं कि वो इंडिया में है ही नहीं चेक किज़ेगा 6th point जो काम का भी है इसके उपर एक बार एक question आ चुका है for a ship crew member days determined mentioned in continuous discharge certificate shall be excluded while counting the residential status तो ship crew member के case में क्या क्या जाएगा 365 days और 366 residential status में याद रखना इस सल जो भी July 20 and November 20 का exam दे रहे होंगे प्रभू days are 366 not 365 क्योंकि leap year है 2020 so जब भी आप देखोगे days 366 लिखना 365 मत लिखना point to be noted sir so 366 days लेंगे 366 days में से let's say उसके continuous discharge certificate में जो period लिखा है वो period माइनस कर देंगे अगर balance 182 days से उपर है resident otherwise non resident straight point so 3 लोगों के लिए हम 182 days ही देखते है 60 days का criteria नहीं देखते है पहला person living India for employment दूसरा ship crew member तीसरा person of Indian origin now what is person of Indian origin person of Indian origin का मतलब इधर ही और parents और grand parents are in undivided are born in undivided India so अगर assessi या उसके parents या grand parents कहां born होते हैं undivided इंडिया में born होते हैं तो हम उसे person of Indian origin कह देते हैं residential status of individual focus आपको कहां करना है 6.1 और 6.6 के provision continuously याद रखना है कि यह बहुत जगा काम आने वाली है फिर आते हैं दूसरे पार्ट पर residential status of HOF section बात करेंगे तो section 6.2 residential status of HOF में वही पुरानी definition है if control and management wholly situated in India it will be treated as resident if control and management wholly situated outside India it will be treated as non-resident so control and management कहां situated है India में situated है now what is control and management decision making power HOF के अगर सारे decision wholly या partly भी इंडिया में होते हैं सबसे ज्यादा पूछी जाती है only individual and HOF could be ROR and RNOR true only individual and HOF could be ROR RNOR rest all other person are either classified as resident or classified as non-resident very clear so क्या HOF को ROR कम मानेंगे अगर करता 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 हूए HOF six-six satisfy कर लेता है То whole HOF ROR otherwise whole HOF RNOR मान ले आ जाएगा check it out If control and management wholly or partly is situated in India resident otherwise non-resident करता satisfy six-six याद होगा six-six के criteria क्या थे six-six के criteria क्या थे he should be resident in two out of ten previous preceding year and stays in India for 730 days and 7 previous preceding year. So, if karta satisfy 66 whole HOF ROR otherwise whole HOF R-N-O-R. Only individual and HOF could be ROR R-N-O-R rest all other person can either be resident or non-resident. इसको बिल्कुल highlight टर के रखेगा. बहुत जबरतस MCQ आपको देखने को ज़रूर मिलेगा. थर्ड पार्ट पर आते हैं residential status of other SSE. Other SSE का residential status. अगर इसमें से करता वाला पार्ट हटा दिया जाए तो as it is पूरा cut copy paste कर दीजए section 6-4 में residential status बन जाएगा others के लिए. सर अधर मतलब कौन? अधर मतलब firm, AOP, BOI, AJP सभी के लिए ये rule होता है. If control and management, if control and management wholly or partly situated in India, resident otherwise non-resident. So let's say partnership firm है. इसके part of the decisions भी अगर इंडिया में होते हैं, क्या माना जाएगा? Perfect, resident मान लिया जाएगा. So 6-4 को चेक कीजिएगा. If control and management wholly or partly situated in India, resident otherwise non-resident. आपको बता दू, inter-level पर जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, वो या तो individual का है, या तो HUF का है. इसके अलावा पूछा नहीं जाता. आप देख रहूंगे, हमने एक चीज मिस करी है. वो क्या? Residential status of company. पटाक से आजाएए. Residential status of company. और इस बारे में एक clarification भी देना है, मैं वो भी आपको बता दा हूँ. Residential status of company, section 6.3 में लेखा है. If the company is an Indian company, Indian company, Indian company. Now, अगर company Indian company है, तो यह always resident माना जाएगा. 100% ही profit export से क्यों ना आ रहा हो? So, अगर company Indian company है, it is always resident. Foreign company, POEM India में है या POEM India में नहीं है, इस पर depend करता है. What is POEM? POEM stands for Place of Effective Management. POEM India में है, the foreign company will be treated as resident. POEM outside India है, foreign company will be treated as non-resident. याद रखना. अच्छा जी, सर. सर, एक और बात उठती है. यह POEM का guideline, POEM कैसे है, कैसे पता किया जाएगा? अभी का आपका काम का है ही नहीं. यह आपको CA final में cover है, और इसके लिए Institute ने separately notification भी निकाला है. और कहा है, POEM वाली जो guideline होगी, यह आपको CA final में सिखाई जाए, ना कि inter-level पे सिखाई जाए. तो at least इस बात के लिए thank you जरूर बोलना इंस्टिटूट को, क्योंकि उनने बहुत simply कह दिया, कि बॉस POEM का guideline किदर पढ़नेगा है, इसे POEM का guideline पढ़नेगा है CA final में. कौन सा topic है CA final में? दो जगह यह आता है, एक आता है residential status, international tax में भी, और taxation of companies एक topic है CA final में. अब वहाँ पर हम लोग इसको जरूर पढ़ेंगे. तो Indian company always resident, foreign company POEM in India resident, otherwise non-resident, game over. यहाँ तक section 6 ने हमें सिखाया, कब आप ROR, RNOR, NR resident, non-resident हो गए. यहाँ से अब जाईए section 5 के उपर, section 5 हमें सिखाता है कि इनकी income कैसे compute की जाए, इनकी total income को कैसे compute किया जाए, right? सबसे पहले सीधा इस चार्ट पाईएगा. अगर आप individual और H.O.F. को देखेंगे, अगर आप individual और H.O.F. को देखेंगे, तो these individual and H.O.F. could be either ROR, RNOR और NR, इनको छोड़के हर other person या तो होगा resident या तो होगा non-resident. ये अभी तक क्या हम लोगों ने पढ़ा है section 6 के अंदर में. अब एक एक चीज़ को देखते हैं. ये लोग कौन-कौन सी income कमा सकते हैं? This could be Indian income और foreign income. अब आप ये पूछेंगे, Indian income कौन सी होती है? अब क्या पूछोगे आप? Indian income कौन सी होती है? तो इसके लिए आपको उपर जाना होगा और यहां हमने लिखे रखा है Indian income का criteria क्या है? अगर Indian income है तो इसके चार criteria है. ये point ज़रा ध्यान से आराम से पढ़ना है. Indian income के चार criteria है. Received in India, deemed to be received in India, accrued in India, deemed to be accrued in India. आहाहा, बोलो मेरे साथ जोर चे एक बर. Received in India, deemed to be received in India, accrued in India, deemed to be accrued in India. वापस से बोलो एक बार, Received in India, deemed to be received in India, accrued in India, deemed to be accrued in India. पहला, Received in India. दो लोगों के बीच में transaction हुआ. Institute ने दो, नहीं, तीन attempt पहले ये question पूछा था. दो non-resident और उनके बीच में transaction होता है, पर पैसा इंडिया में मिलता है. Is it taxable in India? answer is yes. अगर पैसा इंडिया में मिल रहा है, transaction किसके बीच में हो रहा है है, totally irrelevant हो जाएगा, क्योंकि received in India is an Indian income. And if it is an Indian income, if it is an Indian income, it is taxable to all, whether you are ROR, whether you are RNOR, और whether you are RNOR, और अगर अगर Indian income है, ROR को भी taxable, RNOR को भी taxable, NR को भी taxable, doesn't matter, ये हर एक को taxable हो जाएगा. So Indian income taxable to all, पहला, received in India, दूसरा, deemed to be received in India, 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 आदा ये section आप वैसी पड़ चुके है, deemed to be received in India, section 7 के अंदर में लिखा है, आईए मैं आपको लेकर के जाता हो, section 7, बिल्कुल बाजु वाले पीच पे लिखा है, deemed to be received in India, यहाँ देखीगा, राइट, चार्च इसे deemed to be received in India मानी जाएगी, चार्च इसे deemed to be received in India मानी जाएगी, कौन कौन सी, पहला, contribution made by employer to RPF beyond 12% of salary, ओहो, याद होगा, तो इसलिए मैंने आपको salary पहले revise करवा दिया, 12% तक के RPF का employer contribution होता है, वो क्या होता है, एक्जम्ट होता है, और 12% के उपर जो होता है, इस beyond 12%, बले ये employee, non-resident employee क्यों ना हो, but the amount will be taxable in India, second, interest credited to provident fund beyond 9.5%, ये भी point आपने RPF में ही पढ़ा है मिर साथ, क्या है, 9.5% तक RPF का जो interest होता है, ये exempt होता है, और 9.5% के उपर का जो interest होता है, ये interest taxable होता है, it is deemed to be received in India, और India में tax किया जाता है, transfer from URPF to RPF, मैं आपको बताता हूँ, इसके फीचे की history, तो आपको एक मिनट में समझ भाया जाएगा, इसा क्यों था, आपको याद होगा URPF में, final amount जब भी मिलती है, तो ये taxable होती है, employer का contribution, salary में taxable, employee का own contribution, exempt, और interest जो था, interest जो था, ये क्या था, other sources में taxable, URPF में final amount taxable हो भी पैसा निकालना होता था, उन्हें पता था, URPF में क्या हो जाता था, taxable हो जाता था, तो वो अपने URPF को RPF में convert करवा देते थे, और पूरा का पूरा income, शुरवात से जो tax free चलते आ रहा है, end में भी tax free करवा दिया जाता था, URPF को RPF में convert करवा के, भारत सरकार को पत दुआ उसी साली से tax कर दिया जाएगा, मतलब tax planning रह गई धरी की धरी, amendment दुआ section 7 में, conversion of URPF to RPF will be treated as deemed to be received in India and therefore it is what, it is taxable and last contribution to pension fund, अगर pension fund में contribute किया है, employer ने employee की वियाफ पे, तो it will be deemed to be received in India and taxable in India, वापस आते हैं section 5 में, याद होगा, तो मैंने कहा था, 6 में जाओ, 6 से 5 में जाओ, 5 से 7 में जाओ, 7 में आप आगए, Indian income, अगर Indian income है, यहाँ पे थे हम, Indian income है तो taxable to all, हम ढूने निकले Indian income मतलब क्या होता है, Indian income के चार criteria, received in India, पढ़ लिया हमने, DM to be received in India, पढ़ लिया हमने, accrued in India, इस point पे focus करते ह है, accrued or arise in India, accrued or arise in India, accrued or arise क्या होती है, accrued or arise जिसका base India के अंदर में हो, let's see, आपने एक deposit रखा है, SBI India के अंदर में, और जब यह interest arise हुआ, आपने SBI को इंस्टक कर दिया, कि आपके foreign account में क्या कर दे, इसे transfer कर दे, no point, यह जो FD आपने रखी थी, यह इंडिया में रख है, यह accrued यह arise कहा हुआ है, इंडिया में हुआ है, subject matter कहा है, इंडिया में है, ऐसे cases में, property, अगर इंडिया में situated है, income deemed to accrued or arise in India मानी जाती है, तो वो income जो यहां से arise हुई है, इसे हम deemed to accrued or arise in India कहते हैं, another example, मान लीजे, let's say foreign company, Singapore foreign company ने क्या किया, इंडिया में technical services दी, with related to let's say metropolitical software, let's say, और इसके लिए उन्होंने एक fees charge करी, यह fees उन्हें foreign currency में दी गई, still accrued or arise कहा हुई, इंडिया में हुई, services कहां render हुई, इंडिया में render हुई, income will be taxable in India, so accrued or arise अकर इंडिया में होता है, तो taxability भी कहां माने जाता है, इंडिया में माने जाता है, since it is an Indian income taxable to all, whether you are ROR, RNOR या NR, fourth point पर आते हैं, deemed to accru or arise in India, यह लिखावा है section 9 के अंदर में, deemed to accru or arise in India और यही है सबसे बड़ा point जिसको आज हमें detail में discussion करना आप होगा, और मैं बिल्कुल जानता हूँ, तुम इतने नलायक लोगों, इसमें सब कुछ भी नहीं पता होगा, कई लोग इसको बहुत जबरदस तरीकी से पढ़ना है, जिस सिक्वेंस में पढ़ना है, अगर लेक्टर स्पीड में देखेंगे, तो इसको totally slow कर लो, और इधर देखना, Sir, accrued in India section 9, कुछ income को मान लिया जाएगा, कि ये इंडिया में ही accru हुई है, accru in India हुई मतलब Indian income, Indian income is taxable to all, whether you are ROR, RNOR, NR, परकने पढ़ता, Indian income is taxable to all, let us start, सबसे बहले, dividend from an Indian company, so let us start, मान लिजे, एक non-resident है, non-resident ने Indian company में invest किया, Indian company से आने वाला dividend, भले ये dividend उसको foreign में ही क्यों ना मिल रहा हो, always deemed to accru or arise in India, ये विशया अलग है कि as of now dividend income 10,00,000 रुपए तक के exampt है, पर ये income deemed to accru or arise in India मानी जाएगी, second, income from royalty, जैसे लेके जाना हूँ चुपचप ऐसी चलना, income from royalty, right, royalty income, मान लिजे, एक non-resident है, non-resident ने एक book लिखी और Indian publisher क्या कर रहा है, इसे publish करने वाला है, Indian publisher में क्या पे किया, royalty पे किया उस non-resident को, now that royalty is accrued in India, arise from India, and therefore that royalty income will be taxable in India, irrespective of territorial nexus, वो पैसा कहा मिल रहा है से कोई लेंद नहीं है, royalty अगर accru or arise in India से हुया, pay India से हुरिया, that income will be deemed to accru or arise in India and taxable in India, Next, income from technical services, मान लीजे कोई technical services support system देता है, जैसे इंडिया के अंदर में metro चल रही है, Metro की support services हमार को आई जपान से, जपान अगर हमें metro services दे रहा है और इसके लिए एक amount charge करें कोई Japanese company, यह जो technical fees जो हम उसको pay कर रहे है, it is deemed to accru or arise in India, and therefore it is taxable in India, as per section 9. Income from property in India, कई लोग इंडिया से बाहर चले गए, COVID-19 के पहले की situation समझे, कई लोग अपनी earning करने के लिए इंडिया से बाहर चले गए, यहां इनकी property थी, यहां property को क्या कर दिया, किराय पे दे दिया उन्होंने, यह इस property को sale कर दिया, अब rent जो आ रहा है, यह जो sale value आ रही है, capital asset situated in India से आ रही है, that's why this income will be chargeable to tax in India, यह आया था because of the Vodafone case, what देख लीचेगा, income from transfer of any capital asset situated in India, माल लीचे कोई capital asset है, जो India के अंदर में situated है, यह अगर sale होता है, it will be taxable in India, जैसा कि आप property ले सकते है, property के अलावा कई capital asset है, वो भी आप इसके अंदर में consider कर सकते है, so let's say non-resident ने reliance के कुछ shares लिये थे, is share a capital asset, yes, reliance के कुछ shares लिये थे, और यह share वो दूसरे non-resident को sell कर देता है, outside India, will that income be taxable in India, answer is yes, it will be taxable in India, because of this law, section 9, income from any capital asset situated in India, point number 10 याद कीजेगा, यह आप कहां पढ़ चुके है, यह आप मेरे साथ पढ़ चुके है, section 56 to 10 में, अब अगर एक resident, non-resident को outside India gift करता है, एक resident, non-resident को outside India को यह capital asset gift करता है, income will dim to accrue or arise in India, and will be taxable in India, interest from specified person, समझते हैं, मान लीजे, आज होता कहा है, maximum of the companies ने out of India से loan लेग रखाए, because loan के rate जो होते है, rate of interest जो होते हैं, बहुत सस्ते मिलते हैं, अब Indian company क्या कर रही है, उन्हें interest पे कर रही है, वो लोग जो interest earn कर रहे हैं, वो India से earn कर रहे हैं, income dim to accrue or arise in India, and therefore taxable in India, salary earned in India, जर्द समझे, मान लीजे कोई non-resident है, इंडिया में work कर रहा है, इंडिया में work कर रहा है, now he earns the salary in India, if the salary is earned in India, taxable in India, next, ये है उपर वाले का exception, इसके लिए आपको दो point को twisting समझनी होगे, मैं सबसे बहुता हूँ salary में, salary का point था, salary वहाँ अक्रू होती है, जहाँ place of service हो, मतलब अगर आपका place of service जहाँ पे है, वहाँ पे आपका salary अक्रू हुई है, ये माना जाता है, Indian government कई बार अपने embassies में लोगों को बेचती है, let's say Rockaic agent Tiger, suppose, Tiger जाता है पाकिस्तान के अंदर में, work करता है पाकिस्तान फिल्ड के अंदर में, और वहाँ पे अपनी services देता है, उसकी salary कहाँ करू होगी place of service that is पाकिस्तान, taxable इंडिया में होना चीए था क्या, नहीं, पर यहाँ पे एक exception लाए गया, भारत सरकार द्वारा section 9 के अंदर में, कहा गया, अगर Indian government द्वारा salary दी जारी है, यह भले आउटसाइड इंडिया दी जारी है, it will always deem to occur or arise in India and taxable in India. So salary from government, यह सिर्फ government के लिए provision है, private companies के लिए नहीं, salary from government to Indian citizen for services rendered outside India, will be taxable in India. So यह जो foreign embassies के लोग होते हैं, या फिर ऐसे agents होते हैं इंडिया के, इनको जब आउटसाइड इंडिया रखा जाता है, जो salary यह लोग earn कर रहे हैं, it will be taxable in India. Otherwise, जो salary इंडिया में earn हुई है, या occur or arise हुई है, वही सिर्फ क्या होती है, इंडिया में taxable होती है. अब आ रहा हूं में सबसे last और सबसे जादा important point, जो मुझे लगता है, July 20 and November 20 में, confirm, confirm और confirm आएगा, त्याहां तर सुनना, income out of business connection, income out of business connection, प्यार से हम इसको short form में कर देते हैं, BC, worldwide, अब मैं आपको भले आप इंटर में हैं, और मुझे आपको CA final के international tax को थोड़ा सा पाट समझाना पड़ेगा, इस पाट को समझाने के लिए, internationally इसे कहा जाता है, PE, permanent establishment, internationally इसे कहा जाता है, permanent establishment, लेकिन इंडिया ने एक wide definition को अपनाया, उन्होंने permanent establishment के जगए इस वर्ड को लिखा business connection, which is much more wider than PE, yes or no, PE में क्या होता है, कि उस non-resident का, उस non-resident का इंडिया में या तो कोई office होना चीए, या branch होना चीए, या factory होना चीए, या veras होना चीए, तो ही हम उस non-resident की income को इंडिया में tax कर सकते हैं, लेकिन business connection ने इस barrier को तोड़ा, business connection एक ऐसा law लेकर के आए हम लोग, जिसके अंदर में, अगर उनका कोई physical office नहीं भी है इंडिया के अंदर में, but they earn the income in India, this will be taxable in India, ये एक ऐसा bold move था, जो अरुन जेटली साब ने लिया था, कई सालों से था कि ये लेना है, पर अरुन जेटली साब वो व्यक्ति थे, जिनने हमेशा bold move लिया, जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा, कि दो व्यक्तियों ने बहुत bold moves लिये, एक डॉक्टर मन मोहन सिंग ने, और दुसरे अरुन जेटली साब ने बयानक bold moves लिये, और इसको business connection की definition को लाके रख दिया, बोला कि अब ये definition फॉलो की जाएगी, completely इसने बहुत सारी foreign companies जो इंडिया में operate कर रही है, इनको taxability के अंदर में लेकर आगया, including जो digital platform से भी available है, उनको भी इस definition के अंदर में लेकर के आगया, आईए discuss करते है business connection क्या होता है, business connection, इस concept में आपको तीन word पढ़ने होंगे, what is business connection, what is deemed business connection, and what is not a business connection, तीन word को बहुत अच्छे चे पढ़ना होगा, what is business connection, what is deemed business connection, and what is not a business connection, और इन तीनों पर आपको question आ चुके हैं सर ये सब IPCC में हैं अपने module खुलिए देख लीज़े आपको समझ में आ जाएगा है या नहीं है ये सारी चीज़े है और मैं आपको पढ़ा के रहूंगा और आपने थकना नहीं है थकना बिल्कुल मना है बिल्कुल मना है मैं बिल्कुल खड़ा हूँ तुमारे लिए मैं अपनी सगी बीवी बच्चों को छोड़ करके तुमारे लिए recording कर रहूं और तुमको भी या पर टि हो टिक करके बैठना पेशन्स लेवल चेक होने वाला है जिस दिन तु तेरे ओफिस के अंदर में बैठेगा ना टिका करके बिल्कुल उस दिन कहें तिरे को याद आएगा कि यह मेहनत तुने की थी ऐसे कोई भी सीए नहीं कहलाता मेरे भाई बहुत मेहनत लगती है इस कोर मेहनत तुमको करनी नहीं और किस बात के लिए यहां आयो अगर मेहनत ही नहीं करनी है तो अगर तुमसे मेहनत नहीं होने वाली मेरे भाई जाओ तुमारे लिए यह चीज है नहीं और अगर मेहनत करनी है कुछ सच में करके दिखाना है तो यहां पर बैठना होगा no doubt 50 बार तुमारा मन करेगा कि बसना यहार बहुत हो गया 60 marks के लिए इतना थोड़िन करना चाहिए मुझे भी पता है 60 marks के लिए इतना नहीं है पर 60 marks 60 marks है मेरे भाई तेरे signature से लोग तुझे पैसे देंगे तेरी value होगी और इस चीज के लिए तुझे उतना तपना होगा आपको भी पता है कि सर डाइमंड बनता है तो उसके लिए उसको बहुत ज़्यादा तपना होता है और तुमें भी विल्कुल ऐसा ही कुछ करना होगा और believe me तू अकेला नहीं है जो यह इसे बिचारी शकल लेक है कि तिरे उपर time invest हुए तिरे उपर cost invest हुई है और मेरे को एक बात बता अगर तू यह सोच रहा है कि तिरसे महनत नहीं होने वाली छोड क्यों नहीं देता तो खुद भी तो जानता है ना छोड सकता है नहीं छूटने वाला वेटा यह कोर्स ही ऐसा है एडिक्शन है यह यह सो नो यह एडिक्शन है इसको सी ए चार्टर अकाउंटेंट की जगा ना चिल्डरन्स एडिक्शन बुलना चाहिए क्यों क्योंकि यह स्टूडन्स के अंदर एक ऐसा एडिक्शन डाल देता है जो कंपल सरी लिए उसे पढ़ाई करने लगाता है ऐसा एडिक्शन कि आपके सामने कड़ा हूँ और आप मेरे को देख रहे हैं अटेंट से डिसाइड नहीं होता है आपके अंदर स्किल है क्या इससे डिसाइड होता है आपके अंदर मेहनत करने की कपासिटी है क्या आपके अंदर पेशन्स है क्या सिर्फ एक पॉइंट इमाबाप तेरे ओफि सीए उस दिन प्राउड सोच के देखिए आपके पपा जब बोलेंगे कि ये मेरी बेटी ये सीए है सर माबाप को ना आप से पैसा नहीं चाहिए बिलीव में एक कोई-19 की सिचुएशन में आप दो महिने से घर पे बैटे वे हैं आपके डाड ने बिल्कुल पैसे नहीं आप तुम अस्त डेली कोई केक बनाके खा रहा है कोई कुछ बनाके खा रहा है आपको सुबह से शाम तक चाहे मिल रहे है को डिस्टर्ब नहीं कर रहा है अब आप आराम से वाइफाई एंटरनेट यूस कर रहे हो घर के अंदर में बैठे वे हूँ एक्जाम चल नहीं रह और अपने पेरेंट्स की पूरी रिस्पेक करना और अगर एक परसेंट भी कोई तुम्हें लाइफ में मोटिवेट कर सकता ना तो मेरे हिसाब से यह सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे पेरेंट हो सकते हैं जो तुम्हें मोटिवेट कर रहे होंगे उनके अलावा वर्ल्ड में को वती बार कहना हूँ पढ़ तो हद कर दे वरना प्रोग्राम रद कर दे चल जा कोई भी दूसरा कोर्स पढ़ ले कोई बात नहीं मेरी मेहनत है किसी ना किसी के लिए करी है तुम छे बार स्टॉप करके देख लोगे लेकिन देखना यही पढ़ेगा विटा यह भी आपको कहा देता हूँ तो शांती से चुप-चप डेडिकेटली कोने में चुपक करके वैटने का बस पढ़ने का तुम और वो काम खतम उल्टा तुमार को कोवड-19 सिचुएशन में जब तुम्हारी एक्जाम सागे बढ़ रहे हैं मेरे बाई तुम्हा तो और प्राक्टिस कर और प लो पैन लो कुछ भी हो कांच पे जा करके लिखने का कांच पे लिट्रल सेंस में जा करके लिखने का ऐसे कैसे नहीं होगा बस इतना लिखने का और जब भी तुम पढ़ाई से उटने की कोशिश कर रहे होंगे ना वो कांच वाली चीज को देखने का ऐसे कैसे नहीं होगा बस इतना वर्ड लिख दीजे, ऐसे कैसे नहीं होगा, होगा, बिलकुल होगा, हमने भी सोचा था, COVID-19 सिचुएशन के अंदर में मसता आराम करेंगे, पर एक पॉइंट लगता है, ऐसे कैसे, यार, बच्चा बेठा है, हम बेठे हैं इस टाइम पर, खड़े हैं, कोई तेरी एज सोच, यही आज, यही आज अगर तो कमारा होता, तो शायद तेरे पापा थोड़े रिलाक्स हो जाते है, मेरे भाई, इस COVID-19 के सिचुएशन के अंदर में, आज शायद वो चिंता में और ऐसी चिंता जो शायद वो तिरसा छेर भी ना कर पाएं, इस बात को पाद रखना है क्या, आंसर इस येस, हम किसी भी चीज को बिजनस कनेक्शन कह सकते हैं, इस ऐसी हैबिच्वली एक्सराइज दे कॉन्ट्राक्ट ओन बिहाफ अगर कोई नॉन डेसिदेंट, रेसिदेंट के बिहाफ पर यहाँ कॉन्क्लूड करता है कॉन्ट्राक्ट को, त उस नॉन डेसिदेंट का बिजनस कनेक्शन इंडिया में माना जाएगा, और जितनी इंकम वो यहाँ से अर्न कर रहा है, विल बे टैक्सिबल इंडिया, बहुत सीधा सा एक्जामपल, जैगवार टाटा, टाटा पूरा सेल कॉन्ट्राक्ट एक्जिक्यूट करता है, ओन ब बिजनस केरेड आउट थ्रू अ परसन, थ्रू अ परसन, अब यहाँ पे हम प्लेस की बात नहीं कर रहें, परसन की बात कर रहें, इसलिए पीई नहीं, बीची पे बात कर रहें हैं, वो हैबिचुली एक्सराइज इंडिया, एन अथौरिटी तू कॉन्ट्राक्ट, एक्ज तो आपको बिजनस कनेक्शन माना जाएगा, the contract should be in the name of non-resident for transfer of ownership and for provision of services by non-resident, यह जो billing होनी चिए, यह contract होना चिए, non-resident के भीआप पो होना चिए, तो आपका यह business connection माना जाएगा, तो पहला, if you habitually conclude the contract, किस word को याद रखें, इस word को याद रखे, if you habitually conclude the contracts, or plays a principal role, तो आप non-resident का business connection इंडिया में माना जाएगा, और जितनी income आ रही है उस non-resident को, will be taxable in India, दूसरा, habitually maintain in India stock of goods, on behalf of non-resident, अगर आप non-resident के बहाफ पर, यहाँ पर goods maintain करते हैं, तो yes, आपका क्या मान जाएगा, business connection इंडिया में माना जाएगा, छोटा सा example, Ali Express, Amazon, और other websites के, जो stocks है, यह गुरगाओं, Noida के अंदर में क्या करे जाते हैं, maintain करे जाते हैं, मुंबई के अंदर में maintain की जाते हैं, और वहां से deliveries की जाती है, सोची नहीं, तो कैसे possible है कि foreign से good है, और अचानक आपको दो दिन के अंदर में deliver हो जा रहा है, बिलकुल नहीं, सोची यह COVID-19 के नहीं, उस non-resident के भीहाफ पे, इंडिया में maintain हो रहा था, और अगर stock non-resident के भीहाफ पे maintain हो रहा है, तो उस non-resident के इंडिया में business connection मान लिया जाएगा, और जितनी income आ रही है, it will be taxable in India, third, habitually secure order in India, mainly or wholly for non-resident, या फिर वो order secure करता है, किसके लिए, non-resident के लिए, for example, जब तर समझ जाते थे, और non-resident hotels, let's say, मुझे दुबई जाना है, मैं दुबई की जितनी भी hotels थी है, make my trip पे book कर लेता था, अब make my trip is an Indian company, जो क्या कर रही है, non-resident के भीहाफ पे, non-resident के भीहाफ पे, कोई secure कर रही है order को, क्योंकि मैंने तो make my trip को क्या दे दिया, order दे दिया, in India, उन्होंन order secure कर लिया, foreign non-resident, अब non-resident के लिए, जो order secure कर लिया, ये भी business connection माना जाएगा, उस foreign company को, इंडिया में क्या देना होगा, tax देना होगा, तो बहुत bold move के तहत, हम लोगों ने definition को change किया, अरुंज इटलीज, आपको सलाम है, आने वाले time, उनको जरूर याद रखेगा, इन provisions के है, point समझे, so 3 चीज़े business connection में आती है, 3 चीज़े business connection में आती है, 3 चीज़े business connection में आती है, अगर आप non-resident के वियाफ पर contract conclude करते हो, या उनके वियाफ पर order secure करते हो, या फिर तीसरी चीज, आप क्या करते हो, maintain करते हो stock उनके वियाफ पर, वापस एक बार, conclude करते हो contract को उनके will be taxable in India, deemed business connection, explanation 2A add किया गया, significant economic presence, बहुत जबर्दस्थ point add किया गया, निर्मला सीता रमन जी ने add किया, पर बहुत जबर्दस्थ add किया, ज़र समझेगा, आज प्रोल्म किया है, आज बहुत ज़्यादा income जो आती है, यह apps के कारणा आती, apps में बहुत ज़्यादा income आती है, digital marketing में बहुत ज़्यादा income आती है, yes or no, अब उन्होंने क्या किया, एक निया वर्ड लाया, deemed business connection में, significant economic presence, उन्होंने कहा, अगर किसी non-resident का, significant economic presence भी इंडिया में है, तो हम deemed कर लेंगे, कि business connection इंडिया में है, वापस से सुनिये, अगर किसी non-resident का, significant economic presence भी इंडिया में है, तो हम मान लेंगे कि deemed business connection इंडिया में है, कैसे होगा यह, what is significant economic presence, यह उन्होंने कर दिया, define, वर्ड चेक किजिगा मेरे साथ, significant economic presence of a non-resident in India, अगर किसी का significant economic presence है, तो हम उसे मान लेंगे कि उसका business connection है, कब-कब होता ही है, transaction in respect of any good services property carried out by non-resident including provision of download of data or software in India, अब कई ऐसे softwares हैं, जो हम क्या करते हैं, download करते हैं और इसका payment, online payment किया जाता है, non-resident को online payment किया जा रहा है, for a software download in India, अगर ये prescribed limit के उपर चले जाए, तो हम इसे significant economic presence मान लेंगे, और ये income India में tax होगी, अब आप ये पूछेंगे, ये prescribed limit किती है, अब तक सरकार ने ये notify नहीं किये, बिल्कुल, अब तक सरकार ने ये notify नहीं किये, बस आपको इत्ता याद रखना है, इफ non-resident के बिहाब पे, आप product, services या download of data के provisions होते हैं, और ये prescribed limit के उपर जाता है, एक amount prescribed limit के उपर जाता है, तो ये significant economic presence माना जाएगा, दूसरा है YouTube के लिए, जो सबसे बड़ी streaming company भी है, systematic and continuous soliciting of business activity, engaged in interaction with such number of users, in India through a digital access, अगर आप such number of users के साथ क्या करते हैं, interaction करते हैं और उसे बार-बार solicit करते हैं, और यहाँ पे number of user एक prescribed limit के उपर जाते हैं, for example, TikTok is an international app, अब TikTok के उपर कई advertisements आती होंगी, आप कई बार swipe करते होंगे, कई apps आपने देखने होंगे, आप ऐसे swipe करते होंगे, तो इसमें अचानक से बीच में add आ जाती है, और यह add के लिए इंडिया से पैसा आ जाता है साथ, अगर इसमें number of user एक limit के उपर चले गए, तो हम मान लेंगे इसका significant economic presence इंडिया में है, और यह taxable है, हाला कि जो उपर के download की limit है, या फिर number of user की limit है, यह अब तक prescribed नहीं की गई है, और यह दोनों चीज़े significant economic presence के इंदर में लाई गई है, यह चीज़े significant economic presence मानी जाएंगी, whether or not आपका कोई agreement है, non-resident का कोई place of business है या नहीं है, या non-resident ने इंडिया में services की है या नहीं की है, हम मान लेंगे आपका presence इंडिया के अंदर में है, और आपकी income को यहाँ पर क्या किया जाएगा, tax किया जाएगा, अब तक हमने दो चीज़े पढ़ी, what is business connection, deemed business connection, अब हम पढ़ते हैं not a business connection, इन चार cases में business connection इंडिया में नहीं है, ऐसा मान लिया जाएगा, और अगर business connection इंडिया में है नहीं तो, इनकी income को इंडिया में tax नहीं किया जा सकता, पहला, transaction for purchases of goods, in India for export, अगर आप आते हैं, इंडिया से सिर्फ goods require कर देते हैं और export कर देते हैं, कोई sale नहीं हो रहा है इंडिया में, सिर्फ इंडिया से purchases हो रही है, हम मान लेंगे no income accrued or arise in India, second collection of news, news collection के लिए कोई foreign channel आया, let's say BBC जो सबसे यादा चलता है, इंडिया में आया, news collection किया, और इस से आने वाली उनको कोई income, इंडिया में taxable नहीं है, third shooting of film in India, अगर film shoot हो रही है इंडिया के अंदर में, और इसको इंडिया में project नहीं किया जा रहा है, out of India ही project किया जा रहा है, just because shooting is done in India, doesn't mean income deemed to accru or arise in India, last display of uncut unassorted diamond in India, ये बहुत बड़ा issue था, हलांकि मैं इसको detail में समझाता था, अगर इंडिया में सिर्फ diamond, jewelry uncut और raw diamond का सिर्फ display हो रहा है, display हो रहा है, sale नहीं, सिर्फ display हो रहा है, the income will not deem to accrue or arise in India, सरम कहा है, ये जाप्टर इतना ही बड़ा है, अगर आपको नहीं पता हो तो, ये जाप्टर इतना ही बड़ा है और बिल्कुल हलके में ना ले इस topic को, बिल्कुल हलके में लेनी की ज़रत नहीं है इस topic को, हम थे section 5 पे, सर 9, 5 पे थे, 5 से 9 पे गए थे, 5 पे थे, वहां पे था ROR, RNOR, NR, Indian income, Indian income is taxable to all, हम दूणने निकले Indian income क्या होती है, चार वर्ड मिले, Received in India, Deemed to be Received in India, Accrued in India, Deemed to be Accrued in India, Received in India तो clear था, Deemed to be Received in India, section 7 में पड़ा, Accrued in India clear था, Deemed to be Accrued और Arise in India, section 9 में पड़ा, और 9 में हमें पहला वर्ड मिला Business Connection, जिसने हमसे 3 बाते करी, और इसलिए हम कहते हैं, पहले 6 पे जाएए, 6 से 5 पे जाएए, फिर 7, 8 और 9, इस तरीके साब बढ़ेंगें, तो आपको clearly understand होगा, वापस आते हैं यहाँ पे, R.O.R. है, Indian income है, Indian income is taxable to all, ठीक उसी तरह से यहाँ पे भी Indian income है, तो Indian income resident को भी taxable होगा, जबर्दस definition मैं आज तक नहीं देखी, an income which is not in Indian is a foreign income, foreign income है, R.O.R. को taxable, सीधे शब्दों में अगर कहना चाहूँ, R.O.R. is just like an Indian husband, घर पे भी पिटेगा, बाहर भी पिटेगा, मतलब R.O.R. की global income क्या है, taxable है, N.R. है, तो foreign income N.R. को taxable नहीं है, for example, Trump ने अमेरिका से कोई income कमाया होगा, had nothing to do with India, not taxable in India, R.O.R. को अगर कोई foreign income आ रही है, तो it is taxable, provided it is out of business, our profession which is set up in India, R.O.R. को foreign income, सिर्फ BGBP से आने वाली taxable होगी, that too, वो BGBP कहा set up होना चाहिए, इंडिया में set up होना चाहिए, यही अगर other than individual को दिखा जाए, resident है, तो foreign income taxable, non-resident है, तो foreign income taxable नहीं है, Is that done? That's it, topic is over, यह था residential status, हमने सबसे पहले section 6 पढ़ा, section 6 हम कहाँ गए, 5 पे गए, 5 हमें बताया, कौन सी income किसको taxable है, वहाँ से हम गए 7, 8, 9, sir 8 तो हमने पढ़ा ही नहीं, वो जो dividend taxable in India है, वो है section 8, तो 7, 8, 9 हमने पढ़ा, exam, underfuse हमें क्या याद रखना है, significant economic presence का definition याद रखना, section 9, देखो, exam point of view से क्या पढ़के जाना, 6 पढ़के जाना, 9 पढ़के जाना, by heart होना चीए, 6 और 9, by heart तुमको learn करके जाना है, उसमें भी significant economic presence का definition, confirm पढ़के जाना, मेरे को ऐसा लगता है, कि अगर paper set hard होता है, तो वो एक point जरूर पूचेगा, क्योंकि amended वाले point है, यह सब, यहाँ आपका residential status क्या होता है, over होता है साब, और बढ़ते हैं, आगे के topic पर, सुआ जाओ दोस्तों, अब हम लोग topic चालू कर रहे हैं, नया topic topic है, house properties, house property के साथ, हम लोग चालू करते हैं, house property अभी क्यों, क्योंकि इसके अंदर में, अगेन दो amendment आया है, छोटा सा topic है, फटा पर complete हो जाएगा, amendment वाला part में, हम लोग के ओपर specific focus करना पड़ेगा, मुझे लगता है, जुलाईने 20 और November 20 के अंदर में, यह बहुत जल्दी पूछा जा सकता है, house property के अगर section देखेंगे, तो 22 से लेकर के 27 तक के सारे sections होते हैं, house property के अंदर में, exam point of view से, क्या 22 याद रखना चाहिए, बिल्कुल नहीं, यससे पहली बार understanding के लिए होता है, house property के income कब taxable होती है, तीन condition है house property में अगर income tax करना है, तो पहला assessi must be owner, owner includes deemed owner, deemed owner का condition section 27 के अंदर में लिखावा है, owner होना चीए या आप deemed owner चीए, दूसरा, there must be land and building appartinent there to, land and building must be appartinent there to, मतलब land must be attached to building in order to take the benefit of house property, इसलिए अगर vacant plat का कभी भी कोई rent आता है, तो वो कहा जाता है income from other sources के अंदर में जाता है, ये बात याद रखना, तीसरा property must not be used for his own business and profession, खुद के business and profession के लिए अगर property use हो रही है, तो उसका income PGPP में जाना चाहिए, ना कि HP में आना चाहिए, अच्छा जी सर, तो ये था section 22, exam under view से बिल्कुल भी काम का नहीं, फिर आते हैं 27 के उपर, अगेन ये एक ऐसा section होगा, जो बिल्कुल काम का नहीं होगा, deemed owner, deemed owner, deemed owner मतलब क्या, for the purpose of this particular section, in situations के अंदर में जो assessi है, उसको deemed owner माना जाएगा, और deemed owner मान करके उसकी income को, house property के अंदर में tax किया जाएगा, भले ही वह actually उसकी चीज का owner हो या ना हो, पहला है, transfer to spouse for inadequate consideration, अगर कोई व्यक्ति, transfer कर देता है, अपने spouse को house property for an inadequate consideration, और spouse को उस property से कोई income generate होती है, तो clubbing provision के जगए section 27 apply किया जाता है, और ऐसे cases में, तो income होती है, वो husband के हाथ में taxable होती है, as a deemed owner, भले ही receive wife नहीं किया हो, लेकिन property inadequate consideration में गई थी, इसी के लिए उस पे clubbing provision attract की जाती है, और section 27 के तैथ clubbing की जाती है, and husband will be treated as deemed owner, जिसने ये property inadequate consideration में transfer करी है, दूसरा transfer to a minor child for inadequate consideration, अगर कोई भी व्यक्ति minor child को कोई house property transfer कर देता है, that too again for an inadequate consideration, तो जो transferor होता है, वो deemed owner माना जाता है, और उसके हाथ में house property की income tax की जाती है, तीसरा holder of an impartable state, now what is impartable state, ऐसी property जो legally divide नहीं हो सकती, because of an agreement, और some kind of understanding, impartable estate के अंदर में, impartable estate के अंदर में, जो उस property को maintain कर रहा है, उसको deemed owner मान के, उसके हाथ में AO taxability लेके आ सकता है, चौती चीज़ आती है, member of a cooperative society, हमने थोड़ी देर पहले discuss किया था, कि house property, जब भी आप apartments के अंदर में रहते हैं, तो आप उसके owner नहीं बनते हैं, आप उसके beneficial owner बनते हैं, प्रॉपरटी के owner कौन दिखते हैं, cooperative society, अब ऐसे cases में अगर मैं अपना कोई property, क्या करता हूँ, किराय पे दे देता हूँ, और मैं मुझे जो rent आ रहा हैं, मैं यह को बोलूँगा कि आप owner, that is cooperative society टे tax collect करें, बिल्कुल नहीं चलेगा, I am the deem owner and I am liable to pay the taxes, hence beneficial owner को deem owner मान लिया जाता है, next person in possession of a property, for let's say more than 12 years in case of a lease, अगर lease 12 साल के उपर की होती है, तो उस assessi को क्या मान लिया जाता है, deem owner मान लिया जाता है, और ऐसे cases में, वो वेक्ती क्या परिक करता है, tax pay करता है, तो यह थे 22 और 27 बिल्कुल exam point of use से काम किन नहीं है, अब आते हैं हम लोग, अब आते हैं हम लोग, calculation of house property के उपर, याद मैं आपको दिरा दू, फटा फट house property के अंदर में, house property के अंदर में, format दियावा है, पूरे income tax में से दो ही SID है, जहाँ पर format है, दूसरा interest on borrowed capital, आप पहुजाते हो, income from house property के अंदर में, सबसे पहले चलते हैं, GAV calculation करने के लिए, आईए मेरे दोस्तों, फटा फट चलते हैं, GAV calculation के लिए, GAV, जिसे हम अलग सब्दों में कहते हैं, gross annual value, GAV shall be higher of RER और ARR, हम सब को पता है, RER stands for reasonably expected rent, और ARR stands for actual rent, receive or receivable, RER कैसे निकाला जाता है, इसके लिए आपको तीन component लगते है, step one, आपको municipal value चाहिए, step two, आपको fair rent चाहिए, municipal value और fair rent, whichever is higher, became expected rent, expected rent को standard rent के साथ compare किया जाता है, whichever is lower, became RER, फिर आता है, actual rent, receive or receivable, actual rent, receive or receivable के केस में क्या होता है, जो भी आपका actual rent, receive or receivable है, इसमें से unrealized rent minus किया जाता है, अगर condition satisfy हो तो, problem आप खुदी बता देगा, condition satisfy है या नहीं है, so ARR में से unrealized rent को minus कर देना, आपको मिल जाएगा ARR, RER और ARR whichever is higher, क्या बन जाएगा, आपका GAV बन जाएगा, problem में अगर RER की detail नहीं दी हो, तो annual value, actual rent, ARR को ही, आप GAV मान करके calculation कर सकते हैं, यह बात याद रखिएगा, मैंने यहाँ पे notes जरूर दिये में है, municipal value क्या होता है, fair rent क्या होता है, unrealized rent क्या होता है, आप एक बार देख लीजेगा, RER कभी भी expected rent से, exceed नहीं कर सकता, Supreme Court judgment, पहली चीज़ चाहिए थी, हमें format के लिए वो चाहिए थे GAV, GAV, RER, ARR, whichever is higher, दूसरी चीज़ लगती है, municipal value, municipal tax actually paid, यहीं पर यह उसी के नीचे, चार्ट बनावाए ध्यान से देखेगा, municipal tax, इसे तो अलग नाम से भी जाना जा सकता है, एक property tax और corporation tax के नाम से भी जाना जाता है, अगर आपने अपने घर का कभी municipal tax की पावती देखी होगी, या municipal tax receipt देखा होगा, you might have seen, इसके अंदर में water tax and severage tax भी cover होता है, मतलब water tax और severage tax भी इसी का part है, तो अगर problem में आपको municipal tax के लावा water and severage tax भी दिया है, तो भी आप इसको लेंगे, add up करेंगे for the purpose of calculation of house property, दूसरी बात, municipal tax आपको दो तरीके से दिया जा सकता है, या तो आपको cash दिया होगा, या तो आपको percentage दिया होगा, cash दिया होगा तो जितनी value दिया होगी वो ले लेना, percentage दिया होगा तो take percentage of municipal value not GAV, काम की बात, take percentage of municipal value not GAV, फिर आते हैं कुछ और बातों पे, municipal tax actually paid, यानि arrears basis पे इसका कोई deduction नहीं मिलेगा, actually paid होगा तो ही deduction मिलेगा, फिर से word पढ़ते हैं, municipal tax actually paid by owner, मतलब tenant ने अगर पे किया होगा, तो उसका कोई deduction नहीं मिलने वाला, सिफ जो owner ने पे किया है, उसका deduction आपको मिलने वाला है, actually paid word यूज था, मतलब paid for previous year and current year, अगर previous year का current year में पे किया, क्या deduction मिलेगा, हाँ, बिल्कुल deduction मिल जाएगा, sir current year का current year में पे किया, हाँ, deduction मिल जाएगा, sir advance में पे किया, answer is no, कोई deduction नहीं मिलेगा, तो अगर municipal tax आपने advance में पे किया है, उसका deduction मिलेगा हाँ उसका deduction मिल सकता है municipal tax आपने इंडिया में पे किया हो या आपने फॉरन में पे किया हो दोनों का deduction मिलेगा और institute ने तीन बार ये knowledge आपका test किया है so detail में check करते है it should be bond by assessee not tenant तो इस point के उपर आपका focus होना चाहिए कि ये tenant नहीं दियना है assessee ने दिया है तो it should be actually paid याने arrears basis पर इसका को deduction नहीं मिलेगा advance में अगर पे किया तो को deduction नहीं मिलेगा water tax and severage tax are also available वो इसका part है paid outside India allowed as per CIT versus Veni Gopal Radier दो तरह से दिया जा सकता है cash और percentage percentage में दिया तो take percentage of municipal value and not GAV so आईए फटाक से हमने सबसे बहले GAV देखा whichever is higher इसमें से क्या minus करेंगे municipal tax by default में आपको क्या मिल जाएगा NAV मिल जाएगा NAV में से दो deduction मिलते हैं पहला standard deduction problem में बूला हो या नहीं बूला हो आपको standard deduction देना है standard deduction is at the rate of 30% of NAV NAV अगर positive है तो 30% उसका standard deduction available होगा ही होगा आपको right so आते हैं section 24 के उपर जो आपसे दो तरके deduction की बात करता है page 2 पे आईए फ़र से page 2 पे आपको दो deduction मिल रहा है section 24 के पहला standard deduction always at the rate of 30% of NAV NAV का 30% आपको standard deduction मिलेगा standard deduction मिला तो कोई और खडचे like rent कोई भी और खडचे like repairs, insurance, painting, etc. यह सब मिलने वाले नहीं है यह 30% में आपका सब कुछ cover कर लिया जाता है यह तभी मिलता है जब NAV क्या हो positive हो NAV का positive होना बहुत ज़रूरी अगर आपको standard deduction claim करना है तो 30% of NAV available only if NAV is positive तभी मिलेगा जब NAV क्या होगा positive होगा if standard deduction is available no other expenses shall be allowed standard deduction मिला तो कोई और खडचा allowed नहीं है फिर आता है interest on borrowed capital यह वो जगह है and the interest on borrowed capital यह वो जगह है जहां पर maximum आपका calculation को गलत कर दिया जाता है यह वो जगह है जहां institute आपको सबसे जब्सेधा गुमाएगा पहले हम बात कर रहे हैं interest on borrowed capital की हम बात कर रहे हैं interest की ना कि principal की तो पहले तरीका जो problem आपको घुमाएगा आपको principal की भी amount देगा और interest की भी amount देगा याद रखना आपने सिर्फ interest में interest दिखाना principal पे interest नहीं दिखाना राइट तो interest की बात कर रहे हैं दूसरी बात, यह जो deduction है, यहाँ पर actually paid word नहीं लिखावा है, जिसका मतलब interest का deduction accrual basis पे मिल सकता है, interest का deduction accrual basis पे मिल सकता है, तीसरी बात, interest on borrowed capital, यह जो borrowing होनी चेह, यह काई के लिए होनी चेह, यह होनी चेह, for the purpose of house property, चाहे इसको आपने repairs करवाया हो, या आप इसके acquisition के लिए ले रहे हो, फिर एक और बात, interest on borrowed capital का deduction कितना मिलता है, वापस से कह देता हूँ, वापस से कह देता हूँ, यह दोनों मिला करके total बनता है, आपका interest on borrowed capital, सर, pre construction interest कैसे calculate करते हैं, depends करता है, आपका construction पहले हूँ यर repayment पहले हूँ तो pre construction period होता है, date of borrowing से लेके date of repayment तक, date of borrowing से लेके date of repayment तक, और यह पूरा period को हम कहते हैं, pre-construction period और इसका one-fifth आपको deduction मिलता है यही अगर construction पहले हुआ होगा जो institute सबसे जाधा पूछता है सबसे जाधा यही पार पूछता है construction पहले हो गया तो क्या अगर construction पहले हो गया तो date of borrowing से लेके 31st March prior to date of completion completion के पहले के 31st March तक के आपको क्या करना होता है calculation करना होता है so one-fifth of pre-construction plus 100% of post construction मिला करके बनता है आपका interest on borrowed capital sir मुझे बताईए a fresh loan taken to repay original loan for example मान लिजे मैंने पहला जो loan लिया था यह ICI bank से लिया था at 9% of the rate of interest मुझे SBI ने 7% offer किया obviously बात ही मैं अपना interest बचाऊँगा मैंने अपना loan shift कर दिया कहां पे 7% पे so I have taken a fresh loan to repay the original loan I have taken a fresh loan to repay the original loan whether interest is allowed as deduction answer is yes as the interest allowed as deduction मान लिजे मैंने interest pay नहीं किया इस COVID-19 के situation में income नहीं थी मैंने interest pay ही नहीं किया इस interest पे और interest लगाया bank ने और बाद में मैंने जाकर के pay किया जिसे हम अलग शब्दों में आज कह रहे हैं moratorium right अब मैंने बाद में जाकर इस interest पे interest पे किया क्या वो deduction बोल कर के मिलेगा answer is no interest on interest is not allowed as deduction right अच्छा जी sir sir मुझे एक और बात बताईए जो interest है क्या सिप यह allowed है या इसके साथ साथ brokerage और commission be allowed answer is no sir interest का वर्ड यूज क्या है brokerage और commission किसी भी तरेके का allowed नहीं है so let's check deduction is available on accrual basis जैसा कि मैंने कहा था actually paid word लिखावा नहीं है interest on unpaid interest not allowed so interest on unpaid interest not allowed as deduction brokerage commission not allowed interest on loan taken to repay original loan is considered as loan taken and therefore allowed as deduction ATEE provide additional benefit out of gross total income deduction is equals to one-fifth of pre plus hundred percent of post construction interest one-fifth of pre plus hundred percent of post pre construction period कहां से कहां तक अगर repayment पहले हो गया होगा तो date of borrowing to date of repayment अगर construction पहले हो गया होगा तो date of borrowing to 31st March prior to date of completion right sir आपको हमेशा यही calculation करना होता है interest on borrowed capital का आप एक अलग से working note बनाएंगे अगर यह working note आप नहीं बनाते तो आपके क्या कटेंगे marks कटेंगे साब section 25 के उपर focus करना होगा मान लिए जए कोई interest है जो आप outside India pay कर रहे हैं और आपने इसके उपर TDS deduct नहीं किया तो section 25 कहता है यह interest का deduction आपको मिलने वाला नहीं है section को check करते हैं interest chargeable under this act which is payable outside India तो इत्य शब्त को लिए interest which is payable outside India shall not be deducted if tax has not been deducted or there is no person who can be treated as agent of non-resident तो आपने TDS deduct नहीं किया है या आप कोई person को agent नहीं बना पा रहे हैं तो ऐसे cases में आपको cease का deduction नहीं मिलेगा वापस से अगर हम format लेके तो format हम पूरा पड़ चुके है GAV municipal tax NAV standard deduction interest on borrowed capital जनरली इसके basis पर आपको क्या मिल जाता है पूरा HP का calculation आ जाता है तो अगर कोई property किराय पर दी है बहुत simple calculation है GAV minus municipal tax actually paid NAV standard deduction interest on borrowed capital आपका काम खतम एक बात अगर property let out है अगर property let out है तो interest maximum limit कितना मिलेगा एक सवाल बच्चों को हमेशा खट-कट आता है मैं आपको इसका जवाब दे देता हूँ अगर आपका property let out property है अगर आपका property के ऐसा है let out property है तो आपका जो interest होगा वो होगा unlimited आपका जो interest होगा वो होगा unlimited वो जो दो लाक रुपय तक की limit है वो self occupied property के लिए है let out property के लिए ऐसा कोई limit नहीं है let out property के लिए आपको जितना interest लगता है आप पूरा का पूरा claim कर सकते हैं आपने repairs के लिए लिए हो या construction के लिए हो इससे कोई परक पड़ने वाला नहीं है तो यह था 231C let out property का point हला कि यह let out property है for vacant for whole year में यह नहीं है यह सिफ concept था आईए अब एक एक part पे चलते हैं property के क्या-क्य uses हो सकते हैं पहला property का use हो सकता है self occupied property और इसमें आया है amendment self occupied property में क्या आया है amendment आया है ज़र ध्यान से सुनिएगा अच्छा जी अब तक क्या था और amendment क्यों हुआ मैं आपको समझाता हूँ अब तक income tax law ऐसा था कि कोई भी एक property आप self occupancy में claim कर सकते थे self occupancy में claim करने का मतलब क्या है self occupancy में claim करने का मतलब है जिसका GA भी आप क्या claim कर सकते थे nil claim कर सकते थे so एक property का benefit आपको allowed था लेकिन जैसे कि हमने कहा कि बहुत सालों से real estate उठा ही नहीं है और इसको boom देने के लिए क्या किया गया कहा गया कि अब व्यक्ति दो property self-occupied कर सकता था instead of one so एक से जादा property भी self-occupied की जा सकती थी और दोनों के लिए आप GAV निल का benefit ले सकते थे हाला कि 2 से उपर की property self-occupied नहीं हो सकती थी so calculation के अंदर में amendment क्या आया 232 के अंदर में amendment आया that more than one house property that is two house property could be self-occupied तो यह सबसे बड़ा amendment याने दो घर को self-occupied claim किया जा सकता है लेकिन सरकार ने benefit तो दिया with a restriction restriction क्या था आपको यह याद होगा कि एक self-occupied property के लिए maximum interest 2 lakh रुपीस तक allowed था अगर वो acquisition या construction के लिए होगा या maximum 30,000 तक के था अगर वो लोन किसके लिए होगा repairs and maintenance के लिए होगा तो अब इन्होंने condition यह लगाई है कि अगर एक दो से जादा property आप रख रहे है या let's say दो self-occupied property आप रख रहे है तो दोनो property का मिला के दोनो property का मिला के maximum interest 2 lakh और 30,000 होगा maximum interest 2 lakh और 30,000 होगा यह change आया है so check कर लीजेगा this property should not be let out for any part of the year no other benefit is derived number of self-occupied property should not exceed 2 so sahab जहाँ पे एक self-occupied property का benefit था अब दो self-occupied property का benefit दे दिया गया है दोनो property के लिए जीए भी क्या होगा nil, municipal tax पे किया होगा तो भी deduction मिलने वाला नहीं है obviously NAV क्या होने वाला है nil, since NAV नहीं nil है standard deduction क्या होगा nil, पर interest on borrowed capital का deduction मिलेगा एक property का या दोनो property का मिला के maximum 2 lakhs और 30,000 यह limit सिफ self-occupied property के लिए है, अगर property let out property है तो interest unlimited होगा, अगर property let out property है तो interest क्या होगा बटा, unlimited, चलते है, 2 lakhs के लिए क्या condition है, for claiming the benefit up to 2 lakh rupees, there are 3 conditions, first, loan must be taken for acquisition or construction, जो loan आपने लिया है, acquisition यह construction के लिए होना चिए, it must be taken after 1-4-1999, the loan must be taken after 1-4-1999 and the property must be completed within 3 years, इसको change करके कर दिया गया था 5 years, so 3 conditions, loan must be taken for acquisition or construction, after 1-4-1999 and it must be completed within 5 years, अगर यह 3 condition satisfy हो जाती है, the maximum interest you could claim is actual or 2 lakh, whichever is lower, actual or 2 lakh, whichever is lower, अगर यह condition satisfy नहीं हो रही, या loan लिया है, repairs के लिए, the maximum allowed is actual or 30,000, whichever is lower, right, हला कि ऐसी कोई भी limit, let out property के लिए नहीं है, और आप straight away क्या कर सकते है, पूरा का पूरा unlimited claim कर सकते है, check it out, interest on borrowed capital, maximum up to 2 lakh, in aggregate, in aggregate, दोनो घरों का मिला के, right, तीन कंडिशन है, loan must be taken for acquisition or construction, after 1 for 1999, and it must be completed within 5 years, maximum 30,000, if condition given in wasn't is not satisfied, और loan is taken for repairs on maintenance, याने self-occupied property के case में अगर कुछ आ सकता है, तो answer होगा nil, और अगर interest on borrowed capital होगा, तो by default में answer क्या होगा, loss, मुझे लगता है, ये question नहीं पूछेगा, पर हाँ, ये question जरूर पूछ सकता है, more than two house property self-occupied, अगर दो से जादा property self-occupied हुई तो, तो ऐसे cases में मैं आपको बताता हूँ करना क्या है, let's say मेरे तीन घर है, right, दो self-occupied, तीसरा भी self-occupied, तीनों property मेरे नाम से, एक में मैं रहता हूँ, एक में मेरे बड़े भी या रहते हैं, एक में सबसे बड़े भी या रहते हैं, तीन property self-occupied हो गई, अब law के हिसाब से, नए कानून के हिसाब से, कोई भी दो घर को मैं self-occupied बोल सकता हूँ, और एक घर को मुझे deemed let out property के नाम से देना होगा, भले उससे कोई rent नहीं आ रहा होगा मुझे, पर मुझे deemed let out property का concept follow करना होता है, क्योंकि HP एक बिल्कुल अलग सहेड है, यहाँ पे actual income नहीं, earning capacity of property taxable है, actual income नहीं, earning capacity of property taxable है, तो कोई भी दो घर मेरे मर्जी के हिसाब से, कोई भी दो घर मेरे मर्जी के हिसाब से, तो suppose कर लिजे मेरे तीन घर है, एक नाकपुर में, एक अमरावती में, एक पूने के अंदर में, अब यह मैं decide कर सकता हूँ, कि मेरे कोई भी दो घर को मैं self-occupied claim कर लूँगा, और एक घर को क्या कर लूँगा D.L.O.P. क्लेम कर लूँगा सर पर वहां से तो कोई रेंट आई नहीं रहा A.R.R. तो निल होगा बरबर है न बिटा R.E.R. के बेसेस पर भी तो टैक्स हो सकता है न तो ऐसे घर जो deemed let out property में है उनका जिये भी हमेशा क्या आएगा R.E.R. पर एक सबसे बड़ा सवाल अब भी आता है कि कौन सी property को self occupy किया जाए और कौन सी property को let out किया जाए और इसके लिए हमें calculation का format चाहिए मैंने आपके लिए एक format बना के दिया है और मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप यह format से solve कर ले तो आपको answer कभी भी perfect ही आएगा आपको test करना होगा जिसे आपने CPTA foundation में सीखा था trial and error method trial and error method लगाना होगा तीनों में आपको check करना होगा जहां income कम आ रही होगी या तो वो option select करना होगा sir option कैसे बनाए बहुत simple पहले flat 1 को DLOP बना दो flat 2 को DLOP flat 1 को SOP बना दो flat 2 SOP बना दो flat 3 DLOP रख लो दूसरा option flat 1 SOP कर लो flat 2 DLOP कर लो flat 3 SOP कर लो तीसरा option पहला flat DLOP कर लो बचेवे last के 2 SOP कर लो और आपकी net income निकालो क्या निकालो net income निकालो net income निकालने के बाद आपको वो option select करना पड़ेगा जहां income कमारी है या loss जादा आ रहा है net option निकालने के बाद आपको वो option select करना पड़ेगा जहां income कमारी है या loss जादा आ रहा है यह हमेशा आपको क्या करना पड़ेगा याद रखना पड़ेगा, तो आईए format को देखते हैं, और format देखने से फिले एक और point clear कर देता हूँ, जो self occupied property है, दोनों का मिला के 2,000,000 होगा, दोनों का मिला के 2,000,000 होगा, पर जो deemed let out property है, इसका interest unlimited होगा, सर unlimited क्यों, logical है, जब आप income ना होने के बाउजूद भी अपनी income tax को offer कर रहे हैं, तो आसे सी will claim the deduction of interest, so interest unlimited क्या हो जाएगा, claim हो जाएगा, so check किजिगा, 23, sub section 4, more than two house property self occupied, option 1, flat 1 को SOP बनाया, flat 2 को SOP बनाया, flat 3 को DLOP बनाया, एक option सिख लिजए, आपको बागी सब easy हो जाएगा, जो property SOP है, मेरा बच्चा मुझे बताएगा, जो property SOP है, उसका GAV क्या claim करेंगे, nil, municipal tax क्या claim करेंगे, nil, NAV क्या claim करेंगे, nil, standard deduction क्या होगा, nil, interest on borrowed capital, limited या unlimited, limited, limited, लेकिन ये दोनों का मिला के, या तो दोला के, या तो 30,000 maximum में, यही property DLOP है, ARR तो आ नहीं सकता, तो by default में क्या बनेगा, RER इसका GAV बनेगा, yes or no, इसमें से municipal tax का deduction मिलेगा, क्योंकि property deemed as let out है, तो पूरा calculation let out के जैसे होगा, सिफ GAV क्या होगा, RER, municipal tax का deduction मिलेगा, NAV आएगा, standard deduction मिलेगा, IOBC भी मिलेगा, limited या unlimited, unlimited, अब इन तीनों का हमें net करना होगा, या तो जिसमें income कम आए, या जिसमें loss जादा आए, यह option को हमें select करना होगा, तीनों को trial and error करके, आप एक बार इस format को देखिए, दूसरा option क्या था, ट्रागें, trial and error 2, flat 1 को SOP किया, flat 2 को DLOP किया, flat 3 को SOP किया, तीसरा option, flat 1 को DLOP किया, flat 2 को SOP किया, flat 3 को SOP किया, कैसे select करेंगे, बड़ा simple है मेरे भाई, choose the option which has lower taxable income और higher loss, हमें वो option select करना है, जो इसकी lower taxable income हो, या higher loss हो, इस point को बिल्कुल दिल से लगा के रख लेना, the maximum interest for both the self-occupied property cannot exceed 2,30,000, इसके उपर न, module में गनेश नाम का एक problem आया है, जो मैंने मेरे fast track book में भी रखा है, और जो मैंने मेरे regular notes के अंदर में भी रखा है, गनेश नाम का एक problem आया है, module में इसी concept के उपर, वो एक problem 100% करके चल जाना, मैं कहता हूँ उसी problem को या तो दे देंगे, या तो उसकी figure change करके देंगे, पर वो एक problem भेतरीन problem है, बिल्कुल इस concept और amendment based problem है वो, वो एक problem करके चल जाना, आपका काम हो जाएगा, अब आते हैं, let out property kept vacant for whole year, let out property kept vacant for whole year, आपने पहला amendment तो देख लिया, अब ये है दूसरा amendment, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, property kept है stock and trade, property kept है stock and trade, इसमें भी आया है amendment, और ये है second और last amendment, HP के topic का, समझेगा, sir, होता ये था, builder अगर कोई है, and he is keeping the property as stock and trade, obviously बात है, stock and trade अगर उसका है, right, उस property के अंदर वो business तो कर नहीं रहा है, उस property के अंदर वो business तो कर नहीं रहा है, तो कोई भी दो property को वो क्या कर सकता था, SOP कर सकता था, और बाकी property को builder को क्या करना पड़ता था, deemed let out की condition को follow करना पड़ता था, उसे उसे उस पर tax देना होता था, ज़र ऐसा को provision क्यों, उसके लिए तो stock and trade था ना, हाँ, पर builder को बहुत सारे benefit भी है, जो ATIA, IBA के अंदर में available है, ATIBA के अंदर भी available है, तो ऐसे लिए इसे क्या किया जाता था, तो team let out किया जाता था, ना तो point is amendment क्या आया, अब तक के था कि construction complete होने के, एक साल तक के तुम इसका GAV nil claim कर सकते थे, builder लोग finance ministry के पास गये, उनने कहा कि sir property बनने के बाद बिक्ती नहीं है, और as of now तो वैसे भी real estate market पूरा का पूरा डाउन चल रहा है, तो हम एक साल के अंदर में बेची नहीं सकते, इसका period बढ़ाई है, finance ministry ने इस बात को समझा कि हाँ real estate सच में डाउन है, और उन्होंने क्या किया, जो property stock in trade में है, उसका one year के जगा कर दिया, two year, अब property complete होने के बाद, दो साल तक आप इसका GAV निल क्लेम कर सकते हो, लेकिन तीसरे साल से, फिर builder को इसका notional amount, deemed let out property बोलके क्या करना होगा, taxable करना होगा, यही है amendment, वड समझे, where the property consists of any building land, appartinent there to, held as stock in trade, held as stock in trade, and the property or any part thereof, is not let during the whole or any part of the previous year, annual value of such property, for a period up to two years from the end of financial year, in which certificate of completion is obtained, तो पहले यहाँ पे क्या लिखा था, one year लिखा था, अब क्या कर दिया, two years, तो अब दो साल तक के, आपको क्या क्लेम करना होगा, GAV निल क्लेम कर सकते हो, आप, shall be taken as nil, दो साल तक के, GAV निल क्लेम कर सकते हो, लेकिन दो साल बाद, stock, जो property आपके लिए, stock and trade है, उसका भी आपको क्या करना होगा, DLOP, बुलगर के taxability में ले के आना होगा, तो यह थे दो amendment, पहला amendment, एक से जादा self occupied को, आप क्या माने होगे, एक से जादा property को आप self occupied कर सकते हो, और दूसरा amendment था, अगर property stock and trade है, तो अब एक साल नहीं, दो साल तक आप इसका क्या कर सकते हो, GAV निल क्लेम कर सकते हो, नेक्स्ट है, property let out for part of the year, and part of the year self occupied, अगर property part of the year self occupied है, part of the year let out है, तो इसका calculation हम कैसे करते हैं, इसका calculation करते है, deemed let out for whole year, और इसका calculation DLOP basis पे किया जाता है, deemed let out for whole year, हलां कि calculation बिल्कुल वही सही रहेगा, RER और ERR whichever is higher, since property deemed let out property है, interest होगा, यह unlimited होगा, portion self occupied, portion let out, क्या situation है यह, सिफ calculation का format बदल रहा है, अगर portion self occupied है, portion let out है, let us take an example, निच्चे वाला आपने ground floor जो है, यह आपने self occupied रखा है, और first floor जो है, यह आपने किराय पे दियावा है, income tax कहता है, इसे एक नहीं मानना है, इसे अलग-अलग part मानना है, और जो आपने self occupy किया है, इसका SOP जैसे calculation करो, और जो let out किया है, इसका LOP जैसा calculation करो, तो आप देख सकते हैं format, सिर्फ यह एक के जगा कित्ते column हो जाते हैं, दो, और हर चीज़ को divide कर दिया जाता है, जैसे municipal tax, fair rent, interest on borrowed capital, divide कर दिया जाता है, SOP पूरा SOP जैसे solve किया जाता है, SOP पूरा SOP जैसे solve किया जाता है, nothing different, तो आप अगर HP के अंदर में SOP और SOP का concept समझ जाओगे न, आपको आगे के पूरे formats एकदम easily आद हो जाएंगे, last, जो है very important, तो अगर very important के criteria में रखूँ, तो एक जो amendment आया है, कर गया हुए SOP वाला, मुझे लगता है, यह आ सकता है आपको, important category में डाला है, यह भी important category में डाला है मैंने, यह जो amendment आया है, यह भी important category में है, और last में vacancy वाला point, यह तो important category में है, यह वो point है जो सबसे ज़्यादा examination में पूछा जाता है, और examiner का favorite part है यह, property with vacancy, अगर property में vacancy है, अगर property में vacancy है, तो calculation कैसे किया जाएगा, बहुत simple है सर, अगर property में vacancy है, तो यहाँ पर हम तीन step follow करने बोलते है, step number one, आप निकालो RER, जैसा normally साल भर के लिए RER निकालते हो, वैसा ही साल भर के लिए RER निकालना होगा आपको, वैकेंसी भूल जाओ कि वैकोई vacancy है, step two, RR, RR निकालो, unrealized rent minus करके, जो proper RR आता है, आप वो RR निकालो, भूल जाओ कि कोई vacancy है, step three, actual rent received, RR निकालो, actual rent received, जो after vacancy आपको actually receive होगा है, वो निकालो, अब आपको क्या करना है, step three को step one के साथ compare करना है, if AR, AR, RR से बड़ा है, if AR, RR से बड़ा है, if AR, RR से बड़ा है, मतलब, vacancy के बावजूद अगर AR बड़ा है, if the AR is higher than RR, AR is equal to GAV, AR को क्या ले लेना, GAV ले लेना, अगर property में vacancy है, तो सबसे बड़ा calculation है, सिर्फ और सिर्फ GAV calculation आता है, बाकि कुछ भी नहीं आता, so अगर, even after vacancy, AR is higher than RR, AR will be equal to GAV, if RR is higher than AR, if RR is higher than AR, तो आपको देखना होगा, it is because of vacancy, or not because of vacancy, if it is because of vacancy, मतलब, अगर vacancy ना होती, तो ARR हम select कर लेते, instead of RR, तो अगर vacancy ना होती, तो आपका AR कम नहीं होता, ऐसे cases में, जहां सिर्फ reason vacancy है, ऐसे cases में, AR is equal to GAV, AR कोई क्या मान लिया जाएगा, GAV मान लिया जाएगा, other reason के कारण है, what is other reason, vacancy थी या नहीं थी, RR वैसे भी higher था, for example, RR was 4 lakh rupees, और ARR was 2 lakh 50,000 rupees, अब यहाँ पर vacancy होती या ना होती, क्या फरक पड़ता, RR वैसे भी higher था, जहां reason vacancy नहीं हो, RR minus loss due to vacancy, is equal to GAV, हलाकि यह एक ऐसा point है, जो अलग-अलग author, अलग-अलग point बोलते हैं, लेकिन यह सबसे ज़्यादा चलने वाला point है, और इसी को IC AI भी consider करता है, so, RR minus loss due to vacancy, will be treated as GAV, तो एक बार यह देख लीजे, सबसे ज़्यादा चलने वाला point, step 1 निकालिए RER, step 2 निकालिए ARR, as if there is no vacancy excluding the unrealized rent, और AR निकालिए, अगर AR RER से उपपर है, AR has to be taken as GAV, अगर AR RER से उपपर है, देखना होगा, is it because of vacancy, not because of vacancy, vacancy के कारण है, AR is equal to GAV, other than vacancy है, RER minus loss due to vacancy is equal to GAV, since property let out property है, municipal tax का deduction मिलेगा क्या हाँ, standard deduction मिलेगा हाँ, interest on borrowed capital unlimited, क्यों property let out property है, IOBC कित्ता unlimited, अब पूरा का पूरा claim कर लेंगे, ये थे uses of house property, हमने complete किया section 22, charging section, section 23, various uses of house property, section 24, deduction, section 27 भी हम लोगोंने complete कर लिया, दो section बचते हैं 25 और 26, आई ये पड़ापट कर लेते हैं, 25 AA, 25 B, recovery और unrealized rent, and arrears of rent, जब भी unrealized rent recover हुआ, recover हुआ, मान लिजे कोई व्यक्ती था, मेरा किरायदा था, छोड़ कर के चले गया था, उससे में किराया वसूल नहीं कर पाया था, later on वो मुझे कहीं मिला, और मैंने उससे किरायदा वसूल कर लिया, my unrealized rent recovered, what is arrears of rent, कई बार ऐसा होता है, कि maximum of the situation में ऐसा होता है, व्यक्ती अपनी property इंडिया में, किरायदा पर देखर के फॉरंच चल जाता है, कई सालों बाद आता है, देखता है इस property के आँ, रेंट तो काफी उपर और मुझे जो रेंट मिल रहा था है कम था, he simply says to the tenant की boss, increase the rent, मुझे आप arrears provide करो, वो कहता है कि नहीं, मैं यह provide नहीं करूँगा, owner इस matter को लेकर के court में चला जाता है, और arrears of rent डिमांड करता है, अगर court arrears of rent award कर देता है, यानि मेरे favor में decide कर देता है, तो ऐसे cases में I receives arrears of rent, यह दोनों चीज़े, unrealized rent या arrears of rent, दोनों में फरक क्या है, unrealized rent के अंदर में, हम उससे rent recover नहीं कर पायते हैं, arrears of rent के अंदर में, हम court में जाकर के, increase करवा के लेते हैं rent को, जब भी यह receive होंगे, उससाल taxable, so arrears of rent और unrealized rent, जिस year में receive होए, उससाल में taxable होंगे, and 30% will be allowed as deduction, so check कीज़े, सबसे पहले meaning दिया है, इस point पर focus करिये, taxable as income in the previous year, in which it is recovered, so taxable उससाल में होता है, जब हम उसको क्या करते हैं, recover करते हैं, receive करते हैं, उससाल में हम क्या मान लेंगे, इसको taxable मान लेंगे, and 30% shall be allowed as deduction, so दोनों का treatment same है, आपको कुछ भी दिया हो, unrealized rent receive दिया हो, या arrears of rent receive दिया हो, दोनों का treatment same है, मैं आपको बताता हूँ, एक point, यह problem है, यह problem है, आनन्द नाम से, जो module के अंदर में available है, मैंने भी वही से लिया है, and it is a past examination question, आनन्द नाम का यह problem है, यह इस point के उपर का बहतरीन problem है, unrealized rent और arrears of rent का, यह बहतरीन problem है, इस problem को आप solve कर लोगे, तो concept ही clear हो जाएंगा, यह problem दो minute का problem है, दो ही minute का problem है, लेकिन इतना ज़्यादा confuse किया है, आप लोगों को, अगर किसी को concept यादो, that it is taxable in the year of receipt, and 30% is allowed as deduction, वो दो minute के अंदर, इस problem को crack कर सकता था, और देखेगा इस problem को पढ़के, कि institute ने का cleverness के साथ, आपको घुमानी की कोशिश की है, मैं आ जाता हूँ, सबसे आखरी part के उपर, house property के section 26, अब मारा house property भी खतम हो जाएगा, section 26, co-owned property, याने दो लोग मिल करके, जब एक property को own करते हैं, इस concept को हम कहते हैं, co-owned property, right, co-owned property, अब जहांद सुनिये, दोनों मिल करके, इसको SOP जैसे यूज़ कर रहे हैं, for example, मैंने और दर्शन सर ने एक जगा ले ली, आजू बाजू में हमने बंगलो बना दिये, दोनों इस property को क्या कर रहे हैं, self occupancy जैसे यूज़ कर रहे हैं, तो दोनों GAV का benefit nil claim कर सकते हैं, येस दोनों GAV का benefit nil claim कर सकते हैं, फिर बात आती है interest की, since self occupied property है, maximum interest that could be allowed, maximum interest that could be allowed is 2 lakh, तो 2 lakh for each person, और 2 lakh in total दोनों का मिला के, law ने यहां पर benefit दिया है, को अज़़ प्रोपरटी के लिए और कहा है, 2 lakh for each person, 2 lakh for each person, claim करींगे, so if property used as SOP, if the property is used as SOP, then both can claim the SOP benefit, and both are allowed a deduction, up to 30,002 lakh, दोनों को अपने अपने deduction, खुद मिल जाएंगे, अगर property let out property है, जान्द सुनना, अगर property क्या है, let out property है, तो कैसे compute किया जाएगा, बहुत simple है, आप जैसे normal HP compute करते हो, बिल्कुल HP ये वैसे compute कीजे, और जो भी final HP का answer आएगा, उसको appropriate ratio में divide कीजे, शुरुवात से आपको divide करने की ज़रूत निये, जैसे normal HP compute करते हो, आप वैसे compute कीजे, और end में आके आपको क्या कर देना है, divide कर देना है, ऐसा mechanism, खुद section 26 देता है, चेक करिएगा, if the property is let out property, step 1, calculate the house property, as if there is no co-ownership, and divide the final income, into the appropriate ratio, section 22, charging section, 23, various uses of house property, 24, deduction, 25, unrealized rent, arrears of rent, 26, co-owned, 27, deemed owner, game over, house property, provision complete, उम्मीद है, आप जो मैंने आपको दो, प्रॉब्लम बोले हैं, आनंद का, सुनिए, तीन प्रॉब्लम मोडियोल से कर लेना, maximum concept clear हो जाएंगे, एक आनंद का करना, आनंद नाम का problem, दूसरा प्रॉब्लम करना, गनेश, जो amendment based है, तीसरा A and B, co-owned property के उपर question है, A and B, वो कर लेना, आपके maximum सारी चीज़े clear हो जाएगी, ये तीन problem भी आप finally, exam से पहले आपने उल्गों ने देख लिया, HP खतम हो गया, इस से आगे आपको HP पढ़ना ही नहीं है, दो जगा amendment है, इस दो जगा amendment को ध्यान रख लेना, खतम आपका HP भी, रभू, जगे तो हमने बहुत कुछ complete कर लिया, I think heads के अंदर की बात करें, तो we did with salary, we did with HP, we did with capital gain, we did with income from other sources, A की head बचा है PGBP, we did with residential status, we did with advanced tax, we did with return of income, मतलब अगर मैं टॉपिक की बात करूँ, तो अब तक हमारे कितने टॉपिक हो चुके हैं, अगरिकल्चर इंकम, आठ टॉपिक हम लोगों ने खतम कर दिया हैं, साब, स्पीड देख लीज़े आप, आठ टॉपिक हम लोगों ने खतम कर दिया हैं, अब तक क्या, अपस एक ना देता हूँ, residential, salary, house property, capital gain income from other sources, agricultural income, advanced tax, and return of income, सर, आठ टॉपिक हम लोगों ने complete कर दिया है, सिर्फ एक बार सूच के देखेगा, कितनी मेहनत लगी होगी इसे record करने में, और कितनी मेहनत लगी होगी आप तक के इसे पहुचाने में, सही लगे, और आपको अगर content में मजा आ रहोगा, और आपको लग रहा होगा, कि हम सही में बहुट डीटेल में जा रहे हैं, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजेगा, अगर उस विचारी की बेगर पढ़ाई होगी, आपको और मुझे दोनों को दुआ मिलेगी, चलते हैं next topic के उपर, चलो दोस्तों अब आजाते हैं next topic के उपर, next topic है हमारा TDS, यहां तक आते हैं आपकी हालत, बयानक टाइट हो चुके होगी, मैं जानता हूँ, और आप लोग एकदम frustrated हो चुके होगे, जिन्दगी के अंदर में कि इतना सब कुछ पढ़ना है, पर मैं आपको यहां दिरादू भीटा, हम सिफ 60 marks के लिए इतना सब कुछ पढ़ रहे हैं, आप बताईए क्या इसे 100 marks का topic नहीं होना चीए, होना चीए sir, 100 marks का topic है होना चीए, देखेंगे institute कभी करता है गया, पर 60 marks के लिए इतना सब कुछ आपको है, तबी तो जाकर कि आप उस degree के हगदार होंगे, जिस degree के लिए लोग सिफ सपने देखते हैं, मैं जानता हूँ अब तक कि आपका patience level खतम हो चुका होगा, और आप बोलेंगे कि बस बस बहुत हो गया, अब marathon नहीं होगा, ये teacher को तो द्यान है नहीं, ये कितना पढ़ाए जा रहा है, कितना पढ़ाए जा रहा है, पर मैं जानता हूँ कि हम सब को ये prepare करना है, और मैं जानता हूँ इन में से कुछ बच्चे जो ये marathon देख रहे हैं, ये rank लाने वाले हैं, इनने regular class में से ली हो नहीं ली हो फरक नहीं पढ़ता, पर मैं जानता हूँ, ये बच्चे rank के लिए prepare कर रहे हैं, और अगर ये video देख करके आपका rank आ जाता है ना, सर मेरे लिए इससे बड़ी बात नहीं हो सकती, मेरे लिए इससे बड़ा remuneration नहीं हो सकता, कि मैंने किसे के लिए कुछ किया है, आपको बिल्कुल थकना नहीं है, topic के अदनर में, और TDA से कैसा topic है, जो मैं आपको बताता हूँ, जब आप self study कर रहे होंगे, आपने इसके कुछ important important section कर दी होंगे, और बाके सब को कर दिया होगा, नमस्ते बोला होगा कि भी यह यह आएगा तो ठीक है, नहीं आएगा तो नहीं, इसमें जो आपने सबसे ज़्यादा मिस किया है, वो है procedural part, मैं confirm बता सकता हूँ, कि आपने procedural part के उपर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया होगा, और सिर्फ और सिर्फ सेक्शन के उपर ध्यान दिया होगा, और यहाँ वो point है जहाँ institute आपको क्या कर देता है, marks कीचि लेता है आपसे, procedural aspect in TDS सबसे ज़्यादा important है, क्योंकि यह एक ऐसा topic है, जो article chip में सबसे ज़्यादा काम आने वाला है, CA final level के उपर करीब करीब इसके उपर हम 5 दिन invest करते हैं, और यह इतना बड़ा topic है, आप article chip में जाएंगे, आपको और कुछ सीखने को मिले ना मिले, आपको TDS का impact सबसे ज़्यादा सीखने को मिलेगा, और इसी लिए TDS का chapter एक relevance रखता है इस topic के अंदर में, module open करके देखिएंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि boss, TDS, TCS and advanced tax, यह तीनों एक ही topic के अंदर में रखे हैं, हाला कि we all know कि यह all together बिल्कुल अलग topic है, सबसे पहले आजाते हैं, TDS deduct करने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, मैं आपको invite करूँगा page number 13.8 के उपर, 13.8 के उपर section 203, मैं बहुत सेशोर हूँ, कई लोगों ने तो यह section पढ़ा ही नहीं है, और कई लोगों ने पढ़ा भेया है, तो ध्यान नहीं है, या उसके उपर यह लोग focus भी नहीं करने वाले, फड़ाफट स्टार्ट करते हैं, अगर आपको tax deduct करना है, तो आप हो गए pay year, और जिसका tax deduct होता है, वो गया pay e, deductor and deductee, अगर आपको TDS deduct करना है, आपकी responsibility है deduct करने की in any of the relevant section, तो आपके पास होना चीए एक tan number, जिसको हम कहते है, यह TDS account number, जैसा PAN number होता है, वैसे tan number होता है, और यह requirement लाता है section 203A, यह tan number को आपको जब-जब भी आप चलान भरेंगे, return भरेंगे या कोई भी form भरेंगे, आपको यह tan number देना mandatory होता है, साथ साथ मंजो, आप TDS certificate issue करते हैं, उसके ओपर भी यह tan number देना mandatory होता है, yes or no, तो आपके पास tan होना बहुत ज़रूरी है, provision check कीजेगा, every person deducting or collecting, so TDS या TCS दोनों purpose से काम आएगा, every person deducting or collecting any tax in accordance with the provision of this chapter, in accordance with the provision of this chapter, shall who has not obtained tax deduction account number as the case may be, shall within such time as may be prescribed applied to AO for allotment of 10, 10 number shall be provided in every चलान, certificate, periodic statement and all kind of return, यहाँ पे आपको 10 number प्रोवाइड करना होता है, यह था पहला section, important है या नहीं है, सर मैं आपको बता दूँगा, यह important है, important की कैटेगरी में डाल दीजे, दूसरा आता है 200A, Processing of TDS Statement, Processing of TDS Statement मतलब क्या, जो भी वेक्ति टाक्स डिड़क कर रहा है, जो भी वेक्ति टाक्स डिड़क कर रहा है, इसको quarterly return भरने होते हैं, सबसे पहले यह पढ़ने से पहले, आपको आना होगा यहाँ पे, section 200, subsection 3, TDS return की ओर, जो भी वेक्ति टाक्स डिड़क कर रहा है, इससे सरकार को बताना होता है, कि मैंने कितने लोगों का tax deduction किया है, so the deductor shall file a return, like income tax return, he also has to file TDS return, indicating of how many person and of whom he has deducted the tax, यह जो TDS return होते हैं, यह quarterly जाते हैं, और quarter खतम होने के 31st day के अंदर में इसे बरना होता है, तो पहला quarter अगर 30 June है, तो 31st July तक के आपको यह return भरने होते हैं, यह return जो जाते हैं, यह specific form में जाते हैं, और यह traces की website पे जाते हैं, traces की website, एक separate website बनाया है, जहांपे TDS के compliance किये जाते हैं, हाला कि यह income tax की website से link है, चेक करेंगे TDS return, procedural part है important है, आपको करना ही है, E TDS, E filing of TDS return, director, collector shall be responsible for E filing of quarterly return, कैसे file करना है, clear cut लिखा है, E filing of quarterly return, that has to be made, CBT has notified a central processing statement in traces, TDS CPC.gov.in, and it is 100% mandatory to quote PAN, कब-कब देना है, quarterly देना है, चो आपको अब यह MCQ के माध्यम से पूचा जा सकता है, हो सकता है, आपको MCQ दे दे, कि second quarter का TDS return, कब तक के submit किया जाएगा, वो आपको direct MCQ नहीं देंगे, कि कितने बार आपको return भरना होता है, इस तरीके से आपको question दिया जाएगा, बोला जा सकता है, third quarter का TDS return है, यह कौन सी date तक भरा जाएगा, so quarter ending से 31st day, जो भी, June है 31st July, July, August, September, 31st October, October, November, December, 31st December, लेकिन March के लिए जो date है, वो याद रख लिए, March के लिए date है, not 30th April, not 31st, sorry, 30th April, it is 31st May, March के लिए date अलगे, otherwise, सारा का सारा, quarter ending होने के 31st day के अंदर, आपको क्या भरना होता है, return भरना होता है, तो अगर मुझे tax deduct करना है, पहला requirement मेरे पास टायन होना चीए, दूसरा requirement मुझे सरकार को क्या बताना है, TDS return भी देना है, अब इस return से आईए 200A के उपर, 200A के उपर, important होगा, मैं खुद ही लिख दूँगा, आपको tension लेने की जौरत नहीं, important होगा, मैं खुद ही लिख दूँगा, process आपको में को पूरा पढ़ाना होगा, 200A, ये जो return आउफ डालेंगे, इस return को अब सरकार क्या करेगा, process करेगा, इसमें से mathematical error और incorrect claim होगा, वो बाहर निकालेगा, तो सरकार के उपर एक जिम्मेदारी है, ये section सरकार की जिम्मेदारी बता रहा है, कि assessi ने अपना return जैसी सरकार को बता दिया, सरकार अब इस return को चेक करेगा, कि ये जो return assessi ने बरा है, ये सही बरा है या नी, क्या इसमें कोई error तो नहीं है, incorrect claim तो नहीं है, और ऐसे ये return को process किया जाएगा, ये return process करने के बाद, अगर इसमें कोई गलती मिलती है, तो ये गलती assessi को communicate की जाती है, कि देखे, आपने ये return फाइल किया है, लेकिन ये return में यहाँ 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 पर is-is तरीके की गलती है, ये गलती को आपको सुधार ने बोला जाता है, और इसके लिए आपको generate होता है, एक intimation, क्या generate होता है, intimation कि ये ये is-is तरीके की गलती है, ये आप सुधार लीजे, right, so processing of TDS statement, जो आपने TDS return भरा, इसको process करता है, करता कौन है, central government, word check कीजेगा, where the quarterly return of TDS, or a correction statement has been made by a person, deducting any sum, जो deduct कर रहा है, वो जो return भर रहा है, where a quarterly return has been made by a person deducting any sum, such return shall be processed in the following manner, mathematical error incorrect claim, जो mathematical error है, incorrect claim है, वो compute किया जाता है, final interest shall be computed, fees shall be computed, आपकी final liability, interest और fees निकाली जाती है, right, on final sum payable, or refund due, shall be determined, after adjusting the amount, इसमें से क्या किया जाता है, आपके final amount, adjust की जाती है, and intimation shall be prepared, and generated, and sent to the deductor, specifying the sum so determined, आपको क्या generate कर दिया जाता है, intimation generate कर दिया जाता है, या तो payability का order आता है, या तो refund का order आता है, और आपको ये चीज़ बता दी जाती है, generally payability का आता है, और आपको intimation send कर दिया जाता है, amount of refund due to the deductor, in person to the determination, अगर कोई refund दी होगा, तो ये आपको communicate कर दिया जाता है, so, मैं अगर deductor हूँ, मेरे पास 10 होना चीए, मुझे return भरना है, साथ-साथ में ये return क्या होगा, process होगा, अच्छा जी, 203 AA, काम की चीज़ बिल्कुल नहीं, पर दिया है, तो यूनो, हम लोगों को करना ही करना है, 203 AA, आप मुझे बताइए, as a person, मैं एक businessman हूं, मुझे सच में धहन नहीं रहता कि, किस-किस वेक्ती ने मेरा TDS ड़क किया होगा, मुझे सच में धहन नहीं रहता, किस-किस वेक्ती ने मेरा TDS ड़क किया होगा, आपको नहीं लगता, सरकार ना मुझे एक और फैसिलिटी देनी चीए कि जिन जिन ने मेरा TDS डिड़क किया, मुझे पूरी लिस्ट मिल जाए कि किन किन लोगों ने मेरा TDS डिड़क किया है, आपके अगर कोई बड़े भाई रिलेटिव कोई CA होंगे, तो आप उनको पूछेगा 26 AS, या आपने ड स्टेटमेंट होता है, जिस स्टेटमेंट के अंदर में सरकार हमें बताती है, किस-किस व्यक्ती ने मेरा TDS डिड़क किया है, और ऐसा एक स्टेटमेंट देना सरकार का मेंडेशन है, as per section 203 AA, जै किजेगा, the prescribed income tax authority or authorized agency shall within prescribed time, after the end of financial year, क्या वड़ उसके है, जर देखिएगा, after the end of financial year, prepare and deliver, वो खुद प्रिपेर करेंगे, डिलिवर भी खुद करेंगे, हलाक यह delivery, यह delivery होती है, online मिल जाता है, to every person whose income tax has been deducted, a statement in the prescribed form, specifying the amount of tax deducted during the financial year, और इसके अंदर में लिखा होता है, मेरे against में कितना TDS deduct हुआ है, और इस basis पे में मेरे return में से minus करता हूँ, tax already deducted, हम tax payable निकालते हैं, और इस में से tax already deducted क्या करते हैं, minus कर देते हैं, एक important सवाल, section 200, TDS का due date क्या है, जब भी मैं TDS deduct करता हूँ, मुझे अगले महिने की पहली 7 तारिक तक क्या करना होता है, पहुचाना पढ़ता है, किसको, income tax department को, तो यह TDS का payment मुझे अगले महिने क पहले 7 तारिक तक देना होता है, लेकिन मार्च में जो TDS में deduct करता हूँ, इसे मुझे 30th April तक के पहुचाना होता है, so check कर लीजे, April से February में deduction हुआ है, 7th of the next month, so let's say April में deduct हुआ, 7th May में deduct हुआ, 7 June, लेकिन मार्च में अगर TDS deduct हुआ, तो 30th of April तक के मुझे पहुचाना है, So in case of March 30th April, will be the TDS payment date, यहां TDS के form लिखे हैं, लेकिन आप नहीं पढ़ेंगे, तो भी चलेगा, फिर आती है बाद TDS certificate की, Sir, जिसका भी tax मैंने deduct किया है, मैं उसे certificate issue करूँगा, उसके tax deduction का, मैं उसे बताऊँगा कि मैंने आपका कितना tax काटा है, यह certificate इसले भी जरूर है, क् कि बाद में चलके, आप 26 AS के साथ मैच कर सकते हैं, कि क्या सारी चीजे record हुई है या नहीं हुई है, form 16, 16A, 16B, इन में आता है यह certificate, यह certificate के form है, form 16, 16A, 16B, अगर आपके dad salaried employed है, तो उनको आता होगा form number 16, और other than salaried employed जो होता है, उनको आता है form 16A, so form number 16, annually आता है, last date है certificate receive करने की 31st of May, other than salary 16A के अंदर में आता है, और यह quarterly आता है, within 15 days from the due date, due date क्या थी, return file करने की 31st, अगर first quarter है, तो 31st July, तो 31st July से और 15 दिन, 15 अगर अगर तक के यह आ जाना चाहिए, Is that done? साथ ही साथ में कुछ penalty पढ़ लीजे, मैं जान मुझके पहले यह section पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि मुझे बिल्कुल पता है कि आप यह section बिल्कुल नहीं पढ़ने वाले, इसलिए मैं फटाफट यह section को आपको recall करवा दे रहा हूँ, कि बेटा यह देख, फटाफट फट कितनी penalty लग सकती है, जितना TDS का amount है उतनी penalty लग सकती है, penalty लगाएगा JCIT, मतलब Joint Commissioner of Income Tax यह penalty लगा सकता है, so failure to deduct TDS a sum equal to the amount of TDS, जितना TDS है उतनी amount की penalty वो लगा सकता है, दूसरी चीज, failure to file return of TDS, TDS का return हमें भरना था, अगर TDS का return हम नहीं भरते तो 10,000 से लेके 1,00,000 रु certificate नहीं दिया, यानि जो form number 16, 16A होता है, वो आपने provide नहीं किया, तो क्या, 100 रुपीस for every day of default, जो due date के बाद हर दिन होगा, उसमें 100 रुपीस का क्या लगने वाला है, penalty लगने वाला है, इसमें से अगर कुछ याद रखना है, तो ये एक याद रख लो, बाकि सब भूल दान बिलकुल, section 197, non deduction और lower deduction of TDS, meaning समझे, मान लीजे, मैं किसी को professional payment कर रहा हूँ, ये तो आप लोग को पता ही होगा, professional payment के उपर 30,000 के उपर जा रहा है, तो TDS deduct होता है, right, सो मान लीजे, मैं किसी को payment कर रहा हूँ, और ये payment हो रहा है 50,000 रुपीज, obviously बाते में क्या deduct करूँगा, मैं TDS deduct करूँगा, क्या deduct करूँगा, मान लीज मैं TDS deduct करूँगा, अब एक important सवाल, TDS मैं deduct करूँगा, सामने वाला बोलता है कि मेरे भाई, इसके अलावा मेरी को income ही नहीं, this is the only 50,000 my income, इसके अलावा मेरी को income ही नहीं है, और मेरा income since basic exemption limit से नीचे है, तो तुम मेरा tax क्यू deduct कर रहा है, मेरे को tax liability आती ही नहीं है, जब payer है, payer बोलेगा, देख भाई, तेरी liability आती है या नहीं आती, इससे मेरे को कोई linden नहीं है, पर payment 30,000 से उपर जा रहा है, तो मैं तो TDS ज़रूर deduct करूँगा, सामने वाला assessi बोलता है, अरे मेरे भाई, बात सही है, पर logic तो बता, मेरी income taxable ही नहीं है, तो TDS deduct करके करेगा क्या, assessi बोलता है, नहीं नहीं भाई, अगर मैंने TDS नहीं किया, तो मेरे को तो disallowance हो जाएगा, section 40 AI और IA, अगर payment किया, उस पर TDS deduct नहीं किया, तो disallowance attract करता है, तो मुझे तो disallowance हो जाएगा, में को तो TDS करना ही करना है, assessi बोलता है, कि यार देख मेरे income ही उत्ती नहीं है, तो क्यो tax deduct कर रहा है, पेर बोलता है, ठीक है, एक काम कर, तू income tax office से एक certificate लेकर आजा, lower deduction या no deduction का, lower deduction या no deduction का एक certificate लेकर कर आजा, यह certificate अकर तू लेकर क्या आजाता है, मैं deduct deduct नहीं करूँगा, या lower rate पर deduct कर लूँगा, में को कोई problem नहीं है, ऐसे cases में, क्या ऐसा कोई power है, answer is yes, ऐसा एक power है, section 197, section 197 क्या करता है, section 197 देता है, आपको power for no deduction और lower deduction का एक certificate, जो payee है, deductee है, यह जाएगा और certificate लेकर के आएगा कि इसका TDSC deduct नहीं होना चाहिए, या lower rate पे होना चाहिए, ऐसा कोई certificate अगर payer को receive हो जाता है, deductor को receive हो जाता है, तो deductor की responsibility बन जाती है, या तो TDS deduct नहीं करें, या lower rate पे करें, जब तक income tax department को further notice issue न here, in case of any person, some payable required to be deducted at the time of credit, as the case may be, under the relevant section, section बूल जाना, the AO is satisfied that total income of recipient justifies the deduction at a lower rate or no deduction of income tax, अगर AO satisfy हो जाता है, या lower rate पे deduct करना चाहिए, या deduct ही नहीं करना चाहिए, then, AO shall on application being made by assessi, give him such certificate as may be appropriate, AO क्या करेगा, उसको certificate देगा, कि हा, तेरा tax deduction नहीं होगा, या जो तेरा tax deduction होगा, या lower rate के उपर deduction किया जाएगा, where such certificate is given, the person responsible for paying the income, until such certificate is cancelled by AO, deduct at the rate specified in the certificate, जब तक फिर AO वो cancel नहीं कर देता, तब तक ये certificate क्या होगा, valid होगा, आईए सर, अगर आप देखेंगे, fast track book के अंदर में, पूरा का पूरा चीज़े दीवी है, इसमें की कुछ parts में जरूर लूँगा, आईए section 206AA, important, बहुत देर बाद मैं एक important point पर आया हूँ, 206AA, ये हमेशा थेरी में पूछे जाना वाला एक point है, क्या point है, जब भी अगर मुझे किसी का tax deduct करना होता है, सामने वाले के responsibility होती है, कि वो मुझे क्या दे, वो मुझे pan number दे, अगर उसने मुझे pan number नहीं दिया, तो मेरी responsibility है बन जाती है, कि मैं tax deduct करूँ, ये higher rate पर deduct करूँ, now, any deductee, any deductee, who is entitled to receive any sum, who is entitled to receive any sum, on which tax is deductible, shall furnish a span to the deductor, otherwise, otherwise, the tax shall be deducted, the tax shall be deducted at the rate specified, rate in force or 20%, what is rate specified, rate specified in DTAA, rate in force मतलब as given in act, तो DTAA में जो rate दिया होगा, या तो वो rate लेंगे, act में जो rate दिया होगा, वो rate रहेंगे, या 20% लेंगे, whichever is higher, whichever is higher, आपको ये rate क्या होगा, consider करना होगा, important point है, हर बार पूछा जाता है, 191, अगर कोई particular payment के ओपर TDS का कोई provision ही नहीं है, TDS deduct करेंगे, क्या, answer is no, 191 कहता है कि अगर कोई particular payment है, जिस पर TDS का कोई provision ही नहीं है, फिर उस income पर जो सामने वाला receiver है, normal तरीके से क्या देगा, tax pay करेगा, so in case of any income received, in receipt of which provision is not made, provision is not made under the chapter of TDS, and in case where income tax has not been deducted, income tax shall be payable, income tax shall be payable by the assessor directly, फिर वो अपनी income खुद compute करेगा, और वो क्या करेगा, tax को pay कर देगा, benefit to deducting clubbing and TDS, understand किजिएगा, सबसे बहली बात यहां पर 199 पढ़िए, कि जब मेरा tax deduct होता है, तो यह मेरे credit में जाएगा, ना कि जिसने tax deduct किया उसके credit में, यह माना जाएगा मेरी income से tax deduct किया जा रहा है, अब दूसरी बात, मान लीजे किसी की income मेरे में club हो रही है, out of the clubbing provision, clubbing provision से अगर किसी की income मेरे income में club हो रही है, और इस income के उपर TDS कटा होगा, क्या मैं उस TDS credit को claim कर सकता हूँ, answer is yes, rule 37BA, where the income is accessible is, where the income is accessible in the hands of person other than deductee, credit of TDS shall be given to such other person and not the deductee, फिर जिसके हाथ में income club हुई होगी, उसको उसका क्या मिल जाएगा, credit मिल जाएगा, circular number 23, 2017 मुझे लगता है कि यह अब भी relevant ही है, आपको जब भी payment मिलता है, यह inclusion of GST मिलता है, तो अब जो deduction होगा, वो net amount पे होगा यह inclusive of GST पे होगा, इसके उपर एक circular आया, circular number 23, 2017 जो यह clarify करता है, अगर GST separately shown है, तो TDS excluding GST पे होगा, अगर TDS separately shown नहीं है, तो TDS whole amount पे होगा, तो आपको हमेशा invoice देखना होगा, अगर GST separately है, तो सिर्फ normal value पे लेना होगा, excluding GST, अगर GST separately नहीं है, तो पूरे के पूरे amount पे आपको क्या करना है, GST कर देना है, आईए, चलते हैं एक एक point पे, सबसे पहले कुछ चीज़े जो हम अल्रेटी पढ़ चुके हैं, और important भी होगी, मैं आपको बता दूँगा, page number 3 पे आईए, page number 3 पे आपको दीखेगा, TDS on lottery and casual income and winning from horse races, हम ते topic income from other sources पे, जहां पे हम लोगों ने इस बारे में discuss किया था, कि अगर कोई भी pair किसी भी वेक्ती को winning दे रहा होगा, exceeding 10,000 rupees, तो उसको TDS deduct करना है, at the rate of 30%, so, इन दोनों को मिला के, एक साथ important कर लीजे, आप provision पर लेंगे, clear हो जाएगा, any person to any other person, if amount exceed 10,000 rupees, then TDS rate will be 30% at the time of payment, at the time of payment, right, आईए, सबसे ज़्यादा चलने वाला section, और almost हर एक बार इसके उपर question आता ही आता है, दो point आपको जो काम की बात याद रखनी है, एक, individual और होएफ पर ये section तभी applicable है, when they are liable to tax audit in previous preceding year, अगर previous preceding year में, उनका turnover tax audit limit से उपर जा रहा होगा, उनका turnover tax audit limit से उपर जा रहा होगा, तो current previous year में, जितने भी payments होंगे, इनके उपर उनको TDS deduct करना होगा, यही अगर, यही अगर other than individual and HOFA, सिर्फ limit भी exceed कर देता है, तो उनको TDS deduct करना होगा, सो कुल मिला के बात क्या है, अगर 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 tier, अगर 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 individual और HOFA, यह section इनके उपर तभी applicable है, जब previous preceding year में, turnover tax audit limit के उपर जा रहा होगा, सिधे शब्दों में when tax audit is applicable, क्योंकि limit उससे उपर जा रहा होगा, तो tax audit by default में आता ही है, so tax audit applicable होगा, तो previous year में, जितने payments होँगे, इनके उपर TDS करना है, इसको अब शब्दों में हम कहेंगे, specified SSE, जहान जे सुनना, अगर कोई भी specified person, oblique all SSE, specified person individual HOFA, who are liable to tax audit in previous preceding year, कोई भी person resident को pay कर रहे हैं, यही payment अगर non-resident को होगा, section 195 applicable होगा, section 195 क्या होगा, applicable होगा, अगर 30,000 single payment, या aggregate payment 1 lakh से जाधा exceed कर रहे है, exceed कर रहे है, यह जो limit है, यह थर्षोल limit है, जहाँ पर मैंने लिखावा है, इससे उपर गया, तो by default में TDS आजाएगा, single payment 30,000 के उपर गया, या aggregate payment कित्ते से उपर गया, 10, sorry, 1 lakh रुपे से उपर गया, अगर कोई भी व्यक्ति पे कर रहा है, किस चीज के लिए, contract के लिए पे कर रहा है, single value of the contract exceed 30,000, और aggregate value of contract exceed 1 lakh, 1% या 2% का TDS आपको क्या करना है, deduct करना है, कुछ exemptions आप लोग को दिये है, वो एक exemptions आपको बता देता हूँ, पहला, अगर SAC, यह contract personal nature का contract है, तो 194C में TDS deduct नहीं होता, यह contract अगर personal nature का contract है, TDS deduct नहीं होता, दूसरी बात, अगर payment good transport agency को कर रहा हो, वो अपना PAN दे देता है, and he does not have more than 10 goods carriage, इसमें TDS deduct करने का point है ही नहीं, so no TDS is required if contract is of personal nature, further no TDS is required if the payment is made to good transport agency, owning less than 10 goods vehicle, और contract for sale of goods, sale of goods के contract के उपर, कोई भी TDS इसके अंदर में deduct नहीं होता, याद रखना होगा, contract include works contract, works contract की definition आप एक बार देख लेंगे, फिर आते है 194E, यह एक चीज़ है जो inter-level पे भी पूची जाती है, हलागि यह final level की चीज़ है, बट inter-level पे भी यह पूची जाती है, TDS on payment to non-resident sportsman, entertainer या sports association, अगर किसी भी resident ने non-resident sportsman, sports association या entertainer को payment किया होगा, including the athlete, एक रुपे भी पे किया 20% से TDS आएगा, साथ-साथ में, साथ-साथ में, यहाँ पे क्या add करना होगा, आपको surcharge if any applicable, वो भी add करना होगा, plus HEC mandatory add करना होगा, generally आप क्या नहीं करते हैं, HEC या और surcharge add नहीं करते, but non-resident को जब payment कर रहे हो, तो mandatory surcharge if any and CES, आपको क्या करना होगा, add करना होगा, so any SSI जो non-resident sportsman, entertainer, sports association को पे कर रहा होगा, 20% plus surcharge if any, plus CES, इनको deduct करना होगा, mandatory, चलिए, next आते हैं, जो काम की चीज़ है, उची भी जाती है, 194J, आप notes देखोगे, तो मैंने बहुत कुछ cover किया है, notes के अंदर में, उम्मीद है आप एक बाद notes पढ़ लेंगे, हम पटाफट marathon के अंदर में, concept, concept recall कर रहे है, professional payment, technical payment, royalty and director sitting fees, ये चार चीज़े हैं, जो इस section में cover होती है, professional payment, royalty fees for technical services, and director sitting fees, सबसे पहले बता दू, director sitting fees पे, यहां की limit applicable नहीं है, जिसका मतलब ये है, director sitting fees अगर पे किया है, तो एक रुपए से आपको TDS deduct करना है, right, दूसरी बात, अगर professional payment, royalty, technical services, इनके लिए single payment, single चीज़ के लिए payment, 30,000 पर annum से exceed कर रहा है, तो yes, TDS deduct होगा, for example, मान लीजे, professional services, CA की professional services के लिए, payment क्या 50,000 रुपीज, क्या ये payment 30,000 से exceed कर रहा है, yes, इनको TDS deduct करना होगा, कितने percent से, 10 percent से TDS क्या करना होगा, deduct करना होगा, again, एक और बात, अगर ये personal services के लिए है, तो इस पर TDS deduct होने वाला नहीं है, दूसरी बात, call center के लिए, call center के लिए, जो TDS rate है, वो 2 percent है, और इसको पिछले बार, institute ने check भी कर लिया था, so check कीजिएगा, assessi, assessi कौन होना चीए, specified assessi, individual और HOF पे ये section तभी applicable है, या previous preceding year में tax audit था, तो previous year में, इस nature का कोई भी payment किया होगा, तो yes, आपको क्या करना होगा, TDS deduct करना होगा, at the rate of 30%, sorry, at the rate of 10%, however, this is for accept director fees, मतलब, director fees, अगर एक रुपे भी दे रहे हैं, तो आपको क्या करना है, TDS deduct करना है, 2% in case of call center, अगर payment call center को किया जा रहा है, तो TDS का rate कितना होगा 2%, एक notification आया था, जो कह रहा था, empire, coach, event managers, commentators, ये भी professional की category में आएंगे, और इनका TDS भी का होना चाहिए, 194J के अंदर में होना चाहिए, अब आते हैं 194LA, एक मिनट, J को important category में डालिया, LA को important category में डालिया, 194LA, याद रखने का तरीका, land acquisition, compulsory land acquisition, मैंने आपको बताया था, जब आप capital gain पढ़ रहे थी, तब मैं आपको बता दू, जब भी सरकार, land acquisition करती है, compulsory land acquisition करती है, और compensation, 2,50,000 से exceed करता है, तो 10% का TDS, deduct करेंगे, at the time of payment, चेक कीजेगा, TDS on compensation, of compulsory acquisition, in case of building, non agricultural land, any person paying to resident, exceed 2,50,000, 10% is the TDS rate, at the time of payment, page number 6 पर आजाईए, 194 IA, ये भी हमने capital gain में पढ़ा था, acquisition of land अगर 50 लाग से उपर जारा होगा, consideration for acquisition of land and building, अगर 50 लाग रुपए से उपर जारा होगा, 1% is the TDS rate, आपको deduct करना होगा, तो कोई भी buyer, buyer पैसे पे करता है, तो buyer, buyer अगर seller को पैसे पे कर रहा है, for consideration of land and building, और ये consideration 50 लाग से उपर जारा होगा, तो आपको 1% का TDS deduct करना है, याद रखेंगे, consideration जो होना चाहिए, ये 50 लाग से उपर होना चाहिए, राइट, तो एनी असेशी, resident असेशी को पै करता है, exceed 50 लाग रुपीज, 1% is the rate of TDS, राइट, अच्छा जी, this provision has to be complied, even if part payment is made, मतलब समझी है, सर, consideration है 60 लाग रुपीज का, आपने पहला installment दिया, 10 लाग रुपे का, क्या TDS deduct करेंगे, answer is yes, consideration 50 लाग से उपर है, payment method के बारे मां बात ही नहीं चल रही है, consideration कितने से उपर है, 50 लाग से उपर है, yes TDS has to be deducted, if jointly owns the property, jointly owns the property, joint owner है, तु भी क्या TDS deduct होगा, yes, consideration 50 लाग से उपर होना चीए, and TDS is attracted, even if each co-owner's consideration is less than 50 lakh rupees, यह TDS deduct होगा, irrespective of the fact, whether this property is hold as capital asset, और stock in trade, यह property stock in trade बोल के होल किया, यह capital asset बोल के होल किया, इस से फरक नहीं पड़ता, यहां आया है amendment, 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 amendment समझेगा, finance act 2019 से आया है amendment, जहां से सुनना, अब क्या हो रहा था, 50 लाग के उपर अगर consideration जा रहा था, तो TDS deduct हो जाता था, और सरकार की नजरों में लोग आ जाते थे, जो property बेच रहे हैं, अब इस से बचने के लिए, लोगों ने और builder ने क्या किया, कि consideration के concept change करे, उनने क्या किया, building का value कम, और other facilities के value जादा रख दी, like club membership fees, car parking, maintenance, water facility, ऐसे सब चीज़े add कर दी, जब TDS compliance की बारी आती, तो वो कहते, अरे हमारा consideration तो 50 लाग से कम है, ये तो other facility का fees है, property का consideration तो 50 लाग से कम है, सरकार को समझ में आ गया, कि ये लोग तो हमें, हाहा, बेवकूब बना रहे हैं, उनने provision कोई change कर दिया, उनने कहा, अब जब इक consideration की बात होगी, कि इस 50 लाग के लिए हम ऐसे सारे charges, by whatever name called, cover कर लेंगे, so मुझे लगता है, इस point के उपर आपको question आ जाएगा, and इसके लिए मैंने इसे क्या दिया है, important की category में डालावा है, so, check किज़ेगा, consideration shall include all charges in the nature of club membership fees, car parking, electricity, water, maintenance fees, etc. are incidental, सब कुछ इसके अंदर में क्या कर लिया, cover कर लिया, अब आपको tension लेने की ज़रूती नहीं है, 194 I, again important की category में, again important की category में, मुझे लगता है, July 20 and November 20 के लिए, TDS का जो chapter है ना, मेरे भाई, ये काफी important रहेगा, मैं expect कर रहा हूँ, इसके उपर एक independent question, क्योंकि बहुत सारे amendment हुए है, एक और amendment 194 I के अंदर में, 194 I क्या cover करता है, rent cover करता है, कौन सा rent cover करता है, सारे रेंट cover करता है, specified asset का जो यहाँ पे लिखावा है, अगर annual rent, 1,80,000 के ऊपर जाता था, तो TDS deduct करना था, इस साल सरकार ने इस limit को आगे बढ़ा दिया, 1,80,000 से ये limit को कर दिया गया, 2,40,000, क्या limit कर दिया गया बोलो, 2,40,000 की limit कर दिया गया, और कहा कि अगर कोई भी person rent पे कर रहा है, exceeding, exceeding 2,40,000 रुपीज, then TDS deduct होगा, अच्छे 2,40,000, property अगर co-owned है, तो each co-owner का share 2,40,000 के ऊपर जा रहा होगा, तो ही TDS deduct करना है, नहीं, तो TDS deduct नहीं करना होगा, राइट, चेक कीजेगा, असेसी कौन होना चीए पेर, इंडिविज्वल और हुएफ पे ये section तभी लगेगा, जब previous preceding year में, वो tax audit के लिमिट के उपर जा रहे होंगे, तो current previous year में, जो rent 1,80, 40 के उपर गया, उसके उपर क्या पे करना होगा, TDS पे करना होगा, TDS कित्ता होगा सर, पेरेंट की बात कर रहे है, rent of any land, building, land appartement to building, machinery, plant equipment, furniture, fittings, whether or not above, are owned by the SEC or not, तो ये सारे payments, जब business payments होते हैं, ये सारे business payments क्या किये गए हैं, cover किये गए हैं, TDS purpose के लिए, क्या किये गए हैं, सर, cover किये गए हैं, TDS purpose के लिए, TDS is also required to be deducted on advance rent, advance rent भी अगर आप टे कर रहे हैं, and that is exceeding 2,40,000, including the actual rent, आपको TDS deduct करना होगा, where the share of each co-owner is definite and ascertainable, the limit of 1,80,000, 2.40,000, the limit of 2.40,000, will be applicable to each co-owner separately, ये point याद रखे, ये point याद रखे, Japan Airlines का case, not so important, security deposit पे भी क्या TDS deduct करना है, अगर ये security deposit रेंट के अगेंस में adjustable है, तो yes, we have to deduct the TDS, अगर ये उसके अगेंस में adjustable नहीं है, तो आपको TDS deduct करने की ज़ौरत नहीं है, TDS on payments to hotel, अगर accommodation रेगिलर बेसे सबने हैं, तो TDS deduct करना है, accommodation अगर रेगिलर बेसे सबने हैं, तो TDS deduct करने की ज़ौरत नहीं है, major इतने point इसके अदर में याद कर लिजे, काम का तम हो जाएगा, 194DA लगता है यह आएगा और important है because there is an amendment 194DA maturity proceeds of LIP इस concept को थोड़ा ध्यान से पढ़ना C होता क्या था Assessi let's say life insurance premium pay कर रहा था to the company LIC जब यह premium देता है ना he gets the deduction under section 80C कभी ना कभी तो आएगा जब LIC इसको क्या देगा final amount देगा plus bonus provide करेगा यह इसको क्या देगा final amount देगा plus क्या provide करेगा bonus provide करेगा अब सवाल यह उट रहा है जब LIC Assessi को एक final amount plus bonus देगा तो क्या इसके ओपर TDS deduct करना था क्या answer था हाँ वो था 194DA के अंदर में अब तक ऐसा होता था कि इसके अंदर में 5% TDS deduct होता था इस साल का पहला amendment कर दिया गया है 1% sorry जान से सुनिये इसको कर दिया गया है कितना 5% so if the amount exceed rupees 1 lakh if the amount exceed rupees 1 lakh 1% and after 19 2019 एक September 2019 के बाद अगर कोई amount दे रहा है तो इसके ओपर 5% का क्या होगा TDS deduct होगा यह वो पहला amendment अब इसमें आया दूसरा amendment दूसरा amendment क्या था जरह समझेगा और बहुत practical logical point था मान लीजे मैंने 80,000 rupees in total premium अब तक के दिया है LIP मुझे finally 2 lakh rupees दे रही है 80,000 मैंने premium बोल के दिया bonus वगरे सब मिला करके मुझे 2 lakh रुपे मिल रहा है अब होता यह था provision यह थी कि 2 lakh के ओपर TDS deduct हो जाता था assessi ने department से एक बड़ा ही interesting सवाल पूचा assessi ने department से बड़ा ही interesting सवाल पूचता tax तो income पर deduct होता है ना तुम तो पूरे proceeds के ओपर TDS deduct कर रहे हैं यह तो altogether रहोंगे logical बात भी थी कि भहिया tax कब deduct होता है logical बात पर टाक्स कब deduct होता है income पर deduct होता है आप तो मेरे पूरे 2 lakh पर TDS कर रहे हो मतलब जो amount मैंने invest की है इस पर भी TDS हो जा रहा है यह तो मेरा investment है ना investment पर क्या TDS होता है investment पर तो कहीं TDS होता ही नहीं मेरे ही investment पर तुम TDS भी काट ले रहे हो यह तो अजीब बात है income पर काट हो ना tax यह तो तुम मेरे investment पर भी काट ले रहे हो सरकार को ये बात समझ में आई कि हाँ इनके law drafting में हो गई है गल्टी line को सुधार आगया और नए provision insert के गए कहा difference के उपड़ TDS आएगा मतलब जो TDS होगा वो amount payable minus amount invested के उपड़ आएगा इस section में दो amendment मुझे लगता है confirm ये point आना ही चाहिए आपको exam में point पढ़िएगा amendment मैंने लाल कलर से बिलकुल highlight करके दिये वे है any person कोई भी resident को pay कर रहा है अगर एक लाख रुपए से उपड़ जा रहा है एक साल के अंदर में तो 5% से अगर सप्टेंबर के बाद होगा तो deduction कित्ते पे होगा total sum received word देखेगा total sum received minus insurance premium paid तो जो भी SSG को total sum मिलने वाला है इसमें से उसने जितना insurance premium pay कर दिया है difference पे क्या होगा TDS होगा at the rate of 1% और 5% depending upon the date क्या ये दोनो date याद रखने हैं और percentage याद रखना है answer is yes, दोनो date और दोनो percentage आपको याद रखना है 194D insurance commission important no अगर कोई भी insurance company किसी भी agent को commission दे रिये साल भर का 15,000 से उपर का commission दे रिये साल भर का 15,000 से उपर का तो आपको क्या करना होगा TDS deduct करना होगा at the rate of 5% so if insurance company दे रिये agent को amount exceeding 15,000 in a year 5% is the TDS amount 5% is the TDS amount that is rate 193 डालिये इसे important category की list में पहले read कीजे read कीजे फटाफट 193 किस बारे में बात कर रहा है सेट सेट बात कर रहा है interest on securities securities के उपर जो आप interest दे रहे हैं उसके बारे में बात कर रहा है security के उपर जो आप interest दे रहे हैं security मतलब क्या it may be a debenture, it may be a bond or kind of a similar security security के उपर जो interest दिया जा रहा है उस पे आपको क्या करना होगा TDS deduct करना होगा point समझते हैं कितना यहां आया है change यहां क्या आया है change आया है amendment आया है और इस amendment को मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ जान दे सुनिएगा कोई भी व्यक्ति किसी भी resident को अगर पे कर रहा होगा कोई भी व्यक्ति किसी भी resident को अगर पे कर रहा होगा तो company पे कर रही होगी interest 5000 से उपर जा रहा है TDS deduct करना है local authority उनके bonds के उपर दे रही होगी interest 10,000 से उपर जा रहा होगा तो आपको TDS deduct करना है 7.75% saving bonds जो आए हैं ये taxable होंगे इस section के अंदर में 7.75% bond के उपर जो interest दिया जा रहा है that will be taxable under section 193 अब कुछ important बात ध्यान से सुनियेगा generally central government और state government जो security issue करती है इसके उपर TDS नहीं होता generally central government और state government जो security issue करती है इसके उपर TDS deduction नहीं होता हाला कि पहला amendment central government interest जो पे कर रही है central government no deduction shall be made however TDS shall be deducted on 7.75% saving taxable bond 2018 7.75% taxable bond जोँगे इन पर TDS ज़रूर deduct करना है सरकार ने clear कर दिया दूसरा sir आपको याद होगा जब हम लोग 54 EC पढ़ रहे है bonds NHI के bond REC के bond Indian Finance Corporation और Power Finance Indian Railway Finance Corporation और Power Finance Corporation के दो bond add किये गए थे अब इन दो bonds को promote करने के लिए सरकार ने क्या कहा कि अगर कोई Power Finance Corporation या Indian Railway Finance Corporation का जो bond है इसके उपर investment करता है तो जो interest आ रहा है इस पर TDS डिड़क नहीं होगा सिर्फ और सिर्फ एक की objective इनके अंदर के इनके अंदर investments लेके आने का So Indian Railway Finance Corporation and Power Finance Corporation इसके उपर there will be no TDS इनके उपर कोई TDS होने वाला नहीं है यह point को बिलकुल याद रखना होगा आपको 194 amendment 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 जनरली TDS on interest other than on security security को छोड़ करके other चीजों के उपर जो interest generally loans वगरे पे जो interest आते हैं वो इसके अंदर में cover होते हैं now individual or HF को इस section तभी अप्लिके बले है जब previous preceding year में turnover exceeds the prescribed limit of tax audit and other SSC को तभी अप्लिके बले if it exceeds the prescribed limit अगर अगर payment of interest जो है यह 5000 रुपे से exceed कर रहा है तो yes आपको क्या करना है TDS deduct करना है यही interest अगर other cases में exceed कर रहा है पहले यहां लिखा होता था 10,000 रुपीज अब इसको कर दिया गया है 40,000 रुपीज अगर अब यह interest 40,000 रुपीज से exceed कर रहा है यह senior citizen की case में 50,000 रुपीज से exceed कर रहा है तो आपको TDS deduct करना है तो अब नया amendment क्या आया है यहाँ पर 10,000 की limit थी इस limit को exceed करके कित्ता कर दिया गया है 40,000 और senior citizen तभी deduct करेगा जब उसका interest payment exceed कर रहा होगा 50,000 से तो वो एक amendment ले करके आए हैं कुछ और बाते इस section के अंदर में TDS कित्य परसेंट से आएगा 10% से आपको क्या आएगा TDS आएगा यह इसके अंदर में काम की चीज़ core banking solution यहाँ पर भी आपको limit change करनी होगी 10 के जगा अब 40 करना होगा अगर company core banking solution देती है तो यह 40,000 की limit है यह each branch है अगर core banking solution नहीं है तो 40,000 की limit इच branch की है अगर core banking solution है तो all bank मिला करके जो limit है यह limit आजाएगी कितनी 40,000 रुपीज यह done 194 EE काम का है नहीं अगर post office अगर क्या करता है post office payment करता है national saving scheme का अगर post office payment करता है national saving scheme का और यह payment 2500 से exceed कर रहा है तो 10% का TDS आएगा अगर mutual fund repurchase करती है यह मैं आपको समझा तो क्या है एक समय था जब mutual fund ने क्या किये थे units issue किये थे क्या किये थे units issue किये थे और इन units का आपको deduction मिलता था under section 80 CCB under section 80 CCB का आपको क्या मिलता था units मिलता था now recently SEBI guidelines issue ही और SEBI guidelines जो issue ही उनने कहा हर mutual fund को एक order दिया कि आप अपने जो 80 CCB वाले units थे इसे वापस से repurchase करेंगे repurchase करेंगे मतलब company पैसा देगी किसको unit holder को और इस पर TDS deduct करना है so mutual fund company किसी भी व्यक्ति को क्या कर रही है pay कर रही है any amount तो 20% सा आपको क्या करना है TDS deduct करना है फिर आते है 194 जी बिल्कुल काम का नहीं जो कहता है अगर lottery selling commission 15,000 से उपर जा रहा है तो 5% का TDS deduct करना है कौन deduct करेगा जो भी lottery seller का commission दे रहा है अगर ये commission 15,000 से उपर जा रहा है आप एक बार देखेगा चाहे वह insurance commission हो lottery selling commission हो या normal commission हो 15,000 के उपर गया 5% का TDS rate तो stockage और distributor किसी भी person को अगर दे रहा है 15,000 पर annum से उपर जा रहा है तो 5% का TDS आपको क्या करना होगा deduct करना होगा ठीक उसी तरीके से 194H commission और brokerage again same 194H हर तरेके का general commission और brokerage cover करता है 15,000 से उपर जा रहा है तो 5% का TDS इनके उपर क्या है applicable तो आप lottery बेच रहे हो insurance बेच रहे हो या normal commission 15,000 5% का straight away rate लगा के रख दीजे फिर आते हैं 194IB important mark करके रखिए 194IB important mark करके रखिए TDS on rent payable other than under section 194I generally 194I के अंदर में personal rent cover नहीं होते है 194IB personal rent cover करता है 194IB क्या करता है सर personal rent cover करता है ध्यान से सुनिएगा एक बार section को पढ़िए just come in 2 minutes एक बारbers को पसा तास्मार्स condemn common mark करके लेक में freelance beingолот ये भी से सुनिएगा पहादा है। और एंदर में रहे हादारै अजे शर Пред झाल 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 चलिए पर मंत से तो यहां पर टीडेक्ट होगा यह काम की चीज़ है यहां पर कॉंसर रेंट आता है जो रेंट किस के अंदर में नहीं आता 194I के अंदर में नहीं आता है फिर आते हैं 194IC इंपोर्टन्ट है आणजी बिल्कुल इंपोर्टन्ट है आपको याद होगा तो हम लोगों ने capital gain पढ़ा था capital gain में हम लोगों ने registered redevelopment agreement पढ़ा था registered redevelopment agreement पढ़ा था जहां पे आप अपनी property किसको देते हो builder को देते हो builder क्या करता है इसके उपर अपना नहीं बिल्डिंग मनाता है registered redevelopment agreement के अंदर में जब भी builder resident को कोई payment करेगा एक रुपए भी पे कर रहा है तो वो क्या करेगा 10% से TDS डिड़क्ट कर लेगा आप किसी भी तरीके से दे रहे हैं वो सभी इसके अंदर में क्या हो जाएंगे कवर हो जाएंगे अब आते दो और important topic पे जो मैं जाता हूँ कि आप यहां पे लिखे राइट सो आपको लिखना होगा जल्दी से आ जाईए section 194N ये एक ऐसा section है जो confirm आपको आना है मतलब आना ही है 194N ये एक section आपको जरूर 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 आने वाला है और exam में amendment भी है आपको इसे याद रखना होगा mandatory ये एक section लाया गया है withdrawal withdrawal of cash द्हांजे सुनिएगा withdrawal from cash कोई भी bank cooperative society being a bank या फिर post office या फिर post office जो पे कर रही है अपॉन विड्रॉल in cash in cash from one or more account accounting exceeding 1 crore TDS at the rate of 2 percent shall be applicable TDS shall be applicable at the rate of 2 percent पॉइंट समझेगा पॉइंट क्या है ये नया सेक्षन है इसी साल लाया गया है 194N आपको पूछेंगे इसके उपर कुश्चन आने वाला है बहुत ज़्यादा इंपॉइंट मार्क कर लीजे कोई भी बैंक, को आपरेटिव सोसाइटी या पोस्ट ऑफिस, किसी भी परक्ती को पे कर रही अपन विड्रॉल यानि किसी भी विख्ती ने कैश विड्रॉ किया एक या ज्यादा अकाउंट से उस बैंक के साथ एक या ज्यादा अकाउंट से उसी बैंक के साथ अलग-अलग बैंक की बात नहीं चल रही एक या ज्यादा bank से उसी account के साथ आपने withdraw किया है एक करोण रुपे से उपर का withdraw किया है तो 2% का TDS आप से deduct कर लेंगे game over इतना ही section है हलाकि ये section बोलता है ये section तब apply नहीं करेगा जब लिख के रखे not applicable so cash withdrawal withdrawal एक करोड से उपर जा रहा है तो 2% का TDS लगेगा लेकिन ये section तब applicable नहीं होगा जब payment किसे किया जा रहा है if payment is made to point number A government अगर ये withdrawal government ने किया है तो आपको ये section applicable नहीं होने वाला दूसरे banking company ने और cooperative bank ने मैं आपको याद दिरा दू कि एक bank अपना पैसा दूसरे bank के chest में रखता है ऐसे cases में अगर कोई bank या cooperative ही withdrawal कर रही है तब ये section applicable नहीं है third any banking correspondent now what is banking correspondent banking correspondent क्या होते है आजकल कई bank ऐसी भी है जो आपको home delivery कर रही है cash की मतलब आप अपने you know पूरी procedural aspect online कर देते हैं और आपको delivery चीए तो cash की भी delivery होती है और इसके लिए एक agency appoint होती है RBI द्वारा आप ऐसे cases में ये जो banking correspondence है ये bank से cash withdraw करते हैं और अलग-अलग जगह लोगों को बाट के आते हैं में भी अलग bank अलग जगह उपर बाट के आते हैं ऐसे cases में banking correspondent अगर एक करोड रूपए से उपर निकाल रहा है तब ये section applicable नहीं है चौथा white label ATM operator अगर white label ATM operator क्योंकि ATM को refill करना होता है तो white label ATM these are authorized by RBI ये अगर एक करोड से ज़ादा withdraw कर रहे हैं तो इनके उपर ये section applicable नहीं है मतलब TDS deduct नहीं होगा next any other person so specified लिखके रख लीजे ये section 194N अगर cash withdrawal होता है एक करोड से ज़ादा होता है एक या more account से in aggregate साल भर में एक टाइम पर ही नहीं इन aggregate अगर एक करोड रुपए के उपर जाता है तो 2% का TDS deduct होगा हाला कि अगर ये लोगों को payment किया जा रहा है तो TDS करने की ज़ौरत नहीं है अब आजाते हैं लास्ट सेक्शन के उपर TDS के 194M अगेन एक नया सेक्शन जो आपको लिखना होगा लिखना होगा able some payable by individual or HUF some payable by individual or HUF अब यहां पर वर्क के नेचर में पर्सनल पेमेंट्स भी कवर हो गए यादोगा 194C for any work other than covered under section 194C, 194H, 194J, 194D, exceeds 50,00, TDS has to be deducted at the rate of 5% यह एक और section ऐसा है जो आपको confirm पूछा जाएगा देखिए 194C के अंदर में कौनसे individual HOF 194C, HJD, यहां पर कौनसे person cover होते हैं who are liable to tax audit, अब मान लीजे SSC tax audit के अंदर में liable नहीं है लेकिन वो 50,00,000 रुपे के उपर का payment करता है in aggregate, उसको 5% का TDS deduct करना होगा और इस section के अंदर में कहीं पर भी business payment नहीं का है मतलब मान लीजे आपने क्या किया, एक caterer को अपनी बेटी की शादी में caterer को 50,00,000 रुपे से उपर का payment किया क्या TDS deduct होता था 194C में, answer is no क्योंकि contract personal nature का हो जाता था अब वही इस section के अंदर में cover हो जाएगा और उसको TDS deduct करना पड़ेगा at the rate of 5% मैं आपसे request लूँगा 194N और M, mandatory ली पढ़के जाना है और ये important category के list में है दोनों के दोनों, right इस topic को और easy बनाने के लिए मैंने आपको TDS की दी है पूरी की पूरी summary exam से बिलकुल थोड़ी देर पहले आप जब मेरा marathon देख रहे होंगे इस summary के थुरू पढ़ लेना इस summary में सब कुछ दियावा है इस summary में सब कुछ दियावा है और इतनी मेनत आपको नहीं करनी master ने already मेनत कर लिये अब आते हैं last point TCS के उपर और section को end करते हैं और इस topic को भी end करते हैं अगर seller seller collect करता है TCS किस से collect करता है sir buyer से collect करता है अगर seller ये particular चीजे बेच रहा है किसको buyer को तो वो TCS भी क्या करेगा collect करेगा seller मतलब कौन होना चीए seller includes central government, state government, local authority, company, LLP, individual who are liable to tax audit buyer कौन होना चीए, buyer कोई भी होगा other than government, club, or in case of retail sale याद रखे TCS retail sale के अंदर में नहीं आता wholesale के अंदर ही आपको क्या cover होता है TCS cover होता है TCS आपको deposit करना होता है on the last day of the month जिस month में आपने collect किया उसी month के end में आपको क्या करना होता है TCS collect करना होता है TCS के rate याद रखेगा alcoholic liquor for human consumption alcoholic liquor for human consumption पे 1% जो चीज़े याद रहने लायक है मैं उसी को आपको important mark करा रहा हूँ Tendu leaves जिसे हम अलग सब्दों में कहते है BD patta Tendu leaves जिसे हम अलग सब्दों में कहते है BD patta 5% का आपको TCS collect करना है timber obtained from forest और other than forest 2.5% का TCS collect करना है right scrap 1% का TCS आपको collect करना है scrap के उप़र parking lots 2% toll plaza 2% mining and querying rights 2% mineral coal and lignite 1% and bullion जो cash मा purchase किया जा रहा है हला कि अब ये बिल्कुल काम कर नहीं है क्योंकि 2,00,00 रुपए का cash purchase करोगे 269 SSNTK provision आ जाते हैं तो ये last वाला आप cut कर दीजे कोई sense नी बनता है इसका 1% का TCS collect होगा ये है TCS का return जिस तरीके से TDS के return भर जाते हैं उसी तरीके से TCS का return भी भरा जाता है और जिस तरीके से TDS का return प्रोसेस होता है उसी तरीके से TCS का return भी प्रोसेस होता है तो बिल्कुल उसी तरीके से जैसी आपने TCS रिटन भरा ये रिटन को चेक किया जाएगा अर्थमेटिकल एरर इनकरेक्ट क्लेम पे, इंट्रेस्ट, फीस और अधर सम पेबल निकाला जाएगा और आपको एक इंटिमेशन जनरेट किया जाएगा, अगर पेबल होगा और रिफंड होगा तो आपको क्या कर दिया जाएगा, रिफंड ग्रांट कर दिया जाएगा, बिल्कुल TDS के जैसा ही TCS का प्रोसेसिंग होता है, तो आप एक जगह भी पढ़ लोगे तो दूसरी जगह आटमाटिकली वो कबर हो जाएगा, दन प्रभू, येस यहाँ पर TDS और TCS कलेक्शन से रिलेटेड मैंने चार्ट दिये वे हैं, इस चार्ट को बस एक बार बहुत ध्यान से पढ़ लेना आपको पूरा प्रोसेस एकदम एजीली कवर होते वे दिख जाएगा, और इस तरीके से हमने अपना एक और टॉपिक खतम कर दिया, TDS और TCS, मैं इंपोर्टन सेक्शन के लिस्ट वापस बना दे रहा हूँ, इतने इंपोर्टन सेक्शन परोसीजर वाले तो पूरे पढ़ने आपने, प्रोसीजर वाले जितने मैं ने पढ़ा है वो पूरे पढ़ लेने हैं, इसके बाद आपको जो पढ़ना है, वो है, 193, 194C, 194J, 194I, 194IB, 194LA, 194IA, 194N, 194M, 194DA, 194H, 194E, and TCS, ये इतनी चीज़े आप लोग पढ़ लेंगे, आपका गेम ओवर हो जाएगा, ये मैंडेटरिली पढ़ना है एक्जाम से एक घंटे पहले, बाकि सब एक बार पढ़के छोड़ देना, बाकि कुछ इतना इंपोर्टन नहीं है, पढ़ ये चीज़े तो आपको एक्जाम से एक घंटे पहले कंफर्म रिकॉल करनी है, उसमें भी 194N और M, आपको कंबल सरी लिए रिकॉल करना ही है, देन प्रभू, येस, और यहाँ पर हम लोगों ने TDS भी खतम किया, सर बहुत मेहनत लगती है, आप, ये नो, माइट भी जो इसको यूट्यूब के उपर देख रहा होगा, टेलिग्राम के उपर दे रहा होगा, इंस्टाग्राम के उपर देख रहा होगा, जो बच्चे मेरे साथ इंस्टाग्राम पर कनेक्ट होगे, अगर आपको मेरी मेहनत परसंद आई हो, तो मुझे फीडबैक जरूर दीजेगा कि कैसा लगा आपको ये, मैं फीडबैक जरूर लेना चाहूँगा, ज्यिएर का कैसा लगा, आप इंस्टाग्राम पर मुझे मेसेज कर सकते हैं, मेरा गाइडी का लिंक आपको नीचे देज़िए, आप मेसेज कीजिएक कैसा लगा, और सर्मय हाब को बतादू, रात का टाइम है, हम लोग लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं, और continuously भिड़े पड़े हैं कि बच्चे का कुछ हो जाए और बहुत मैनत लगती यार literal sense में बहुत मैनत लगती एक teacher को इतना सब कुछ कवर कराना सी जब marathon हम लोग record करते रहते तो objective बड़ा clear होता है कि कितने short तरीके से इसे complete कर लिया जाए yes or no कभी भी objective बड़ा simple होता है हम बच्चों को already regular batch दे चुके होते हैं fast track batch दे चुके होते हैं उसके बाद कई बार बच्चे पूछते हैं sir marathon क्यों record करते हो मैंने का यार उन बच्चों का क्या जिनकी मतलब 7 लोग classes सही नहीं होई होगी मान लो मेरा भी classes लगाया होगा और उसने सही तरीके से नहीं किया होगा for any good reason तो यार ठीक है ना as a teacher सिर्फ income की बात नहीं होती है as a teacher अपने बच्चों का result की बात होती है might be जब आपका result आता है जितने खुश आप होते हो जितने खुश आपके parents होते हैं कुछ आपके teacher भी होते हैं लेकिन हर बार ऐसा देखने को मिलता है कि एक बार आप पास हो गए तो फिर कौन teacher और क्या तो पर ऐसा मत कीजिए आपने जिस teacher से पढ़ा है और मैं आपको एक और बात बता दू हर teacher अपनी पूरी मेनत कर रहा है ऐसा नहीं होता है कि यह बेस्ट है वो बेस्ट है कोई बेस्ट नहीं क्योंकि मेरे को हर बार मेसेज आता है सर बहुत बेस्ट है हम फैन है यह हो है मैं बोलता हूँ यार मैं as a big brother मैं मेरी help कर रहा हूँ मैं as a big brother क्या कर रहा हूँ मेरी help कर रहा हूँ और मेरे जित्ते भी दोस्त है मैं उन सभी के help कर रहा हूँ राइट सो यहां पर हम लोगों ने एक और टॉपिक खतम कर दिया अब आप एक ब्रेक ले लिजिए ब्रेक ले करके आप फटाक से वापस आईए राइट मैं अपना माराथान कंटीन्यू करता हूँ चलिए अब स्टाट करते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक को क्लबिंग ऑफ इंकम एक बड़ा टॉपिक टीडिये सोनी के बाद एक छोटे टॉपिक की ज़रुत है अदर्वाइस आपका मैंड बिल्कुल स्टब हो जाएगा क्लबिंग छोटा सा टॉपिक है फटा-फटा में इ क्योंकि खुद होके तो असे सी बताने से रहा कि मैंने अपनी इंकम किसको ट्रांसफर करी है तो चाप्टर यह तभी अपलाए कर सकता है जब आपके ऊपर क्या लगी हो असेस्मेंट लगी हो इसको प्राक्टिकली समझने के लिए कुछ सेक्शन इंपोर्टन होंगे जिसक कि अगर हम बात करें तो क्लबिंग प्रोविजन अट्राक करता है जब हम इंकम क्लब करते हैं तो लॉसस भी क्लब होते हैं तो लॉसस भी क्लब किये जा सकते हैं क्लबिंग उसी हेड में होती है जिस हेड में इंकम कमाई है तो अगर माइनर की इंकम क्लब हो रही है माइनर की जाती है, clubbing के जो provisions है, यह mandatory provisions है और इसमें से आपको benefit allowed होंगे, सबसे पहले बात करते है section 60 की, important category की list में है, हाँ, important category की list में है, तो सबसे पहले section 60, transfer of income without transfer of asset, any person who transfer the income to any another person without transferring the asset, the income there from will be clubbed in the hands of transferer, for example, मान लीजे मैंने एक FD रखी bank के अंदर में, और उसके उपर आने का वाला जो interest था, मैंने banker को inform किया की मुझसे मेरे son के account में transfer कर दिया जाए, now, I have transferred the income without transferring the asset, this amount will be clubbed in the hands of Vijay, that is me, so any person transfer any income without transferring the asset, then such income will be taxable in the hands of transferer, फिर आते है section 61, revocable transfer, revocable transfer क्या था, यह actually tax planning थी, जिसको curve up किया था section 61 को ला कर लेते थे, जब asset की कोई income आती थी, तो वो सीधा का सीधा asset transfer कर लेते थे, कुछ सालों के लिए, और कुछ सालों बाद वापस से उस asset को क्या कर लेते थे, re-acquire कर लेते थे, सरकार को समझ में आगया कि यह जो transfer किया जा रहा है, यह सिर्फ और सिर्फ tax avoid करने के लिए किया जा रहा है, और उन्हों ने क्या कर दिया, ऐसे कोई भी agreement जिसके तहत, आप अपना कोई asset transfer करते हैं, और कुछ सालों बाद इस asset को लेने का वापस अधिकार रखते हैं, ऐसे revocable transfer से भी आने वाली income transfer के हाथ में tax की जाएगी, for example, मान लीजे, Salman Khan ने being human trust को asset transfer कर दिया, और जो transfer का agreement जा इसके अंदर में लिख दिया, that he can have the asset asset after 5 years, ऐसे cases में यह transfer revocable transfer हो जाता है, and income therefrom will be chargeable to tax in the hands of Mr. Salman. So, income arising to any person by virtue of revocable transfer shall be included in the total income of the transferer, transferer defined किया गया नीचे, provision of 61 shall not apply where revocable is after the lifetime of assessee, यह section तब apply नहीं होता, जब यह revocable होगा after the lifetime, मान लीजे, transfer के agreement में Salman ने लिख दिया, यह asset मेरे बनने के बाद मेरे घरवालों को आएगा, ऐसे cases में section 61 क्या नहीं करेगा, apply नहीं करेगा, next provision पर चलते हैं, जो सबसे ज़्यादा important है, और आपको भी पता है, यही चीज़ पूछी जाती है, minor's income, minor कौन होता है, who has not completed the age of 18 year, minor को अगर कोई income आ रही है, तो क्या यह club होती है, क्या यह, depend करता है, कौन सी income आ रही है, क्योंकि तीन तरह की minor income club नहीं होती, और वो minor के हाथ में ही taxable होती है, three kind of income is taxable in the hands of minor itself, and they are not clubbed, what are these income, income earned out of skill and talent, and income which is earned out of skill and talent, like drawing, painting, business is not a skill or talent, lottery and other things are not skill or talent, so if it is earned out of skill or talent, like dance, painting, drawing, etc, these income will not be clubbed and taxable in the hands of children itself, second, income earned out of manual work done, 14 साल के बाद भारत में आप कोई भी काम कर सकते हैं, provided आप legal काम कर रहे हो, तो sir, अगर आपने यह manual work से खुद कमाया है, तो यह income club नहीं होगी, और यह आपी के हाप में taxable होगी, three kind of income is handicap, अगर minor handicap है, तो इसकी income club नहीं होती, और minor के हाथ में क्या की जाती है, assess की जाती है, इन तीन चीज़ को छोड़ करके, हर income minor की club होती है, in the hands of parents, depending, parent marriage subsist, और parent marriage do not subsist, अगर parent marriage subsist करता है, तो उसके हाथ में club होगी, जिसकी income ज़्यादा होगी, before this clubbing, अगर parent marriage subsist नहीं करता, तो clubbing उसके हाथ में होती है, जो उस child को क्या करता है, maintain करता है, चार्ट देखेगा, if parent marriage subsist, clubbing will be in the hands of parents having greater income, if marriage do not subsist, in the hands of the parent who maintain the child, उसके हाथ में होगी, who maintain the child, अच्छा जी, एक और point, जब भी किसी minor की income को clubbing हो रहा है, 1500 rupees per child exemption is available, irrespective of number of child, अगर minor की income club हो रही है, तो 1500 rupees per child का आपको क्या मिलेगा, exemption मिलेगा, irrespective of number of child, जित्ती income club हो रही है, एक minor की, per minor 1500 rupees के exemption अविलेबल होगा, यहाँ पर child में step child भी include होता है, और adopted child भी include होता है, एक बार minor majority attend कर लेता है, उसके बाद यह provision applicable नहीं होती, आईए, section 6414, यह कब लाये गया था, इसके बीचे की history बता देता हूँ, आपको प्रोविशन बहुत easily समझ में आ जाएगा, point क्या था, लोग क्या करते थे, एक जमाना था जब ladies को income tax में benefit बहुत जादा होता था, जब उनका slab rate भी जादा होता था, as compared to men, yes, as a situation था, आज male और female के लिए slab rate एक ही है, पर income tax में एक समय ऐसा जरूर रहा है, जहाँ females को जादा benefit मिला है, आप देखेंगे, आपके घर के most of the business जो old होंगे, वो भी आपके घर के ladies के नाम पे होंगे, जबकि वो housewife है, लोग क्या करते थे, अपने asset जो है, यह transfer करते थे spouse को for inadequate consideration, लोगों को जब पता चला, कि लोग इस तरीके का कोई transaction कर रहा है, कि अपनी income वो wife के नाम पे दिखाना शुरू कर दे रहे है, income tax ने एक section लाया और कहा, if any person transfer the asset for inadequate consideration to wife, wife को transfer हो रहा है, तो gift के provision अपलाए होंगे, gift उसके हाथ में taxable नहीं होगा, लेकिन इस asset में जो income आ रहा है, यह income husband के हाथ में club कर दिया जाएगा, transferer बोल करके, इस section का एक point याद दिदा दू, अगर transfer होने वाली property house property है, तो section 27 deemed donor का condition अपलाए होगा, और other than house property है, तो 64 के अंदर में taxability आएगी, दोनों ही case में clubbing होगी, बस section differ करेगा, house property होगी तो 27, house property नहीं होगी तो 64, income from house property, taxable in house property in the hands of transferer, under section 27 as deemed donor, other income will be taxable under section 64, तो जो person transfer कर रहा है, inadequate consideration में, उसके ओपर ये section apply करेगा, हाला कि ये section apply तब नहीं करता, जब transfer हुआ है, adequate considerations में, so if transfer is for adequate consideration, then this section is not applicable, yes or no, this section also not apply, where the relationship of husband and wife does not subsist, अगर husband wife का relation ही नहीं है, ये section apply नहीं कर सकता, yes or no, I know, 64, 16, अब क्या हुआ, जैसे ही wife का root बंद किया, लोग भागते भागते professionals के पास गए, और कहा, प्रभू, पत प्रदर्शित करो, यहनोंने तो wife के root बंद कर दिये, क्या आप किसी तरीके से planning हो सकती है, सारे professionals ने का, तुमारे घर पे बहु है, बहु, हाँ, sons wife, again, एक और benefit, sons wife के लिए, अब लोगोंने क्या किया, wife को transfer न करने के बदले, sons wife को करना transfer शुरू कर दिया, income tax department को कुछ सालों बाद पता चला, कि हाँ, ये लोग तो हमें, बेवा कूव बना रहे हैं, उनने क्या कर दिया, एक provision और insert कर दिया, sons wife को भी अगर transfer हुआ, inadequate consideration में, income out of such asset will be taxable in the hands of transferor, मतलब, ससूर के हाथ में taxability आ जाएगी, so, if asset is transferred to sons wife, for inadequate consideration, or without consideration, then income earned their form is clubbed in the hands of transferor, हाला कि ये section नहीं अपलाए करेगा, if it is transferred for adequate consideration, अब आया, तीसरा route, जब wife को transfer बन कर दिया, और sons wife को transfer बन कर दिया, तो लोगों ने एक और route निकाला, वो भागते भागते फिर से professional के पास गए, और पूचा, sir wife वाला route भी बन कर दिया, अब किस तरीके से हम लोग आगे बढ़ें, income tax professionals ने कहा, कोई problem नहीं है, आप third person को transfer कीजे, for the benefit of wife और sons wife, किसे trust बना लीजे, third person बना लीजे, और आप उनके benefit के लिए आप क्या कीजे, transfer कीजे, ऐसे cases में क्या हो गया, कि लोगों ने इस तरीके का route अपना शुरू कर दिया, जब income tax department को पता चला, उन्होंने फिर एक provision ले कर के आ गई, law इसी तरीके से बना है, वो law ले के आते, आप तोड़ते, वो नया law ले कर के आ जाते, और income tax इतनों सा था, जो इतना बड़ा बन जाता है, let's start, so, asset transferred to third person for benefit of wife और son's wife, अगर क्या कर दिया जाता है, transfer कर दिया जाता है, किसको wife, third person को, जिसका benefit wife को या son's wife को जाने वाला है, income therefore will be clubbed in the hands of transferor, इसी time पे मैं आपको income from other sources का gift का एक amendment याद दिराता हूँ, कोई person trust को अगर transfer करता है for benefit of relative, वो gift बोल के उस trust के हाथ में taxable नहीं है, पर ये clubbing provision ज़रूर अपलाए होगी, हलाए कि adequate consideration में transfer क्या होगा, तो ये section apply करता नहीं, 6412, salary commission earned by spouse, देखिए, ये section कब apply करना शुरू क्या था, बहुत सारे लोग क्या करते थे, मान लीजे मेरा Vsmart के अंदर में substantial interest है, अब Vsmart से मुझे कोई payment आने वाला होगा, और मैं देखता हूँ कि wife का क्या चल रहा है, basic exemption limit खाली चल रहा है, what I will do, मैं क्या करूँगा, Vsmart के अंदर में communicate करूँगा, accounting department को और कहूँगा, आप जो मुझे देने वाले हैं, एक काम कीज़े, मेरी wife को आप क्या दिखाईए, employee दिखाईए, और उससे payment कर दीज़े, उससे professional payment बूल करके transfer कर दीज़े, ultimately मेरे पास भी आए, तो मैं तो देने उसी को वाला हूँ, या उसके पास भी आए, तो रहने उसी के पास वाले हैं, तो मैं in any case क्या था, खुश था, लोग क्या करते थे, अगर मेरा substantial interest है, और मेरे wife को remuneration या commission transfer किया जाता था, without any professional or technical qualification, without any work, तो ऐसे cases में क्या किया गया, income tax department को पता चला, कि लोग इस तरीके से क्या कर रहे हैं, transactions कर रहे हैं, income tax ने एक provision ला लिया, अगर किसी व्यक्ति का, किसी भी company या concern के अंदर में substantial interest है, और वो उसे क्या कर रहा है, remuneration दे रहा है, without any professional or technical qualification, यह remuneration क्लब होगा, in the hands of person having substantial interest, जब हम यहाँ पर substantial interest देखेंगे, तो यहाँ पर relative का भी substantial interest, इंक्लूड किया जाता है, for the purpose of this section, अगर वाइफ के पास professional or technical qualification है, तो यह section apply करने वाला नहीं है, चेक कीजे, if a spouse has earned remuneration from a concern, where individual has substantial interest, and spouse does not possess any professional or technical qualification, then such remuneration will be clubbed in the hands of transferor, such remuneration will be clubbed in the hands of transferor, substantial interest means company होगी, तो 20% of voting right, other than company होगी, तो 20% of profit, where both has substantial interest, income shall be clubbed in the hands of person, having greater income before this clubbing, having greater income before this clubbing, next point पर आते हैं, business out of gifted money, यह है important, मतलब अब तक मैंने तीनी चीज़ important बोली, 60, 64, 1, A, minors income, और तीसरा business out of gifted money, यह provision apply करती है, जब relationship हो husband और wife का, example हम लोगों ने class के अंदर में लिये था, मुकेश ने gift किया, अपनी wife Nita को, और Nita ने नया business चालू किया, Nita Buzes, आपको याद होगा, मैंने बहुत beautiful यहाँ पर drawing भी बनाई होगी, right, तो अगर husband ने wife को transfer किया, और wife इससे business start कर लेती है, तो जो भी profit आ रहा होगा, इसका एक proportionate clubing किसके हाथ में होगा, husband के हाथ में भी होगा, formula क्या होगा, formula होगा, profit into gifted amount divided by total capital employed, जब total capital employed देखा जाएगा, तो इसमें gift की amount भी रखी जाएगी, और own capital भी रखा जाएगा, सिर्फ इतना part लिख दीजे, game over, नीचे वाला part, CA final वाला part है, तो आप इसे cut करेंगे, तो भी चल जाएगा, 64 subsection 2, transfer to HOF, मान लीजे, अगर कोई individual है, और वो अपना asset transfer कर देता है, HOF को without any consideration, आपको नहीं लगता, relinquishment of right हो रहा है, हो रहा है, पर देने वाले के हाथ में, section 47 apply होगा, receiver since relative, gift का provision apply नहीं होगा, तो individual अपनी property क्या कर देता था, होफ के नाम transfer कर देता था, for inadequate consideration, और होफ अपनी income earn करता था, सीधा सीधा tax planning दिख रहा है साब, अपनी property आपको rent आता था, आपने अपनी liability किसको shift कर दी, होफ को, यह जानते होए क्योंकि होफ को separately, 2,50,000 तक क्या मिलता है, benefit मिलता है, income tax department को भी समझ्य में देर नी लगी, और income tax ने कहा, if any individual transfer his asset for inadequate consideration to HOF, income out of such asset will be clubbed in the hands of transferor, check it out, any individual transfer any asset to his wife, to his HOF, without or for inadequate consideration, then income from such asset is received by HOF, but it is taxable in the hands of transferor, however, after partition of HOF, income from such asset received by spouse, shall be clubbed in the hands of transferor, plus यहाँ पर कुछ note लिखिये, एक बार note लिख लेना, हलाकि यह सारी note का point हम पढ़ चुके है, अलग-अलग जगह से यह provision जो HOF की है, वो यहाँ पर लिखिये भी है, अगर आप देखेंगे, तो सारी चीजे खतम हो गई, clubbing वाला part खतम हो गया, exam में जाने से पहले, यह चार्ट आप देख लेना है, इस चार्ट के अंदर में सब कुछ कबर है, 5 से 10 मिनिट लगेगा आपको पूरा चार्ट रीड करने में, चार्ट रीड कर लीजेगा, हमारा सेक्षन ओवर है, देख लीजे आप 60, 61, 64, 64, 1A, 64, 2, and 64 के अदर सीरीज, पूरा का पूरा टॉपिक ओवर कर दिया हम लोगों ने, साथ साथ में मैंने आपको फास्ट आग बुक के अंदर में कुछ MC के और क्वेशन दिया है, साथ, बहुत सारे टॉपिक हम लोग फटा-फट मैरेथॉन के अंदर में खतम करे जा रहे हैं, आपकी जिम्मेदारी है, बस ध्यान बरकरार रखे, मैं जानता हूँ, आपका दिल कह रहा है, PGPP चालू करो, PGPP चालू करो, AMT लेके आओ, पर मेरे भाई, मैं जान मुझके आपको एक सिक्वेंस से लेके जा रहा हूँ, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, आपको कहीं न कहीं, पिछले चाप्टर जो मैंने करवा दिया, उसकी लिंक यहां पर मिलते जा रही है, ठीक, उसी तरीके से, पेशन्स रखें, यह टॉपिक आएगा और मैराथन ले रहा हूँ, तो हल टॉपिक मैं इसके अंदर में लूँगा है, जैसा कि मैंने वादा किया है, मैं वादा अपना ज़रूर निभाऊँगा, और राइट, तो लेट स्टार्ट विद धी अनादर टॉपिक, लेट स्टार्ट विद स्टार्ट विद स्टार्ट के अंदर में आप एक बहुत इंपॉर्टन रूल है, मोटिवेशन के लिए आपको बता दूँ, 5-5 रूल, कई लोग आपको इस CACCMA की जर्नी के अंदर में बोलेंगे, कि यार तुमसे नहीं हो पाएगा, ये वो ये वो आपके बारे में बहुत सारी ओपीनिन रखेंगे, आपके बारे में अच्छी या बुरी बाते बोलेंगे, मैं सिव आपको एक बात बता रहा हूँ, कोई भी अगर आपके बारे में कुछ बोल रहा है, अपने पॉइंट के उपर सिर्फ सोच के रेखें, क्या ये जंडू एक साल बाद मैटर करेगा, सिर्फ उसको एक ही नाम दे जंडू, और अपने असामने पूछिए, क्या ये जंडू ये एक साल बाद मैटर करेगा, या इसका ओपीनियन एक साल बाद मैंटर करेगा क्या अगर आंसर नहीं आता है तो प्लीज आपने उसके उपर पांच मिनट से जादा इन्वेस्ट नहीं करना और अपने वापस फोकस कर लेना है ठीक उसी तरीके से जैसे हो सकता है इस वीडियो के उपर एक सोटा से एक्जा करना चाहरा है उसको मुलना एक कामकर भाई लगे रहे हैं बहुत बोल कोई प्रॉब्लम नहीं है राइट सो अपनी बुराहियों के साथ सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करता है याद रखने का बहुत सिंपल सा तरीका सेक्शन सेवेंटी घरवाली कैसे नंबर की रेती जीरो नंबर की बाहर वाली कैसे नंबर की रेती एक नंबर की और दोनों को भी क्या करना पड़ता है साथ में रखना पड़ता है घरवाली का मतलब होता है इंटर हैडजस्मेंट विदिन द सेम हैडजस्मेंट बाहर वाली का नंबर होता है विदिन दिफरेंट हैड adjustments, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, अगर income के 5 head है, तो losses के भी 5 head ही हो सकते हैं, तो एक एक point पर discuss कर लेते हैं, सबसे पहली बात salary, we all know salary से loss आ नहीं सकता, तो इसमें कोई भी ज़रत नहीं है, दूसरा है HP, house property का loss, क्या house property income से set off हो सकता है, answer is yes, hence, so the loss from house property can be set off against the income from house property, याद र speculative और specified के लिए है, loss from speculative business and specified business, under section 35 AD, loss from speculative business and specified business can only be set off against the speculative income और specified income, तो speculative या specified income के साथ ही आप क्या कर सकते हो, इनको set off कर पाऊगे, हला कि normal business loss के लिए ऐसा कोई भी भी लौ नहीं है, so normal business loss can be set off against any business income, normal business loss can be set off against any business income, so मान लीजे, speculative income है, normal business loss है, क्या ये set off हो सकता है, yes, normal business income है, speculative loss है, क्या ये set off हो सकता है, answer is no, because speculative loss can be set off only against speculative income, check it out, normal business loss can be set off against any business income, कैसा बेटा, any, any business income, तो वो speculative भी हो सकता है, specified भी हो सकता है, however, speculative business loss can be set off only against speculative income, and specified business can only be set off against specified business, so, section 70, within the same head, salary, कोई loss आता है, HPHP से हो सकता है, PGBP में speculative और specified सिर्फ इनकी income के अगेंस में होंगे, लेकिन normal business loss किसी के अगेंस में भी हो सकता है, next point आता है, capital gain, capital gain में दो तरके के loss हो सकते है, long term loss, short term loss, rule long term को लेकर के है, long term capital loss can be set off only against long term capital gain, however, short term capital loss can be set off against any capital gain, कैसे बटा, any capital gain, so, long term can be set off only against long term capital gain, while short term can be set off against any capital gain, किसी भी तरके के capital gain से क्या हो सकता है, set off हो सकता है, इसके बाद आता है other sources, generally speaking, other sources में loss आता है, अधर में से भी इंकम आती है, still law ने दे रखा है कि अगर कोई loss आ रहा है तो आप इसको set off करवा सकते हो, दूसरा याद होगा तो casual income या horse races से casual income से किसी भी तरिके का loss set off नहीं हो सकता, लेकिन इसको एक exception है horse races, income from weighing and maintaining horse races से आने वाला loss, income from weighing and maintaining से set off हो सकता है, so loss from weighing and maintaining horse races can be set off against the income from weighing and maintaining horse races, एक और बात यहाँ पर याद रखना होगा, exempt source of income से कोई loss set off नहीं हो सकता, CIT वर्स त्यागराजन का एक case, यह एक ऐसा case है जो आपको confirm याद रखना ही है, so normal loss can be set off against income of IFOS, horse race loss can be set off against the horse race income, loss from exempt source can't be set off as per CIT वर्स त्यागराजन, यह point आपको बिल्कुल याद रखना ही है, यह तो ही घर वाली, आईए चलते हैं बाहर वाली के उपर, that is section 71 के उपर हम लोग चलते हैं, दूसरे head, सबसे पहला head आता है salary, salary से कौन से loss set off हो सकते हैं क्या, answer is yes, कोई भी तरह के का loss, subject to section 70, 71 ऐसी चालू होता है, तो 70 में जित्ते specific loss थे वो आपको याद रखने पड़ेंगे, subject to section 70, salary से किसी भी तरह के का loss set off किया जा सकता है, except PGBP, PGBP छोड़के हर तरह के का loss set off किया जा सकता है, including unabsorbed depreciation, unabsorbed depreciation भी salary से set off हो सकता है, पर PGBP loss set off नहीं हो सकता, so यहाँ पर मैंने and unabsorbed depreciation लिखा है, क्योंकि यह diluted view था, और ICAI ने इसके ओपर एक specific view रखा है, और वो है unabsorbed depreciation किसी भी income के against में हो सकता है, इसके ओपर judgment भी available है, so check किजेगा, loss from any head can be set off against salary except PGBP, for the timing मैं यह unabsorbed depreciation वाला point कर रहा हूँ, cut, unabsorbed depreciation हो पाएगा, फिर है house property का loss, किसी भी दूसरे head का loss house properties से set off हो सकता है, however, the maximum limit is 2 lakh, किसी भी दूसरे head का loss HP से हो सकता है, but maximum limit is 2 lakh rupees, so loss from any head can be set off against HP, maximum of 2 rupees 2 lakh, फिर आता है PGBP, speculative or specified के बारे में तो हमें वैसे भी पता है, speculative or specified सिर्फ अपनी income के against में हो सकते हैं, but रही बाद PGBP की, तो PGBP किसी भी तरह के loss absorb कर सकता है, so any loss can be set off against the normal PGBP income, capital gain, capital gain, capital gain, capital gain बड़ा अक्डू सा section है, capital gain कहता है, किसी भी head को आना है, वो मेरे साथ आ सकता है, मैं किसी भी head के साथ नहीं जाऊंगा, जिसका मतलब loss from any head can be set off against capital gain, but loss from capital gain can't be set off against other head, जिसका मतलब यह है, बताइए, capital long term capital gain है और business loss है, क्या यह set off हो सकता है, yes, पर business income है, long term capital loss है, set off हो पाएगा, no, specific provision है, long term capital loss can be set off against long term capital gain, other sources में बिल्कुल वहीज बात है वापस से repeat होती है, that casual income से कोई loss set off नहीं होता, exempt income से कोई loss set off नहीं होता, horse race can be set off against horse races, income from other sources से बाकी दूसरी loss क्या हो सकते हैं, set off हो सकते हैं, पहले intra head adjustment करें या intra head adjustment करें, इस बारे में law बहुत ज़्यादा clarity नहीं देता, हाला कि obviously जब आप net income निकालेंगे तो पहले intra head और बाद में inter head adjustments ही करेंगे, अब आते हैं आगे, एक बार आपने loss set off कर लिया, इसके तहट आपको एक provision याद दिराता हो section 139, sub section 3, losses अगर आपको carry forward करने हैं, तो आपको return time पे file करना ज़रूर ही है, अगर return time पे file नहीं किया, तो losses carry forward नहीं हो पाएंगे, हाला कि तो loss ऐसे हैं, जो आपके return time पे file नहीं किया, तो भी carry forward होंगे, वो था HP और unabsorbed depreciation, and depreciation में तो return file नहीं भी किया, तो भी आप क्या कर सकते हैं, loss carry forward कर सकते हैं, आईए, अब ज़रा carry forward की provisions पे भी ध्यान देते हैं, सबसे पहले salary का कोई loss आ सकता है, नहीं तो carry forward का सवाल ही नहीं उठता, दूसरा है HP, HP से आने वाला loss क्या carry forward हो सकता है, हाँ, अगर HP का loss set off नहीं हुआ, तो यह carry forward हो सकता है, सर कितने assessment year सकके, 8 assessment year सकके carry forward हो सकता है, return भरना है, हाँ, time पे भरना है, नहीं, time पे नहीं भरे तो भी चलेगा, सर, next year में क्या सिर्फ यह HP से ही set off होगा, या किसी भी head से set off हो सकता है, in the next year, it can be set off only against the income of HP and not with other head, चेक किजिएगा पटागे से, section 71B, brought forward loss can be set off only with HP income, यहाँ पे word क्या लिखा है बेटा, only with HP income हो सकता है, it can be carried forward up to 8 assessment year, सर अगर 8 assessment year में यह set off नहीं हो पाया, तो lapse हो जाएगा, 8 year में नहीं हो पाया, तो बेटा तुमसे नहीं हो पाएगा, section 80 is not applicable, that means even if return of loss is not filed or late filed, यहाँ पे not filed work नहीं करेगा, file तो आपको करना ही होगा, not filed cut कर दीजे, late filed loss can be carried forward, maximum loss के हिक्ता set off हो पाएगा, 2 lakhs, we know this provision, फिर आता है business loss, business loss which is a normal business loss, normal business loss कितने साल तक के carry forward हो सकता है, sir 8 years तक के carry forward हो सकता है, return भरना है, return time पे भी भरना है, next year से PGP income के साथ क्या हो पाएगा, set off हो पाएगा, right, okay, so business continue नहीं भी रहे, even if business discontinued, loss can be set off, business अगर बंद भी हो चुका है, तो loss क्या हो जाएगा, set off हो जाएगा, carry forward is for 8 assessment year and set off with both business income and speculative income, दोनों के साथ क्या किया जा सकता है, set off किया जा सकता है, फिर आते हैं speculative loss के उपर, speculative loss section 73 deal करता है, जो कहता है, speculative loss 4 assessment year तक के carry forward होगा, return भरना है, time पे भी भरना है, next year में सिर्ट speculative income के साथ ही set off हो पाएगा, so, for 4 assessment year, loss return has to be filed, if return is not filed, it cannot be carried forward, assessor who is incurred the loss can only set off that loss, even if business is discontinued, loss can be set off, फिर आते हैं capital gain, capital gain का loss, चाहे वो long term हो, चाहे वो short term हो, 8 assessment year तक के carry forward हो सकता है, 8 assessment year तक के carry forward हो सकता है, return भरना है, हाँ, time पे भरना है, हाँ, so, if return is not filed, it cannot be carried forward, it can be done for 8 assessment year और यह सिर्फ specific head के साथ ही set off हो सकता है, last आते हैं, horse races के उपर, loss from owing and maintaining horse races, loss from owing and maintaining horse races, सिर्फ उनी की income के साथ set off हो सकता है, और 4 assessment year तक के carry forward हो सकता है, return में भरना और time पे भी भरना है, right, even if business is discontinued, loss is eligible to set off, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे, तो हम लोगों ने क्या कर लिया है, यह section को complete कर लिया है, generally, जिसका loss है, वही carry forward कर सकता है, एक exception पे आईए, generally, जिस assessi का loss है, वही carry forward कर सकता है, लेकिन यहाँ पे कुछ exception दिये वे हैं, इन following cases में, loss इनका नहीं भी है, तो भी यह loss क्या कर पाएंगे, carry forward कर पाएंगे, पहला, in case of amalgamation, amalgamating company का कोई loss है, अगर वो section 72 की condition को satisfy कर देता है, वो amalgamated company को मिल जाएगा, यह loss, section 72 detail में, आपको CA final के अंदर में cover है, और इसके अंदर में, हम लोग एक गंटा लगाएंगे, जब हम CA final के अंदर में होंगे, 72A, demurged company का loss, resulting company को मिल सकता है, demurged company का loss, resulting company को मिलता है, अगर वो section की condition को satisfy कर देते हैं, तो, third, sole proprietor is converted into company, और firm is converted into company, यह वो provision है, जो section 47 में लिकी थी, अगर sole proprietor company में convert हो जाती है, या firm company में convert हो जाती है, तो यह अपने losses क्या कर सकती है, carry forward कर सकती है, conversion of private company to LLP, और unlisted company to LLP, अगर कोई private company, unlisted company में convert हो जाती है, तो ऐसे cases में, जो private company का loss था, यह LLP carry forward कर सकती है, subject to conditions, हाला कि इनकी conditions आपको CA final के अंदर में पढ़नी है, फिर एक और point आता है, carry forward and set off of closely held company, private company के case में, loss set off and carry forward किस हिसाब से होगा, और इस से related यहाँ पे एक amendment दिया है, NCLT and other shareholding से related, हाला कि मैं आपसे कहूँगा, कि यह part particularly छोड़ दीजे, बहुत advanced का topic है, और इसको आपको substantially अगर पढ़ना भी है, तो मैंने amendment lecture के अंदर में cover किया है, वो एक बार देख लेना, पर मुझे नहीं लगता है यह आपको आ सकता है, क्योंकि NCLT और Company Act related जो point है, यह आपको CA final में cover होते हैं, हाला कि मैंने amendment था, तो यहाँ पर दे रखा था, बढ़ मुझे नहीं लगता है, यहाँ पर पूछा जा सकता है, सब्स्टैंचिली अगर देखा जाए, तो सेट आफ और के प्रोविजन्स ओवर होते हैं मालिक, एक और टॉपिक हम लोगों ने कदम किया, सेट आफ और केरी फोरवर्वर्ड, सर, कितने टॉपिक हो गए, एक बार टॉपिक भी तो किन लेते हैं, सबसे पहले हम लोगों ने किया, हम लोगों ने किया रेसिदेंचल स्टेटस, फिर हुआ सालरी, फिर हुआ हाउस प्रॉपर्टी, फिर हुआ कैपिटल गेन, फिर हुआ अंकम फ्रॉम अधर सोर्सेज, 6th topic हम लोगों ने ले लिया clubbing 7th topic हम लोगों ने ले लिया set off 8th topic sir हम लोगों ने लिया TDS 9th topic sir हम लोगों ने लिया advance tax 10th topic sir हम लोगों ने लिया return of income Sir 11th topic हम लोगों ने लिया agricultural income बताईए और कितने अच्छे दिन लाओ 1 day marathon फट्टा फट्ट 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 प्रोविजन्स को निपताएं जा रहे हैं साहब, हेड के अगर बात करें तो सिर्फ PGBP हेड के अंदर में बचावा है, कौन-कौन से टॉपिक बचे वे, मैं आपको टॉपिक के नाम बता देता हूँ, एक हमारा बचावा चार टॉपिक बचे वे, चार टॉपिक अगर हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं, तो येस हमारा वन दे माराथान क्या हो जाता है, सफल हो जाता है, मैं जानता हूँ, काफी टाइम हो चुका है, अगर मैं रॉंग नहीं हूँ, तो शायद हम आठ से दस घंटे की बीच में कही तो भी अब तक कंप्लीट कर चुके है, शायद, if I am not wrong, बट देखते हैं, हमें आगे और भी कंप्लीट करना है, ये जो टॉपिक है, ये बहुत चोटे है, इनमें से सिर्फ एक टॉपिक बढ़ा है, और वो टॉपिक है PGVP, ये आल नो, बाकी सारे चोटे टॉपिक है, जै चलिए दोस्तों, अब हम स्टार्ट करते हैं, नेक्स टॉपिक डिड़क्शन, तो आज ओफटा-फट हम लोग पढ़ लेते हैं, डिड़क्शन और डिड़क्शन आपको पता है, टोटल इंकम में बहुत इंपोर्टन रोल प्ले करता है, ऐसा कोई भी प्रॉब्म नहीं आ चाप्टर 6A, मेजरली जो इंटर लेवल पर डिड़क्शन आते हैं, वो आपके ATC to ATU related डिड़क्शन होते हैं, और Part C वाले डिड़क्शन आपको बहुत ज्यादा दिये वे नहीं होते हैं, इंकम टैस के डिड़क्शन कितने मिलेंगे, मैक्सिमम जित्ती ग्रॉस होटल इ Casual Income से आपको कोई डिड़क्शन नहीं मिलता, Non-Resident Presumptive Tax Section से आपको कोई डिड़क्शन नहीं मिलता, अगर रिटर्न भरा है तो ही डिड़क्शन मिलेगा, अगर रिटर्न नहीं भरा तो आपको डिड़क्शन मिलने वाला नहीं है, एक बार इस पॉइंट को समझ लिजे, So, deduction is covered under Chapter 6A, deduction is available ATC to ATU, deduction cannot exceed gross total income, no deduction would be available if return is not filed on time under Section 139.1, deduction is not available from the head capital gain, casual income, specified business income, as of now interlevel पे ये तीनी याद रखो, last के दू याद नहीं रखोगे तो भी चल जाएगा, सबसे पहले deduction की बात कर लेते हैं, पहला deduction है ATTTA, याद रखने का तरीका 13 transaction account, तेरा transaction account, कौन सा account होता है, saving bank account, So, अगर ASSEE को interest मिल रहा है on saving bank account, ये interest का deduction मिलेगा, actual or 10,000, whichever is lower, दो बाते याद रखने हैं, अब इस section में senior citizen cover नहीं होते है, senior citizen के लिए एक अलग से section आ चुका है, ATTTA, B, So, ASSEE is individual or HOF, ASSEE is individual or HOF, other than senior citizen, earn interest on saving account, यहाँ पर interest on saving account लिखा भाए, deposit नहीं, interest on saving account, out of bank, cooperative bank, और post office, deduction is minimum of interest or 10,000, whichever is lower, So, deduction is minimum of actual or 10,000, whichever is lower, दूसरा section है, ATT, T, T, B, इसी का भाई है, same page पे है, बाजु में देखेगा, ये individuals के लिए है, जो resident है, और senior citizen भी है, इनके लिए limit को बढ़ा दिया गया है, और इनकी limit को 10,000 के जगा 50,000 कर दिया है, And respective change 194A में भी किया है, TDS के अंदर में, जहां हम देखिया है, कि इनका TDS जो deduction होगा, वो 50,000 रुपीज से होगा, So, ATT, T, B, assesses individual, resident, senior citizen, So, assessi अगर individual है, resident है, senior citizen है, And here an interest from deposit, एक बहुत important point यहाँ पे बोला है, इन्होंने deposit बोला है, So, ये deposit किसी भी तरिका का हो सकता है, saving bank account का भी हो सकता है, including FD का भी हो सकता है, लेकिन ATTTA में FD कवर नहीं है, महाँ पे सिर्विंग bank account कवर है, यहाँ पे saving bank account as well as FDB कवर है, majorly minimum of interest और 50,000 whichever is lower, So, दोनों में का lower आपको क्या मिलेगा, deduction मिलेगा, So, ये था ATTTA, ATTTV, आपको हमेशा problem के अंदर में देखा होगा, assessi की age क् और अगर interest दिया है, तो आपको specific adjustments करनी होगी, फिर हम बात करते हैं, next section की ATGGB, contribution to political party by an Indian company, अगर कोई भी Indian company, political party या electoral trust को contribute कर रहे है, तो actual amount paid will be allowed as deduction, एक ही condition है, the amount should not be paid in cash, एक ही condition है, the amount should not be paid in cash, तो चेक कीजेगा, अगर कोई भी Indian company, Indian company, Indian company किसको दे रही है, political party को दे रही है, या electoral trust को दे रही है, 100% allowed, provided amount is not paid in cash, cash में अगर pay नहीं किया है, तो deduction मिलेगा, इसी section का भाई है, ATGGC, यहाँ पे क्या difference है, difference बिलकुल सिर्फ और सिर्फ एक ही है, difference यह है कि Indian company के जगा, अगर क पूरा का पूरा section सेम है, ATGGB, Indian company के लिए, ATGGC, other assessi के लिए, so check कर लीजेगा, any assessi other than Indian company, pays to political party, और electoral trust, 100% it will be allowed as deduction, provided amount should not be paid in cash, यहाँ हमने हमारे 4 section खतम कर दिये, already, शायद एक या दो मिनिट हुआ होगा, और हमने खतम कर दिया, next section है, ATU, याद रखने का तरीका, किसी के sentiments को हटने करना चाहता, पट याद रखने का तरीका, ATU, अगर आप वाकड़े है, जो सीधा निये, कही ना कहीं से, assessi कुछ, भी reason के वाज़े से, अगर handicap है, handicap is also not the right word, differently abled, so if assessi is a handicap, is a resident individual, क्योंकि individual के अलावा, और कोई handicap हो नहीं सकता, company, firm तो handicap हो नहीं सकती, so individual resident handicap, अगर है, still he is earning the income, income tax department बोलता है कि इन लोगों का जजबा बढ़ाने के लिए हम लोगों क्या देना चाहिए, deduction देना चाहिए, और रोने deduction दिया है, कितना deduction, if it is not a severe disability, 75,000, if it is a severe disability, 1,25,000, this is a standard deduction, आपको मिलेगा ही, मिलेगा, so if the assessi is individual, he is resident, if the assessi is individual, he is resident, right, and is certified by the medical authority, also furnish a copy of certificate along with return of income, disability, अगर other than severe disability है, 75,000, if it is a severe disability, now what is severe disability, अगर ये disability 80% या उससे जाधा है, तो 1,25,000, irrespective of expenses, ये एक deduction है, जो मिलेगा ही, मिलेगा, किसको handicap person, that is person with disability को ये deduction मिलेगा ही, मिलेगा, अगर problem में ये नहीं बताया है कि ये severe disability है या नहीं है, तो आपको assume करना है, ये non non severe disability है, क्या assume करो के बोलो, non severe disability है, आपको ये assume करना है, next part पर चलते है, 80DD, connected ही है, अगर assessi के जगा, उसका कोई relative disabled है, और assessi उसके उपर खर्चा कर रहा है, उसके medical maintenance पे, या उसके नाम से deposit करता है, एक particular scheme में, याद रखिए, section में दोनों चीजे cover है, या तो आप उसके भिह 25,000, if it is a non severe disability, 1,25,000 in case of a severe disability, section बिलकुल वही बात कर रहा है, आपसे, खुद अगर assessi disabled है, 80U, उसका कोई relative disabled है, 80DD, sir, relative में कौन आता है, individual के लिए, माबाप, भाइभेन, बीवी बच्चे, और sir, HOF के लिए, any member, आईए, बात करते हैं, individual or HOF, ये section, individual को भी मिलेगा, HOF को मिल आते हैं, provided they are resident, आप इनका medical treatment करवाते हैं, या deposit करते हैं, कोई specified approved scheme के अंदर में, non severe disability 75,000, severe disability 125,000, का आपको क्या मिलेगा, deduction मिलेगा, यहाँ पर assessi क्या कर सकता है, relative के लिए भी ले सकता है, relative मतलब कौन हो जाते हैं, माबाप, भाइभेन, बीवी बच्चे, सारे के सारे cover होत बीमारिया, अगर assessi, अगर assessi individual है, या huf है, who are resident, और यह खर्चा करते हैं, for treatment of any diseases specified under rule 11-D, अगर यह कोई खर्चा करते हैं, for specified diseases, डरावनी डरावनी बीमारिया, जो पूरी एकलिस लिखी है, rule 11-D के अंदर में, तो इनको deduction मिलेगा, सब deduction कितना मिलेगा, अगर जिसके उपर खर्चा हो रहा है, जिसके उपर खर्चा हो रहा है, वो senior citizen नहीं है, तो actual or 40,000 whichever is lower, अगर वो senior citizen है, तो actual or 1,00,000 whichever is lower, याने deduction यहां पर depend करेगा, जिसके उपर इलाज हो रहा है, उसकी age क्या है, इसके उपर यहां पर deduction depend करेगा, so if the assessi is individual or huf being a resident, expenditure होता है किसके उपर medical treatment of a relative, having a specified disease, then other than senior citizen, actual or 40,000 whichever is lower, senior citizen, actual or 1,00,000 whichever is lower, sir यहां पर relative में कौन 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 कवर है, individual के case में माबाब, भाइबेन, भीवी बच्चे, parents, brother, sister of individual covered है, माबाब, भाइबेन, भीवी बच्चे, हुए के case में any member cover होते है, sir, exam point of you से कौन कौन सा important है, मैं आपको भीवी बता जेता हू, ATDD important रखता है, ATTTB important है, ATTTA important, exam point of you से यह सारी चीज़े important है, generally GGB और GGC पूछते नहीं है, हाला कि आपको law दियावा है, आप देख लेंगे, right, अच्छा जी, sir, इस साल का amendment ATEEB, इस साल का amendment ATEEB, confirm है, amendment है, याद रखने का तरीका, एक electrical बहिकल, सुनिए, इसको लाने के बीचे हिस्ट्री क्या थी, हिस्ट्री यह थी कि, sir, वैसे भी, you know, 2015, 2015, नरेंद्र मोदी साब और Allen Musk मिलते हैं, जहापे नरेंद्र मोदी साब commitment देते हैं, कि 2030 तक भारत में चलने वाली गाड़ेयां जो होंगी, यह electrical vehicle होंगी, और इसी vision को ध्यान मे इस से क्या किया गया, Finance Act में बदलाव किया गया, कहा कि अगर कोई SSE है, electrical vehicle purchase कर रहा है, loan के उपर, तो जो interest पे कर रहा है, 1,50,000 तक का interest हम क्या देंगे, deduction देंगे, सीधी सीधी बात है, आपको motivate किया जा रहा है, electrical vehicle purchase करने के लिए, और इसी दिए देखिए, आप market में आपको क्या कर रहा है, सर, any SSE, take, provide interest on loan for purchase of electrical vehicle, अगर वो loan लेता है, तो interest का deduction है, principle के deduction की यह बात नहीं चाल रही है, right, and this loan is taken between 2019 to 2023, यह जो गाड़ी लेनी है, यह जो loan लेना है, गाड़ी के purpose के लिए, 2019 से 2023 के बीच में लेना है, and SSE does not own any other electrical vehicle, इस दिन SSE के पास कोई और other electrical vehicle नहीं हो होगा, तो उसको interest का deduction मिलेगा, actual interest paid और 1,50,000, whichever is lower, अब यहाँ पे एक बहुत important point है, वो है definition, हो सकता, institute यहाँ पे आपको गुमाने की कोशिश करे, कैसे, electrical vehicle, pure electrical vehicle होना, उसमें hybrid भी नहीं चलेगा, मतलब purely electrical vehicle होना चाहिए, right, आपने hybrid गाड़ियां सुनी होगी, आप में से होती है, जिसमें आप electrical पे भी चलती है, और petrol diesel पे भी चलती है, उन्होंने ये बात खाटा दी, उन्होंने बला purely electrical है, तो deduction मिलेगा, definition क्यों परधान दीजेगा, electrical vehicle means a vehicle which is powered exclusively by electric motor, powered exclusively by electric motor, whose transaction energy is supplied exclusively by transmission battery installed in the vehicle and has electric regenerative braking system which during braking provides for conservation of vehicle kinetic energy into electrical energy, don't worry, आपको इतने भयानक words याद रखने की ज़रोत नहीं है, electrical vehicle में बस इतना याद रखना, which is totally powered by electrical motors, याने वो सिर्क power motor के उपर चलनी चाहिए, यहाँ पे combined vehicle को को कोई deduction नहीं दिया गया है, तो अगर कोई SSE electrical vehicle लेता है, और इसको loan पे लेता है, interest का deduction मिलेगा, actual or 150,000, whichever is lower का, एक और section किया हमने, आई यह चलते है, ATE के उपर, याद रखने का तरीका, ATE, E से education, अगर individual है, individually education करता है, अगर individual है, इसने loan लिया है for the purpose of education, इसने क्या किया है, loan लिया है for the purpose of education, और इस loan के उपर interest पे कर रहा है, that interest is allowed as deduction, कितने assessment years के लिए, 8 assessment years, starting from the year of repayment, आपक investment years का क्या मिलेगा, deduction मिलेगा, यह education कौन सा education होना ची, किसी कोई भी education हो सकता है, कोई problem नहीं है, किसके education की बात चल रही है, wife का education, cover है, children का education, cover है, in fact, assessi अगर किसी relative के लिए guardian भी है, तो उसका भी deduction आपको जरूर मिलेगा, यह जो loan लेना है, यह compulsorily approved financial institution से ही लेना है, यह condition है So, if the assessi is individual, if the assessi is who? Individual, and pays the interest on education loan, out of income chargeable to tax, this is one of the another important point, अगर आप यह exempt income से देते हैं, तो आपको कोई deduction नहीं मिलेगा, so deduction तभी मिलेगा, जब आप यह interest pay कर रहा है, out of income chargeable to tax, 100% of deduction allowed, only interest is allowed and not the principal is allowed, deduction is available for 7 assessment years, starting from the succeeding assessment So, सीधे शब्दों में, out assessment year के लिए आपको क्या मिलता है, deduction, किसका education, खुद का चलेगा, बच्चे का चलेगा, in fact, अगर आप किसी के guardian भी है, तो उसका भी आपको deduction ज़रूर मिलेगा, यह जो loan लेना है, यह किस से लेना है, sir, approved financial institution से लेना है, तो ही आपको deduction मिलेगा, नहीं से वक्त आपका SOP का benefit याद रखना होगा, मैं आपको confirm कह रहा हूँ, sir, July 20 या November 20 के अंदर में, HP इनसके साथ एक problem जरूर बनाएगा, provision क्या है, जर धहान से सुनिए, वैसे भी self occupied property को interest on borrowed capital का deduction 24B के अंदर, up to 2 lakh rupees और 30,000 मिलता है, याद है आप लोग को yes, अब इसके अलाबा क्या किया गया है, कि sir, अगर her self occupied property है, इसका stamp value exceed नहीं कर रहा है, 45 lakh rupees से, और ये loan आपने sanction करवा है, during the 1920, तो आपको additional 1 lakh 50,000 तक का क्या दिया जा रहा है, benefit दिया जा रहा है, apart from, apart from what, apart from 24B, तो ध्यान से सुनना, if the assess is individual, if the assess is individual, paid interest on loan borrowed, additional benefit up to 50,000, 1 lakh 50,000, apart from which is available in 24B, loan must be taken from approved financial institution, interest must be paid, stamp value of the house does not exceed 45 lakh and loan should be sanctioned between 19-20, अगर ये condition satisfy होती है, तो yes, आपको ATEEE का क्या मिलेगा, benefit मिलेगा, ATEE, ये एक old version था, ATEEE का, ATEEE का एक old version था, ATEEE, आज भी books के अंदर में हैं, क्योंकि deduction इसका आज भी मिलेगा, क्या था, 2016 में एक और point लाया गया था, अगर कोई SSE, ये मोधी सरकार का home for all scheme में, युनों, लोगों को benefit देने का एक तरीका था, अगर SSE individual है, housing loan लेता है, self occupied property के लिए, जिसका loan sanction हुआ है, 2016-17 के बीच में, price of the house does not exit 50 lakh, loan value does not exit 35 lakh, अगर ये condition satisfy होती है, तो उसको interest जो वो pay कर रहा है, maximum up to 50,000 का क्या दिया जाता था, deduction दिया जाता था, सर ये 2016-17 का है, मुझे आज क्यों इसका deduction मिलेगा, सर मिलेगा, क्योंकि ये deduction था, जब तक के amount आप क्या नहीं कर देते हैं, repay नहीं कर देते हैं, तब तक का deduction आपको क्या है, इसके अंदर में available है, है, हैंस, 16-17 में अगर loan sanction हुआ होगा और आज भी आप इसका interest पे कर रहा होंगे, तो आपको ये 50,000 का additional benefit ज़रू मिलेगा, under section A, T, E, E, so assesses individual, paid interest on housing loan, amount of interest paid or 50,000, whichever is lower, only interest is allowed and not the principal amount, right, conditions क्या थी, loan should be taken from bank or financial institution, purchase price of the house is up to 50,000,000, loan is sanctioned between 16 and 17, loan amount is up to 35,000,000, and assesses does not own any other residential house, अगर ये condition satisfy होती है, तो 50,000 तक का interest आपको ज़रूर मिलेगा, अब आता हूं मैं, another section पे 80D, ये वो section है, जो important category की list के अंदर में आता है, ये वो section है, जो important category की list में आता है, ज़र ध्यांजस पढ़िएगा, इसके अंदर में, आपको क्या दिये गए है, deduction दिये गए है, असेसी अगर individual है, medical treatment करवाता है, किसका, खुद का या relative का, याद रखे relative की definition क्या है, individual के लिए relative मतलब वो खुद spouse cover है, parents cover है और dependent children cover है, दो बात है काम की, पहली चीज़, यहाँ पे brother और sister cover नहीं है, as like in section 80U, sorry, 80DD and 80DDB, दूसरी बात यहाँ पे child का dependent होना बहुत ज़रूरी है, child अगर dependent है, तो ही या deduction मिलेगा, नहीं तो child के लिए deduction नहीं मिलने वाला, हुद के लिए family का मतलब है any member, now, अगर individual and HOF है, इसम के अंदर क्या क्या कवर होता है, medical insurance ले रहा है, या central government health scheme ले रहा है, या फिर वो approved scheme ले रहा है, या preventive health check-up करवा रहा है, या expenditure on senior citizen कर रहा है, यह सारे expenditure 80D के अंदर में क्या किये गए हैं, cover किये गए हैं, याद रखिएगा 80D के अंदर जो payment करना होता है, यह by account, pay, check, draft, ECS करना होता है, पर law के अंदर में specific word लिखावा है, other than cash, right, इसके उपर भी institute ने क्या बनाया था, MCQ बनाया था और वहाँ पे लिखा था, यह payment का जो mode होना चाहिए, यह कौन सा होना चाहिए, यह other than cash होना चाहिए, ठीक है, हलाकि preventive health check-up का जो payment है, यह cash में भी चलेगा, as well as आपके other than cash mode में भी चलेगा, तो सिफ preventive health check-up का वाला point अगर आप देखेंगे, तो यह other than cash और cash दोनों mode को क्या करता है, accept कर लेता है, so individual and H.E.F. या तो आपने medical insurance लिया है, central government की कोई health scheme लिये, approved health scheme लिये, या preventive health check-up करवाया है, या expenses on super senior करवाया है, deduction मिलेगा, तो deduction कितना मिलेगा, मेरा plus wife का plus dependent बच्चों का, actual or 25,000 whichever is lower, मेरा plus wife का plus dependent चिल्रन का, actual or 25,000 whichever is lower, parents का अलग से limit दिया गया है, actual or 25,000 whichever is lower, if any person is senior citizen, then actual or 50,000 whichever is lower, सीधे शब्दों में, senior citizen के लिए जो limit है, इसको 25,000 से क्या कर दिया गया है, increase कर दिया गया है, कितने पे ला दिया गया है, 50,000 पे ला लिया गया है, राइट, कुछ बात है जो आपके बहुत काम की है, पहला, preventive health check-up का maximum deduction आपको मिलेगा, 5,000 रुपीज, so expenses on preventive health check-up of the assessi obliquist family, maximum 5,000 रुपीज ही मिलने वाला है, याद रखना होगा, this payment का अगर आपको deduction लेना है, that payment should be made out of income chargeable to tax, income chargeable to tax में से ही आपको क्या करना है, इसका deduction देना है, medical expenses on very senior citizen is restricted to 30,000, super senior citizen के उपर जो medical expenses है, इसकी limit 30,000 ही है, और यह आया है notification 9-2018, मुझे लगता है यह notification से related आपको question जरूर पूचेगा, आज के ताइम पर क्या होता है, जब हम medical insurance निकालते हैं, तो 3 साल का payment कई बार SSC एक साथ कर देता है, अब यह चो payment आप कर रहे हैं, यह 3 साल का है, तो आपको deduction अभी ही 3 सालों का एक साथ मिल जाएगा, या इसे apportion करना होगा, notification क्या कहता है, जरूर देखेगा, if single premium health insurance policy covers more than one year, then deduction shall be allowed on a proportionate basis, अगर ऐसा कुछ होता है, तो deduction आपको क्या दिया जाता है, proportionate basis पे divide कर दिया जाता है, ATDD important category की list थी, ATC, we all know ATC, कमपल्स मुझे शायद बताने की विज़रूरत नहीं है, कि yes, ये exam के अंदर में आता है, और ये important है, benefit किसको मिलेगा, assessi, individual या HOFO, he may be resident, he may be non-resident, अगर ये investment करता है, एक पूरी भरपूर दीवी list के अंदर, तो ये list यहाँ पे पूरी दिये, मैं यहाँ पे list रिफर नहीं करने वाला, बस मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, कि अगर assessi, individual और हुए इनका irrespective of residential status, अगर ये in scheme के अंदर में investments करते हैं, actual or 1,50,000, whichever is lower का क्या दियेगा, deduction दिया जाएगा, इस बात में आपको 80CCE का एक point याद दिरा देता हूँ, याद रखें, यह जो investment होना चाहिए, यह approved scheme के अंदर में होना चाहिए, and it may or may not be out of income chargeable to tax, so unlike 50D, यहाँ पे आप income chargeable to tax से भी पे कर सकते थे, या not chargeable to tax से भी क्या कर सकते थे, पे कर सकते थे, यहाँ पे जो deduction मिलेगा, यह payment basis पे मिलेगा, accrual basis पे इसका deduction मिलने वाला नहीं है, इसके अंदर में specifically अगर आपको बताओ, LIC, PPF अगरे के point आप एक बार ध्यान में रख सकते हैं, अब आते हैं, 80CCC के उपर, 80CCC बात करता है, LIC pension fund, याद रखने का simple तरीका, 80CCC, LIC, LIC pension fund के अंदर में कोई individual invest करता है, LIC के pension fund के अंदर में कोई individual invest करता है, actual और 1,50,000, whichever is lower का क्या मिलेगा, deduction मिलेगा, तो इस section का individually 1,50,000 ले लिजे, या तीनों section का मिला के, overall 1,50,000 ले लिजे, बात एक ही होगी, फिर मारते हैं, 80CCC पे, आप सबसे पहले इसे पढ़ेंगे, यहाँ पर amendment है, तो आपको पढ़ना जरूरी है, पहले पढ़िए, उमीदे अब तक के पढ़ लिया होगा, 80CCD, contribution to pension fund, अगर SSE individual है, right, he may be employed as well as self-employed, he may be employed as well as self-employed, तो अगर SSE individual है, he is employed और self-employed, दोनों को इसका deduction जरूर मिलेगा, right, 80CCD तीन अलग-अलग पार्ट में divided है, 80CCD 1, 80CCD 1B, and 80CCD 2, सबसे पहले यह समढ़ लिजे, 80CCD, right, अगर employee ने, employer ने contribute किया, the maximum deduction is 10% of salary, other than employee ने किया, 20% of gross total income, salary का meaning क्या है आपे, basic plus DA, so assesses employed और self-employed, दोनों का आपको deduction मिलेगा, deduction किसमें मिलेगा, अगर आप कहां डालते हैं, कोई भी pension scheme के अंदर में, आप deposit करते हैं, एक point जो पिछले attempt में पूछा था, क्या अटल pension योजना का भी deduction मिलेगा, answer is yes, 80CCD also allows the benefit in case of, अटल pension योजना, right, deduction कितना मिलेगा, 10% of salary, all 20% of gross total income, right, this is subject to overall limit of 1,50,000, 80CCD 1B, कई बार ऐसा होता है, यह 10% के अंदर में, पूरा deduction claim नहीं कर पाता, इसलिए एक additional benefit दिया है, own contribution का, and which is maximum of 50,000, and additional deduction, apart from 80CCD 1, and additional deduction of 50,000, shall be allowed, other than the contribution covered under 80CCD 1, for example, मान लिजे, असेशी ने contribute किया, 1,40,000 towards the NPS, इसका gross total income है, 5,60,000 रुपीज, अब, since assessi employee नहीं है, gross total income का maximum, 20% 80CCD 1 के अंदर में जाएगा, so 20% of GTI will come to 11,20,000 रुपीज, जबकि assessi ने कितना contribute किया है, 1,40,000 रुपीज, अब जो balance है, 1,40,000 minus 1,12,000, वो 28,000, 80CCD 1B के अंदर में मिल जाएगा, इस example को बिलकुल जहन में उतार लेना, क्योंकि 80CCD 1 and 80CCD 1B के अंदर में classify करने के लिए, यह सबसे best example है, तीसरा है, 80CCD 2, 80CCD 2, own contribution की बात करता है, जहां से सुनिए, own contribution की बात कर रहा है, employer contribution की बात कर रहा है, सर यह employer contribution की बात कर रहा है, employer contribution, employer contribution जो है, इसके taxability आती है, which is lower of, employer जो contribution कर रहा है, उसका भी आपको deduction मिलेगा, कितना lower of actual employer contribution और 10% of salary और 14% of salary अगर employee central government employee है तो यहाँ पे 10% के जगा 14% cover कर दिया गया है और यही है finance act 2019 का amendment तो मैं आपको याद दिरा दू ATCCD1, ATCCD1B यह employees contribution ATCCD2 employer contribution का भी क्या मिलता है आपको benefit मिलता है employer contribution का जो benefit है employer contribution का जो benefit है यह पहले actual और 10% of salary था पर central government employees के लिए यह 10% के जगा 14 होगा इसलिए उसको oblique कर के लिखा है cut कर के नहीं तो private employer 10% of salary और अगर यही employee government employee हुआ तो 14% of salary cover किया जा रहा है साथ-साथ में यहाँ पे भी amendment हुआ NPS के withdrawal के उपर NPS के withdrawal के उपर क्या होता था 40% exempt होता था और 60% taxable होता था अब इसे उल्टा कर दिया गया है 60% exempt है और 40% को क्या कर दिया गया है taxable कर दिया है तो यहाँ पे भी amendment आया है और इसके deep में समझने के लिए आपको amendment lecture देखना होगा जो मैंने दिया है साथ-साथ मैं बहुत एक अच्छी बात बता देता हूँ अगर आपका group 1 complete होने आ रहा है और आपको पास बहुत time है और आपने दोनों group देने की सोच लिए तो Vsmart ने एक बहुत जबरदस ओफर निकाला है पूरा group 2 पूरा group 2 regular batch क्या हुआ है 10,000 के अंदर में offer किया जा रहा है हाला कि इसकी last date offer की है 15 जून तो आप सभी लोगों से मेरा फटा-फट request है कि second group का आप क्या कर लो पूरा का पूरा book कर लो जहां एक subject आहां सरजार या 10,000 में मिलता है पूरा का पूरा group 2 regular batch along with notes आपको deliver करके दिया जा रहा है at 10,000 rupees तो इसका offer आप लोगों ने जरूर ले लेना बहुत जबरदस benefit दिया जा रहा है और वो lecture कब तक चलेंगे सर आप जहां से activate करेंगे वहां से 6 मैने के लिए चलेंगे तो जो अच्छे November दे रहे होंगे या May 21 दे रहे होंगे जनरली इसके अंदर में कोई बहुत जादा amendment होते नहीं है तो मैं आपको यही सिर्फ सला दे सकता हूँ कि आप अभी से इस offer को ले लो और आप बाद में इसे क्या कर लेना activate कर लेना क्योंकि ऐसा offer बार-बार आने नहीं वाला COVID-19 situation में हमने यह offer दियावा है चलिए सर next section के उपर आते हैं next section is 80G G for donation हम सभी जानते हैं आपको जो भी regular book होगी around 2 pages तो इसके सिर्फ list चलती है किसके लिए कितना donation किसके लिए कितना percentage 80G अगर मैं बात करूँ सबसे पहले तो यह all SSE के लिए है यह बन सकता है MCQE this is for all SSE हर वो SSE जो donate कर रहा है in money not in kind donation in kind is not allowed so any donation which is in the form of money is allowed as deduction however donation exceeding 2000 can only be made by account pay check draft or ECS 2000 रुपए के उपर का cash donation का कोई deduction नहीं मिलने वाला अगर आपको donation देना है तो आपको account pay check draft or ECS से देना है exceeding 2000 रुपीज, donation depend करता है अगर यह qualifying limit के अंदर आ रहा होगा, qualifying limit के अंदर है या नहीं है आपको आपकी regular book check करने चाहिए आपको पता चल जाएगा, वैसे भी मैं याद दिरा दू 5 या item qualifying limit के अंदर थे, right, so अगर आप qualifying limit के अंदर है, तो deduction कितना होगा, maximum 10% of adjusted total income और actual whichever is lower का deduction मिलता है, अगर आप qualifying limit के अंदर में cover नहीं है, तो सीधा amount into respective percentage कर लीजे आपको क्या मिल जाएगा, इसका deduction मिल जाएगा, so depend करता है, qualifying limit के अंदर है या नहीं है, उसके उपर आपको deduction मिलेगा, 50 या 40, 50 या 100% का deduction मिलेगा, depending upon आप किस तरीके के organization को क्या दे रहे हो, donation दे रहे हो qualifying limit कैसे calculate कर रहे है, उसका formula यहाँ पर दियावा है let's focus on ATJJA, bio degradable waste section में आने से पहले याद दिरा दू, ATG की जा करके एक बार list देख लेना, जिन जिन बच्चों ने फास्ट रा रेगिलर लिया होगा, मैंने आपको इसमें दो shortcuts दिये हैं, बहुत बड़े, वो shortcuts को ज़रूर एक बार refer कर लेना ATJJA, bio degradable waste अब section के पीछे का point समझेगा, आपको समझ में आ जाएगा, यह उन लोगों के लिए business specific deduction है जो in business के अंदर में engage है यह business related deduction है अगर कोई भी SSE जिनका business ही, जिनका business ही क्या है collecting and processing bio degradable waste इनका business ही क्या है collecting and processing bio degradable waste for generation of power bio fertilizer, bio gas bio pesticides अगर इनका कामी है collection and treatment of bio degradable waste पहले 5 साल 100% profit का इनको क्या मिलने वाला है, deduction मिलने वाला है पहले 5 साल 100% profit का इनको क्या मिलने वाला है deduction मिलने वाला है so these are business specific deductions अब हम आते हैं 80 GGA के उपर आपने अगर PGPP पढ़ लिया होगा तो यह section आपको याद आएगा section 35 35 CCA चपपचपपः advancement अगर SSE का business है he will claim the deduction under 35 CCA अगर SSE का business नहीं है he can claim deduction under 30 GGA अगर SSE scientific research के लिए donation करता है national rural poverty eradication fund के लिए investments करता है research associations को contribute करता है या फिर specified university और college को करता है जितना भी donation वो दे रहा है 80 GGA के अंदर में 100% allowed as deduction so if the SSE is not having PGBP क्योंकि अगर PGBP है तो आपको कहा जाना होगा 35 CCA के अंदर जाना होगा so if the SSE is not having PGBP income right he donates or contributes to scientific research association approved association national fund for rural development then 100% it will be allowed as deduction यहाँ पर deduction कितना मिलेगा साब 100% का deduction मिल जाएगा आपको फिरम आते हैं 80 GG के उपर GG घर घर जहां मैं घर घर खेली rent rent का deduction मिलता है अगर SSE को HR A नहीं मिल रहा है और वो rent पे कर रहा है अगर SSE को HR A नहीं मिल रहा है और वो rent पे कर रहा है इस rent का सको deduction मिलेगा lower of 3 things So, ASSEE is individual ASSEE is individual have no HRA no house at the place of employment declaration is given then lower of following is allowed 5000 per annum 25% of adjusted total income and rent paid minus 10% of adjusted total income So, किता deduction मिलेगा 5000 और 25% of adjusted total income और rent paid minus 10% of adjusted total income for the purpose of this section and ATGG क्योंकि ATG और GG में दोनों जगह पे word आता है adjusted total income कैसे निकालेंगे आपको लेना है gross total income इसमें से minus कर देना है long term capital gain short term capital gain only if it is covered under 111 A and deduction under ATC to your TU except ATG और GG जो भी निकलेगा यह होगा आपका adjusted total income accordingly आपको यहाँ पे deduction क्या करना होगा compute याद रखेंगे जब भी आपको deductions के उपर question आए आपको इस सारे facts and सारी चीजे चेक करनी होगी और deduction का एक separate working note बनाना होगा right deduction का एक separate working note बनाना होगा next section 80 LA पहले यहाँ आजाईए section 80 LA के उपर आजाते हैं यहाँ पे हुआ है amendment क्या है section देखिए section IFSC unit वालों के लिए हुआ है IFSC units पहले ही section था क्या और amendment क्या हुआ दूनों पर work करते हैं हुआ यही कि सबसे पहले जब government ने SEZ बनाया SEZ में banks लाना बहुत ज़रूरी था तो उन्होंने सबसे पहले कहा कि अगर कोई भी Indian bank या foreign offshore unit bank SEZ में आकर के अपना unit setup करते हैं तो हम इनको क्या करेंगे deduction provide करेंगे और यह जो deduction था यह deduction था for limited number of years इस साल यह deduction IFSC के लिए भी extend कर दिया गया मतलब अगर कोई bank या offshore unit IFSC में जाकर के operate कर रहा है then 100% IFSC में जाकर के operate कर रहा है then 100% of the profit for 10 years out of 15 years इनका जित्ता भी profit होगा इस branch का for 10 years out of 15 years 100% profit क्या मिलेगा deduction मिलेगा under section 80LA हलांकि CA से एक report लेनी होगी और RBI की जो permission है आपको Banking Regulation Act के अंदर में वो आपको return के साथ में attach करनी होगी फिर बात करते हैं 80RB royalty on patents Indians बहुत जादा engineers है इंडिया के अंदर में अगर individual है resident है और यह license patentee है इनको amount मिलती है lump sum for the purpose of patent actual और 3 lakh whichever is lower का क्या मिलेगा deduction मिलेगा अगर outside इंडिया है तो भी आपको 3 lakh रुपीस का deduction मिलेगा हाला कि आपको क्या करना होगा इस money को इंडिया में repatriate करना होगा within the prescribed time इस money को क्या करना होगा repatriate करना होगा within the prescribed time इसी से related एक और section है 80 QQB 80 QQB मैं कोई नहीं लिख रहा है 80 QQB कहता है royalty on books अगर books के ओपर royalty मिली होगी अगर यह royalty लम्सम royalty है actual और 3 lakh whichever is lower अगर यह लम्सम royalty नहीं है तो 15% of the value of the book will be allowed as deduction so 80 QQB भी आपको याद रखना है यहाँ पर 80 QQB लम्सम royalty actual और 3 lakh whichever is lower यह अगर कैसी royalty मिली होगी लम्सम royalty मिली होगी तो अगर लम्सम royalty नहीं मिली है तो इस case में 15% 15% of the value of book will be allowed as deduction लिख के रख लिजाए आप and yeah let me copyright let us start अनादर सेक्षन नए सेक्षन पर आते हैं एटी पी है एटी पी है फार्म प्रोडूसर के लिए है और अमेंडमेंट वाला भी पॉइंट है आप लोगों ने देखा होगा को ओपरेटिव सुसाइटी जनरली ऐसे बिजनस पर एंगेज होती है जो प्रोडक्शन प्रोडक्श कमपनी है जो अपनी इंकम जनरेट कर रही है फार्म प्रोडूसर कमपनी है जो अपनी इंकम जनरेट कर रही है मार्केटिंग ओफ एग्रिकल्चरल प्रोडूसर से या प्रोसेसिंग ओफ एग्रिकल्चरल प्रोडूसर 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 प्रोडूस है उसे process करना जितना भी profit आ रहा है जितना भी profit आ रहा है 100% इस विल बी allowed as deduction and for a period of five years सिर्फ एक ही condition है इसका turnover 100 crore तक के ही होना चीए 100 crore को cross नहीं करना है 100 crore को cross नहीं करना है चलिए एक टाइम हुआ करता था जब section मिलता था सिर्फ और सिर्फ companies को बाद में इसे change करके ला दिया गया हर assesi के लिए तो अब अगर कोई भी assesi है जो tax audit के अंदर में cover है कोई भी assesi है जो किसके अंदर में cover है tax audit के अंदर में cover है और employment provide करता है employee रखता है तो यह deduction मिलेगा 30% of additional wages for 3 years तीन साल के लिए जो आप new workman रख रहे हैं उसका 30% का additional wages का deduction मिलेगा दो बाते होगत जंबरदस्त यार रख में लायक पहला new workman की definition में कौन-कौन आता है और दूसरा wages के अंदर में क्या-क्या आता है चेक किजेगा तो यह deduction तीन assessment year तक के claim किया जा सकता है तीन assessment year के उपर नहीं claim मिलेगा जो आप नए employee रख रहे हैं उनमें कुछ लोग नहीं आएंगे और institute यहाँ आपको घुमानी की कोशिश करेगा वो new workman देनी की कोशिश करेगा वो employee जिनकी salary exceed कर रही है 25,000 रुपए के उपर तो employee अगर उसकी salary 25,000 रुपीज से उपर exceed कर रही होगी उसे बिलकुल भी आप इसके अंदर में नहीं लेंगे उसकी salary का deduction नहीं मिलेगा whose entire contribution is paid by government under the pension scheme अगर उसकी pension scheme में जो amount है वो कौन contribute कर रहा है government contribute कर रहे है तो आपको इस deduction नहीं मिलेगा employee who has worked for less than 240 days एक ऐसा employee जिसने 240 दिन से कम काम किया है 240 days से कम काम किया है उसको इस deduction नहीं मिलेगा leather business, footwear business and apparel industry में ये 240 के जगा 150 के criteria को देखा जाता है मतलब अगर SSC apparel business में है, footwear business में है या leather industry के अंदर में है 150 दिन से कम काम किया है उसको benefit नहीं मिलेगा ऐसे employee who do not participate in RPF so if a employee do not participate in RPF उसको ये benefit नहीं मिलेगा so new workman के अंदर से ये 4 हटा देना है बचेवे number of workman का आपको wages लेना है और उस wages का 30% is allowed as deduction sir wages के अंदर में क्या नहीं आएगा wages का criteria यहाँ पे दियावा है आपको plus एक और criteria दियावा है ये वाला part खेर अगर आप नहीं भी पड़ेंगे तू भी चलेगा majorly इतना part याद रख लीजे exam point of view से marathon point of view से इतने part को याद रख लीजे इसको समझने के लिए आपको again actual lectures देखने होंगे regular वाले done अगर आप देखेंगे तो हमने याँ पे एक list बना रखी है आपको दिखाएंगे कि सबसे पहले ये list के सारे section हमने complete कर लिए ये list के सारे section हम लोगोंने complete कर लिए ये list के सारे section हम लोगोंने complete कर लिए और ये list के भी हमने सारे section complete कर लिए यह ATIAC, ATIA, ATIB और ATIBA, यह specific जो section है, यह दो मैंने fast track के अंदर में पढ़ाया है, क्योंकि इसके अंदर में amendment है, पर मैं marathon के अंदर में इसे नहीं ले रहा हूँ, अगर किसी को इसको पढ़ना है, तो please आप जा करके क्या कर सकते हैं, यह lectures देख सकते हैं, हाला कि inter level पे यह बह लेंगे तो भी चलेगा at the time of examination और in case of marathons, हाला कि मैंने fast track और regular के अंदर में इसे जरूर लिया है, साथी साथ अगर आप देखेंगे तो आपके master ने एक और मेनत करके रखी है, exam से आदी घंटे पहले अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक limit की summary रीवी है, यह limit क summary अगर आप देख लोगे तो आपको बहुत जादा मजा आजाएगा इस book को देख करके, so technically सारे deductions जित्ते inter level के उपर cover थे, वो सारे deductions हम लोगों ने consider कर लिये हैं, देख लिये हैं and this topic deduction is over, sir, तो deduction नाम का topic भी हम लोगों ने खटम कर दिया है, बढ़ते हैं आगे आजाओ, अब हम चलते हैं next topic के उपर, topic का नाम है exemption, exemption एक ऐसा topic है जो आप लोगों को बहुत बार आता है, total income के उपर problem आते हैं, चार मार के individual question आते हैं, और इसके अंदर में क्या कर दिया जाता है, तीन चार income की details दी जाती है, और आपको इसके उपर पूचा जाता है कि बत चुके हैं, और दूसरा आता है, SEZ वाला exemption 10AA वाला, यह topic आपको वैसे भी पढ़ना बहुत जादा जरूरी है, AMT पढ़ने से पहले, तो अगर आप सोच रहे हैं कि यह नया topic आया है, AMT कर लूँगा, लेकिन AMT करने से पहले इस topic को समझना बहुत जरूरी है, PGPP करने से पह basic तो खहर इतना बड़ा topic है भी नहीं, तो हम लोग उसको बहुत जल्दी से complete करने वाले हैं, चली आजाते हैं, फटा-फट exemption के उपर, well done is better than well said, कभी भी बोलने से बहतर है करके दिखाने का, तो लोग आपको कही भी चीज बोलेंगे, या आप उन्हें बोलेंगे कि मैं इत लिस्ट बहुत बड़ी होगी exemption की, हाला कि मैं आपको बता दू, जो जो important है, हम उतने ही important पार्ट को यहाँ पर discuss करेंगे, हाला कि मैंने आपको पूरे के पूरे note दिये वे, आदे साद हम salary और HP में already discuss करके आएं, तो हम वो वाले पार्ट यहाँ पर discuss नहीं करने वाले, ठीक important है, हाँ, amount received out of family income in this case, और in case of impertable estate, received out of family state, हुए से member को जो आ रहा है income, ये income section 10, section 2 के अंदर में क्या किया जाता है, एक्जम्ट किया जाता है, तो अब इसको कैसे दिया जाएगा, PGVP के अंदर में मान लीजे कोई SSI बताया जाएगा, और उसके income column के अंदर में लिखा है, PGVP में से less करना है और इसको totally क्या करना है, exempt करना है आपने, next 10 to A, काम का है, बहुत जादा काम का है, partner को जो share मिलता है, याद रखे, partner को क्या-क्या मिलता है, चार चीजे, share, remuneration, commission, और interest, share जो है, ये क्या है, exempt under section 10 to A, तो partner को जो firm से share मिल रहा है, ये totally exempt under section 10 to A, then interest received under the non-resident external account, interest जो receive हो रहा है, NRE account के उपर, right, किसी भी व्यक्ति को, ये interest totally क्या है, exempt है, next, 10 D, ये इसी साल आएब एक section है, इसके लिए मैं इसको amendment के तौर पर डाल रहा हूं, might be, को आपको exemption बोल करके, पूछा जा सकता है, right, अच्छा जी, so, अगर कोई royalty fees से technical services arise होरी होगी, national technical research organization से, national technical research organization से, अगर कोई royalty और technical fees arise होरी होगी, किसी भी non-resident को, ये income क्या है, totally exempt है, 10-7, foreign allowances or prerequisite by government to employee, याद रखेगा, मैं आपको याद दिराता हूं, सबसे पहले तो residential status, residential status में section 9 पढ़ा था हमने, section 9 के अंदर में हम लोगों ने देखा था कि जो government of India, outside India, किसी भी व्यक्ति को क्या पे कर रहे है, salary पे कर रहे है, that salary will deem to occur or arise in India, पर वो सिफ salary का पाट था, उसके साथ-साथ, allowances और perquisit जो होते हैं, वो totally exempt होते हैं, तो government of India ने foreign में अगर salary दी, taxable in India, but allowances और perquisit दिये, that is totally exempt under section 10 and 7, 10-7, so foreign allowances और perquisit paid और allowed by government to employee posted abroad, तो government जो employee है, posted abroad है, इसको अगर कोई allowances या perquisit दे रही है, तो यह totally क्या होगा, exempt होगा, अच्छा जी सर, अगर आप देखेंगे, इसके बाद notes के अंदर में, gratitude, pension, leave engagement, retrenchment, compensation, यह सब दिखेगा, जो हम already salary में पढ़के आ चुके हैं, तो मैं हो यहाँ पर repeat नहीं करने वाला, फिर है section 10, 10 BC, यह काम की चीज़े, अब देखिए, जहाँ जहाँ पर disaster होता है, disaster के बाद government compensation देती है, यह local authority compensation देती है, उन उन लोगों को, जिन जिन लोगों को effect हुआ है, यह compensation क्या taxable है या exempt है, टूटली exempt है, लेकिन याद रखना होगा, यह compensation मिला होना चीज़े, यह local authority से मिलना होना चीज़े, यह government से मिलना होना चीज़े, ऐसा नहीं होना चीज़े, कि यह compensation किसी private authority ने दिया, अगर यह compensation किसी private authority से मिला है, तो यह compensation क्या होगा, totally taxable होगा, so compensation on account of any disaster received from government or local authority, then it is exempt subject to condition, then 10-10-D, मैं आपको याद दिरा रहता हूँ, जब assessi life insurance premium pay करता है, he gets the deduction under 80-D, लेकिन जब LIC वापस pay करती है, पूरा का पूरा sum, including the sum by way of bonus, that amount is exempt under section 10-10-D, और अगर यह amount section 10-10-D में exempt नहीं होती, तो फिर इसके उपर हम लोग TDS deduct करते हैं, under section 194-D, याद होगा, तो यह दोनों topic हम पहले पढ़के आचुके हैं, so let's start, अगर कोई भी company से, आपको क्या मिल रहा है, amount मिल रहा है, including the sum by way of bonus, यह totally exempt है, सिर्फ एक ही condition है, जिसका पालन करना होगा, वो condition है, premium किसी भी previous year में, 10% of sum insurance के उपर नहीं होना चाहिए, and in case of handicap assessi, 15% of sum insurance के उपर नहीं होना चाहिए, यह 10% or 15% condition वही है, जो ATC के अंदर में prevail कर यह, at present, any sum received under the life insurance policy, including bonus, but excluding the sum under 80 DDA and keyman insurance policy, keyman insurance policy पे यह exemption अवेलेबल नहीं, simply meaning keyman insurance policy का total amount क्या है, taxable है, is exempt provided the premium does not exceed 10% or 15% of a person is with disability, अच्छा जी, 10-11 हम आल्रेडी पढ़ चुके है, SPF और PPF में, जो final amount मिलता है, यह exempt है, 10-11 के अंदर में हम लोगों ने पढ़ा था, यह वाला पाट भी हमने पढ़ लिया है, और साथ-साथ में amendment भी है, national pension trust, हम जब पढ़ रहे थे pension, हम जब क्या पढ़ रहे थे, pension पढ़ रहे थे, उस time पे हमने यह पढ़ा थे, income from other sources में, जो pension होता है, जब pension को withdraw किया जाता है, जब pension को क्या किया जाता है, विड्रोड किया गया है exam point of view से मुझे लगता है यह काफी important point हो सकता और आ भी सकता है तो बिल्कुल पढ़के रखना 60% of the payment received from national pension trust made on closure और opting out तो जब आप close कर रहा है तब आपको यह provision applicable है यहाँ पे पहले 40 हुआ करता था अब यहाँ पे 60% work करता है then withdrawal अगर आप नहीं किया closure ना करके withdraw किया ऐसा NPS जो under section 80 CCD के अंदर में था 25% तक का exempt 75% taxable यह याद रखेगा so अगर आप close कर रहे हैं 60-40 का ratio अगर withdrawal हो रहा है 25-75 का ratio चलिया next अगर आप देखे 10-30 ने HRM पढ़ चुक है 10-14 चिल्डरन एजुकेशन अलाउंस उस्टल अलाउंस हम लोग पढ़ चुके है 10-15 करना है हमें payment in case of interest on post office saving account post office saving account से जो interest मिल रहा है इसका exemption मिलता है individual account 3,500 joint account 7,000 rupees यार रखेगा this is subsuming the 10,000 rupees which is covered under 80 TTA 10-16 education scholarship education scholarship जो मिलती है किसी भी individual को this educational scholarship is totally exempt in the hands of individual 10-18, 10-19 ये दोनों चीज हम पढ़ चुके हैं कहां पढ़े थे income from other sources में जब family pension पढ़ रहे थे अगर कोई वेक्ती है जो gallantry award recipient है या जिसने work किया है आम forces के अंदर में उसके घरवालों को अगर family pension मिल रहा है तो ये family pension totally क्या होता है बिटा ये एक्जम्ट ये टी बोर्ड वाले बिल्कुल आप छोड़ सकते हैं कोई problem नहीं है local authority scientific research news agency बिल्कुल छोड़ सकते हैं कोई problem नहीं है 1023 ए डबल ए बिल्कुल छोड़ दो एक्जम्ट अफ्यू से बिल्कुल काम के नहीं है आप ये भी बिल्कुल छोड़ सकते हैं आगे कि आप बिल्कुल छोड़ दीजे एक्जम्ट अफ्यू मैं totally ले रहा हूं हलाकि मैंने इसके फास्ट्राक के अंदर में cover कराया मैं एक्जम्ट अफ्यू ले रहा हूं और इससे टोटल ही हटा रहा हूं जो जो बिल्कुल काम के नहीं हो से हटा दे रहा हूं 1032 इंकम ऑफ माइनर चाहिड कहां पड़ा है हमने मैं आपको बता दू क्लबिंग के अंदर में पड़ा था सेक्शन 64 1A माइनर इंकम अगर क्लब होती है तो पर क्लबिंग 1500 रुपीज का क्या मिलता है एक्जम्शन प्रोवाइड होता है 1032 1034 मैं आपको याद दिरा दू 1034 इंकम फ्रम अदर सोर्स का पार्ट था डिविदेंट वाला पार्ट था अगर आपको नॉर्मल डिविदें प्लस डिविदेंट अंडर सेक्शन 222 A to D मिलता है अप्टू 10 लाग रुपीज एक्जम्ट अंडर सेक्शन 1034 और 10 लाग के ब्यॉण 115 बीवीड ये क्या होगा एपलिकेबल होगा तो 10 लाग तक का जो डिविदेंट है ये एक्जम्ट है सो इंकम बाइव डिविदेंट रिविदेंट इन सेक्शन 115 ओ डिविदेंट इन एक्शेस ऑफ 10 लाग सेल भी चार्जेबल डू टाक्स इन केस ऑफ इंडिविज्वेड एच्वेफ फर्म रेसिदेंट इन इंडिया एड़ रेट आफ 10 परसंट प्लस फू परसंट सेज 10 34a ये भी हमने पड़ा है 7-7 में इसमें अमेड्मेंट भी हुई है याद करो बाईबैक हाई जी हाँ हम लोग जब कैपिल के इन पड़ रहे थे तब हमनें पड़ा था बाईबैक अब लिस्टेड कंपनी का हो या unlisted company का हो shareholder के हाथ में यह exempt होगा क्यूंकि जो company buyback कर रही है उसे distribution tax देना होगा so buyback of shares by listed oblique unlisted company अगर मिल रहा है shareholder के हाथ में क्या होगा यह exempt होगा 1035A securitization trusted related mainly CA final में govern होता है तो करने की जुरत नहीं है 1037 बिल्कुल आप बता दूं आपको 1037 क्या था यह भी यह ने capital gain के अंदर में पढ़के आ चुके हैं कि अगर कोई land है compulsorily acquire हुई है urban agriculture land compulsorily acquire हुई है जिसे at least 2 साल तक के use कर रहे थे assessi के parents तो यह income क्या होगी exempt होगी so any income arising from transfer of agricultural land situated in an urban area by way of compulsory acquisition as determined by central government और RBI will be exempt in the hands of individual and HUF 1038 अब बचा नहीं तो अब इसे cut कर दीजे आप बिल्कुल 1039 कोई ज़रत नहीं 1043 आपके काम का है हाला कि हम इसको already पढ़ चुकिया capital gain के अंदर में amount जो receive होती है under the reverse notified reverse mortgage scheme यह totally क्या होती है exempt होती है then 1045 आप पढ़के रखिए notified allowances और prerequisite paid to chairman member UPSC retired मैं यह जान मुझके इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इससा लिए section जा रहा है इससा लिए section जा रहा है और मैं institute का हमेशा से history रहा है जो provision जाने वाली होती है वह से confirm पुछता है पता नहीं क्यों पर मेरा दिल कहता है यह वाला point आपको जरूर पूछेगा 1045 वाला राइट क्या कह रहा है हो notified allowances and prerequisite जो हम किसी भी chairman को member को UPSC board के पे कर रहे हैं यह totally क्या होगा exempt होगा 1048 1048 भी आपके पढ़ना काम का है 1048 यह इसके पीछे का history समझ लिए बहुत आसान हो जाएगा एक समय था जब हम लोग क्या करते थे जब हम लोग सबसे पहले foreign currency लेते थे डॉलर और डॉलर से प्रचीज किया जाता था मोधी जैसी है मोधी ने जा करके साओधी अरीबिया के साथ बात करी और यहां पर decide हुआ कि यह लोग क्या करेंगे एक company यहीं open कर लेंगे जहां पर वो उसका stock maintain करेंगे ऐसी foreign company जो इंडिया में ही stock maintain कर रही है और इसी stock से sell कर रही है और currency foreign इंडियन रुपीज में receive कर रही है तो इन्हें हम क्या provide करेंगे exemption provide कर देंगे foreign company के लिए बहुत अच्छी बात थी क्योंकि जहां इन्हें पहले tax लग रहा था उन्हें tax exemption मिल रहा था इंडिया के लिए तो किसी भी तरीके से विन-विन situation थी क्योंकि यहां पे at least ओमारा normal lost oil का वो बज जाता था दूसरी बात यहां पे employment generate हो जाता था तीसरी बात foreign currency नहीं लेना पड़ता था क्योंकि currency Indian currency होती थी और ऐसे cases में इंडिया के लिए भी विन-विन situation थी और foreign company के लिए भी विन-विन situation थी exemption क्या था any received any income received in India in Indian currency by foreign company on account of sale of crude oil any other goods rendering services as may be notified right अच्छा जी अब यहां पर क्या हुआ जब मोधी सरकार ने आया और आपको बोला कि आप यहां पर क्या बना लीजे वैसे राजिस्तान के अंदर में है यहां आकर के उन्होंने अपने oil storages बनाए लेकिन यह जो agreements थे यह सिर्फ कुछी सालों के लिए थे अच्छे 10 years और 15 years एक और सवाल उठा जब 10 साल 15 साल बाद यह अपना यह अपनी जगह खाली करेंगे और यह जो leftover stock होगा यह leftover stock बेचा जाएगा तो क्या इस पे taxability लगा दी जाएगी मोधी government ने इस point को भी clear कर दिया कि आपको अगर हमने entry easy दी तो हम आपको exit भी easy देंगे और उन्होंने एक और provision लेकर क्या आगए section 48 भी और कहा कि अगर आप leftover stock भी sale करते हैं तो इसकी income भी हम आपको क्या कर देंगे exempt कर देंगे so income of a foreign company on account of sale of leftover stock of crude oil leftover stock of crude oil if any from the facility in India after the expiry after the expiry of agreement or arrangement or termination of said agreement will also be exempt तो मुझे लगता है 1048 भी आपके exam में आ सकता है क्योंकि यह amendment वाला point है 11 नहीं है आपके काम का 12 नहीं है आपके काम का 13 आप पढ़ लीजे income of a political party हाला कि CA final level पे 11 और 12 CA final level पे एक altogether अलग से topic है taxation of charitable trust and religious trust उसी तरीके से section 13 A also CA final के अंदर में topic है taxation of political party हाला कि उसको यहां पे भी cover किया गया है इसका detail हम लोग all together CA final में देखेंगे लेकिन अभी भी मैं आपको बता दू सर point क्या है political party political party को चार तरकी की income totally exempt है HP capital gain HP capital gain other sources including the voluntary contribution so salary salary इनको आ नहीं सकती PGBP income straight away क्या हो जाती है taxable हो जाती है so HP capital gain other sources and voluntary contribution जो political party को receive हो रहा है यह totally क्या है exempted under section 1013 A हाला कि इस exemption को लेने के लिए उन्हें कुछ condition को satisfy करना होगा satisfactory condition यह है पहला उन्हें accounts maintain करना होगा दूसरा अगर income basic exemption limit से उपर जारी होगी तो इन्हें audit भी करवाना होगा तीसरा इन्हें return भरना होगा 1394 B यादा रहा होगा तो income अगर basic exemption limit से उपर जाती है तो political party को क्या करना है return भरना है so majorly यह condition से एक बार check कर लीजे following income is exempt HP IFOS capital gain voluntary contribution क्या है कुछ conditions है साब क्या conditions है पहला maintain books of accounts second records of the person who is contributing exceeding 20,000 rupees उनका name and address record करना है audit report submit करना है and electoral maintain separate accounts shall not be applicable in case of contribution by way of electoral bond अगर contribution electoral bond के थ्रू किया जा रहा है तो आपको बिलकुल यह accounts maintain करने की ज़रत नहीं है मैं आपको बताता हूँ यह electronic bond वाला concept क्या है मुझे लगता है यह आ सकता है हाला कि यह पिछले सालों का amendment है बट मुझे लगता है कि इस बार यह पूछा जा सकता है क्यूंकि पिछले सालों में पूछा नहीं गया था मैं आपको समझाता हूँ होता क्या है पार्टी के लिए शो नहीं होता था तो अब अगर मान लीजे विजय को या वी स्मार्ट को को पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन देना है तो वी स्मार्ट क्या करेगा electoral bond purchase करेगा और इस electoral bond को किसी political party को दे देगा इस electoral bond जो होते हैं यह bearer type of document होता है जिसके अंदर में नाम नहीं लिखा होता तो ऐसे cases में क्या होता है electoral bond since यह bank account से ही pay करना होता है तो ऐसा भी नहीं हो सकता है कि इसमें आपको black money use करना पड़े electoral bond purchase की और electoral bond ही political party को दे दिये since electoral bond जिसने भी दिये हैं उसके name recording नहीं होती तो ऐसे cases में accounts maintenance possible ही नहीं है इसलिए ही एक exception लाया गया और कहा गया कि maintenance of accounts का requirement उन लोगों के लिए बिलकुल नहीं होगा जिन लोगों ने क्या किया है electoral bond submit किया है इस point को एक बार फिर से देख लीजे so with effect from 1.4.2018 the condition for maintaining separate accounts separate accounts का logic ही नहीं रहेगा क्योंकि नाम ही नहीं लिका है तो किस ने दिया किस कब दिया इसके बारे में कोई detail नहीं होगी maintaining separate accounts shall not be applicable if condition if contribution is by way of a electoral bond electoral trust आपको पढ़ने की जुरूत नहीं है CA final वाला point है तो आप छोड़ दीजे 10AA पूरा chapter इसी के लिए पढ़ा गया 10AA यह पूचा जाता और पिछली attempt में इसके उपर question भी था 10AA क्या है यह if the unit is operating in SCZ and doing the export business अगर unit आपका SCZ में situated है और export कर रहा है तो आपको 10AA के अंदर में क्या provide होता है exemption provide होता है exemption कैसे दिया जाएगा जब से भी incorporation हुआ है वहां से पहले 5 साल 100% of the profit as calculated deduction मिलेगा और next 5 साल के लिए 50% then next 5 साल के लिए 50% ऐसे तीन ट्रांच में आपको मिलता है हलाक ये तीन ट्रांच में condition देखते हैं और इसी के लिए इस तरह से रखा गया है तो पहले 5 साल 100% of the profit calculated का deduction मिलेगा next 5 साल 50% of the profit calculated का deduction मिलेगा और next 5 साल again 50% of the profit calculated का deduction मिलेगा अच्छा जी लेकिन इसके लिए कुछ conditions है जो satisfy करनी होगा और कुछ बलीदान देना होगा क्या बलीदान है सर पहला यह जो unit है यह splitting up और reconstruction से नहीं होना चाहिए मतलब SEZ में जो यह unit बना है यह totally new unit होना चाहिए यह should be a new unit and not by way of splitting up और reconstruction दूसरा the SEZ में जो यह unit है यह सिफ sale नहीं करना होना चाहिए यह should be engaged in manufacturing as well as sale तो manufacturing as well as sale के लिए होना चाहिए तीसरी चीज़ आपको याद रखनी है जो benefit दिया जा रहा है यह only export sales के लिए दिया जा रहा है अगर यह sales DTA में होता है तो आपको कोई benefit दिया नहीं जा रहा है तो लेट्स चेक कोई बेनेफिट दिया नहीं जा रहा है तो लेट्स चेक कोई बेनेफिट दिया नहीं जा रहा है यह MCQ में आ सकता है कोई भी अससी होगा राइट यूनिट इस सिचुएटेड इन SEZ engaged in manufacturing of production and any article or thing or providing services not formed by splitting up or reconstruction new undertaking should not be formed by plant and machinery previously used मतलब इसमें जो plant and machinery होनी चाहिए यह भी new plant and machinery होनी चाहिए अससी has exported the goods or provided the services out of India from the SEZ आपने या तो goods export किये होंगे या तो आपने services provide करी है outside India books of accounts are maintained and tax papers should be audited so sir आपने books of accounts maintain करना है साथ साथ में आपने audit भी कराना है और यह audit report return के साथ आपने submit करना है अगर इतनी condition को आप satisfy कर देते हैं तो deduction कितना मिलेगा first 5 year 100% next 5 year 50% next 5 year 50% हलाकि यह कैसे calculate होगा इस के बारे में भी आपको बतायवा है इस बारे में भी आपको बतायवा है जड़ा सा उपर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा जो भी profit of business लेकिन यह जितनी भी figure लेंगे आप यह SEZ की लेंगे अब institute भी अपना कहीं से भी कम नहीं है institute क्या करता है यह आपको सारी detail दे देता है बस सामने दो column दे देता है DTWA की भी detail DTA domestic tariff area की भी detail दे देता और SEZ की भी detail देता है आपने बिल्कुल याद रखना मेरे इस lecture को और अपने समी दोस्तों को बता देना कि यह जो details उठाएंगे हम यह SEZ की उठाएंगे DTA की detail को हाथ नहीं लगाना DTA की detail को हाथ नहीं लगाना अगर आप module खुल के देखेंगे या मेरे notes खुल के देखेंगे तो इसमें आपको एक problem दिखेगा रुद्र आप इसका रुद्र वाला problem solve कर लेंगे तो आपका यह पूरा concept clear हो जाएगा इतना easy है यह और यह free के marks है believe me यह free के marks है आपको सिर्फ और सिर्फ एक formula याद रखना है information उठाते वगद सिर्फ DTA की information उठाना है DTA को हाथ ही नहीं लगाना सिर्फ SEZ की information उठाना SEZ की information उठाना profit from a business in SEZ into export turnover of a unit in SEZ divided by total turnover of export unit in SEZ याने हर details जो आप यहाँ पर उठाएंगे वो SEZ के उठाएंगे यह याद रखना DTA की अगर details D भी होगी तो उसे छोड़ देना ignore करना अपनी X के जैसे जैसे X को ignore करते हो बिल्कुल इसी तरीके से इसको भी ignore करना होगा तुमें So profit from a unit in SEZ into export turnover divided by total turnover जो हम total turnover लेते हैं तो यहाँ पर DTA को किया गया sales plus export किया गया sales दोनों होता है right from the SEZ unit इसका 100% या 50% या 50% depending upon incorporation को कितना time हुआ है यह लगता है मुझे इस बार आपको पूछा जा सकता है confirm क्यूंकि इसके अंदर में यह changes थे जो 2018 में circular लाया था actually जो circular लाया था यह लाया था because of the HCL technologies का case case समझा देता हूं आपको बहुत easy है हलाकि यह case पूरा का पूरा CA final में हम लोग discuss करते हैं लेकिन यह case मुझे यहां समझाना ज़रूर है इस point को समझाने के लिए HCL एक company इंडिया से उसने कुछ foreign में services दी software related services right so computer and software related services provide की गई जब bill दिया गया बिल के साथ साथ कुछ और charges भी add किये गए for example telecommunication charges foreign exchange charges freight charges and other expenses को add किया गया लेकिन जब section 10 AA के exemption की बारी आई तो यह सारे charges हटा दिये गए और सिर्फ और सिर्फ जो normal billing value था इसी के उपपर exemption क्लेम किया A.O. ने कहा जब आपका invoice value जादा है तो आप इतने कम पे exemption कैसे claim कर सकते हैं आपने गलत calculation किया है असेसी का प्ली था कि sir यह जो charges मैं collect कर रहा हूं यह मैं मेरे पास नहीं रख रहा हूं यह सिर्फ assessi से collect कर रहा हूं उस पर calculation करूँ मैं calculation में लूँगा ही नहीं and A.O. इस बात को मानने के लिए agree नहीं था यह matter आगे तक के गया और इसके उपर judgment भी आ गया कि HCL जो कर रहा है वो सही है HCL की judgment को देखते हुए CBDT ने सीधा सीधा एक circular pass कर दिया और कह दिया कि जब भी आप export turnover और total turnover count करते रहेंगे export turnover और total turnover count करते रहेंगे टेलीकॉम charges, freight, insurance and similar kind of charges आप consider नहीं करेंगे so अब पढ़ लीजे easily समझ में आएगा to calculate the export turnover and total turnover, freight, telecommunication charges, insurance charges, expenses incurred in foreign exchange services are to be excluded यह सारी चीज़े आपको क्या करनी है, exclude करनी है and that's it यहाँ पर हमारा equal topic खतम होगे, exemption under section 10 जैसा कि मैंने कहा था कि मैं आपको मेरे भाई marathon होगा पर मैं आपको दना दन दन फटा फट पूरा का पूरा topic करवाऊँगा और आप इसके लिए मुझे appreciate ज़रूर करेंगे yes or no so हमने एक और topic कतम कर रहे हैं मेरे भाई exemption मैं जानता हूँ आम लोग almost 11 घंटे कवर कर चुके हैं लेकिन सर आप खुद भी जानते हैं कि इतना सब इसके अंदर में है ही ऐसा नहीं है कि मैं कोई ज़्यादा explain कर रहा हूँ कम explain कर रहा हूँ उसमें जितना जरुवत है जहां जहां important है मैं वो सारी चीज़े explain कर रहा हूँ इस से कम के अंदर में होना पॉसिबल भी नहीं है चलिए क्योंकि मैं आपको बदा हूँ अच्छा पढ़ना और कम टाइम पर पढ़ना दोनों एक साथ पॉसिबल नहीं हो सकता तो या तो अच्छा पढ़ना होगा या तो कम टाइम में पढ़ना होगा चलिए सर अगे बढ़ते हैं टाइम वेस्ट करें बगयर और अब आ जाते हैं उस टॉपिक के ऊपर जिसका आपको था बहुत बेसबरी से इंतजार दी प्रॉफिट एंड गेंस फ्रॉम बिजनस और प्रोफेशन मैं जानता हूँ जब से मैराथान शुरू दूसरा पीजी बीपी को आपको चाहिटर करने के लिए आपको बाखी सारी चीजों का जरूरी है और अप्रीपी के बाद टोटल इंकम के प्रब्लम सौल करेंगे तो अगर आप यह मैराथान देख रहे होंगे तो पीजी बीपी के बाद आपको फटा-फट एंप पढ़न मेरे कॉस्टेनियर से सौल कर लिजे ौर्टि ऊठा लिजे इस साल का म्ट यह ओड़नीज़ कर लिए सिर्फ और सारी चीज़े कंप्लीट कर लिए पीजी बीपी यहाँ तो मैराथान में ले रहे हैं लिकिन मैंने अलग से भी पीजी बीप को सात लेक्चर में बहुत डीट में और बाके सब जगह पे नॉर्मल अमेंडमेंट्मेंट्स होए तो आप वो देख सकते हैं पीजी पीपी को आप सॉल करेंगे और पीजी पीपी के एक्स्टा कुश्चन अगर आपको सॉल करने होंगे तो मैं कहुंगा किसी दूसरी बुक के जगह आप सीधा टोटल इंकम क सब्सक्राइब करते हैं सबसे पहले तो चार्जिंग सेक्शन में जहां पर इंपोर्टन होगा इंपोर्टन बता दूगा जैसे कि मैं बताए जा रहा हूं जहां पर अगर बात करूं सेक्शन ट्वेटी एट की तो सेक्शन ट्वेटीएट चार्जिंग सेक्शन है इसको समझने से पहले मैं आपको बहुत सिंपली पीजी पीपी का एक और और आसपेक्ट बता दो यहां पर तीन जग़े लिखी वे एक सेक्शन ट्वेटी एट में लिखवा है ईक फॉसर्ट वण के अंदर में भी लिखावा है जहां पर पर डीमड पीजी वीपि आपको कबर किया जाता है expenses में दो पार्ट है, कुछ expenses allow वाले हैं, जो expenses allow है, वो section 30 से 371 के अंदर में लिखे हैं, और जो expenses allow नहीं है, जो expenses allow नहीं है, वो expenses आपको 38 के आगे लिखे वे हैं, 38 to 43 तक के लिखे वे हैं, दो section ऐसे हैं, पीजी बीपी के अंदर में, 44AA, 44AB, जिनका पीजी बीपी computation से तो कोई लेंदेन है ही नहीं, आईए, सबसे पहले हैं चार्जिंग section, section 28 charging section हमें बताता है, कि कौन-कौन से income सिर्फ और सिर्फ पीजी बीपी के अंदर ही taxable होगी, right, majorly कौन-कौन से income आती है, जो income business से होगी, partners का remuneration commission यहीं पे आता है, subsidy अगर receipt होगी, other than for asset, वो यहीं पे cover होती है, then अगर कोई scientific research asset, जिसका 100% deduction आप लोगों ने claim कर लिया है, वो अगर आपने sale किया, तो वो यहां cover होता है, किसी भी तरह के का compensation यहां पे cover होता है, then sale of import license, duty entitlement, passbook scheme वो यहां पे cover होती है, so ऐसे कुछ major part है, जो यहीं पे cover किये जाते है, अगर कभी stock and trade capital asset में convert होता है, तो यह income fair market value के basis पे भी PGP में आती है, यह सिफ मैंने वो part बता है, जो सबसे ज़्यादा important में होंगे, हलाकि यह section important नहीं है, जब आप PGP compute करते हैं, सिफ आपको प from business and profession, taxable, any profit from sale of import entitlement license, अगर आप import entitlement license को sell करते है, taxable and PGP, cash compensatory support or duty drawback, इसे हम कहते है, subsidy भी, तो अगर government से subsidy मिलती है, otherwise then for asset, तो वो taxable under that of PGP, profit on sale of duty entitlement passbook scheme, any amount received under the keyman insurance policy, अगर आपको amount मिलती है, under the keyman insurance policy, वो taxable है, any benefit, gift, perquisite arising loss due to business and profession, अगर कोई gift मिलता है, या perquisite मिलता है, because of business, for example, मैंने sales target achieve कर लिया, let's say मुझे 1000 product का sales target था, अगर मैंने 1000 product sales target अप्रूव कर लिया, तो मुझे Singapore का trip मिलेगा, ये क्या हो गया, ये gift हो गया, in lieu of any business, perquisite in lieu of any business, ऐसा कुछ अगर मिला है, तो ये PGP में taxable होगा, पार्टर क्या नहीं है, employee नहीं है, तो salary में तो tax हो नहीं सकता, और इसी के लिए इसकी taxability यहाँ आएगी, याद रखेगा, share यहाँ पर नहीं है, और अभी हम exemption में पढ़के आए, share is exempt under section 10-2A, तो remuneration interest commission, जो partner को मिल रहा है, फो हम से वो कहा taxable होगा, यहाँ पर, non-competence fees, अ member, fair market value of inventory, as on the date, when it is converted into capital asset, अगर कोई stock है, जो capital asset में convert होता है, तो यह भी कहा taxable होगा, PGP के अंदर में taxable होगा, any compensation on account of any contract, अगर कोई contract modify होता है, या contract के अंदर में आपको कोई compensation receive होता है, यह compensation भी कहा taxable है, PGP में taxable है, sale of asset, whose whole cost is allowed as deduction, मान लीजे कोई asset था, scientific research के लिए आपने use क्या था, इसको जब आप sell करते हैं, इस जो income आईगी, यह income PGP के अंदर में taxable होगी, section 28, exam point of view, बिल्कुल important नहीं, section 37, बहुत जादा important, रुकिये, 28 के बाद मैं आपको 29 से रूबरू करवाता हूँ, हमारा 28 डन, how to compute PGP, अगर हम PGP के computation की बात करें, तो मेरे भाई यहाँ पर दो method होती है, एक होती है direct method, दूसरी होती है indirect method, direct method जो DV है, यह cover होती है, यह know, आपके cash basis of accounting में और indirect method जो होती है, यह आपके accrual basis of accounting को follow करती है, direct method जो होती है, इसके अंदर में क्या किया जाता है, आपको सबसे पहले लिया जाता है gross receipt, क्या लेना होता है, gross receipt, जनरली आपको income and expenditure account दिया होगा, फटा फटा आपने क्या लेना, gross receipt लेना, इसमें से minus करना expenditure, which are allowed, इसमें से वो expenditure आपने minus कर लेना, जो allow है, जो भी बचेगा, इसे straight away क्या कर देंगे, PGBP, तो gross receipt में से क्या करना है, आपको वो expenditure minus कर देना है, जो allow है, जो भी income बचेगा, उसे हम क्या करेंगे, PGBP, indirect method सबसे जादा चलने वाली method है, जिसके अंदर में आप क्या करते हैं, सबसे पहले net profit उठाते है, net profit में add करते है, all the expenses, which are not allowed, ऐसे सारे expenses जो allow नहीं है, और P&L को debit हो चुका है, और profit कम कर दिया गया है, ये सारे expenses आप क्या कर देते हैं, add back कर देते हैं, इसमें से income not taxable in PGBP, ऐसी सारी income जो PGBP में taxable नहीं है, उसे यहां से निकाल दिया जाता है, तो हम सबसे पहले profit and loss account दिया वा होता है, profit and loss account से सबसे पहले हम लोग net profit लेते हैं, net profit के अंदर में ऐसे expenses add कर देते हैं, जो allow नहीं है, ऐसी income minus कर देते हैं, जो यहां पर taxable नहीं है, and यहां पर asset deduction भी minus किये जाते हैं, जो allowed है, but claimed नहीं किये, allowed है, पर claim नहीं किये, so ऐसे expenses जो allow है, पर आपने claim नहीं किये, वो भी क्या किये जाते हैं, यहां पर minus कर दिये जाते हैं, जो बज़ गया, यह income को हम क्या कहते है, PGBP, जो आप देख सकते है section 29, section 29 हमें क्या कहता है, section 29 हमें कहता है, computation of PGBP, या तो direct method से, या तो indirect method से, yes or no, इसके बाद आपको आना चाहिए, section 37 पे, direct, हाँ, direct, क्योंकि आदे से जादा PGBP इस section के बज़े से solve होता है, इसलिए आप सबसे पहले section 37 पे आएंगे, क्योंकि आदे से जादा PGBP आपका यही section solve कर देगा, क्या होता है section 37, section 37 हर business के लिए है, section 37 की कोई limit नहीं है, अगर इस कुछ नहीं करना है, जी हाँ, आपको कुछ नहीं करना है, तहला, expenditure is not covered under 32, 36, आपको याद रखना पड़ेगा, यह expenditure 32, 36 के अंदर में कहीं पे भी cover नहीं होना चाहिए, it is wholly and exclusively incurred for the purpose of business or profession, यह expenditure wholly and exclusively for business and profession के लिए incurred होना चाहिए, हिंस, personal expenditures कोई भी allow होने वाले नहीं है, expenditure is not a capital in nature, मान लीजे आपने कोई asset लिया और P&L को इसका cost debit कर दिया, allow या disallow, मेरे भाई totally disallow, expenditure should not be in personal nature, personal nature के कोई भी खर्चे अगर P&L को debit दिख रहे हैं, तो आपको लेना होगा और add back करना होगा, क्योंकि यह allow नहीं है, कौन-कौन स personal expenditure होगा, जिसका PGP में से कोई deduction मिलने वाला नहीं है, आपको लेना है, add back कर देना है, expenditure should not be in the nature of offense or prohibited by law, यह खर्चा कोई offense नहीं होना चीए, prohibited by law नहीं होना चीए, for example, penal interest, penalty, यह allowed नहीं होने वाले, because they are for offense of law, आपने bribe paid किया, it will not be allowed as deduction because not supported by law, दो चीजे यहां पर और याद र to section 37 में लिखावा है, that CSR expenditure जो होता है, यह companies act के तहत allowed होता है, लेकिन income tax ने इसको मंजूरी नहीं दिये, because it is not a business related expenditure, so CSR expenditure अगर P&L को debited है, या P&L में लिखा होगा, other expenses और नीचे note पे दिया होगा, other expenses include CSR expenditure amounting to dash, आपको लेना होगा और PGP में add back करना होगा, क्योंकि यह expenditure section 37 के इसाब से allowed नहीं है, एक और चीज, contribution to any political party, contribution या donation, किसी भी political party या electoral trust को, बिल्कुल भी allowed नहीं है, why, because section 37 specifically demand करता है, यह खर्चा क्या होना चीए, business खर्चा होना चीए, और donation देना या political contribution करना कहीं पे भी क्या नहीं है, business का expenditure नहीं है, और इसी के लिए, अगर आपको political party को contribution क कर रहा है, PGPP compute करते वक्त आप क्या करेंगे, add back, लेकिन आपका दिमाग सही strike कर रहा है, वो कर रहा है कि क्या 80 GGB और GGC में इसका deduction मिलेगा, मैं कहूंगा, हाँ, PGPP compute करते वक्त आपको add back करना है, लेकिन जब आप deductions compute करते रहेंगे, तो 80 GGB और 80 GGC के अंदर में आप इसका reduction लेंगे, depending upon assessi कौन होगा, तो एक बार 37 देख लिजे और इन बातों को याद कर लिजे, 30 से 36 में नहीं होना चाहिए, exclusively business purpose के लिए होना चाहिए, personal nature का नहीं होना चाहिए, capital nature का नहीं होना चाहिए, और illegal expenditure नहीं होना चाहिए, CSR expenditure हम देने निवाले, political party का contribution allowed नहीं है, अब आते हैं, 40A2 पे, यह 37 important mark कीजे, 40A2 important mark कीजे, यह वो section है, जो आते ही आते हैं, 40A2 यार रखने का तरीका हम दो, हमारे दो दो दोनों भी relative, section कहता है, जो आम business में होता ही होता है, देखे क्या होता है, हम सबसे पहले जो business के transactions करते हैं, यह relative के साथ ही करते हैं, लेकिन इतमाल क्या जाता है, for the purpose of tax avoidance, yes, tax avoidance, कैसे, relatives को, या तो हम ज्यादा relative से कुछ चीजे buy करते हैं, actual पैसा कम देते हैं, लेकिन billing ज्यादा की करवा लेते हैं, so that हम expenditure ज्यादा claim कर सके, यह को ऐसी चीजों का पता चल जाता है, यह section 482 के तहत, अपना power use कर सकता है, section कहता है, if a payment is made to a relative, which is excessive or unreasonable, अगर payment relative को किया है, और यह excessive है या unreasonable है, पहला सवाल, excessive है या unreasonable है, कौन determine करेगा, यह assessing officer determine करेगा, so if a particular payment is made to a relative, which is excessive or unreasonable, having regards to fair market value or benefit received, यह भी अपने मन से नहीं लगाएगा, वो यह check करेगा, fair market value क्या था या benefit received क्या है, right, so if the expense, if payment is made to a relative, which is excessive or unreasonable, having regards to fair market value or benefit received the excess shall be disallowed याद रखेगा disallowed होने वाला है वो excess disallowed होने वाला है पूरा नहीं for example अब इसे institute देता कैसे है आपको बताया जाएगा a particular payment let's say printing at stationary और नीचे note में लिखा होगा P&L के नीचे note में लिखा होगा this particular payment is made to relative which is excess by rupees 5000 याने clear cut आपको बताया जा रहा है excess payment 5000 रुपे का है आपको बिल्कुल दिमाग लगाए बगेर यह 5000 P&L में add back कर देना है so that payment is made to a relative 482 का application हो जाएगा so any unreasonable payment made to a relative section तभी apply करता है जब आपने payment किसको किया हो relative को किया हो right so any unreasonable payment to relative as determined by AO, determine करने की authority किसके पास है AO के पास है not allowed as deduction, market price shall be determined as arms length price एक और point को समझेगा, हाला कि यह point arms length price वाला CA final level का point है but provision के अंदर है तो हमें समझना होगा, CA final international tax paper 7 as well as paper 6E के अंदर में एक topic आता है transfer pricing जो कहता है जो transaction होना चाहिए associated enterprises bracket में relative, यह arms length price पे होता है, इस section में भी amend किया गया कहा, मान लो transaction fair market value पे नहीं है, पर अगर यह transaction arms length price पे है तो इस section का compliance माना जाएगा और disallowance नहीं होगा, सीधे शब्दों में अगर fair market value नहीं मिल रहा है, लेकिन यह transaction arms length price पे ही है as calculated, तो इसको valid माना जाएगा और fair disallowance नहीं होगा 40A3, amendment भी है, important भी है amendment भी है, important भी है, almost हर PGP के problem में इसका एक तो adjustment होता ही होता है 40A3, payment in cash को avoid करने के लिए section का history यह है, कि जब इस section को लाया गया, objective सरकार का यह था कि cash payment, जो cash transactions है, जो हमारी economy को खोकला बनाए जा रहा है दिन बदिन, उसे avoid करना, और इसी के लिए एक limit लगा दी गई कि एक दिन में एक transaction के लिए maximum कितना cash payment कर सकता है हाला कि इसके कि discipline भी लाया गया है, जो rule 6DD के अंदर में लिखे वे हैं इसके exception भी लाये गया है, जो किस के अंदर में लिखे है, प्रभू, rule 6DD के अंदर में लिखे है है, तो इसी के लिए जब भी आप 40A3 पड़ेंगे, आप rule 6DD को एक साथ पड़ेंगे रूल 6 डीटी को कैसे पढ़ना होगा, एक साथ पढ़ना होगा, समझिये, any payment made, आप कोई भी payment कर रहे हैं, any payment made to a person in a day for a single bill, एक वेक्ति को एक दिन में एक ही बिल के लिए, any payment made to a person in a day for a single bill, exceed rupees 10,000 और 35,000 in case of GTA, good transport agencies वालों को ये payment की limit है, ये 35,000 करी गई है, other than good transport agency, limit is 10,000, so any payment made, इसके ओपर सबसे ज़्यादा theory question भी आता है, तो ये word को आपको by heart learn कर लेना है, any payment made to a person in a day for a single bill, exceeding 10,000 और 35,000, otherwise then by account, paycheck, draft, ECS, amendment, other electronic mode, अभी electronic mode का amendment आया क्यों है, होता ये था, problem ये था कि आज हम कई जो payment कर रहे हैं, वो N.E.F.T. से ना करके हमारे wallet से करते हैं, for example हम हमारे Amazon wallet से करते हैं, Pay T.M. से करते हैं, लेकिन section के अंदर में clear cut word लिखे वे थे account, pay, check, draft और ECS, जिसके कारण हो ये रहा था, कि e-payments को ना तो बढ़ावा मिल रहा था, नहीं लोग e-payments कर रहे थे, क्योंकि वो कहते थे कि हम e-payment करेंगे, तो ये section क्या होगा, हमें attract कर लेगा, और इसी के लिए finance ministry के अंदर में amendment लाया, इस section के अंदर में और ऐसे कई section के अंदर में जहां जहां पे भी word लिका था, account, pay, check, draft और ECS, वहां कॉमा करके एक और word add कर दिया गया, other electronic mode, और इसी के लिए अब यहां पे ये amendment है, section को recall करते है, any payment made to a person in a day for a single bill, exceeding, exceeding 10,000 rupees और 35,000 rupees in case of GTA, otherwise then by account, pay, check, draft और ECS, the whole झाल झाल यहां पर clear cut लिखा है account pay check draft और ECS तो let's say अगर bearer check से payment किया जाता है तो आपको यह section attract होगा क्योंकि clear cut section ने लिखावा है क्या होना चीए account pay check यह था 40A3 अब इसके exception आते हैं मतलग कुछ cases के अंदर में अगर payment cash में भी किया होगा तो भी चलेगा कुछ cases में अगर payment cash में भी किया होगा तो भी चलेगा आईए समझते कौन-कौन से चीज़े हैं पहला payment is made to government अगर आप government को pay कर रहे हैं for example government के taxes पे कर रहे हैं duties पे कर रहे हैं अगर आपने cash में भी pay किया है 10,000 के उपर तो government इसे allow करेगी दूसरा payment to LIC और other financial institution आप bank को पे कर रहे हैं या LIC को पे कर रहे हैं या other financial institution को पे कर रहे हैं अगर आप cash में पे कर रहे हैं sitting 10,000 रुपीज अलाव होगा payment made on a day when bank is close उस दिन टेकिया जिस दिन bank बन था अलाव होगा payment made in a area not served by bank एक ऐसे एरिया में आपने payment किया जहां पे banking services नहीं है तो आपको ये अलाव होगा payment made to a farmer for agricultural produce including recording हाजी extremely sorry बीच मैं रुखना पड़ा क्रिकी battery का थोड़ा सा issue था तो मैंने वो सधार लिया है अब नहीं होगा तो payment अगर आपने farmer को किया है for a agricultural produce for a agricultural produce तो फिर आपको यह allowed होगा यह cash में पे कर सकते हो employee benefit retirement benefits अगर आप दे रहें employee retirement benefits में हम लोग ने देखा था अगर ऐसे payment कर रहा है 50,000 रुपय तक का payment आपको अलाव होगा cash में आप कर सकते है purchase of foreign currency foreign currency अगर cash में purchase की जारी है तो इसका deduction अलाव होगा and payment made through debit card credit card and other electronic mode यह तो बात clear है अगर आप electronic mode से pay कर रहा है तो government और bank में इसके records होगे और अगर इस records है तो आपको यह payment allow होने वाला है अब तक कि हमने क्या कर लिया है मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले हम लोगों ने कर लिया section 28 जो charging section था 29 कैसे compute किया जाता है PGVP 371 जो बोल रहा था general deduction फिर हमने किया 482 फिर हमने किया 483 अब तक के इतने section हम लोग already कर चुके है चलिए चलते हैं दो अलग section पे section 30 and section 31 यह दोनों भी भाई-भाई section है किसी भी एक का provision पढ़ लोगे तो automatic दूसरे का provision समझ जाएगा section 30 and 31 कहता है अगर payment business purpose के लिए होगा यही payment अगर personal purpose के लिए हुआ disallow होगा जहां जहां पर मैं कह रहा हूँ disallow होगा disallow होगा मतलब क्या net profit में आपको इसे add back करना होगा section 30 बात करता है building के उपर जहां पर business conduct किया जा रहा है और 31 बात करता है plant and machinery and furniture के उपर अगर आपने building and plant and machinery के लिए कोई rent पे किया है repairs किया है which is not a capital repairs आपने कोई taxes पे किया है या insurance premium पे किया है all these expenditure will be allowed इन दोनों section में एक बात बड़ी common है कि दोनों में capital expenditure allow नहीं होना भी नहीं चाहिए क्योंकि capital expenditure हम लोग balance sheet में asset में add करते है accounting point of you से भी और उसके ओपर depreciation claim किया जाता है hence capital expenditure allow नहीं है otherwise rent repairs taxes and insurance जो किये जा रहे हैं इसका deduction आपको ज़रूर मिलेगा deduction मिलेगा मतलब क्या अगर यह P&L में debited होंगे तो आपको कुछ नहीं करना है they are valid expenditure और आपको इसे कुछ करने की ज़रत नहीं है so check करेंगे सबसे पहले बात कर लेते है section 30 rent rate premises rent of the premises paid to other is allowed as deduction insurance premium paid is allowed as deduction municipal taxes and revenue allowed as deduction current repairs allowed only on capital repairs depreciation will be allowed hence capital expenditure is not allowed so अगर मान लीजे आपको P&L में यह दिया है cost of raising a compound wall यह capital expenditure हुआ आपको क्या करना होगा net profit में add back करना होगा और profit से एक चीज़ लेस करने होगी depreciation on such wall यह आपको क्या करना होगा less करना होगा ठीक उसी तरीके से section 31 rent of any plant and machinery insurance taxes में आते नहीं current repairs it will be allowed as deduction यह क्या होगे deduction बूलके allow किये जाएंगे so 30 is for building 31 is for plant and machinery अच्छा बताइए अगर rent owner ने खुद को pay किया है क्या इसका deduction मिलेगा बिलकुल नहीं मिल सकता यह personal expenditure होगा specific section अट्रैक कर जाएगा तो personal payments allowed नहीं है खुद को rent pay कर रहे हैं इसका deduction नहीं मिलेगा otherwise दूसरे को pay कर रहे हैं बिलकुल deduction मिल जाएगा next point section 36 important category में डाल रहा हूँ मैं section 36 important category में डाल रहा हूँ 36 है कैसा है जो और से अधर general expenditures को cover कर लेता है तो 36 आपने एक्जाम पंट उसे पहले पढ़ लेना चाहिए 36 के अगर बात करें इसमें से कुछ point बहुत ज्यादा specific है उसके उप परधान नहीं है जैसे यह पहले वाला star mark कर रहा हूँ मैं अगर आप premium pay कर रहे हैं अगेंज the stock, stock को insure करने के लिए आपने stock insurance premium pay किया होगा allowed as deduction अगर ये P&L में debit किया है कुछ करने की ज़ौरत नहीं है दूसरा अगर आपके पास livestock है और इस livestock की lives पे आपने क्या किया है insurance लिया है ये insurance आप पे कर रहे है that will be allowed as deduction तीसरा employee की health के उपर आपने insurance लिया है और ये insurance premium आपने check से दिया है then it will be allowed as deduction इस point पर याद रखना होगा ये जो employee health पे premium जा रहा है ये check से ही जाना चाहिए So, premium paid for insurance premium paid for insurance of stock and stores is allowed as deduction premium paid by federal milk cooperative society to keep in force life of the cattle is allowed as deduction premium paid by check by the employer for insurance on the health of employee will be allowed as deduction Second section 3612 section 3612 कहता है employee को अगर कोई bonus और commission pay किया जा रहा है ये bonus और commission allowed होगा But this is subject to 43B 43B का भी ये part discuss कर लेते है 43B क्या कहता है 43B कहता है आपने bonus और commission declare किया तो इसे actually return भरने से पहले pay करना होगा अगर return भरने से पहले pay किया तो ही आपको deduction मिलेगा return भरने से पहले pay नहीं किया तो deduction आपको मिलने वाला नहीं है So, this point is subject to section 43B Any sum paid to employee by way of bonus और commission by way of bonus और commission for services rendered provided that such sum is not paid in profit in lieu of dividend तो अगर कोई bonus और commission pay कर रहा है that will be allowed as deduction वस यहाँ पे लिख दीजे subject to 43B 43B और इसे अलग सब्दों में आप 43 2B कह सकते है 3613 star mark करने वाला point इसी part में हाला कि मैंने पूरा important कर दिया लेकिन उसमें से भी exam से पहले आपको कित्ता पढ़ना है वो मैं आपको करच बता दे रहू so that आपको बार-बार में याद आती रहे कि यह सर्म ने बूला था यह सर्म ने नहीं बूला रहा interest on borrowed capital यह एक ऐसी चीज़ है जो हर business man लेता ही है business run करने के लिए हम लोग working capital लेते और इस working capital के उपर क्या पे करते है interest पे करते हैं क्या यह interest का deduction मिलेगा answer is yes यह interest का deduction मिलेगा दूसरी बात सर क्या यह interest का deduction asset के against में भी होता है yes एक बार asset put to use हो गया इसके बाद जो आप interest पे कर रहे हैं यह revenue interest बन जाता है और आप इसका deduction यहाँ पे claim कर सकते हैं अच्छा जी सर सर मुझे एक बात बताईए यह जो interest आप ले रहे हैं यह जो interest आप ले रहे हैं क्या यह business के use होना ची answer is yes loan आप जो ले रहे हैं और जिसके लिए interest पे कर रहे हैं यह purely business के लिए होना ची मान लीजे आपने loan तो business के नाम से उठाया था लेकिन आप इसे business के लिए use नहीं कर रहे हैं तो आपको deduction मिलने वाला नहीं है चेक कीजेगा interest paid in respect of capital borrowed for the purpose of business and profession बात clear है for the purpose of business and profession whether for acquiring working capital or other asset will be allowed there should be a nexus मतलब यह business के लिए use होना चीए interest paid on capital borrowed for acquisition of an asset for extension of business for the period till it is put to use shall not be allowed as deduction emlick glass का case है जब तक asset put to use नहीं हो जाता तब तक का interest capitalize करना है एक बार asset put to use हो गया उसके बार यह deduction आप claim कर सकते हैं interest on own capital is not allowed as deduction because यह personal expenditure हो जाएगा interest on money borrowed to pay income tax since income tax एक personal expenditure है यह allow नहीं होने वाला next interest paid to relative यहीं interest अगर आप कोई relative को pay करते हैं तो इस पर 482 भी attract हो सकता है 482 अभी हम लोग पढ़के आया थे जिसके अंदर में था कि अगर आपने payment relative को किया है तो आपको क्या करना पड़ेगा यह देखना पड़ेगा यह हो कि यह unreasonable तो नहीं है अगर आप interest outside इंडिया पे कर रहे हैं तो आपको याद रखना होगा आपने इसके उपर क्या डिड़क किया हो TDS डिड़क किया हो हम क्या पड़ रहें section 36 36 में तीन पार्ट पहले पहला insurance दूसरा bonus तीसरा interest on borrowed capital चौथा employer's contribution towards recognized provident fund superannuation fund this is subject to 43B employer employee के भिहाफ पे provident fund pay करता है employer ने अगर return भरने से पहले पे कर दिया तो allowed अगर return भरने के बाद पे किया तो जिस साल में पे किया उस साल में allowed in short next year में allowed so employer's contribution to recognize provident fund and superannuation fund अगर P&L को debited है और return भरने से पहले पे कर दिया है it will be allowed as deduction so employer contribution towards recognized provident fund superannuation fund subject to section 43B allowed contribution to new pension scheme important अगर employer important काम का भी अगर employer employee के बिहाफ पे pension scheme में contribute करता है maximum 10% of salary will be allowed as deduction यहाद होगा तो ATCCD subsection 2 employer जो contribute कर रहा है on behalf of employee उसका deduction आप यहाँ पे claim कर सकते हैं so employer ने pay किया employer के लिए expenditure allowed maximum 10% of salary यही यही ATCCD के अंदर में देखेंगे तो वहाँ पे भी यह limit 10% ही थी हाला कि government अगर employee अगर central government employee है तो उनके लिए 14% था याद रखेगा amendment भी है allowance for dead or permanently useless animal which were used for the purpose of business अब जो लोग cattle industry के अंदर में है या dairy industry के अंदर में है उनके लिए animals एक asset होता है yes or no now जब यह गुजर जाते है तो इनकी body को sell कर दिया जाता है जिसे हम कहते है caracas क्या कहते है caracas अब ऐसे cases में जो भी जित्ते में वो खरीदा था less जित्ती body sell कर क्या है उत्तना amount आप P&L में debit कर दीजे will be allowed as deduction employers contribution to approved gratitude fund approved gratitude fund के अंदर में employer ने कोई payment किया होगा that will be allowed as deduction employees contribution to recognize provident fund and superannuation fund employees से payment collect किया और आपने return भरने से पहले इसे पे कर दिया that will be allowed as deduction याद रखिए यहाँ पे वड clear cut employee cover है next point बहुत important 3617 काम का bad debts bad debts आपको प्रूव करने की ज़रतनी income tax department को अगर bad debts है आप सीधा इसे P&L को write off कर दीजे that will be allowed as deduction याद रखना होगा यह bad debts तभी claim हो पाएंगे जब कभी ना कभी आपने इसको क्या किया होगा income treat किया होगा मतलब अगर आपने इसकी sales की entry डाली होगी तो ही आप इसे क्या कर पाएंगे bad debts claim कर पाएंगे याद रखने वाला point provision for bad debts is not allowed as deduction except in case of bank provision for bad debts is not allowed as deduction except in case of bank bank को छोड़ करके provision for bad debts किसी के लिए अलाव नहीं है चेक किजिएगा so bad debts provision for bad debts not allowed as deduction except in case of bank इसको याद रखेगा actual bad debts if it is related to sales allowed if it is related to loan not allowed as deduction provision for bad debts bank के लिए कितना होगा इसको याद रख लेना इस पर practical question नहीं आएगा पर हाँ आपको थेरी पूची जा सकती है अगर bank Indian bank है तो 8.5% of GTI before this deduction plus 10% of aggregate rural advances Indian banks को इतना provision bad debts के लिए allowed किया गया है 8.5% of GTI इस deduction को claim करने से पहले plus 10% of aggregate rural advances cover किया गया है यही अगर Indian bank चोड़ के कोई भी other financial institution है इनको maximum 5% of GTI दिया गया है before this deduction इतना वो लोग provision for bad debts claim कर सकते हैं so provision for bad debts is not allowed bank के लिए allowed है लेकिन वो bank के लिए भी कितना allowed है limited limit क्या है यह है limit depending upon Indian bank और other financial institution कुछ conditions है आपने इसे क्या करना है write-off करना है bad debts का deduction तभी मिलेगा जब आपने क्या क्या हो write-off क्या हो दूसरा एक और important condition है अगर आपको bad debts claim करना है तो आपका business continue होना बहुत जरूरी है अगर business continued नहीं है तो bad debts का deduction नहीं मिलेगा so business must be carried on during the previous year और any part of the previous year bad debts of a discontinued business is not allowed याद रखेगा loss of a discontinued business is allowed but bad debts of a discontinued business is not allowed loss of a discontinued business is allowed but bad debts of a discontinued business is not allowed bad debts are allowed in the hands of successor इसके ओपर case study बनके आपको मिल सकता है bad debts is allowed in the hands of successor मतलब क्या है मान लीजे मान लीजे कोई व्यक्ति था गुजर गया inheritance में business बच्चे को चाला गया business continued है पर क्या बच्चा अब bad debts को claim कर सकता है the sole condition is bad debts को claim करने की क्या थी याद कीजे ज़रा condition थी कि business continue होना चीए और अगर business continue हो रहा है भले ही बच्चा कर रहा है इने रिटेंस में business continue है आप bad debts claim कर सकते हो वी बदरराओ का case 41 subsection 4 काम की चीजे जो इसी के साथ पढ़नी होती है मान लीजे आज आप bad debts का क्या कर रहे है deduction claim कर रहे है दो साल बाद यह bad debts recover हो जाते है क्या होगा अगर दो साल बाद यह recover हो जाते है तो section 41 sub section 4 कहता है आपको इसे income मानना है section 41 sub section 4 कहता है आपको इसे क्या मनना है, income मनना है, so it shall be deemed to be PGBP of the previous year in which such recovery is made whether business or profession in respect of which deduction has been allowed, yes or no, next आता है 36.110, benefit available only to company, इसके पीछे के एक history है, history सुनेंगे तो आप sir, चौक जाएंगे कि ऐसे भी कोई history हो सकती है क्या, हाला कि अब ये बहुत जादा काम का नहीं है, पर इसके एक history रही है, history ये रही है, आपको पता होगा इंद्रा गांदी का एक समय था, इंद्रा गांदी के समय में एक नजबंदी स्कीम चालू की गई थी इंद्रा गांदी सरकारद्वारा, population बढ़ रही थी और उस टाइम प लग क्या था, company को ही बोला जाता था, आप अपने hospital बनाई है और उसके अंदर में आपके सारे employees को mandatory इसके अंदर में ले के आई है, और ये जो capital expenditure था, इसका deduction अलाव किया गया था, on one-fifth basis under this particular section, एक दो काम की बात, ये जो family planning expenditure है, आप देखेंगे, ये सिफ company के लिए है, इ case की history रही है, उमीदे आपको बहुत जादा मजा आया होगा इस history को सुन करके, और अगर हा, तो आप मुझे comment करके जरूर बताइएगा, आज पता जिला, भाय respect, check किजिएगा, so company, the purpose of such expenditure, such expenditure has been made or incurred for promotion of family planning among its employee, its capital expenditure is allowed, capital expenditure is allowed on one-fifth basis, however, related to revenue expenditure will be allowed under section 37.1, 37.1 में allow होंगे, इसके कोई revenue expenditure allow भी है, तो यहां पे allow होने वाले नहीं है, फिर है BCTT, याद रखने माला point, banking cash transaction tax, जो आज बहुत जादा लगता है, online transactions पे, so banking transaction tax या इसको banking charges के नाम से भी जानते है, अगर आप पे करते हैं, it will be allowed as deduction, next, STT paid, याद होगा, तो जब हम लोग capital gain पढ़ रहे थे, तब हम ने इस proviso 7 पढ़ाता है, जिसके अंदर में पढ़ाता है, STT paid is not allowed as deduction, हाला कि अगर आपका business ही speculative business है, तो जो आप STT pay कर रहे हैं, that will be allowed as deduction, याद रखेगा, STT pay deduction तभी मिलेगा, जब आपका income speculative income है, so अगर आपका speculative income है, तो STT जो आप pay कर रहे हैं, that will be allowed as deduction, commodity transaction tax, अगर commodity income है आ also allowed as deduction, 36 में एक और point काम का है, CTT काम का, STT काम का, mark to market loss as per ICDS, IPCC level पर ICDS है नहीं, बस इस line को याद रख लीजे, mark to market loss हो सकता है, आपको confuse करने के लिए क्या दिया जाए, P&L में लिखा जाए, mark to market loss और निचे notes में लिखा जाए, mark to market loss और निचे notes में लिखा जाए, mark to market loss mark to market loss as per ICDS is 3 lakh रुपीज, अब ऐसे cases में जितना भी excess है, ये पूरा का पूरा डिसलाव होगा, क्योंकि section कहता है, mark to market loss उतना ही allowed है, जितना ICDS ने बोला है, then pro rata amount of discount on zero coupon bond, zero coupon bond के उपर जो भी pro rata discount आप दे रहे हैं, ये allow होगा, expenditure by cooperative society on purchase of sugarcane, on purchase of sugarcane, at a price less than or equal to set by government, अगर कोई cooperative society है, ये cooperative society अगर equal to or less than the price specified by government पर purchase करती है, तो आपको क्या दिया जा रहा है, deduction दिया जा रहा है, specific deduction पर sugarcane तो आपको बहुत जादा specific क्यार रखने के ज़रत नहीं है, याद कीजे, 28 charging section, 29 how to compute PGBP, 30 expenditure on building, 31 expenditure on plant and machinery, 37 general deduction, 482 payment to relative, 483 cash payment, section 36 general deduction, ये सारे section आप तक हम लोगों ने पढ़ लिये हैं, क्या होता है, PGBP एक ऐसी चीज है ना मेरे भाई, जिसको पढ़ाते वक्त ऐसा लगता है कि इतने speed में हमने नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर में इतने चोटे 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 पॉइंट्स है, बट यूनो कुछ नहीं कर सकता और इसी के लिए, अगर आपको बहुत ज़्यादा डीटेल में, शान्ती में पढ़ना है, तो मैं नीचे आपको क्या देदूँगा, सेक्शन 35, साइन्टिफिक रिसर्च, काम का है, जी हाँ, काम का है, इसके ओपर इंडिविज्वल कोश्चन भी आता है, और इसके ओपर ओवरॉल कोश्चन भी आता है, मेरे हिसाब से इसे important मात परिएगा, क्योंकि अगले साल, इस Finance Act 20 में इसमें changes आ रहे हैं, तो आपके लिए इंप्रटन बनता है, student सोचता है कि अगले साल जब change आई रहा है तो इसे क्यों पढ़ो, institute सोचता है अगली बार कब chance मिलेगा, अभी पूछ लो, scientific research, सोचिए इस COVID-19 की situation के अंदर में कितनी company जग खुद ही research के अंदर में पैसा लगा रही होगी, थाकि उन्हें COVID-19 का एक formula मिल जाए, yes or no, और इस research के उपर हो रहा हुआ बहुत खर्चा, company सारे lockdown के situation में भी खर्चा करे जा रही है, ऐसा क्या है जो इन्हे motivate कर रहा है, यह section, section कहता है अगर आप in-house research कर रहे हैं, खुद की company के अंदर में research कर रहे हैं, तो आप जितना खर्चा कर रहे हैं, उसका हम 100% deduction देंगे, साथी साथ में, इस section ने और भी motivation दिया है, कि अगर आप से खुद नहीं होता, तो आप किसी को donate कर दो, तो हम donation का भी huge deduction देंगे, जिसे हम कहते हैं weighted deduction, section कहता है, अगर आप in-house research कर रहे हैं, in-house research मतलब खुद की company में कुद के लिए research कर रहे हैं, तो capital expenditure का भी deduction मिलेंगा, और revenue expenditure का भी deduction मिलेगा, समझेगा, मान लिए रेनबाक C, एक company, जो क्या कर रही होगी, अब COVID-19 के situation में research कर रही होगी, कई machine पर्चेस की होगी, लेट से PPE kid बनाने के लिए, या mask बनाने के लिए, या research करने के लिए, यह होगी है, इनके capital expenditure, प्लस revenue expenditure कई scientist को लिया होगा, इनकी salary रो रही होगी, कुछ raw materials लाया होगे, यह revenue expenditure होगया, तो अगर company in-house research कर रही है, capital expenditure का भी deduction है, revenue expenditure का भी deduction है, दोनों deduction आपको क्या किये गए हैं, allow किये गए हैं, right, since आपको 100% deduction ही दे दिया जा रहा है, इस asset का actual cost क्या होगा, nil, क्योंकि आपको 100% deduction यहीं मिल जा रहा है, तो क्या जो asset हम scientific research के लिए ले रहे हैं, उस पर depreciation मिलेगा, answer is no, जो asset हमने scientific research के लिए लिए हैं, इसके उपर depreciation मिलने वाला नहीं है, next point, sir, current year में कोई खर्चे किये, allow है क्या, yes, sir, previous year में कोई खर्चे किये, वो allow है क्या, previous year के खर्चे भी आप current year में claim कर सकते हैं, हाला कि 3 previous year ही cover किये जा सकते हैं, चेक किजिएगा, revenue expenditure 100% allowed, capital expenditure allowed 100%, right, further no depreciation shall be allowed on such asset, capital expenditure, current year expenditure allowed, previous year expenditure allowed, previous year means 3 previous year, अगर आपसे नहीं हो सकता, कोई problem नहीं है, दूसरों को donate करो, अगर आप national laboratory IIT को donate करते हैं, तो 150% is allowed as deduction, national laboratory IIT, national laboratory rules के अंदर में बताई विये कि कौन कौन से laboratory national laboratory होगी, national laboratory IIT 150%, approved university association 150%, अगर कोई भी associations को approved association मना दिया जाता है, CABDT द्वारा, तो 150% will be allowed as deduction, social and statistical research 100%, अगर company social and statistical research के अंदर है, एक समय दा जब यहाँ पे 125% allowed हुआ करता था, अब यहाँ पे 100% allowed है, and company having main object as research, ऐसी company जिनका object research करना है, इनको आपने donation दिया, 100% allowed as deduction, so section बड़ी clear बात करता है, कि आपको in-house research का भी donation deduction मिलेगा, और donation to others का भी deduction मिलेगा, कुछ और बातें section से related या कुछ और case law, जो मैं आपके साथ फटा-फट discuss कर लेता हूँ, एक, approach road बनाए scientific laboratory के लिए, क्या ये revenue expenditure मान के reduction मिलता है, इसके उपर case law है, yes, अगर आप company से laboratory तक के एक approach road बना देते हैं, इसका deduction मिलेगा, बताइए, एक bus purchase की जो scientist को उनके घर से laboratory तक के लेके आती है, और छोड़ने जाती है, क्या इस bus को scientific research expenditure माना जा सकता है, answer is yes, section का overall perspective क्या था, scientific research को किसी भी तरीके से directly और indirectly बढ़ावा देना, so in any case, it is related to scientific research, it will be allowed as deduction, क्योंकि इसमें word लिखाता, capital expenditure भी allowed है, next आ जाते हैं, 35 to a b, यह cut किजे, यहाँ पर आना चीए, 35 to a b, 5 cut हो चुका है, 35 to a b, what is 35 to a b, 35 to a b, बात करता है आपसे in-house research की, अगर कोई company है, company है, company है, in-house research कर रही है, सर अभी तो हमने 35 पढ़ा, ध्यान दे सुनिएगा, 35 के अंदर में हम हर assessi को cover करते हैं, चाहे वो manufacturing में हो या ना हो, and 35 to a b में हम specifically वही company को रखते हैं, जो manufacturing में होगी, तो let us understand two company, एक company जो manufacturing में है, scientific research कर रही है, यह deduction 35 to a b में claim करेगी, क्योंकि यह manufacturing company है, अगर company manufacturing company नहीं है, तो deduction 35 में लिया जाएगा, manufacturing वाली है, 35 to a b, manufacturing वाली नहीं है, 35 के अंदर में deduction, अगर company manufacturing में engaged है, और bio technology में engaged है, और यह in-house research करते हैं, क्या करते हैं बूलो जल्दी से, in-house research करते हैं, तो इनको deduction मिलेगा, sir deduction कितना मिलेगा, यह deduction current year expenditure पे 150% तक के allow किया गया है, right, तो sir check किजिगा, assessi is a company, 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 assessi is a company, engaged in manufacturing और bio technology business, incurred the expenditure in in-house research, except the cost of land, cost of land का deduction मिलने वाला नहीं है, हला कि एक law था, जो extend कर दिया गया है, तो इस last line को आप कट कर दीजे, land का कितना deduction मिलेगा, sir, land का कोई deduction नहीं मिलने वाला, building and previous year expenditures, अगर कोई building है, या previous year में कोई खर्चे किया है, 100% मिलेगा, current year expenditures पे 150% का deduction मिलेगा, right, एक और important बात, जो यहाँ पर आपको याद रखनी है, यहाँ land का deduction नहीं मिल रहा, पर building का deduction ज़रूर मिलेगा, 100%, right, आईए, चलते हैं, 35 CCA के उपर, मैं हूँ page number 10 के उपर, page number 10 पे आईए, 35 CCA, इसको याद रखने का तरीका चपपा चपपा advancement, आपने में साथ deduction में already यह section पड़ा है, यहाँ दिरा देता हूँ, 80 GGA, मैंने आपको वहाँ पे कहा था कि boss, अगर SSC का PGBP है, तो वो 35 CCA के उपर में deduction लेगा, अगर SSC का PGBP नहीं है, तो वो deduction 35 CCA के उपर में लेगा, समझेगा, अगर SSC है, contribute कर रहा है, रूरल development के अंदर में, या poverty eradication fund के अंदर में, जितना भी वो contribute कर रहा है, 100% allowed as deduction, तो चेक कीज़ेगा, if the SSC contribute to national fund for rural development, और poverty eradication fund, deduction is 100%, तो PNL में अगर ऐसा कोई amount debited है, आपको इसमें कुछ नहीं करना क्योंकि यह allowed है, नेक्स्ट आता है 35DD, 35DD talks about amalgamation and demerger related expenditure, अगर company ने amalgamation और demerger related expenditure किया है, तो जितना भी expenditure आ रहा है, इसका one-fifth basis पे deduction मिलेगा, कितने basis पे मिलेगा मालिक, one-fifth basis पे deduction मिलेगा, अगर company Indian company है, expenditure करती है, amalgamation और demerger पे one-fifth will be allowed as deduction, फिर आते हैं 35DD, DDA याद रखने का तरीका दद्दा VRS ले ले, अगर company या कोई भी assessi, याद रखिए 35DD में सिर्फ company है, 35DD में any assessi है, any assessi अगर VRS expenditure का पेमेंट कर रहा है, this deduction is allowed on one-fifth basis, तो अब तक आपने मिल साथ तीन चीज़े देखी जो one-fifth basis पे थी, पहला family promotion expenditure, दूसरा amalgamation related expenditure, तीसरा VRS related expenditure, या तीनों deduction one-fifth basis पे मिलेंगे, मतलब हर साल से 20%, फिर आता है 35CCC, agriculture extension project, अगर assessi, notified agriculture extension project के अंदर में क्या करता है, investment करता है, then 150% will be allowed as deduction, जित्ता भी खर्चा किया है, उसका 150% आपको क्या मिलेगा, deduction मिलेगा, so any assessi incur the expenditure on agriculture extension project, 100 रुपे खर्चा कर रहा है, 150 का deduction मिलेगा, एक minute, यहाँ एक point बताना आपको ज़रूरी है, 150 का deduction मिलेगा, जर्नल एंट्री पास करते है, agriculture extension account debit to cash और bank 100, तो P&L में तो सिफ 100 ही जाएगा, तो 150 का deduction कैसे मिलेगा, यहाँ पर आपको क्या करना होगा, एक working note बनानी होगी, जी हाँ, इसे हम कहते हैं, weighted deduction एक working note बनानी होगी, 100 is already debited to P&L, आपको जो adjustment करनी है, वो सिफ additional 50 की करनी है, इस additional 50 को profit and loss account से reduce कर देना weighted deduction का effect आ जाएगा, यह वही चीज है, जिसे हम कहते हैं, deduction allowed but not claimed, आपने P&L में allow है आपको, income tax के हिसाब से, पर आपने P&L में अब तक claim नहीं किया, तो यह weighted deduction net profit से minus करेंगे, overall profit reduce हो जाएगा और आपको इसका effect मिल जाएगा, याद रखे, accounting में change नहीं करना है, income tax purpose के लिए profit different compute होगा, इसका working note बनाना है, next चलते हैं, 35 CCD, CCD में जाके हमारे skill development हो जाएगे, section सिर्फ और सिर्फ companies के लिए, तो अगर SSE company है, खर्चा कर रहा है notified skill developments के उपर, अगर employee skill developments के उपर खर्चा करता है, 150% will be allowed as deduction, हाला कि land and building का deduction यहाँ पर मिलने वाला नहीं है, so land and building का यहाँ पर deduction नहीं मिलेगा, otherwise जू भी कर्चा कर रहा है, 150% will be allowed as deduction, यहाँ पर एक और चीज़ याद रखने है, अगर आपने ITI को भी payment किया है, that is also allowed as deduction, यहाँ पर लिखके रखिए, payment to ITI is also allowed as deduction, ITI is industrial training institute, तो अगर आप industrial training institute को भी कोई payment करते हैं, that will also be allowed as deduction, is that done, चालिये, याद करते हैं सारी section की list को फिर से एक बार, कितनी चीज़े पढ़के होई है, 28 is the charging section, मेरे साथ फटा फट बोलते जाहिए, याद हो जाएगा, 29 क्या था, how to compute PGBP, 30 क्या था, expenditure on building, 31 क्या था, expenditure on plant and machinery, 35 क्या था, expenditure on scientific research, 35 to AB क्या था, in-house research by company, 37, 1 क्या था, general deduction, 40 A2 क्या था, payment to relative, 40 A3 क्या था, cash payments, 36 क्या था, general deduction in case of PGBP, general deduction in case of PGBP, फिर हमने पड़ा, 35 CCC, agriculture extension project, 100% deduction, 35 C, sorry, 150% deduction, 35 CCD, skill development project, 100% deduction, 35 CCA, chappa chappa advancement, that is rural development and poverty eradication fund, 100% allowed as deduction, then हमने पड़ा, 35 DD, amalgamation, DD का amalgamation, amalgamation related expenditure, 150% allowed as deduction, फिर हमने पड़ा, 35 DDA, 35 DDA, ददा, VRS ले ले, VRS related expenditure, 150% allowed as deduction, पाने वानी पीलो, करीब तुमने 15 section पड़ा लिये हैं, then sir, चलिए, sir, PGPP हो गया क्या, लगता है, तुमने अभी तक PGPP पड़ा नहीं है, क्योंकि आपको भी याद है, PGPP बहुत बड़ा है, आईए चलते हैं, 35 AD पे, मुझे ऐसा लगता है, 35 AD इस साल पूचा जा सकता है, क्योंकि बहुत दिन हो गए, 35 AD पे कोई question नहीं, जबकि 2017 में last business भी इसके अंदर में add up किया गया था, तो मुझे पता नहीं क्यों पर ऐसा लगता है, 35 AD पे इस साल question आ सकता है, या तो जुलाई में देखने को मिलेगा, या तो नमंबर में देखने को मिल जाएगा, 35 AD क्या है, specified business का नाम से इसे कहा जाता है, इसके पीछे की history क्या है, history यह थी कि एक time था, जब Congress Government ने industrialization प्रमोट करने के लिए क्या क्या था, companies को 10-10 साल और 15-15 साल के tax benefits प्रोवाइड कर दिये थे, लेकिन इससे हो यह रहा था कि company 3-4 साल बाद जब profit में भी आ जाती थी, तो company tax पे नहीं करती थी, इस system को cancel किया गया 2007 में और IAIV वाले sections पे sunset clause लाया गया, और 35 AD लाया गया, और कहा अब हम income tax की माफी नहीं देंगे, बलकि इन expenditure से related capital expenditure अलाओ कर दिये जाएंगे, हैंस जब आप section 35 AD पढ़ोगे, मालिक यहां पे सिर्फ और सिर्फ मालिक 35 AD के अंदर में capital expenditure अलाओड है, और कुछ भी अलाओड नहीं है, तो सिर्फ capital expenditure अलाओड है और कुछ अलाओड नहीं है, इन business से related revenue expenditure 37.1 में मिलेंगे, इनके अगर आपको deduction claim करना है, इन business से related capital expenditure के आपको deduction claim करना है, तो आपको याद रखना होगा, business should be new and it should not be formed by splitting up or reconstruction, यह business नए business होना चाहिए, आप इन में से कोई भी business उठा लीजे, अब deduction 100% है, एक time था जब यह deduction fluctuate होता था, अब यह deduction 100% है, so आपको सिर्फ और सिर्फ याद रखना है, कौन-कौन से business है, हाला कि यह list बहुत बढ़ी है, पर याद तो रखनी ही होगी, इस business के अंदर में, हर तरह के capital expenditure allowed है, पर तीन capital expenditure allowed नहीं है, land, goodwill, financial instruments, तीन तरह के कर्चे allowed नहीं है, land, goodwill, financial instruments, यह तीन कर्चे छोड़के, हर खर्चो का deduction आपको 100% मिलेगा, हर कर्चो का deduction आपको क्या मिलेगा, 100% मिल जाएगा, अच्छा, सिंस आपको capital expenditure का deduction मिल रहा है, इन assets के उपर depreciation मिलने वाला नहीं है, फर्दर, यह asset जब भी sale होंगे, इनकी जो income आने वाली है, यह क्या बनेगी, PG, BP income बनेगी, चेक करते हैं पूरे provisions को, section 35 AD, आप यह year, सिर्फ एक जगा याद रखना, deduction हर जगा 100% ही है, सिर्फ बिजनस में द्यान रखो, उसमें भी जित्ता बोल रहा हूं, उत्ता ही, laying and operating cross country natural gas pipeline, अगर company खर्चा करती है, on laying down cross country natural gas pipeline, this expenditure is allowed as deduction, setting up and operating cold chain facility, अगर ASACC ने cold chain facility develop किये, जितना capital expenditure है, will be allowed as deduction, setting up and operating warehouse facility for agricultural produce, agricultural produce के लिए अगर warehouse facility है, it will be allowed as deduction, building and operating a new hotel of two star or above, two star or above category का कोई hotel आप लोगों ने बनाया है, whole of the capital expenditure, be it situated anywhere in India, it will be allowed, अब एक सवाल उठा, मान लीजे, ASACC ने hotel बनाया, पर इसको run करने के लिए किसी और को दी दिया, क्या ASACC को deduction मिलेगा, answer is yes, और यही चीज आती है, where the ASACC builds a hotel of two star or above category, while continue to own the hotel, transfer the operation thereof, it shall be deemed to be carrying on specified business, and hence deduction will be allowed, hence deduction will be allowed, done sir, वापस आईए, business of operating a new hospital anywhere in India, सोचिए अगर यह deduction ना होता, तो COVID-19 में हमारी situation क्या होती, इसी के चक्कर में इंडिया में बहुत सारे hospitals भी बने थे, तो कोई भी hospital with at least 100 beds in India, अगर provide क्या गया है, 100% deduction allowed, housing project under the slum redevelopment, rehabilitation, अगर कोई housing project है, जो slum को redevelop कर रहा है, that housing project के ओपर जित्ता भी capital expenditure लगा हो हा, allowed as deduction, building a housing project under the affordable housing scheme, अगर कोई affordable housing scheme बना रहा है, तो उसका भी capital expenditure 100% deduction मिल जाएगा, कोई new plant and machinery लगा रहा है, is an existing plant for fertilizer, fertilizer production के लिए अगर कोई new plant and machinery लगाता है, तो जो capital expenditure is allowed as deduction, कोई setup करता है, inland container depot and freight container station, अगर कोई inland container depot या freight container station, जिसे हम कहते है custom in a area, which is not served by port, तो ऐसे cases में, जितना भी capital expenditure किया है, allowed as deduction, beekeeping and production of bee wax, अगर अससी beekeeping and bee production of bee wax के अंदर engaged है, it will be allowed as deduction, setting up and operating a warehouse facility for storage of sugar, अगर आपने कोई warehouse facility की है for storage of sugar, it will be allowed as deduction, laying and operating a slurry pipeline for transportation of iron ore, iron की mines होती है, वहाँ पे एक slurry pipeline set up की जाती है, जो इसे पानी के pressure से साफ भी करें, और उपर तक के भी पहुचा दे, like a conveyor belt, ऐसा कोई conveyor belt आप लोगों ने capital expenditure करके set up किया है, इसका खर्चा allowed होगा, सबसे जाधा important last के दो, setting up and operating a semiconductor wafer fabrication manufacturing unit, wafer fabrication manufacturing unit, यह क्या होता है, wafer fabrication actually, आपने अपने mobile देख लीजे, कोई भी chip देख लीजे, इसमें जो green motherboard होता है, उस पर saltering होती है, और इसे हम कहते हैं, wafer fabrication, almost हर चीज के लिए, जो आज electronic चीज है, उसके अंदर में यह चीज यूज होती है, हम भारत वाले एक बहुत बड़ा payment करते थे, चाइना और जपान को इस technology के लिए, और मोधी सरकार ने क्या किया, 2014 में ही इस business को ले के आगया, कहा कि अब wafer manufacturing यहीं पे करो, जो असे सी wafer manufacturing unit यहां पे लगा रहा है, infrastructure facility, 2017 में यह last business add up किया गया था, 2017 के बाद इसमें कोई business add up नहीं हुआ है, और 2017 के बाद इसमें कोई question भी नहीं है, मुझे लगता है अब इसके उपर question आ सकता है, अगर कोई infrastructure facility develop कर रहा है, what is infrastructure facility, मैं आपको याद दिराता हूँ, 2017 के अंदर में जब मोधी जी कहां गये थे, मोधी जी गये थे, केदारनाथ, बदरिनाथ, उन्होंने एक planning vision रखा, कि यह जो चार धाम की यात्रा है, इनका infrastructure सबसे best infrastructure होना चीए, ताकि कोई भी easily वहां पर पहुँच जाए, और इसी के तहट क्या किया गया, इसी के तहट कहा गया, अगर SSC develop करता है infrastructure को, recently COVID-19 के भी अगर आप मोधी जी के speech सुनें, तो वो यही कहते हैं कि हमारा infrastructure अगर develop होगा, तो जितनी company चाइना से इंडिया आ रही है, इनको अगर हम best infrastructure facility दे दें, तो यह companies के लिए shifting बहुत easy हो जाएगी, और इसी के तहट अगर कोई भी SSC infrastructure development के अंदर है, जितना भी capital expenditure लग रहा है, it will be allowed as deduction, काम की बात क्या है, infrastructure का definition, मैं जान मुझके यह पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि मुझे लग रहा है यह question आ सकता है, infrastructure मतलब क्या, assessi is engaged in road, जो road construction वाले हैं, वो इसका benefit ले सकते हैं, जो dam बना रहे, bridge बना रहे, canal बना रहे, port बना रहे, airport बना रहे, for example अगर आप देखेंगे, GMR Infra, यह बहुत बड़ी company है, जो airport बनाती है, यह companies L&T, Mumbai Pune Express Highways, यह बनाती है, so कोई भी company, जो road, dam, bridge, canal, port, airport, highway projects, water supply, irrigation projects के अंदर में, for example, Jain Irrigations, यह company section 35 AD का, क्या कर सकती है, benefit ले सकती है, इन में जितने capital expenditure होंगे, अलावोंगे, आते हैं, condition कैस section को लेने की, it should not be formed by splitting up, or reconstruction, its plant and machinery should be new, however, two plant and machinery will be treated as new, एक important plant and machinery, इंदिया में new मानी जाएगी, and depreciation claim जो होना चिए, it should, and not depreciation claim, old plant and machinery, should not be more than 20% of, total plant and machinery, आप second hand plant and machinery भी, यूस कर सकती हो, लेकिन यह total plant and machinery के, 20% से उपर की नहीं होनी चाहिए, इस section में amendment लाया गया, 40 A3 को देखते वे, लोग क्या कर रहे थे, कि 40 A3, जो कहता है, 10,000 से उपर का cash payment allowed नहीं होगा, लोग क्या कर रहे थे, इसकी huge plant and machinery, cash में purchase कर ले रहे थे, और इसी चीज को रोकने के लिए, यहाँ पे एक section में amendment की गया, और कहा गया, अगर आपको कोई capital expenditure इंकड भी करना है, 10,000 के उपर, इस शुद बाइव बाइव अकाउंट, पेई, चेक ड्राफ, ECS, amendment, other electronic mode, अगर ऐसा नहीं किया, तो उस capital expenditure का deduction मिलने वाला नहीं है, तो अगर आप कोई भी पेमेंट कर रहे है, वो प्रिस्क्राइब मोड के अंदर होना चीह, तो ही आपको deduction मिलेगा, नहीं तो deduction मिलने वाला नहीं है, कुछ बाते ही याद दिरा देता हूँ, जब हम deduction पढ़ रहे थे, तब हमने पढ़ा था, कि sir, 35 AD specified business में, chapter 6A के कोई deduction नहीं मिलते, वोई point यहां लिखा है, no deduction shall be allowed under chapter 6A, from such specified business, specified business में, chapter 6A के कोई deduction नहीं मिलते, दूसरा, asset की cost को क्या पकड़ा जाएगा, nil पकड़ा जाएगा, hence no depreciation shall be allowed, तो जो capital expenses अगर deduction आपको 35 AD में मिल रहा है, इस पे कोई depreciation allowed नहीं होने वाला, याद होगा हमने set off पढ़ा था, specified business का loss, सिर्फ specified business से ही set off हो सकता है, so loss from a specified business, can only be set off against the income of a specified business, अब शायद आपको मेरी बात सच लगे, कि मैंने आपको पहले बाकी के topic पढ़ा दिया, और फिर PGBP लेके आया, ताकि आपके आदे से जादा point हम वैसे ही clear कर सके, मेरा कोई ऐसा objective नहीं था, कि आपको पहले PGBP पढ़ा दू, ताकि आप end तक के इस video में रुके रहे, मुझे पता है, अगर मैं अच्छे से पढ़ा रहा हूँ, तो आप मेरे साथ वैसे भी टिके रहेंगे, यह सुनो, इसलिए पहले provisions वो पढ़ा ही, और बाद में यहां लेके आया, ताकि जब आप यह provisions पढ़े, आपको आदे से आदा चीजे फटाफट पटाफट रिकॉल हो जाए, जो asset आप acquire कर रहे हैं, specified business के लिए, इन asset को 8 साल तक के hold करना होता है, जो asset आप acquire करना है specified business के लिए, इस asset को 8 साल तक के hold करना होता है, 8 साल से पहले अगर आपने कभी भी sell कर दिया, तो जितना deduction आपने claim किया था 35 AD में से, उस में से normal depreciation minus कर दिया जाएगा, और बचेवा asset को deemed PGVP मान लिया जाएगा, so the asset acquired shall be used for at least 8 years, if it is transferred earlier, then it shall be deemed PGVP, अब deemed PGVP कैसे निकालेंगे, जितना deduction आपने claim किया था, इस में से national depreciation minus कर लिया जाएगा, as if ये asset हमेशा से business में use हो रहा है, national depreciation minus कर लिया जाएगा, और बचावा amount PGVP में क्या कर लिया जाएगा, tax कर लिया जाएगा, exam point of view से 35 AD को मैं mark कर रहा हूँ important, then, अब आते हैं 47, 47, 49, थोड़े से और दो हलके section लेता है, फिर एक और बड़े section पर जाएगे, आप देख सकते हैं, मैं जब आपको PGVP भी revise कर वा रहा हूँ, तो एक बड़ा section ले ले रहा हूँ, बाद में दो तीन छोटे-छोटे हलके section ले ले रहा हूँ, इससे आपका balance बना रहता हूँ और मजा भी बहुत आता रहता है, राइट, सर, अल्मोस्ट एक घंटे से PGVP पढ़ रहे हैं, सर, more than 12 घंटे हो गए आप पढ़ा रहे हैं, मालू मैं more than 12 घंटे से पढ़ा रहा हूँ, बट मेरे भाई अगर मैं मैंनत नहीं करूँगा, तो आप मुझे याद कैसे रखेंगे, और मैंने आपको पहली बुला, आपका साथ मेरा सिर्फ यहीं तक का निया में, फाइनल पर भी मिलना है, और आफ्टर बेंग सी ये भी मिलना है, राइट, सो आईए, 40 A7, 40 A9, 40 A7 क्या बोलता है, 40 A7 बोलता है कि बॉस अगर गराचूटी अप्रूड है, तो इसका प्रोविजन भी अलावड है, इसका पेमेंट भी अलावड है, प्रोवाइडिड ये जो प्रोविजन आपने बनाई है, ये रेटर्न भरने से पहले आप पे कर दें, मतलब 43 B, लेकिन अगर गराचूटी अनप्रूड गराचूटी है, तो इट विल नॉट बी अलावड अस डिड़क्शन, 40 A7 स्पेसिफिकली बोलता है, अगर गराचूटी अनप्रूड गराचूटी है, तो ना इसका प्रोविजन अलावड ना इसका पेमेंट अलावड, तो इसके अपोजिट को आप ध्यान रखेंगे, यही अगर अप्रूड गराचूटी होगी, तो इसका payment भी allowed और इसका provision भी allowed हाला कि provision तब ही allowed होगा जब 43B comply होगा Now what is 43B आपने return बरने से पहले इसे actually pay कर दिया हो यह सारी चीदे हम 43B में देखेंगे लेकिन मेरे इसाब से 43B आप direct conclusion ही पढ़ोगे क्योंकि इसके पहले आप उसका सारा content पढ़ चुके होगे 40A9 Provident Funds जैसा कि आपको याद है Employee Provident Funds Act भी होता है जिसके तरह employer की duty है कि employee को क्या करे पे करे अब अगर employer SPF में contribute कर रहा है RPF में contribute कर रहा है भूलना जाना salary मेर पढ़ा था हमने SPF में contribute कर रहा है RPF में contribute कर रहा है PPF में contribute कर रहा है super annuation में contribute कर रहा है तब तो यह allowed होगा बता की कौन सा allow नहीं होगा बिल्कुल सही जगह जारा है दिमाग यू आर पी एफ contribution इन यू आर पी एफ either is provision और payment not allowed क्योंकि government ऐसी चीजों को promote नहीं करेगी so check कर लीजे disallowed वाला part क्या है कोई भी provision या payment जो unrecognized provident fund का हो इसके opposite पढ़ दीजे opposite क्या है यह सारी payments जो होंगे यह allow होंगे but all these payments will be subject to 43B मतलब अगर आपने इसकी provision बनाई है तो return बरने से पहले actually pay होना चाहिए तो ही deduction मिलेगा नहीं तो नहीं मिलेगा इसका adjustment कैसे पूचा जा सकता है आपको PNL में लिखा होगा contribution to RPF recognize provident fund और नीचे लिखा होगा that the provident fund contribution is not paid till July और September क्योंकि July और September ही return filing date होती है या तो आपको बताएंगे it paid in August या paid in you know November और December आपने clear cut समझ लेना है that it is not paid in time और आपने लेना है और इसे क्या कर देना है add back कर देना है section 38 फिल सारे section 103 call करेंगे section 38 ये एक power assessing officer का देखिए कई बार क्या होता है अब जैसे गाड़ी है ये गाड़ी आप सिर्फ business purpose के लिए यूज करते हो क्या नहीं मेरी गाड़ी मैं personal purpose के लिए भी यूज करता हो business purpose के लिए भी यूज करता हो लेकिन हर आदमी चालाक होता है इसका सारा petrol expenses as a business expenses claim कर लेता है AO को भी ये बात समझती है और AO apply करता है section 38 अगर आपने कभी भी कोई एक खर्चा किया है जो business purpose के लिए लिए ब ऑर personal purpose के लिए बी ऑूज करता है That means a particular expenditure is partly for business purpose or partly for personal purpose Then AO will proportionate it AO will proportionate it on business purpose and personal purpose Business purpose it will be allowed as reduction personal expenditure will totally be disallowed So AO during the assessment shall decide, who will decide AO AO during the assessment shall decide the amount of personal and business expenditure only business expenditure shall be allowed as deduction personal expenditure को क्या कर दिया जाएगा disallow कर दिया जाएगा आए section के list दुबारा से लगाते हैं ताकि हम बार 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 रिकॉल होता रहे section 28 था charging section section 29 क्या था how to compute PGVP section 30 क्या था expenditure on building 31 क्या था expenditure on plant and machinery फिर था section 35 scientific research expenditure 35 CCC agriculture extension project 35 CCD skill development 35 CCA rural development 35 2 AB scientific research by company engaged in manufacturing section 36 section 36 क्या था था जाएगा general deduction section 37 1 again general deduction 38 partly business partly personal expenditure 40 A2 relative 40 A3 cash payment 40 A7 gratitude 40 A9 क्या था था बिटा प्राविदेंट fund फिर हमने पढ़ा था 35 DD DD का amalgamation amalgamated related expenditure 35 DDA what was 35 DDA 35 DDA was VRS expenditure 35 AD specified business तो आप देख सकते हैं around 20 section complete करने आ रहे हैं हम PGVP के पर डरिये मत बहुत सारा PGVP अब भी बाकी है बहुत सारा PGVP अब भी बाकी है मेरे दोस्त यहां 35 2 A भी वापस से आया है आप इसे cut कर सकते हैं अब आते हैं 44 AA maintenance of accounts के उपर जैसे कि मैंने कहा एक बड़ा लेने के बाद दो तिन छोटे sections लेना जरूरी है 44 AA maintenance of accounts आपको यह question हमेशा हमेशा और हमेशा सिर्फ और सिर्फ थेरी में आता है क्या कहता है books of accounts maintain करना कब mandatory है इंडिविजुवल्स और होफ को books of accounts तभी maintain करनी है जब इनका income 250,000 से exceed हो जाए या turnover 25,000 से exceed हो जाए in any of three previous year or likely to exceed in any of three previous year तभी books of accounts maintain करनी है जब उनकी income या तो 2,50,000 से उपर चल जाए या turnover 25,000 से उपर चल जाए either in any of three previous year or in the year of incorporation itself तो books of accounts आपको क्या करनी है maintain करनी है other than individual और होफ को तभी maintain करनी है जब इनकी income 1,20,000 से उपर जाए या फिर इनका turnover 10,000 से उपर जाए या तो income 1,20,000 से उपर जाए या तो turnover 10,000 रुपीज से उपर चल जाए तो ऐसे case में समझेगा books of accounts maintain करनी है profession के case में कप करना है अगर gross receipt gross receipt business का 1,50,000 से उपर जाए in all three previous year in all three previous year or likely to exceed in the year of incorporation तो आपको क्या करना है books of accounts maintain करनी है यह जो books of accounts आप maintain करना है इसे कितने साल के लिए preserve करना है इसे six assessment year के लिए क्या करना है preserve करना है सर अगर books of accounts maintain नहीं की तो कितने पेनल्टी लग सकती है 25,000 तक की पेनल्टी लग सकती है kindly check it अब आते हैं 44 AB के उपर tax audit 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 का requirement कब है business की case में अगर turnover एक करोड रुपे के उपर जा रहा है या फिर profession की case में gross receipt 50 lakh रुपीज से उपर जा रही है तो आपको audit करवाना है in case of presumptive income अगर आप lower profit show करना चाते हैं तो आपको tax audit करवाना जरूरी है tax audit एक chartered accountant करेगा और अगर आपने यह कब तक करेगा 30 सप्टेंबर तक के करेगा राइट penalty कितनी होगी 150,000 और 0.5% of sales whichever is lower कि आपको क्या लगेगी penalty लगेगी इसकी report आपको 30 सप्टेंबर तक के provide करनी होगी यह एक बार देख लीजेगा आपको नरआना लगेगी 10 सशवाउrica यह दर 9 सवाब करेंगी 10 राइद आपको秋ר मैं इसमेगेन चामशों सबगर शेफ करें वैंगर आपको अवा फ्र्म वारे से करेगर को हमृ। कितनी हें ज sunshine उत् GRतौ़। हम करेंगी 10 सवावाट अब कौन सा सेक्षिन अब आते हैं हम इस धर्ती के सबसे ज्यादा इंपोर्टन सेक्षिन पर मेरे जब से इसे सेपरेट सेक्षिन क्योंकि है तो इसे एक चाप्टर बना देना चाहिए सेक्षिन 32 डेप्रिसियशन पर उसके साथ सात आपको कई सेक्षिन पढ़ने को एक सात मिलते हैं डेप्रिसियशन एक ऐसे चीज़े जो वो asset sale होता है उस पे और यहां के depreciation rate अलग है depreciation जो होता है हम यहां पर individual assets पर न रखके block of assets के उपर रखते हैं और block of the assets के WDV के उपर depreciation निकलता है जो की calculation आता है as per section 43, sub section 6 के इसाफ से depreciation on the actual cost of the asset होता है और actual cost of asset 43, 1 में decided है depreciation तभी मिलता है जब asset आपने business purpose के लिए use की हो और आप उसके owner हो, so check कीजेगा depreciation से related यह point asset must be used for the purpose of business, it should be owned by assessi, owner includes beneficial owner as well, asset should be, the depreciation is allowed on the block of the asset as the prescribed rate and asset must be put to use, इसी के तहर आपको एक provision बता दो in the year of acquisition, in the year of acquisition, अगर asset एक्षासी दिन से जादा यूस किया, full depreciation एक्षासी दिन से कम यूस किया, half of the normal rate, हला की यह प्रोविशन से तभी अप्लिकेबल है, only in the first year of acquisition, so if the asset is acquired in the previous year, in the previous year, put to use for less than 180 days, then only 50% of the normal depreciation will be allowed, right, अच्छा सर, एक और पॉइंट, depreciation के rate क्या होंगे, सर, depreciation को blocks में डाला गया है, majorly चार blocks, एक है building का, दूसरा है furniture का, तीसरा plant and machinery का, चौता है intangibles का, यह चार block के अंदर में है, पहला block है building का, अगर यह residential building है, 5%, अगर यह residential building है, 5%, for example, employees quarter, अगर यह non-residential building है, like office factory, 10%, which is the general rate, temporary construction, 40%, temporary structure अगर बनाया गया है, for example, आपने एक hut mint बनाया है, जिसके अंदर में आप अपना सावान स्टोर कर रहे हैं, 40% will be allowed as deduction, second है furniture, furniture includes electrical fitting, इनके उपर depreciation 10%, plant and machinery की definition सबसे broad है, और आपको बताते वहें मुझे खुशी होगी कि books are also plant and machinery, computers are plant and machinery, windmills भी plant and machinery के category में आते हैं, जान दे सुनिएगा, यहां हुआ है amendment, in general, plant and machinery और oil well का, जो plant and machinery है, इसका rate of depreciation 15% रखा गया है, computer, including computer software, books, including annual publication, energy saving device, life saving equipment, windmill and pollution control equipment, 40% इनको क्या किया गया है, रखा गया है, motor car, used for running them on hire, यहां हुआ है एक बड़ा amendment, जान दे सुनिएगा, 23rd August के बाद, अगर आपने कोई motor car purchase की है, यह जान मुझके सिर्फ और सिर्फ motor car business को promote करने के लिए रखा गया था, क्योंकि automobile industry के अंदर में बहुत जादा downfall आया था, जब electronic vehicle के उपर benefit दिया गया था, तो automobile industry almost 30% से down चले गए थी, और automobile industry को उठाने के लिए क्या किया गया था, जो cars थी, इनके depreciation rates को क्या कर दिया गया था, higher कर दिया गया था, अगर 23 August के बाद, कोई plant and machinery being motor car purchase कर रहा था, तो इनमें जो rate of depreciation थे, normal 15% running them on higher 30%, इसको increase कर दिया गया था, normal 30% running them on higher 45%, मतलब 15-15% का और benefit प्रोवाइड किया गया था, तो इसमें यह amendment यहाँ याद रखना, यह मैंने बताया था, कि motor car 23 August के बाद purchase किया, 23 August 2019 के बाद purchase किया, तिल 2020 इस दौरान अगर कोई car purchase किया, तो इनको higher rate of depreciation मिलेगा, यह का मिलेगा, higher rate of depreciation allow होगा, intangibles 25%, other vehicles को जड़ा देख लिजे, ship, vessels, speed boats 20%, aeroplane 40%, motor buses running them on higher 30%, यही कित्ता कर दिया गया है, 45% कर दिया गया है, अगर 23 August से लेकर के, 31st March तक के आपने इसे क्या किया होगा, परचेस किया होगा, तो, renewable energy installed after 2014, 40%, explanation 5 to section 32.1, क्या कहता है, depreciation shall be allowed whether or not assessee has claimed it, hence, depreciation जो है, यह mandatory है, और इसके उपर आपको बन सकता है, MCQ, depreciation का format क्या solve करनेगा, बहुत simple है, जो भी asset होगा, WDV as on the first day of previous year, इसमें आपने कोई addition कियोंगे, वो add कर दो, sale कियोंगे, less कर दो, net value मिल जाएगा, उस पे आप क्या calculate करेंगे, depreciation calculate कर देंगे, WDV कैसे compute किया जाता है, अभी जो मैंने format बताया, वो WDV compute करने कहीं था, जहां पे आप सबसे पहले क्या लेते हैं, opening WDV लेते हैं, इसके अंदर में actual cost of asset को क्या कर दिया जाता है, एड कर दिया जाता है, और actual cost of asset, एक बहुत बड़ा section है, जो यहां पे मैंने दिया वाए, page number 8 और page number 9 पे, मेरे इसाब से ये एक बार पढ़ लेना, आपका काम हो जाएगा, हलांकि exam point of view से actual cost पढ़ना ज़रूरी है, क्या हाँ, एक बार तो भी आपने skip percent अज़र घुमानी चाहिए, actual cost किस case में क्या होगा, minus sale discarded demolished during the year, और इसके उपर क्या calculate होगा, depreciation calculate होगा, Sir, फिर हम आते हैं, first proviso to depreciation in case of amalgamation, मुझे लगता है यह आपको पूछा जा सकता है, क्यों पूछा जा सकता है, because of number of days, हलां कि number of days generally 365 days का होता है, लेकिन examiner आपको अगर confuse करना चाहेगा, तो वो 366 days का है, आपको calculation होगा, कि calculation समझा देता हूँ, अगर amalgamation हुआ है, तो amalgamating company and amalgamated company दोनों ने asset को use किया है, और दोनों चाहेंगे depreciation claim करना, income tax इने depreciation देता भी है, लेकिन कैसे, एक जबरदस तरीके से, section कहता है, first you calculate the total depreciation as if no amalgamation has taken place, आप depreciation निकालिए, as if amalgamation कभी हुआ ही नहीं है, और इस total depreciation को आप divide कर दीजे, on the basis of number of days asset is used, जो final depreciation निकलेगा, इसे आपको divide करते ना है, दोनों company के बीच में on the basis of number of days used, अब जब यहाँ पर आप number of days calculate करते रहेंगे, इस साल के लिए आपको 366 days लेना होगा, ना कि 365 because we are in leap year, so fast track के अंदर में मैंने क्या किया है, fast track के अंदर में मैंने इस पर problems भी लिये है, और यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा बताया भी है कि यहाँ सावदान रहना, so step 1, total depreciation as if no amalgamation has taken place, step 2, divide the total depreciation into number of days, it is used by each entity, old asset होगा तो first day of previous year से count करें, new asset होगा तो date of acquisition से count करें, यहाँ लिख के रख दीजे, remember 366 days, मैं आपको बता दू, यह fast track सिर्फ July 20 और November 20 वालों के लिए है, कोई भी बच्चा जो May 21 और November 21 दे रहा होगा, please वो इस fast track को मत देखना मेरे भाई, क्योंकि May 21 और November 21 वालों के लिए finance act 20 applicable है, और उसके अंदर में 104 amendments हुए वे हैं, in total में, तो आपके यह fast track कोई काम का नहीं आएगा, उस साल के लिए मैं अलग fast track record कर लूँगा, don't worry, उसके लिए आपको कोई marathon काम नहीं आएगा, मैं उसके लिए fast track और marathon अलग से record कर लूँगा, तो कृपिया वो इस बच्चा देख करके अपना time बिल्कुल waste ना करें, सर, फटा-फट पास हो जाना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि इस COVID-19 situation के अंदर में पता नहीं आपके exams कब होंगे, कहतो रहे हैं कि July के अंदर में आपके exams होंगे, इसलिए मैंने June के अंदर में इसको record किया, क्योंकि marathonic ऐसी चीज़े, जब तक कि अपना बच्चा सब कुछ पढ़ चुका होता है, तो end में ही ये करना चीए, नाथ the point is क्या, जुलाई में exam हो सकती है क्या, बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं, जुलाई में exam हो सकती है क्या, frankly speaking, मैं कोई भी वेक्ती नहीं, जो इस बारे में opinion दूँ, बट current situation को देखते वे, specifically, अगर मैं पूने की बात करूँ, मुंबई की बात करूँ, महराष्टर की बात करूँ, नाखपूर की बात करूँ, जो मुझे पता है, औरंगा बात की बात करूँ, तो वो कहते हैं कि उनके city के तो हल बहुत बुरे है, ऐसे situation में मुझे लगता है, exam July के अंदर में होना थोड़ा मुश्किल है, मैं जानता हूं बहुत बच्चे frustrated हो चुके होंगे, इंस्ट्रिटूट ने अभी एक group से दो group करने का भी option open किया, अगर ऐसा है, तो मेरे हिसाफ से आपने दो चीज़ करनी चाहिए, अगर आपको all time मिल जाता है, और कुछ बच्चे ऐसे जिनका classes अगर सही तरीके से नहीं हुआ होगा, मैं कहूंगा आपने तुरंथ fast track भाई कर लेना चाहिए, हाँ, एकदम सही बोल रहा हूँ, क्योंकि fast track के अंदर में क्या होगा, fast track भोल रहा हूँ, मैं regular भी नहीं बोल रहा हूँ, fast track मैं इसलिए बोल रहा हूँ, क्योंकि fast track के अंदर में मैंने बहुत सारे questions और बहुत अच्छे से एक एक point को explain किया है, yes or no, आपके किसी में दोसने fast track लिया होगा न, आप उससे उसका experience पूछ सकता है, मेरी guarantee वो आपको तगड़ा review देगा, तगड़ा ही review देगा, तो sir, या तो आप marathon मेरा first time देख रहा हूँगे, तो आप अभी तक के समझ चुके होँगे, कि मैं 12-13 घंटे continuously बोले जा रहा हूँ, बोले जा रहा हूँ, आपको समझ गया होगा, कि मैं मेहनत के अंदर तो कहीं कमी रखूंगा न, तो आपके पास अभी भी time है, क्योंकि मुझे लगता है, जुलाई में शायद ही exam होने है, ये exam further postponed होंगे ही होंगे, क्योंकि महाराष्टर government के अगर बात करूँ, तो उन्होंने खुद exam जो थे, इंजिनेरिंग के जो exams थे, इसको क्या करवाए, पोस्टपॉंड करवाए है, तो अगर मैं यहां के situation के अगर बात करूँ, क्योंकि उन लोगोंने 10th, 12th की भी exam को cancel करने के लिए बोला है, मेरे इसाब से possible ही नहीं है, कोई angle में possible नहीं है, क्योंकि आदे से ज़्यादा तो, see, ये institute एक national level के examination ले रहे है, national level के examination के अंदर में कई जगा पे containment zone है, बच्चे सही तरीके से पढ़ नहीं पा रहे हैं, आप कुछ सोची है, हम लोग फ्रस्टेट हो गए हैं घर के अंदर में, मैं खुद अगर मेरी बात करूँ, हम लोग फ्रस्टेट हो गए, कितना देखेंगे यार, वेब सीरीज, कितने वीडियोज देखूगे यार, मतलब हाइट होती है एक चीज़ की, रामायन कतम हो गया, महाभारत अल्मुस्ट कतम होने में आ रहा है, कितना क्या करेंगे हैं, और literal sense में मैं दिल से बोलता हूँ, बच्चो की सही में पढ़ाई नहीं हो रही होगी, सही में नहीं हो रही होगी, क्योंकि वने पताई तो एक्चुली फ्यूचर क्या है, सीवे उसका सीए फैनल का अटेम्ट है और वो भयानक परिशान है कि मैं करूग गया अब भी लास्ट अटेम्म में ही सीए हुआ था अब वो बोलता है कि मैं करूग है मैं सीए तो बन चुका हूँ लेगन कोवड-19 के चक्कर में कोई जॉब ही नहीं है जिनको जॉब थी वो जॉब से निकाल रहे है तो एक्जाक्ली फ्यूचर किसी को समझ में ही नहीं आ रहा है और इंस्टिटूट रोज वेबिनार लेता है कि future of CA future of CA जबकि एकदम एकदम लॉजिकल बात करता हूँ मैं प्राक् के situation, client पैसा देने को ready नहीं, compliance की due date already government ने वड़ा दी December में, मतलब यह जो एक season था, जहां March के अंदर में return भरने के लिए लोग आते थे, July के अंदर में return भरने के लिए लोग आते तो और जितने लोग practicing CS थे, इनका किसी भी तरीके से काम हो जाता था, practical situation यह है, client पैसा देने और यहां नहीं लगाएगा, बिल्कुल सीधी बात है, तो ऐसे cases में बच्चे परिशान होंगे, मैं जानता हूँ, आप लोग frustrated होंगे, आपको ऐसा लगेगा, क्या ही कर रहे हैं, क्यों ही कर रहे हैं, 13 घंटे, 14 घंटे, 15 घंटे जो भी होते हैं इसके, सिर्फ और सिर्फ marathon वो भी 60 माग के लिए जब कि GST अलग से जो विशाल सर लेने ही वाले है, विशाल बटर सर लेने ही वाले है, आपको सच में ऐसा लगेगा कि यार क्यों ही कर रहा हूँ, और माइट भी अब तक कि इस course ने आपको दुनिया का सबसे frustrating आदमी बना दिया होगा, क्योंकि जहा जिसको कुछ फरक ही नहीं पड़ा है वो है, शायद CACS, CMA student, उसको कुछ ही फरक नहीं पड़ा था, क्योंकि जिन्दगी में पहले भी उसको पढ़ना ही तो अब भी उसको पढ़ना ही है, और उसके life में कुछ भी नया नहीं हुआ है, उल्टा पहले उसकी जो बहुत अच अगर्स में होगा, और अगर्स में नहीं होता, लाइट से एक साथ नवंबर में कर देंगे ये लोग, whatsoever, जो भी करेंगा institute decision, but at the same time exam तो कभी न कभी हो गाई, और आपको रहना है प्रिपेर, क्योंकि COVID-19 से आपके गोल नहीं बदलने चाहिए, मैं बस इतना कह रहा हूँ, COVID 19 से आपके गोल नहीं बदलेंगे, और आपको भिड़ करके पढ़ना ही पढ़ेगा, कुछ भी कर लो, पढ़ना ही पढ़ेगा, खतम का, और मुझे ऐसा लगता है, जुलाई के exam पोस्पॉर्ण होगे, तो मैं आपको बोलूँगा, कि अगर आप चाहते है कि डीटेल में प दोनों गुरूप प्रिपेर करने का सोच लिया है, सर गो और बाइ सेकेंड गुरूप, सेकेंड गुरूप तो 15 जून तक के आपको क्या मिल रहा है, 10,000 रुपीज में मिल रहा है, सारे रेगुलर बैचेज, फटाक से बाय कर लो, इन फटेकंड गुरूप के हर टीचर ने फास्ट्राक भी रिकॉर्ड करके रखे है, तो अगर आपके पास टाइम कम है और इस कम टाइम में आपको देखना है, तो फटा-फट फास्ट्राक से देख लो, फास्ट्राक में सब कुछ कतम हो जाएगा, स्पीड में, चलिए आते हैं, अगर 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 से सिट्वेटरिंग में पावर जनरेशन, डिस्टुबूशन, ट्रांस्मिशन या फिर पिंटिंग और पॉबलिकेशन में, तो इन्हें नूप्लाइड मशिनरी पर्चेस जो आप्टर 2005 होई होगी, उस पे अगर अगर यूनेट सिट्वेटरिट अगर तिलंगाना, sorry, AP, Bihar, West Bengal और तिलंगाना में, तो additional depreciation का rate हो जाएगा 35%, since additional depreciation only in the year of acquisition ही मिलता है, यहाँ पे भी 150 days, 180 days वाला provision आएगा, जो कहता है, used for more than 180 days, pull, less than 180 days, half of the additional depreciation, and balance half will be available in the subsequent year, module में मेरे notes में एक problem है, Venus करके, Venus नाम से एक problem है, वो problem कर ली जगा, इस concept के उपर सबसे बहतरीन problem है वो, चेक करते हैं, नाम से करें हैं, नाम से अथे फजे हैं, अभाट इस में पनफच्रेंश कर दो अबदीपनी सब्सेशता है, और से अधर दिभाट ओंच्रेंश करने हैं, था प्र दो आफना allowed more than 180 days 20% less than 180 days 10% if unit is situated in the notified area of EPBR West Bengal Telangana then 35% use less than 180 days 17.5% and balance shall be available in the subsequent year balance shall be available in the subsequent year याद रखे plant and machinery acquire करने के उपर क्या मिलता है आपको additional depreciation मिलता है लेकिन इन plant and machinery के उपर आपको additional depreciation नहीं मिलेगा इन plant and machinery के उपर additional depreciation नहीं मिलेगा और definition में कहा दिया these plant and machinery are not a plant and machinery for the purpose of this particular section एक बार रीड कीज़े किन किन के उपर आपको additional depreciation नहीं मिलता पहला second hand plant and machinery obviously जब section clear cut बोल रहा है new plant and मशिनरी पर मिलेगा तो second and plant and machinery पर नहीं मिलने वाला दूसरा plant and machinery installed in any office और guest house plant and machinery जो office और guest house में क्योंकि section का objective था जो plant and machinery manufacturing के लिए use हो रही है उस पही सिफ मिलेगा तीसरा office appliance and road transport agency so let's say आपको car या truck purchase करते है additional depreciation नहीं मिलेगा even though they are plant and machinery whose whole cost is allowed as deduction अगर किसी के 100% cost deduction मिल चुकी है for example a plant and machinery used for scientific research अब इसका 100% deduction आपको वैसे भी मिल जाता है तो इसका कोई deduction नहीं मिलेगा ship and aircraft को deduction नहीं मिलेगा अच्छा जी सर अधिशनल depreciation is allowed only in the year in which such plant and machinery is put to use additional depreciation shall be allowed even if the block has negative or nil value हला कि negative हो नहीं सकता नil value ही हो सकता है additional depreciation is not available if new plant and machinery sold within a year of acquisition जिस साल आप acquire करते हैं अगर उसी साल के sale कर देते हैं तो additional depreciation नहीं मिलेगा additional depreciation is not available for plant and machinery used in generation of power आईए सर ये था additional depreciation depreciation in case of power generating unit सर पावर generating unit के case में आपको भी पता है power generating unit has a option to claim the depreciation on SLM basis तो SLM basis पे क्या किया जा सकता है आपको depreciation दिया जा सकता है in case of power generating unit राइट अच्छा जी एक बार asset SLM basis पे claim कर लिया ये asset को future में आप जब भी sale करेंगे अगर loss आता है तो इसे terminal depreciation कहा जाता है it will be allowed as deduction ये ही अगर profit आता है तो अब तो अब तो अमांट of depreciation it will be treated as PGVP over and above the amount of depreciation it will be treated as capital gain so check कीजेगा these units has an option to claim depreciation SLM or WDV basis if sale value is less than WDV it will be called as terminal depreciation and allowed as deduction if it is more than WDV amount up to depreciation taxable as PGVP under section 41.2 any over and above amount it will be section 50A and chargeable to tax चलिए अब आते हैं हम लोग set off and carry forward of depreciation depreciation अगर आप पूरा absorb नहीं कर पाया और इससे कोई loss आता है तो हम इसे loss के जगए कहते है unabsorbed depreciation unabsorbed depreciation PGVP के against में set off हो सकता है और PGVP से नहीं set off हो तो वो किसी भी head के against में क्या क्या जा सकता है set off किया जा सकता है इसके अलावा भी अगर loss set off नहीं हो रहा है तो unabsorbed depreciation unlimited period के लिए carry forward किया जा सकता है और ध्यान जे सुनिएगा any current year depreciation first it should be set off against the profit of business the balance if any against the any other head यहाँ पे देख लीजे any other head लिखा है तो वो salary भी cover करेगा the unabsorbed depreciation can be carried forward for any number of years इसकी कोई limit नहीं है कितने साल भी चल सकता है right अच्छा जी unabsorbed depreciation can be carried forward even if return of income has not been filed यह हम पहले भी पढ़ चुके है अगर return file नहीं भी किया तो भी carry forward कर सकता है सबसे पहले order of set off क्या होगा यह set off में भी काम आएगा पहले current year depreciation फिर brought forward loss फिर unabsorbed depreciation set off होगा is that done 43-1 आपको खुद से पढ़ना है किके actual cost है बहुत बड़ा है आपको अलग-अलग case में actual cost क्या होगा यह एक बार पढ़ लेना और पढ़के फटाफट छोड़ देना फिर आते हैं हम लोग 32 AD के उपर investment allowance यह क्या था see इन units को क्या किया गया है एक benefit तो दिया ही गया है higher depreciation का पर इनको एक और benefit दिया है अगर कोई unit notified backward area में setup करता है बोलो कहां notified backward area में setup करता है और यह unit वहाँ पे operate कर रहा है then 15% of actual cost of new plant and machinery 15% of actual cost of new plant and machinery will be allowed as deduction और यह deduction आपको WDV में से minus नहीं करना बलके net profit में से reduce करना है याद रगे 32 AD is investment allowance and not depreciation तो यह WDV में से reduce नहीं होगा यह net profit में से reduce होगा यह asset को अगर less than 180 days use भी किया तू भी 15% of actual cost deduction मिलेगा क्योंकि यह depreciation नहीं है यह बात याद रखनी होगी so any SSE engaged in the business of manufacturing production of any article or thing commences its business in the backward area of APBR West Bengal तिलंगान 15% of actual cost would be allowed as deduction 15% of actual cost would be allowed as deduction right deduction is allowable up to assessment year 2021 new plant and machinery does not include यहाँ पे भी बिल्कुल वही चीज़ कवर्ड है जो हम लोगों ने कहाँ पढ़ा था additional depreciation में पढ़ा था कि new plant and machinery में क्या-क्या नहीं आएगा तो यहाँ पे भी उसका कोई benefit मिलने वाला नहीं है it should not be sold for at least 5 years जो new plant and machinery आप इस units के लिए परचेस कर रहे हैं इसको at least 5 साल आपको sold नहीं करना है other point concept of 180 days does not work here क्यों क्यों depreciation नहीं है दूसरा deduction is not reduced from WDV यह net profit से reduce होगा this is in addition to depreciation and additional depreciation इसके ओपर मैंने मेरे fast track book के अंदर और regular book के अंदर एक problem भी लिया है जिसमें मैंने normal depreciation भी लिया है additional depreciation भी लिया है 32 AD भी लिया है वो एक problem आप जरूर solve कर लेना this deduction is not available to power generating unit power generating unit को यह deduction available नहीं है is that done चलिए section के एक list बनाते है फिर देखते हैं कौन-कौन से section बज गए है 28 मिटसथ recall करो फटाफर charging section 29 how to compute PGVP 30 expenditure on building 31 expenditure on plant and machinery right इसमें क्या और आया है 31 के बाद आया है 32 32 क्या आया है आपका 32 आया है depreciation 32 1 additional depreciation proviso to section 32 1 यह आया है depreciation in case of plant and sorry amalgamation 43 6 यह आया है WDV 43 1 यह क्या है अब ही आपका actual cost को deal करता है फिर आता है 32 AD 32 AD क्या था investment allowance जो अभी हम लोगों ने देखा so investment allowance will be allowed as deduction फिर हम लोगों ने पड़ा 40 A7 40 A9 40 A7, 40 A9 payment for gratitude and payment for provident fund यह भी इसके साथ हम लोगों ने क्या कर लिया माले cover कर लिया so 28, 29, 30, 31, 32, 32, 80 32 AD साथ साथ में यहाँ पे हम लोगों ने 35, 35 2AB, 35 CCCD, CCAD, DA 36, 37, 38 36, 37, 38 भी हम लोगों ने क्या कर लिया complete कर लिया 40 A7, 40 A9 हम लोगों ने complete क्या हम लोगों ने 44 A A complete कर लिया that is books of account हम लोगों ने 44 A B complete कर लिया that is tax audit so sir more than 35 AD 35 AD हम लोगों ने complete कर लिया वो भी यहाँ पे सब्सियूम कर लेते हैं so आप चेक कर सकते हैं more than 27 1, 2, 3, 4, 5 yes more than 27 questions 27 sections हम लोगो already complete कर चुकी है might be इससे ज्यादा एक दो तो शायद मैं खुदी recall नहीं कर पा रहा हूँ PGPP बस इतना ही छोटा है और अगर तुमसे कभी न कोई कहे न कि तुमारा तो बहुत मस्त है easy है हमारा hard है उसको बस बोलना ठीक है बिटा एक काम कर ले तुमारे जितने चाप्टर जैना PGPP के एक सेक्शन में उत्ते एक्सेप्शन है कभी बोल देना उनको तो सही में बहुत बुस्सा आती है क्योंकि मेरे कुछ कजन्स है मेरे कुछ कजन्स है जो साइन्स वाले है मारे मैच है ले नकार में सब की दूना टयूणन में हर कोर्स अपने आप में सब बढ़ा है ऐसा कुछ नहीं है लेकिन, you know, income tax अपने आप में बहुत बढ़ा है, मेरे size के जितना बढ़ा है, बस आप ये समझ लीजे, चलिए, मैं sections देख लेता हूँ, कौन-कौन से बाकी है, yes, आज आईए in sections के उपर 44 AD, 44 AE वाले sections के उपर, we all know, we all know मालिक, ये presumptive income वाले section है, जो काम के है, right, सबसे पहले 44 AD की बात कर लेते हैं, अगर कोई भी individual HOF या firm है, 44 AD, individual HOF या firm है, not LLP, ये section LLP को नहीं है, So, Assessi is individual HOF or firm, right, and the turnover is, does not exceeding 2 crore rupees, the turnover not exceeding 2 crore rupees, and Assessi is not engaged in any kind of business, let us say profession, good transport agency, commission or agency, then turnover for the purpose of PGBP shall be 8% of turnover or 6% of turnover or declared whichever is higher. When 8%, when the payment is not as per the approved mode, when 6%, when the payment is received in account pay check, draft ECS amendment, other electronic mode, तो 6% लेंगे और 8% लेंगे, सर मान लीजे, आदा payment cash से आया, आदा payment check से आया, तो दोनों का अलग-अलग calculation होगा, ये 8% से calculate होगा, ये 6% से calculate होगा, So, Assessi can show a presumptive income, सर क्या वो lower profit declare कर सकता है, येस वो lower profit declare कर सकता है, उसे दो काम करने होगे, accounts maintain करना होगा, और audit भी करना होगा, अच्छा जी सर, सर मुझे एक और बात बताईए, क्या 80C to 80U के deduction मिलेंगे, yes, 80C to 80U के deduction मिलेंगे, सर मुझे एक और बात बताईए, क्या losses set off किये जा सकते है, yes, losses set off किये जा सकते है, कोई problem नहीं है, सर, मुझे बताईए, क्या आप 30 से लेके 37 तक के deduction देंगे, answer is no, एक बार आप 44 AD के अंदर में आ गए, आपको ऐसा कोई deduction मिलने वाला नहीं है, यह मान लिया जाएगा कि these deductions are deemed to be allowed, hence unabsorbed depreciation का भी benefit मिलने वाला नहीं है, अच्छा जी, सर, सर मुझे एक और बात बताईए, क्या partners remuneration का benefit 44 AD से लिया जा सकता है, answer is no, partners remuneration is not allowed as deduction, सर, इस section में आये हो तो आपको कितने साल टिकना है, 5 साल टिकना है, 5 साल से पहले आप कभी भी चले गए, तो आप next 5 साल आ नहीं सकेंगे, this is total 44 AD, आई ये फट आफट देखते है, individual HOF firm, up to 2 crore rupees, up to 2 crore rupees turnover, business does not include profession, agency business and brokerage income, presumptive income is 8% of turnover and 6% of turnover if it is received by account pay check drafter ECS, right, can SSI declare a lower profit, yes, subject to two conditions, books needs to be maintained and accounts needs to be audited, provided turnover should exceed 1 crore, क्या इन्हें tax, advance tax mandatory है, answer is yes, याद करो second topic हमने पढ़ा था, advance tax, इन्हें advance tax क्या है, mandatory है, अगर ये option breach हुआ 5 साल में, तो next 5 साल आप यहाँ पे नहीं आ पाएंगे, कुछ और point, 30 to 44 AD के deduction नहीं मिलेंगे, losses can be adjusted, ATC to ATU deduction will be allowed, right, partnership remuneration will not be allowed, under section 44 AD, तो partners remuneration allowed नहीं है, यह था 44 AD, exam point of view से 44 AD बड़े बड़े काम का है, अब आते हैं, 44 AD, इसको आप very important mark काजिए, मुझे ऐसा लगता है, July और November 20 के अंदर में, confirm, confirm, confirm आने वाला है, confirm आएगा, क्योंकि इसके अंदर में हुआ है, बहुत बड़ा amendment, दो problem institute के module में नहीं आए है, दोनो problem रट के चले जाना, बिल्कुल, अगर यह engaged the good transport agency के अंदर में, and having less than 10 goods vehicle at any time during the previous year, at any time during the previous year, right, presumptive income कितना, अगर यह heavy goods vehicle है, अगर यह heavy goods vehicle है, यहाँ change हुआ है, कितना, 1000 per ton per month per vehicle, 1000 per ton per month per vehicle, यहाँ पर एक चीज जो मैं जान मुझके चाता था, आप मेरे साथ लिखें, कि अगर यह heavy goods vehicle है, यहाँ पर लिखें, 1000 into per ton into per month into per vehicle, अगर heavy goods vehicle है, amendment है, 1000 per ton per month per vehicle के basis पे, यही अगर medium term या light term है, तो इस case में, 7500 per month और part thereof, during the period for which asset is owned, asset is owned, so heavy goods vehicle, 1000 per ton per month per vehicle, other than heavy goods vehicle, 7500 per month per vehicle, क्या lower profit declare किया जा सकता, यहाँ आपको दो काम करने होंगे, accounts maintain करना होगा, और audit करना होगा, क्या advance tax applicable है, नहीं, advance tax तभी applicable है, जब आप section 208 की condition को satisfy करेगे, 5 year वाला option यहाँ पे नहीं है, 5 year वाला option इस section के अंदर में नहीं है, partners remuneration आप allow होँँगे, कोई problem नहीं है, ATC to ATU allowed है, losses आप set off कर सकते हैं, PGPP में से और कोई deduction मिलने वाला नहीं है, it shall be deemed to be allowed, तो याद रखिएगा, 44 AE आपको exam point of view से बड़ा important है sir, heavy goods और light goods दोनों पे आपको question आएगा, module में दो question दिये, मेरे fast track में भी दो question है, वही वाले और regular book में भी ओ question है, आप इसको फटा-फट revise कर लेना आपका काम हो जाएगा, if I am not wrong, wait, मैं आपको question का नाम ही बताएगा, मेरे को generally question के नाम याद रहे जाते हैं, वह हैर अलमस्स दस साल से tax पढ़ा रहे हैं, final में tax पढ़ा रहे हैं, जिन्दगी tax के अंदर ही चल रही है ऐसा लग रहा है, क्या होता है, international tax होता है, DT होता है, maximum of the problem के नाम ही याद रहे जाते हैं, येस, ये एक problem है module के अंदर में, सुख्विंदर, ये problem बिलकुल सॉल करना, जरूर सॉल करना, इस problem को बहुत बहुत बहुतरीन problem, जिसने में draft के हैं, बहुत बहुतरीन problem डॉफ्ट के हैं institute के अंदर में, साथ-साथ में, प्रवीन नाम का ये जो problem है, प्रवीन नाम का problem 44 ADP है, module के अंदर भी available है, आप ये problem ज़रूर solve करना प्रवीन नाम का, ठीक है, एक और question है, module के अंदर में रामा मूर्ती, ये रामा मूर्ती वाला problem भी 44AE पे based है, ये problem आफ solve कर लोगे, बहुत मज़ा आ जाएगा, fast track के अंदर में मैंने specifically, fast track के अंदर मैंने specifically इसके उपर questions रखे वे थे, जान मुझके ताकि ये amendment based हो, so आप इसको एक बार देख लेना मालिक, done, अब आता है 44AE, मैं चाहता हूँ 44AE आप recall कर लें, क्योंकि मैंने यहाँ पर दियावा नहीं है, जान मुझक करके, मैंने fast track में उसे लिखवाया है, यहाँ मैंने दियावा नहीं है, जान मुझक करके, fast track वालों क इसके reason बताऊंगे, 44ADA, 44ADA किसके लिए है, professionals के लिए है, याद रखने का तरीका, professionals की अधा, so अगर कोई professionals है, being individual or firm, यह अगर engaged है, specified profession के अंदर में, and gross receipt does not exceed 50 lakhs, अगर gross receipt is 50 lakhs उपर नहीं जारी, तो presumptive income is equals to 50% of gross receipt or declared, whichever is higher, 50% of gross receipt or declared, whichever is higher, आपका straight away क्या बनेगा, presumptive income बनेगा, PGBP बनेगा, क्या lower profit declare कर सकते हो, yes, कितने काम करने पढ़ेंगे, 2, accounts maintain करना पढ़ेगा, audit करना पढ़ेगा, पूरा वोई point, क्या 5 year वाली condition है यहाँ पे, यहाँ पे 5 year वाली condition आपको दी नहीं है, यह याद रखना होगा, क्या partners remuneration allowed है, answer is no, partners remuneration allowed नहीं है, क्या losses set off कर सकते हो, answer is yes, आप losses set off कर सकते हो, क्या deduction under chapter 6A available होंगे, yes, deduction under chapter 6A आपको क्या होंगे, available किये जाएंगे, so individual or firm profession है, gross receipt 50 लाग से उपर नहीं जारी, 50% of gross receipt और declared profit, lower profit show कर सकते हो, पाच साल वाला condition यहाँ पे available नहीं है, अच्छा जी सर, सर क्या advance tax mandatory है, answer is yes, इन्हें advance tax देना होगा, कब तक देना होगा, याद कर 15th March तक के इन advance tax देना होगा, कित्ता देना होगा, 100% of advance tax इन्हें 15 March तक के देना होगा, यह है कुल में लाकर के 44 ADA, यह होगा, कित्ता उ सम्सरा कर 15th March तक कर देना है, 삼 görüş Cup 20, यह है कित्ना होगा, कित्ता इन्हें advance taxa होग अर्चा जी सर, सम्सरा देना होगा, यह चार्माण देना है, के राद, सम्सराक में आपर बेज कर देना है, कि इस देन चलो मालिक उपर से निच्छे तक देख लेते हैं मेरे इसाब से सब्स्टांचिली पीजी बीप ओवर हो चुका है पर अगर कुछ सेक्शन बागी होंगे तो वो देख लेते हैं अगर रिटन बने से पहले पे कर दिया तो अगर रिटन बने के बाद पे किया अगर आपने रिटन बने से पहले ये पेमेंट कर दिये यहां पर एक और आड करना है अगर आप पेमेंट करते हैं इंडियन बने के बाद पे किया अगर ये वही बाते हैं जो मैं आप से कह रहा हूं इसे आप 43BB कह सकते हो इसी सेक्शन को आप अलग सब्दों में 43 सबसेक्शन 2B कह सकते हो यहां प्लाई का दिल लाद लाद कर दो का दिल क्वार्ट्व में बने से घए ये जड़ वे ये विना लाद कर दो जाया है झाल वे बने से बंद़ कर दो पना है अगर वे तो और दो पूरा Cand बढ़ते हैं, almost कतम है PGPP मेरे भाई, कुछ section बाक्य होंगे, वो देख लेंगे, सबसे पहले 35D, preliminary expenditure, preliminary expenditure, business start करने से पहले जो खर्चे होते हैं, उसे हम कहते हैं, preliminary expenditure, ये section से precedence के लिए non-resident this section को claim नहीं कर सकता, असे सी अगर company हैं, तो 5% of cost of project और 5% of capital employed, whichever is higher को compare किया जाएगा actual के साथ, whichever is lower, so deduction क्या मिलेगा, one-fifth of lower of actual or maximum, deduction is one-fifth of lower of actual or maximum, deduction is lower of one-fifth of actual or maximum, now actual हमें problem से मिल जाएगा, maximum amount क्या होगी, company के case में 5% of cost of project और 5% of capital employed, other SEC के case में 5% of the cost of project, so deduction किता होगा, one-fifth, one-fifth हमने कहां-कहां पढ़ लिया, family planning में पढ़ लिया, 35 DD amalgamation में पढ़ लिया, DDA के अंदर में पढ़ लिया, हम लोगों ने VRS expenditure and 35 D preliminary expenditure के अंदर भी हम लोगों ने पढ़ लिया, right, तो deduction is lower of one-fifth of actual or maximum, maximum limit क्या है, company है, तो 5% of cost of project और 5% of capital employed, और अगर company नहीं है, तो 5% of cost of project, इसका deduction किता मिलेगा, one-fifth आपको मिलेगा, cost of project और capital employed में क्या-क्या लेना है, वो यहाँ पर लिखावा है, चेक कर लीजे, देंजर, इतना बड़ा topic खतम करने के बाद न, सर, बहुत ज़्यादा mood उख रहा है, literal sense में बूलता हूँ, mood उख रहा है एक तो, तो यह continuous बड़बड किये जा रहा हूँ, और क्या है, सामने बच्चे रहते हैं, तो आदमी क्या कर लेता है, थोड़ा सा उनके साथ मस्ती मजाग भी कर लेता है, सब कर लेता है, लिटरल सेंस में मूँ दुख क्या है, tea coffee rubber development expenditure, tea coffee rubber development expenditure, क्या है यह tea coffee rubber development expenditure, सर बड़ा simple सी चीज है, आपको वैसे तो याद होगा कि tea coffee और rubber के case में हम लोग क्या करते हैं, percentage divide करते हैं, यह percentage मैंने आपको agriculture income में अल्रड़ी बता दिया था, now, asasi अगर engaged है, in growing manufacturing tea coffee और rubber, उन्हें एक और deduction मिलता है, of the amount deposited in नाबाड, tea coffee और rubber development board ने कंडिशन लगाई है, कि अगर asasi को benefit लेना है, तो उन्हें नाबाड में specific amount को deposit करना होगा, यह deposit को objective बड़ा clear होता है, इससे वो खुद ही new plant and machinery बाद में acquire कर सकते हैं, deduction कितना मिलेगा, deduction is actual amount deposited or 40% of PGBP, whichever is lower, so, check कीजेगा, a sasi must be engaged in growing manufacturing tea और rubber और coffee in India, next, within 6 month from the, within 6 month from the end of financial year, आपको क्या करना होगा, deposit करना होगा in नाबाड और in a particular account, deduction कितना मिलेगा, lower of 40% of PGBP and amount deposited, यह section इतने काम के नहीं है, क्योंकि यह बहुत जादा specific section है, साथ साथ में आपको जो याद रखना है, वो यह याद रखना है, percentage वाला point आप लोग को बिलकुल याद रखना है, ज़रूर याद रखना है, ठीक है, next, 33 ABA, Site Restoration Fund, असे सी अगर एंगे इस दोब, production of petroleum, natural gas, या बूत, तो एन लोगों को भी क्या करना होता है, deposit करना होता है, SBI के अंदर में, again deduction कितना मिलेगा, amount deposited or 20% of PGBP before such deduction will be allowed as deduction, so, a person, a person engaged, a person carrying the business of prospecting, extraction, production of petroleum, natural gas or both in India, assesee has before furnishing return of income deposited with SBI or deposit account opened by assesee, the account of assesee should be audited, deduction is equal to lower of actual amount deposited or 20% of PGBP, यह और वो, इनके closure or dissolution पे क्या होगा, यहां पे एक साथ दियावा है, 41, deemed PGBP, इसमें का दो चीज़ों, अल्रेडी हम पढ़ चुके हैं, bed depths अगर recover होता है, तो it will be treated as PGBP, balancing charge in case of power generating unit, अगर power generating unit के लिए कोई asset use किया था, इसको sale कर रहे हो, gain आ रहा है, it will be PGBP, यह है 41, वन सबसे जादा important, अगर आपने कोई भी expenditure claim किया है, लेटर ओन यह expenditure की recovery होती है, remission होता है, या suggestion होता है, यह allowed as deduction माना जाएगा, यह क्या माना जाएगा, allowed as deduction and, इसका आप allowed as deduction माना जाएगा, और आपको क्या करना होगा, taxable, for example, मान लीजे आपने sales tax pay किया था, sales tax आपको allow हो गया था, as deduction under the P&L, लेटर ओन sales tax का refund आया, that sales tax refund will be treated as PGP, क्योंकि earlier आपने इसे क्या claim किया था, expenditure claim किया था, 41.3, sale of scientific research asset, scientific research asset जब आप sale करते हैं, जो भी income आता है, क्योंकि आपने 100% deduction पहले ले लिया था, जब ये sale होगा, income क्या मानी जाएगी, PGP मानी जाएगी, and kudos to the last section, computation of income for construction and service contract, याद दिला देता हूँ, ये क्या है, revenue recognition का point है, service contract as well as, construction contracts के अंदर में, अगर SSC construction contracts के अंदर में engaged है, तो वो अपनी income जो compute करेगा, वो percentage completion method पे recognize करेगा, कौन सी method पे recognize करेगा बोलो, percentage completion method पे recognize करेगा, so if the SSC engaged in contracts, then percentage completion method shall be followed as per ICDS, ठीक उसी हिसाब से, अगर कोई service contract है, service contract more than 90 days का है, तो apportionate करना होगा, less than 90 days का होगा, तो जिस दिन service complete होगी, उस दिन revenue record कर लेना होगा, so if duration is not more than 90 days, on completion basis, if it is for more than 90 days, on SLM basis पे इसका recording होना चाहिए, जो आप contract revenue लेंगे, इसमें से retention money भी, जो आपने advance money या retention money रखा होगा, ये भी cover करेंगे आप, and contract cost में से, कोई interest income, dividend income और capital gain minus नहीं किया जाएगा, and sir, finally, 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 marathon का सबसे बड़ा topic over होता है, P, G, B, P, सबसे बड़ा topic, P, G, B, P, भी हमने खतम किया, I know, शायद marathon अब तक के, 13, 14, या might be 15 hours तक पहुच चुका होगा, लेकिन आप एक बात तो जान रहे होंगे, एक बात तो आप जरूर देख रहे होंगे, appreciate भी कर रहे होंगे, कि मैंने सच में, कोई ऐसा point नहीं होगा, जो छोड़ा होगा, almost सब चीजे recover करी, पहले explain करके बताया, फिर read करके बताया, और almost fast track books सभी के पास है, मुझे पताया, तो fast track books almost सब के पास है, तो सब को इसका बहुत बड़ा benefit होने वाला है, PG, B, P, हमने खतम कर दिया है, अब क्या marathon खतम हो गया, answer is no, जब मैं बोलू marathon खतम होगा, वो तभी कतम होगा, अभी भी आपका एक topic बाकी है, AMT, yes मैंने वादा किया था, AMT भी मैं marathon के अंदर में लूँगा, हाला कि मैंने marathon के अलावा, AMT का separate video निकाल करके, already YouTube पे डालावा है, still आप यहाँ पे उसे देखेंगे, marathon में में मेरे साथ फटाफट complete करेंगे, और basics के कुछ पार्ट हम लोग require कर लेंगे, याने मैंने जो वादा किया था, कि marathon के अंदर में A to Z cover करूँगा, वो cover हो जाएगा, so let's start with the last few topics, चलो दोस्तों, आज आते हैं अब एक अनादर topic के उपर, topic का नाम है, AMT, alternate minimum tax, यह कैसा topic जो CA Inter में पहली बार add हुआ है, CA final में हम इसे almost पढ़ाते ही आ रहे हैं, और CA Inter में पहली बार आया है, मेरे हिसाब से बहुत logical addition, पर मेरे भाई 60 mark में आपको सारे addition करने हैं, सर बहुत logical addition क्योंकि AMT का calculation जब आप आप आर्टिकल चिप में जाएंगे, तब आपको यह बहुत ज़्यादा काम का आने वाला है, ठीक है, AMT और MAT, यह दो नाम आप लोगोंने बहुत ज़्यादा सुने होंगे, दूनों में फरक बहुत basic है, MAT लगता है companies पे, जब कि AMT लगता है other than companies पे, hence other than companies का AMT का taxation यहाँ पे आपको लाया गया है, AMT stands for alternate minimum tax, AMT MAT के बाद आया, सबसे पहले समझना होगा, MAT की शुरुवात कब हुई थी, सर हो यह राता जब deductions और exemption बहुत ज़्यादा थे, ऐसे अगर आप देखेंगे, तो पूरा का पूरा credit मैं आपको जब आप final में आएंगे, तब मैं आपको MAT और EMT के हर एक line का adjustment बता दूँगा, कि यह आया था तो इसके पीछे reason क्या था, और बताया जाएगा, एक ऐसा tax planning जो धिरू भाई अम्मानी ने किया था, challenge करते वे किसको finance ministers को, और बाकाइदा अपनी maximum of the companies को tax free कर दिया था, और उनके इस वज़े से ही MAT को ले करके आया गया इंडिया के अंदर में, और MAT जब successful हुआ, companies से maximum tax collect होने लगा, तो इसे other SSC के लिए AMT बूल करके introduce कर दिया गया, alternate minimum tax, यह provision हर SSC के उपर applicable है, other than companies के लिए, दूसरी बात, इंडिविज्वल HOF, AOP, BYUI के उपर, यह provision तभी applicable है, जब adjusted total income 20 लाग के उपर जाए, ATI अगर 20 लाग के उपर है, तो ही उनके उपर यह chapter applicable है, otherwise applicable नहीं है, जिसका अलग शब्दों में meaning यह है, firm और LLP के उपर, AMT mandatory है, चाए adjusted total income कुछ भी हो जाए, firm और LLP के उपर, AMT mandatory है, चाए adjusted total income कुछ भी हो जाए, सबसे पहले इस point को आपको पढ़ना होगा, जो बिल्कुल highlight कर रहा हूँ, पूरा topic important है, पूतना नहीं इसमें क्या important है, पूरा topic important है, the provisions of AMT shall apply to individual HOF, AOP, AJP, if the adjusted total income exceed 20 lakh rupees, अगर adjusted total income 20 lakh से उपर जा रहा है, तो आपको करना है, जिसका ही कुल मिला के मतलब क्या हुआ, कि अगर कोई firm है, या LLP है, तो इनको क्या है, mandatory है, क्या mandatory है, AMT mandatory है, adjusted total income कुछ भी हो, इससे कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है, adjusted total income कुछ भी हो, इससे कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है, राइट, अच्छा जी, दूसरी बात, it is applicable to all SSE, it is applicable to all SSE except companies, companies चोड़के हर तरह के के SSE के उपर यह applicable है, इसके लिए charging section है, section 115 JC, जो क्या कहता है, मैं आपको बता देता हूँ, section कहता है, अगर आपका adjusted total income है, जो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, calculate करना होगा, if 18.5% of adjusted total income, exceed income tax payable, आप समझ के देखिए कि मैंने इसको end में क्यों लाया, tax payable से related यह chapter apply करता है, अगर 18.5% of adjusted total income, exceed करता है आपके income tax payable को, तो आपको pay करना होगा higher of, either income tax और 18.5% of adjusted total income, यह minimum tax है जो आपको देना ही देना होगा, so 18.5% of adjusted total income, if exceed the income tax payable, आपको AMT पे करना होगा, अब आप AMT अगर पे कर रहे हैं, which is higher than income tax payable, तो जितना excess पे कर रहे हैं, यह आपको AMT credit बोल के available होगा, मैं आपको बता दू, अगर AMT आपको बहुत ज़्यादा detail में पढ़ना है, आपने अब तक कि AMT नहीं पढ़ाई, आपको अभी तक पता ही नहीं था, कि आपको भी AMT applicable है, तो मैं आपको बता दू, AMT पे मैंने एक separate video डाला है, इस video की link मैं आपको इसी के नीचे दे दूँगा, आप उसको पटाक से देख लेना, बहुत ज़्यादा detail में करीब एक घंटा मैंने उसको explain किया है, यहाँ पे तो मैं एक घंटा अब उसको explain नहीं कर सकता, तो अगर आपको पे क्या करना है असे सी को, यूँआब तो पे higher off income tax और AMT, अगर आपने AMT पे कर दिया, विच्वाष हाईर, income tax से उपर है, तो जो difference बचेगा इसे हम कहते हैं, AMT credit, क्या कहते हैं बोलो हम जल्दी से, AMT credit कहते हैं, so as per the income tax payable, by the person shall be higher off, income tax payable, income tax payable shall be higher off, income tax payable as per the normal provisions, और 18.5% of adjusted total income, plus sarcharge if any, plus s, right, so दोनों को compare करेंगे, दोनों में से जो भी higher होगा, आपको क्या पे करना होगा, वो पे करना होगा, इस section में आया है amendment, मतलब आपको topic तो amendment ही, topic के अंदर एक amendment आया है, अगर ये unit, IFSC में located है, मतलब individual HOF, AOP, BYU, AJP, firm, LLP, अगर ये IFSC में located है, तो फिर AMT का rate reduce किया गया है, और AMT का rate reduce करके 9% पे लाया गया है, तो दो बाते, आप income tax को compare करेंगे, या तो 18.5% के साथ, अगर unit IFSC में नहीं है, यही unit अगर IFSC में है, तो 9% of adjusted total income के साथ, क्या किया जाएगा, compare किया जाएगा, तो इस point को highlight में रखिएगा, अलग से रखिएगा, that if the unit is located in IFSC, then it will be 9% instead of 18.5%, तो वापस से, अससी शेल पे tax higher off, higher off, higher off, क्या normal tax और 18.5% of adjusted total income, अब सवाल यह उठता है, what is adjusted total income and how it is calculated, यह है adjusted total income calculate करने का formula, बहुत जादा simple है, हमें सबसे पहले लेना है, अससी का total income, मैं बात कर रहा हूँ total income की, total income की, total income की, हमें लेना है अससी का total income, और इसमें कुछ addition करने है, कौन से addition करने है, पहला addition, deduction under chapter 6A, chapter 6A के जो deduction है, यह chapter 6A, part C, chapter 6A, part C के deduction हमें क्या करने है, add back करने है, में 80C to 80U नहीं आता इसके अंदर में फिर कौन-कौन से आते हैं मेजर ली देखा जाए तो इंटर लेवल पे आपको आएंगे 80JJAA, 80QQB, 80RRB 80QQB, 80RRB, यह तीन याद रख लेना आपका काम हो जाएगा, यह तीन ही सेक्षन आते हैं, यह तीन सेक्षन से आपका काम हो जाएगा, क्योंकि बाकी सारे सेक्षन आपको इतने इंपोर्टन हैं भी नहीं आएंगे भी नहीं, आपकी टोटल इंकम लेना है, टोटल इंकम में चाप्टर 6A, Part C, 80QQB, 80RRB and 80JJAA add कर देना है, deductions वापस add कर देना है, प्लस एक और चीज़ add करनी है, जो deduction आपने 35AD में लिया होगा, 35AD? हाँ, 35AD, specified business, अभी-अभी हम पढ़ के आए हैं, अब शायद आपको समझ जाए, मैंने पहले बाकी पूरे टॉपिक लिये, फिर PGP लिया और फिर EMT लिया, कैसे ले ले लेता EMT, जब तक कि आपको 35AD ही नहीं पता होता, कैसे ले लेता जब तक कि आपको deduction ही नहीं पता होते, so total income लिजे, total income में क्या add back करेंगे, टोटल income में आप add back करेंगे, deductions जो 80IA से RRB तक के है, इंटर लेवल पे इन में से तीन ही exemption है, 80JJAA, 80QQB, 80RRB, royalty on patents, royalty on books, as well as new employment, इसमें add करेंगे 35AD का जो आपने deduction लिया होगा, मतलब capital expenditure को जो आपने deduction लिया होगा 35AD में, वो आपको क्या करना है, add back कर देना है, साथ-साथ में आपने 10AA का जो SEZ का deduction लिया था, वो भी add back करना है, मतलब 3 चीज़े add back करनी है, पहला आपको deductions add back करना है, chapter 6 है के, दूसरा 35AD में जो आपने deduction लिया था, वो add back करना है, plus 10AA वाला, 10AA वाला क्या था, याद कर exemption topic में पढ़ क्या थे, SEZ वाला जो exemption आपने claim किया था, ये भी आपको क्या कर देना है, add back कर देना है, और इसमें से less करना है, depreciation उस asset पे जिस पे 35AD claim क्या था, as if कि ये asset business के लिए use हो रहा है, आप क्या करोगे, 35AD वाला deduction add करोगे, total income लिया, इसमें chapter 6A के deduction मिला है, 35AD का deduction मिलाया, 10AA का deduction मिलाया, अब depreciation minus करेंगे, किसका depreciation, जो asset 35AD का था, उसका depreciation minus करेंगे, जो आ गया, ये बन गया adjusted total income, adjusted total income के 18.5% को किसके साथ compare किया जाएगा, compare किया जाएगा आपके tax payable के साथ, और दोनों में से जो भी higher होगा, वो tax pay किया जाएगा, so ये बनेगा adjusted total income, कुछ important point, deduction under ATC to ATGC and ATU are not added back, क्योंकि ये chapter 6A part C में नहीं आते, एक और important point ये लेकिन ये थोड़ी देर बात सम्याऊंगा, इदर आईए, अब आते हैं, report from a chartered accountant, हर साल, जब भी ACC के उपर AMT है या नहीं है, यह हमें check करना होता है, practice में भी हम लोग check करते हैं, by checking the adjusted total income, हम समझ जाते हैं हमें pay क्या करना है, लेकिन एक CA को certify करना होता है, इस adjusted total income को, और वही पार्ट यहाँ पर लिखा है, अब आते हैं यहाँ पे, 315JD, AMT credit, मान लीजे, आपने AMT pay किया, या या 5 लाक रुपे, और लेचे, आपका AMT payable आ रहा है, 5 लाक रुपीज, आपका income tax payable आ रहा है, 3 लाक रुपीज, अब जो भी बज गया, इसे हम कहेंगे, AMT credit, और यहाँ आ जाएगा, 2 लाक रुपीज, यह क्या जाएगा, 2 लाक रुपीज, और इसी को हम कहते है, AMT credit, तो सीधे शब्दों में कहना चाहे, if AMT payable is higher than income tax payable, the remain is AMT credit, और यह AMT credit को, आप क्या करेंगे, यह AMT credit क्या कर सकते हैं, आप carry forward कर सकते हैं, सर कितने assessment year तक के, 15 assessment year तक के, आप इस AMT credit को carry forward कर सकते हैं, एक और बात, यह जो AMT credit आप carry forward कर रहे हैं, यह जो AMT credit है, जो आप carry forward कर रहे हैं, इसका क्या कर जाएगा, यह जो AMT है, credit forward आप कर रहे हैं, next year यह use क्या जाएगा credit, अब मान लेते हैं, आता है पांच लाग या आता है चार लाग पेबल कित्ता होगा अगें दोनों में का हायर यह अगें पांच लाग रुपए पेबल लेकिन आप देखेंगे AMT is higher than income tax पेबल एक लाग रुपए का टोटल क्रेडित हो गया अब ओरल क्रेडिट कित्ते का हो गया 3 लाग that is 2 लाग प्लस 1 लाग यह हो गया आपका टोटल ओरल क्रेडिट सपोज इन यह थ्री आपका AMT पेबल आता है 5 लाग और income tax पेबल आता है 7 लाग रुपए AMT credit आता है 5 लाग लेकिन income tax पेबल आता है 7 लाग अब बताओ पेबल क्या होगा obviously पेबल होगा 7 लाग रुपीज obviously पेबल किता होगा 7 लाग रुपीज अब assessi क्या चाहेगा मैं आपको बताता हूँ अब assessi चाहेगा कि उसको 7 लाग रुपए पे करना है पर government के पास उसका credit कितना पढ़ावा है 3 लाग रुपए assessi बोलता है मैं 4 लाग रुपए पे कर दे तो game over ना मुन्ना ना ए चॉलबे ना यह नहीं चलेगा sir मतलब मेरे पास credit तो पढ़ा है ना 3 लाग का मैं 3 लाग का credit यूज कर लेता हूँ ना मुन्ना ना कितना credit यूज को हो पाएगा credit भी उतना ही use हो पाएगा difference between these two credit भी आप पूरा use नहीं कर पाएगे आप credit भी उतना ही use कर पाएगे जितना इन दोनों के बीच का difference होगा इसका मतलब आप यहां पे 2 लाग तक का credit यूज कर लेंगे actual payable 5 लाग आएगा which is the minimum alternate tax that is alternate minimum tax और यहां पे 1 लाग का credit आप क्या करेंगे carry forward करेंगे मतलब credit को आप use भी उतना ही करेंगे as is income tax exceed AMT payable check कीजे AMT credit का बाता है if AMT exceeds the normal tax payable then excess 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 AMT exceed normal tax payable then excess shall be AMT credit it shall be carried forward for 15 assessment year credit shall be set off in the year in which regular tax is more than AMT credit shall be allowed to be set off when the tax payable as per normal provision exceed AMT तो उतना ही tax credit allow होगा set off होने के लिए जितना normal tax AMT से क्या कर रहा है exceed कर रहा है अब आईए इस point पे याद होगा तो मैंने यह point छोड़ा था अब इस point को पढ़ने का समय आ गया right time आ गया है माल लीजए company है जो LLP में convert होती है अगर company LLP में convert होती है और condition satisfy करती है तो it is not regarded as transfer not liable to capital gain ऐसा section 47.13b में लिका था now company के उपर MAT apply करता है LLP के उपर AMT apply करता है तो कई लोगों ने एक सवाल पूछा जब company LLP में convert होगी company LLP में convert होगी company के पास कोई MAT credit pending है क्या उसे AMT credit माना जा सकता है company अगर LLP में convert होगी company के पास अगर कोई MAT credit pending है क्या वो AMT credit माना जा सकता और उसका benefit मिलेगा सरकार ने clear cut कर दी ना बोला AMT credit MAT credit AMT credit नहीं बन सकता चेक किजगा इस line को however MAT credit of company is not allowed to be carried forward in the hands of LLP upon conversion into LLP so अगर company LLP के अंदर में convert हो रही है तो जो उनका MAT credit है मालिक वो AMT credit बोल करके मिलने वाला नहीं है यह एक point दो यह थोड़े higher level का है पर मैं सम्झाना चाहता हूँ वो बच्चे जो मतलब इनो prepare करना चाहते हैं अच्छे level का prepare करना चाहते है और जब हमने इतना पढ़ी लिया है 14-15 घंटे तो अभी इस एक point को क्यों छोड़े आउचरा करते हैं इस point को भी point क्या है समझाता हूँ मैं आपको सर देखें लोग क्या कर रहे थे double benefit ले रहे थे मुझे आपको थोड़ा सा CA final में लेके जाना पड़ेगा और वापस लाना पड़ेगा क्योंकि यहां पे section 90 और 91 लिका है जो एक chapter DT AA से relate करता है जो आपको CA final में है बट मुझे आपको समझाना है और समझाना इच्छा है मेर मैं समझा देता हूँ पाच मनट में सर देखिए क्या है अगर कोई company है और यह multinational company है इसने foreign में कोई tax pay करके आया है तो section 90 91 के हिसाफ से जो foreign में tax pay किया है उसका benefit आपको क्या मिल जाएगा इंडिया में मिल जाएगा credit बोलके मिल जाएगा अब जरह समझेगा लोग करते क्या आपको pay क्या करना है higher of tax और AMT आपको pay क्या करना है higher of tax और AMT लोग क्या करते थे income tax में से credit reduce कर देते थे income tax आया पेबल आये, income tax में से foreign tax credit reduce कर दिया, आपका income tax कम हो गया, बराबर, automatic AMT उपपर दिखता था, और assessi क्या करता था, AMT पेखर देता था, अगर AMT जादा पेखुआ, income tax से, AMT जादा पेखुआ, income tax से, तो difference जो होता था, उसे हम क्या कहते थे, AMT credit, assessi AMT credit ले लेता था, मतलब दोनों cases में benefit उसका ही, उसको foreign tax का benefit भी मिल गया, और पूरा का पूरा AMT benefit भी मिल गया, जो वो use करता था, कई सालों बाद government के समझ में आया, ये लोग तो हमें बेवकूब बना रहे हैं, foreign tax credit भी ले ले रहे हैं, और जो tax pay कर रहे हैं, उसका AMT credit भी ले ले रहे हैं, win-win situation information, सरकार ने एक provision add कर दी और कह दिया, हम उतना AMT carry forward नहीं करने देंगे, जितना आपने foreign tax credit claim किया होगा, हम उतना AMT credit आपको carry forward नहीं करने देंगे, जितना आपने foreign tax credit लिया होगा, और बस यही सीधे शब्दों में उहां लिका है, फढ़ लीजे, मजा आ जाएगा, provided that where the amount of tax credit in respect of, tax credit in respect of, any income tax paid in any country, or a territory, foreign country, allowed against the alternate minimum payable, exceeds the tax credit admissible, the income tax payable, then while computing the credit, such excess shall be ignored, आपको यह जो access है, यह क्या करना होगा, ignore करना होगा, जिसके कारण आपका overall tax liability क्या होई होगी, reduce होई होगी, सीधे शब्दों में, तो sir, यह था आपका AMT, वापस एक बार याद दिला देता हूँ, कुछ highlighted points, पहला individual HOF, AOP, BOI, AJP, इनको तभी applicable है, जब यह adjusted total income 20 lakh से उपर होगा, अगर यह 20 lakh से नीचे है, तो आपको simply normal tax calculate करना है, basic chapter में जैसे किया है, अगर यह 20 lakh से उपर है, तो आपको compare करना है, normal tax को किस के साथ, AMT के साथ, मैं ऐसा assume कर रहा हूँ, आपको एक problem आएगा, जिसके अंदर में एक line लिके होगी, normal tax दिया होगा, और कहीं न कहीं है, तीनों deduction होँगे उसके अंदर, या एक साथ other deduction होँगे, let's say उसको PGPBP बताया जाएगा, 35 AD का आपको point दिया जाएगा, जैसा कि मैं कह रहा था, बोला जाएगा, assessi है, infrastructure में engaged है, 35 AD का deduction ले रहा है, और उसके साथ साथ आपको क्या कर दिया जाएगा, AMT का clause पूछ लिया जाएगा, आपको बोलेंगे, assessi individual है, infrastructure में है, आप सबसे पहले PGPP compute करने बोलेगा आपको, आपको total income compute करने बोलेगा, कुछ other sources and फालतुकी income दे करके, deductions दे करके, अब वो आपको बोलेगा, compute the tax also specify whether AMT is payable or not, बस एक line लिख देगा, बच्चा tension में हो, कुछ करने का tension ने, PGPP normal compute कर, total income, other sources and other income जो भी दियोगी उससाथ से normal compute कर, फिर बना calculation for AMT, step one, आपने बनाने का adjusted total income, चेक करने का, क्या adjusted total income 20 लाग रुपे के उपर है, अगर हाँ, तो फिर normal income tax निकालने का, जो total income आई है उसके उपर, normal 18.5% of adjusted total income निकालने का, whichever is higher, adding, surcharge और cess, आपको payable बता देना है, game over, इतना ही करना होगा, institute ने एक ही problem रखा है, AMT के उपर, जो मैंने यहाँ पर मेरे fast track notes के अंदर भी include कर लिया है, और ये एक problem देख लेंगे, तो almost सब कुछ cover हो जाएगा, सब कुछ cover हो जाएगा, तो ये एक problem बड़ी, इमानदारी से देख लेंगे, आपको सब कुछ cover हो जाएगा, इस topic के अंदर में, and game over, AMT comes to an end, last topic अब कर लेंगे, आपका पूरा marathon खतम हो जाएगा, एक topic बचा है, अब मैं वो भी नहीं छोड़ना चाहता, एक topic है basic, आओ फटाफट basic कर लें, और पूरा का पूरा marathon खतम करें, आज जाओ मेरे दोस्तों, इस last topic के उपर जिसका नाम है basic of income tax, पूरी दुनिया आपको बढ़ाएगी से सबसे पहले, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ सबसे last में, आपको अब तक के reason समझ में आ गया होगा, कि जो मैंने sequencing रखिये, उसके पीछे कुछ logic था, और logic अब तक आपको समझ में आ गया होगा, और मैं जैसा कि हर बार कहता हूँ, पढ़ो तो हदि कर दो, वरना program रद कर दो, शायद सबसे बड़ा marathon ही यह होगा, जहां पर हम लोग continuously more than 14 hours से पढ़े ही जा रहे हैं, पढ़े ही जा रहे हैं, लेकिन मैं पूरी उम्मीद है कि यह 14 घंटे जो आपने मेरे साथ invest की हैं, आप मुझे बहुत दुआए देंगे और हमारा यह साथ बरकरार रहेगा, आप सभी से एक request, मैंने आपके लिए अगर यह free किया है और इतनी मेहनत करिए, आप से सिर्फ एक request, उस हर बच्चे तक पहुचाईएगा जिसको इसकी ज़रौत होगी, आपको अगर लगे कि यह useful है और उसके काम आ सकता है, तो आपकी जिम्मेदारी है हर उस बच्चे तक कि यह पहुचा देने की, ताकि आपकी और मेरी दोनों की मेहनत सफलो, के पास है वो है knowledge, कोई आपकी नगा copy कर सकता है, कोई आपको देख करके as it is पढ़ा सकता है, लेकिन कोई आपसे आपका talent नहीं चीन सकता, skill नहीं चीन सकता, और आपके पास अगर knowledge है तो आप कहीं भी जा सकता है, यह मेरा firm believe है, यह मेरा firm believe है, सबसे पहले मैं आपको constitutional validity basics यह सब बिलकुल नहीं पढ़ा रहा हूँ, कुछ definition जो काम की है वो आपको साथ फटा-फट ले लेता हूँ, सबसे पहले previous year, the year in which income is earned, a year preceding the assessment year will be called as previous year, right, what is assessment year, every year starting from 1st April will be called as assessment year, general rule, income of previous year is taxable in assessment year, income of previous year is taxable in assessment year, लेकिन इसके कुछ exception है, लेकिन इसके कुछ क्या है, exception है, regular class वाले, जरह याद करो, कोई तो भी particular person, गनपती डांस कर रहा था, इतने में कौन आई, ship आई, ship से कौन उत्री, सुन्दर कन्या, सुन्दर कन्या ने कहा, मैं तुम्हें क्या बनाऊंगी, रॉक स्टार बनाऊंगी, इसने कहा, मैं दो काम कर क्या आता हूँ, अपने सारा सामान बेच के आता हूँ, दुकान बंद कर क्या आता हूँ, उसी year में port छोडने से पहले, they have to pay the tax in previous year, we can call it as इनके लिए previous year is equal to assessment year, second person leaving India, a person who is leaving India with no intentions to come back, has to pay tax in the previous year, ने तो visa नहीं मिलेगा, second AOP-BY form for a particular purpose, अगर कोई AOP-BY है, अब जैसे गनपती मंडल होते हैं, गरबे वाले होते हैं, यह they are form for a very short period, यह कोई concert होता है, which is form for a very short period, इने tax pay करना होता है, अभी के अभी, that is previous year के अंदर ही, person likely to transfer the property to avoid tax, अगर income tax department को कभी भी ऐसा लगता है, that person will, you know, try to avoid the tax and he will abscond, जैसे अब Vijay Malia को India लेकर के आ रहे हैं, उन्होंने tax भी avoid किया, apart from the loan, उन्होंने tax भी avoid किया और वो निकल गया out of India, ऐ ऐसे cases में उनसे tax recovery की जा सकती है, in the previous year itself, and income of a discontinued business, अगर business discontinue कर रहे हैं, तो आपको लगता है next year वो उसका tax pay करेंगे, नहीं, business discontinuous का time पर आपको tax clearance certificate लेना होता है, so in 5 cases में, यह 30 question है, जो आता है, यह बिल्कुल आता है, exception to the general rule, income of previous year, taxable in assessment year, right, so यह 5 जगह पे आपको आएग person की definition बड़ी important, you know, exam point of view से नहीं, आपको पहली बार जोब DT पढ़ते रहते हैं, तब काम किये, individual HOF, AOP, BY, AJP, सबके सब इसके अंदर में cover including the company, assessi की definition काम की है, section 2, subsection 7, who is assessi, theory में आता है यह question, who is assessi, every person who is liable to pay the tax, or in respect of other person, he is assessable, deemed to be assessi, and assessi in default, so every person liable to pay the tax, deemed assessi, and assessi in default, इसके अंदर में क्या किया जा रहा है, cover किया जा रहा है, अब आजाते हैं हम लोग rate के उपर, rate के अंदर में क्या कोई change हुआ है, answer is no, सबसे पहले तो एक छोटा सा MCQ आपको बता देता हूँ, income tax के rate, finance act में लिखे हैं, जब कि special rate, income tax में ही लिखे हैं, ये एक MCQ है, income tax के rate कहा लिखे हैं, finance act में लिखे हैं, जब कि special rate of tax, income tax में ही लिखे हैं, special rate of tax का example, section 111 ही capital gain में लिखा हूआ है, 15%, चलिए, slab rate फटा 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 आप मेरको recall कर देंगे, हर वो individual जिसकी उमर 60 से कम है, non-resident, HOF, AOP, BY, AJP, up to 2,50,000, nil, 2,50,000 to 5,5%, 5,000 to 10,20%, and above 10 ये ही senior citizen के लिए, individual who is resident, 60 और अबाव, इनके लिए क्या है, up to 3,00,000, 3,00,000 to 5,00,000, किते परसेंट बीटा, 5%, 5,00,000 to 10,20,000, and above 10,30,000, ये ही super senior citizen के लिए, जो 80 and above होगा, up to 5,00,000, 5,00,000 to 10,20,000, and above 10,30,000, इसमें एक circular भी है, circular कहता है, अगर कोई SSC 1st April के दिन senior citizen, या super senior बन रहा है, then he will be eligible for higher basic exemption limit, आगे बढ़ते है, जब भी आप tax calculate करेंगे, we all know कि आपका HEC लेना होगा, that is education, health and education says at the rate of 4%, साथ-साथ में rebate भी available होगा, rebate is covered under section 87A, क्या condition है, Assessee should be individual, he should be resident, total income, total income, total income including special income, total income does not exceed 5,00,000, तो आपको rebate मिलेगा, कितना, 12,500 और 100% of tax, whichever is lower, rebate में आया है amendment, पहले यह हुआ करता था 2,500, अब यह है 12,500 और 100% of tax, whichever is lower, एक बात का आपको यहाद यहाँ पर रखना होगा, जो मैंने capital gain में भी आपको याद दी रही थी, रिबेट is not available from long term capital gain under section 112A, इस बात का यार आपको रखना होगा और आप यहाँ पर लिख के रख देंगे, 112A में से रिबेट का benefit नहीं मिलता, यह आप याद रखेंगे, फिर होता है round off, यह एक ऐसी चीज़ है जो बच्चा confirm भूल जाता है exam में, आपने बिलकुल नहीं भू अपनी total income and total tax, जो total income final निकलता है और जो total tax निकलता है इसे round off करना है, head की income की बात नहीं कर रहा हूँ, total income जो निगलेगा, gross total income में से reduction minus करने के बाद, total income को round off करना है और tax को round off करना है in multiple of rupees 10, now what do you mean by in multiple of rupees 10, rule of 5, जो भी आपका figure आ रहा है उसके last figure पर focus करना है, if last figure is 5 or more, last figure is 5 5 और more, higher side round off कर दो, up to 4 होगा, lower side round off कर देना, for example देखेगा, example मैंने दे रखा है, 81501, last figure पर focus कीजिए, क्या ये 5 है, नहीं, lower side round off कर दीजिए, 81500, फिर आते हैं, is that done, चलिए, अब आते हैं, सर्चाज के उपर, जिसमें आये हैं सबसे बड़े बदलाव, और जिसमें हैं amendments भी, ठीक है, यह हमने capital gain में भी पढ़ाता हूँ, यहां भी पढ़ रहा है, सबसे पहले, जब finance act 2019 ने सर्चाज लाया था, उसके पहले और उसके बाद की पूरी कहानी समझ लीजे, दो मिनट में समझ मां जाएगा provision क्या है, सर्चाज, अगर 50 लाग से उपर जाता तो 10% और 1 करोड से उपर जाता तो 15% सर्चाज का provision दखा गया था, नाओ, इसके बाद क्या हुआ, निर्मला सीता रमन जी ने इस सर्चाज को increase कर दिया, increase क्यों कि है और उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, उन्होंने क्या किया, सर्चाज के चार रेट ले क्या आगया, 50 लाग के उपर होगा, तो 50, above 50 लाग, it should be 10%, above 1 करोड, 2, 2 करोड, it should be 15%, 2 करोड, 2, 5 करोड, it should be 25%, and above 5 करोड, it should be 37%, then, there comes in picture, Taxation Amendment Ordinance 2019, which we also called it as Finance Act 2, Taxation Amendment Ordinance ने क्या किया, जैसे ही सर्चाज रेट बढ़ा है, वैसे ही Non-Resident और Foreigners जो थे, जिनका इंडिया में Investments था, इन्होंने बहुत शोर मचा और काफी नाराज हुए, उनने कहा कि ये क्या हो गया, आप अगर हम यहां से Income निकाल के जाएंगे, तो आपने तो जब हमारे को Entry Easy देती, आप तो ध्यान में रखते हुए, क्या किया गया, Long Term Capital Gain Under Section 112A, and Short Term Capital Gain Under 111A, इन पे Enhanced Surcharge की Applicability को हटा दिया गया, जिसका मतलब, Other Income पे Enhanced Surcharge Applicable होगा, लेकिन इन Long Term Capital Gains या Short Term Capital Gain के उपर Enhanced Surcharge नहीं लगेगा, जो 111A, and 112A के अंदर में होंगे, फर्दर एक और चीज लए गई, अगर आपकी Other Income, including Long Term and Short Term Under 111A, दो करोड के उपर जारी होगी, तो आपको क्या करना होगा, सरचार रेट 50 नहीं रखना होगा, फिर Other Income के लिए आपका सरचार रेट 25 परसेंट नहीं लिया जाएगा, आईए इसको बहुत सीरे शब्दों में पढ़ते हैं, पहला, सरचार विच इस अप्लीकेबल टो इंडिविच्वल, हुएफ, एओप, ब्यूआ, एजएप, क्योंकि कंपनीज के लिए वैसे भी अलग है, अगर आपकी Total Income does not exceed 50 लाग, 50 लाग से ओपर जाई नीरी, 111A का इंकम हो या अधर इंकम हो आपका सरचाज निल ही रहेगा, अगर आपकी Total Income, Total Income exceeds 50 लाग, बट दस नाट exceed 1 करोड, यहाँ पे एनान सरचाज है नहीं, जो भी सरचाज था वो नॉर्मल सरचाज था, दोनों के केस में 10-10%, अगर आपकी इंकम एक करोड से उपर है, ब पर एनान सरचाज आता था, यहाँ क्या किया है जरा दीखेगा, अगर आपकी इंकम excluding these income 2 करोड के उपर है, बट 5 करोड के उपर नहीं है, 111A, 112A के लिए 15% ही लगेगा, अधर इंकम के लिए 25% लगेगा, यही अगर 5 करोड के उपर है, यहाँ पे 15, यहाँ पे 37 लगेगा लेकिन suppose मेरी अधर इंकम बनती है, let's say 1 करोड रुपीज, मेरा आता है 1.5 करोड रुपीज, long term capital gain under section 112A, अब आप देखेंगे तो मेरी total income बनती है 2.5 करोड रुपीज, right, हला कि we are exceeding 2 करोड रुपीज, we are exceeding 2 करोड रुपीज, but other income specifically not exceeding 2 करोड रुपीज, in that case, assessi को एक benefit द दोनों पे सर्चाज रेट किता होगा 15%, last point देखेंगे, if total income including, including 111A and 112A, exceed 2 करोड, but not covered in situation 4 and 5, situation 4 and 5 क्या था, situation 4 and 5 जहां पे आपकी other income ही 2 करोड के उपर है, other income ही 5 करोड के उपर है, let's say इसी case में, हम assume करते हैं, आपकी other income ही 3 करोड है, और long term capital gain 1.5 करोड है, total हो गया 4.5 करोड, अब ऐसे cases में, यह 3 करोड के उपर, यह 3 करोड के उपर 25% लगना है, और इसके उपर लगना है आपको 15%, right, इसके उपर किता लगना है 15%, so अगर मिला के 2 करोड रुपे से उपर जा रहा होगा, यहापे other income 2 करोड के उपर नहीं जा गए हैं, और यह है major amendment, मुझे लगता इसके उपर आपको एक जरूर कोश्चन रहेगा ही रहेगा exam में, अब आते हैं other rates के उपर जिनमें again हुआ है amendment, company का turnover, company का turnover अगर 400 करोड के नीचे है, in the previous year 17-18, हाँ, यह amendment हुआ, यहाँ पे पहले 250 करोड लिखा था, और 16-17 लिखा था इस turnover को 250 करोड से 400 करोड रुपीज कर दिया गया और previous year को 17-18 कर दिया गया, अगर कोई domestic company है और इसका turnover in previous year 17-18 does not exceed 400 करोड रुपीज, tax rate would be 25%, if the company is other company whose turnover might be exceeding this limits, tax rate would be 30%, foreign company continues at a tax rate of 40%, firm and LLP at 30%, local authority 30%, cooperative society increasing rate of 10%, 20% and 30%, याद रखे, foreign company के सर्चार रेट क्या है, मैं आपको याद दिरा देता हूँ, अगर firm, local authority, LLP, इनकी income 1 करोड रुपे के उपर जारी होगी, इनके लिए सर्चार रेट है 12%, अगर companies है, domestic company, 1 करोड से 10 करोड तक के income, सर्चार रेट 7%, above 10 करोड रुपे सर्चार रेट is 12%, foreign company, income up to 1 करोड निल, above 1 करोड 2%, above 10 करोड रुपे 5%, we all know, marginal relief, concept तो है, पूचते नहीं है, बट स्टिल, आपको पता होना चाहिए, where your tax exceed the income earned, where your tax exceed the income earned, because of the surcharge effect, marginal relief is available, since surcharge में increment हुआ है, marginal relief में भी changes होंगे, और आपको यह हर बार trial and error करना पड़ेगा, marginal relief को देखते हुए, दो और section लाए, taxation of companies में, यह section के पीछे की history सुन लीजे, हलागे मुझे कम लगता है, यह amendment है, इसलिए मैंने cover किया, पर मुझे कम लगता है कि यह चीज़ inter level पर पूचेंगे, यह चीज़ अगर पूचनी भी है, तो उनको final level पर पूचना चाहेगा, पर क्योंकि amendment था, मैंने इसको fast track book के अंदर में रखा था, और यह चीज़ मैंने fast track में भी बूली थी, कि मैं इसे जान मुझ के पढ़ा रहा हूँ, हो सकता है कि वो आपको इसके basis पर test कर ले, पर मुझे as a teacher समझ में आता है कि बॉस इसका जो संभावना है, यह final level पर जादा है, क्योंकि इन में जो sections लिके वे हैं, यह provisions लिकी भी हैं, आदे से जदा provisions इंटर level पर आपको है ही नहीं, और इसी के लिए हम इसको बस roughly पढ़ लेंगे कि क्या है, क्या नहीं है, एक बार इसको सब कुछ देख लेंगे और आगे बढ़ेंगे, तो check it out, दो नए section लाए गए, क्या लाए गए, दो नए section लाए गए, 115 BAA, 115 BAB, 115 BAA क्या था, फहले समझे, सर, जब से यह 2019 आया है, तब से एक बहुत बड़ा पॉइंट चल रहा था, एकनॉमी slowdown हो रही है, एकनॉमी slowdown हो रही है, इस एकनॉमी slowdown को बचाने के लिए क्या किया गया था, finance minister द्वारा एक कदम उठाया गया था, और ordinance पास किया गया था, 28 September को एक ordinance पास किया गया था, जिसके तहत company के tax rate reduce किये गए, company के tax rate क्या किये गए, reduce किये गए, domestic company को कहा गया, हम आपके tax rate जो अभी 30 या 25 परसेंट चल रहे हैं, हम आपके tax rate को उठा करके लिए के आ जाते हैं, 22 परसेंट के उपर, 22 परसेंट के उपर और एक सर्थ है इस rate को reduce करने की, आप जो specified deduction और exemption है, उसे भूल जाएंगे, mat credit आपको हम नहीं देंगे, brought forward losses के benefit हम आपको नहीं देंगे, आप सारे बंदन तोड़के आजाओ, 22 परसेंट से गवन हो जाओ, एक बार आप इस section में आगा, इस section से बाहर नहीं निकल पाएंगे, यह condition लगा दी, फिर हम आपको अब 22 परसेंट का rate लगाएंगे, plus mandatory surcharge of 10%, surcharge mandatory 10%, किसी भी प्रकार की income हो, कुछ भी हो, mandatory surcharge of 10% लगाया जाएगा, plus 6, यहने effective tax rate क्या हो जाएगा, 22% plus 10% surcharge, plus 4% 6, it comes around 25, 25 point something percentage, इतना आपको tax pay कर देना है, game over, जहाँ पहले 25, plus applicable surcharge, plus 6, यह जादा जाता था, उसको कर दिया reduce, लेकिन आप यहाँ पर आगए, आप कहीं बहार जाएंगे, नहीं, company listed हो, unlisted हो, public, private, OPC हो, कोई फरक नहीं, आप बिंदा से section को ले सकते थे, कोई problem नहीं है, अगर कोई भी domestic company, अगर कोई भी domestic company क्या कर रही है, इन sections को ले रही है, कोई भी business में engaged हो, कोई भी asset, नया हो या पुराना हो, आप इस section को ले लो, और game over कर दो, check करिएगा, maybe a newly incorporated company, or an existing company, no restriction with respect to its formation, no restriction with respect to its formation, मतलब, अगर कोई firm company में भी convert होई होगी, तो भी इस का ले लेंगी benefit, ज़रूरी नहीं है, वो incorporated company जैसे हो, engaged in any business, use any asset, old or new, can use any building, इनका rate होगा 22% plus 10% irrespective of the quantum of income plus 4% which comes to 25.17% effectively, क्या ध्यान में रखना होगा, condition यहाँ पढ़ लीज़े, दूसरे के लिए भी common है, it should be a domestic company, so it may be public, private, listed, unlisted, इसका annual turnover कुछ भी हो, resident हो इसके shareholder, या non-resident हो इसके shareholder, and it may be controlled by domestic company और foreign company, doesn't matter, total income shall be computed without claiming following deduction, आपको समझ में आज आजाएगा, कि आज के marathon में, मैंने सबसे आखरी में यह क्यो लिया, क्योंकि यह सारे section list आप मेरे साथ पढ़के आचुके, एकसेप्ट जो final में है, चेक कीजे, SEZ का deduction यह नहीं लेंगे, आप समझा, मैंने आपको सबसे आखरी में basic क्यों लिया, क्योंकि by this time अगर आप marathon मेरा continuously देख रहोंगे, तो इस सारे section आपके mind में repeat होंगे, क्योंकि अब, deduction under 10 WAE claim नहीं करेंगे, SEZ वाला additional depreciation यह claim नहीं करेंगे, depreciation कर सकते हैं, additional depreciation claim नहीं करेंगे, deduction under 32 AD, investment allowance backward area में जा करके जू लेते हैं, 33 AB, tea coffee rubber development, site development, expenditure जापर amount deposit करनी होती है, 35, 35 2 AB, scientific research, scientific research for manufacturing company, 35 AD, specified business, 35 triple C, CCD, agriculture extension project, skill development project, and deduction under any chapter 6A, but ATJJA चलेगा, right, इन सारे deductions को छोड़ करके आना है, काफी companies खुश थी, few companies like Nestle, Sun Pharma, यह companies बहुत है थी, क्योंकि उन में से बहुत सारी companies, इन section का deduction claim भी नहीं करती थी, yes or no, इसके साथ साथ अगर आप देखेंगे, Bata, Bata high था, क्योंकि वो इन sections का benefit claim नहीं करता था, इसके अलावा अगर हम बात करेंगे, about एक company है, जो इस section का benefit claim नहीं करती, तो उनके लिए क्या हो गया, यह section बहुत boom हो गया, और अगर आप देखेंगे, इस section को लाने के बाद, stock market एक नए height को touch करके आया था, तो आपको हम इस lower rate का benefit देदेंगे, यह deduction आपने claim नहीं करना है, total income is calculated without adjusting brought forward losses, भूल जा मेरे भाई, तिरको कोई brought forward losses कभी हुआ करते थे, total income shall be computed after depreciation, क्योंकि हमने section 32 में पढ़के आया है, depreciation is mandatory, right, company has in a prescribed manner, return भरने से पहले आपको इस prescribed manner के अंदर में आना है, once company has taken the option, it cannot withdraw, आये हो तो इधर ही आजाना, वापस नहीं जाना कि मैं को याद आ रही, यह वो, आहां, आये तो 100% इधर आ जेने का, फिर पूतना नहीं याद आ रही, क्या है, आये तो इधर ही आजाना नहीं गड़ाए, मैट प्रोविजन सार नौट अप्लिकेबल, सर अगर यह company, अगर यह company section को आप्ट कर देते, तो उसको मैट प्येबल नहीं है, मैट से उनको क्या दे दिया गया, benefit दिया गया, सारे benefits के साथ लाया गया, लेकिन आपको याद रखना होगा, आये तो वापस नहीं जा सकते, सरचार्ज mandatory 10% plus S, इसके साथ साथ एप्लिकेबल होगा, मैट प्रोविजन विल नौट अप्लाए, आज इस जो हम लोगों ने कर दिया, दूसरा एक और लाया, ऐसी manufacturing company जो October 2019 के बाद, और 2023 से पहले बनती है, new manufacturing company, objective clear था, promotion of making India, अगर कोई new company बनती है, domestic company एक October 2019 के बाद, 2023 से पहले, तो इनका tax rate 15% होगा, मतलब आपको नहीं लगता, domestic company के लिए चार rate होगए, 25%, 30%, 22% and 15%, अगर ये company एक October के बाद आई है तो, again condition वही, ये कोई reduction claim नहीं करेगी, brought forward loss तो होई नहीं सकता, इनके उपर mat applicable नहीं है, depreciation चलेगा, additional depreciation नहीं चलेगा, and आप क्या करेंगे, tax rate होगा 15 plus 10 plus 4, एक ही condition है, कि आपको boss, other than manufacturing business में नहीं आना है, old plant and machinery का restrictive use है, और पुरानी building के अंदर में, ये business start नहीं होगा, it should be a new unit, so setup and registered after 1st October 2019, and commences operation before 2023, not formed by splitting up or reconstruction, not engaged in any other business, other than manufacturing, old plant and machinery use नहीं करना है, however, imported plant and machinery हो, या जिसका value 20% of the total plant and machinery के उपर नहीं जा रहा होगा, तो हम इसे क्या कर लेंगे, new ही treat कर लेंगे, हम क्या कर लेंगे, new ही treat कर लेंगे, don't use any building previously used as hotel or convention center, जो पहले hotel या convention center बोल करके use किया होगा, ये building नहीं चलेगी, पहले ही साल में ही आपको ये section opt करना होगा, बाद में नहीं चलेगा, जिस साल incorporate हुई हो, तो उस साल में ही आपको ये option opt करना होगा, बात तो वही है, एक बार आगए, वापस जहाँ सकोगे, नहीं, condition satisfy होती है, तो tax rate will be 15%, plus 10%, plus 4%, effective tax rate come to 17.16%, बाकि सारी condition जो निच्चे के दिये, as it is same, अब हुआ क्या जरह समझेगा, ये circular काम का है, सारी companies ने अब बहुत ज़्यादा आवाज उठाए, क्योंकि हो क्या रहा था, companies को इसके अंदर में आना था, लेकिन company बोल रही थी, वाह, आज आप ये section लेकर के आए, इतने सालों से हम हमारा mat credit follow कर रहे हैं, ये deduction ले रहे हैं, हमको इस section के अंदर तो आने नहीं दे रहे हैं, क्योंकि आपने कहा है, ये section का benefit नहीं लेना है, तो आना है, ये तो हमार साथ गलत हो गया, 2 October को, निर्मला सीतरमंजी को एक circular लाना पड़ा, और circular लाकर के कहना पड़ा, कि एक minute, हमने आप से ये कब कहा, कि section close-ended है, ये section open-ended है, आपको अगर ऐसा दुख हो रहा है, कि मेरा ये deduction चल दाएगा, ये deduction चल दाएगा, कोई बात नहीं, पहले ये deduction ले लिजे, पूरा खतम कर दीजे, brought forward losses, deductions, आप कुछ खतम कर दीजे, और उसके बाद आईए, उसके बाद आईए, imagine company like reliance, it might be having, it might be having, huge of EMT credit, it might be having brought forward losses, कई brought forward losses होंगे, जो नए venture चालूए होंगे उनके, अब ये क्या कर रहा होंगे, ये obviously बात है, ये लोग सवाल उटाएंगे, कि उनको ये rates के अंदर में आना है, बट अब को क्या करे, उनके पास वो भी है, और ये rates के अंदर में आना है, निर्मला सी तरह मंजी ने बोला, बेटा कोई बात नहीं, तुमको अगर ऐसा बहुत ज़्यादा, heavy हार्ट के साथ तुम आ रहे हो, रुख जाओ, तुम पहले वो deduction claim कर लो, और जब सब हो जाए, तुमको ऐसा लगए कि हाँ, तुम अब इस section के लिए eligible हो, बाद में इस section में आ जाओ, section open ended है, close ended तो है नहीं, section 115 BAA, ये तो open ended है, बिंदास आ जाओ, और वैसे भी BAB नई companies के लिए, जो existing company चिला रही है, हमें brought forward loss लेना है, ये लेना है, वो लेना है, section हमने रखा है open ended, जब तुमको लगता है तब हो, बिंदास, there is no, 2023 तक का जो date है, ये BAB के लिए है, BAA के लिए है ही नहीं, तुमको जब लगता है तब हो, कोई problem नहीं, scheme is open ended, and this is specified in the CIRCU लग. There is no time limit, within which option under 115 BAA can be exercised, it may be noted that, domestic company having a turnover or brought forward loss, on account of additional depreciation, may if so desire, exercise the option, after the set of losses so accumulated, तुम सबसे पहले पूरा का पूरा complete करो, और उसके बाद आराम से आजाना, कोई problem नहीं है, yes or no, and that's it, game over, sir, ये भी topic हो गया, खतम, exam point of view से अगर मैं बात करूँ, तो सर्चाज वाला point बहुत important है, जितने maximum problem आप solve कर सकते हो, कर लेना, मैंने fast track के अंदर में, और regular में बहुत problem solve करवाएं है, प्लीज उनको, अगर आपके पास अब भी time में fast track ले सकते हो, तो fast track buy कर लेना, और फटा-फट इनके problem solve कर लेना, right, fast track book आपने देखी लिया, आपको समझ में आ जाओगा, कि अब तक आपको fast track लेना है या नहीं लेना है, क्यूंकि fast track book में भी, हम लोगों ने बहुत कुछ कवर किया है, जो inter level पे था, CS, CMA वालों के लिए, मैं additional जो assessment procedure वाले topic है, वो already मैंने record करे हैं, already मैंने क्या कर लिया है, record कर लिया है, और वो YouTube पे डालावा है, उसकी link भी मैं आपको दे दूँँगा, आप उसको एक बार फटाफट देख लेना, right, Sir, अब मैं अगर बात करूँ, कि Sir, marathon की, marathon की अगर मैं बात कर लूँ Sir, तो मुझे पूरी उमीद है, कि आप लोगों ने इसे देखा होगा, जरूर मुझे तक के message पहुचाईएगा, आपको ये marathon कैसा लगा, right, मैं आपको इसके नीचे मेरी Instagram ID दे रहा हूँ, आप Instagram पे मेरे साथ connect हो जाएगे, क्योंकि exam से पहले मैं कुछ test papers भी डालने वाला हूँ, एक्जाम से पहले मैं कुछ important section की list भी डालने वाला हूँ, तो आपको मेरे साथ दो काम करना है, एक चीज आपको मेरे साथ connect हो जाना है YouTube के उपर, क्योंकि exam से पहले ऐसे बहुत सारे अलग revisions या बहुत सारे important concept या live sessions भी लूँगा, जो मैं आपको बताऊँगा, एक बार मैं डालता हूँ कि क्या important है क्या important नहीं है और यह मैं टेलिग्राम और इंस्टाग्राम दोनों पे share करता हूँ, आप से request हैं, आप एक बार मेरे साथ वहाँ पे connect हो जाएंगे तो आपको यह बहुत easily मिल जाएंगे, मैं आपको मेरा mobile number provide कर रहा हूँ, मुझे जरूर बताईएगा आपको मेरी मेहनत कैसी लगी, इतना तो मैं आपसे as a brother expect करता हूँ, कि आप इस number पे, this is my number, इस number पे आप मुझे जरूर बताईएगा कि आपको कैसा लगा, आपका feedback जरूर दीजेगा, यह जो मैंने 16, 17, 18 घंटे की मेहनत करी है, यह मेहनत आपको कैसी लगी मुझे तक के जरूर पहुचाईएगा, शायद आज़े teacher मैं इसी केसे खुश हो जाऊँ, अगर यह marathon से अगर किसी एक बच्चे का भी कोई भी topic अच्छे से हो गया, या उसको मज़ा आया देख करके, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि मैंने जो मैनत करी है, यह पूरी की पूरी काबिल हो, as a person हो सकता है बोलते वक्त कुछ गलती हो जाए, हाथ जोड़के माफी मंगता हूँ, अगर कोई clerical mistake हो गई होगी बोलते वक्त, पर मुझे उम्मीद है आप इस बात को समझ सकते हैं, कि जब हम 13-14 घंटे continuously पढ़ा रहे हैं, या as a human कोई गलती हो सकती है, मैं कभी भी ऐसा नहीं कहता, कि मैं 100% बहुत बड़ा expert हूँ, बिल्कुल नहीं, मैं जानता हूँ, human or human are prone to error, तो ये हो सकता है, बहुत मेनावज दाले हैं, बहुत मेहनत करी हैं, इसे आपको हर जगह तक ये पहुचाना है, मैं strategic management भी पढ़ाता हूँ, group 2 के अंदर में, और आपको अगर मज़ा है, तो strategic management भी ज़रूर देखिएगा, strategic management आप buy कर सकते हैं, हमारी website है, vsmartacademy.com, vsmartacademy.com के उपर आप जाकर के buy कर सकते हैं, कुछ और बता दू, GST का marathon ये revision lecture के बारे में, आपको विशाल बटटर सर update दे देंगे, और आप connected रहीएगा, vsmart के channel के साथ, वहाँ पर आपको इसके update मिल जाएंगे, amendment lecture मैंने already डाल दिया है, अगर किसी बच्चे को ऐसा लगता है, कि amendment lecture देख रहा है, तो आप मेरे youtube channel के उपर, इसके already amendment lecture देख सकते हो, PGP का complete detail revision में मैंने डाला है, आप वो भी देख सकते हो, और साथ-साथ में, AMT अगर detail में पढ़ने की इच्छा है, तो मैंने वो भी डाला है, वो देख सकते हो, इनके notes मैंने टेलीग्राम पर डाला है, AMT के तो आप वहाँ से ले सकते हो, साथ-साथ में, बच्चे अगर ये marathon देख चुके हैं, तो इसके आगे आगे आपको क्या करना है, marathon अगर आपने देख लिया है, तो substantially provisions आपने पढ़ ली होगी, request करूँगा MCQ के उपर ध्यान देना, क्योंकि ये focus के marks होते हैं, अगर आप अच्छे से solve कर लें, तो concept based MCQ, के problem जित्ते आदा solve कर सकते हैं, उत्ते करो, कहां से solve कर जा सकते हैं, मेरे regular book में problem है, मेरे questionnaire के अंदर में problem है, module उठा लो, उसमें total income के problem है, क्योंकि total income के problem ऐसी चीज़े, जो confirm आते ही आते हैं, ये CS और CMA वालों के लिए भी है, तो बिल्कुल आप tension मत लीजेगा, उसका भी content हम लोगों ने सारी चीज़े cover करी है, additional topics जो है, मैंने आपको पहले बोल दिया, मैं इसके अंदर में डाल दूँगा, नवंबर वाले इसे बहुत अच्छे से देख लें, कोई problem नहीं है, इसमें सारे amendments जो settled है, वो cover हो चुके हैं, कुछ और होगा तो मैं अलग से डाल दूँगा, उसके लिए आपको मेंट साथ YouTube के उपर connect रहना होगा, मैं जानता हूँ, ये थोड़ा लंबा हो गया marathon, पर मैं नहीं चाहता था, मेरा कोई भी बच्चा, कोई भी point miss कर दे, तो almost मैंने exemption जैसे चोटे topics को भी अपना part बनानी की कोशिश करी, ताकि बच्चे को सारी चीज़े cover हो जाए, exam point of view, बस एक चीज कहूँगा आप से, दीखे, मैं, आप में से बहुत लोग मेरे बारे में जानती भी होंगे, और जो नहीं जानते होंगे, अपने दोस्तों से पूठ ही जिएगा, जिनके भी आपको ये lecture रेफर किया होगा, मैं बहुत ही average background से आईवा एक बच्चा हूँ, और कभी भी मतलब rank वैंक्टों मैंने सूचा भी नहीं है, ना मैं उस category में था, I was always a backbencher, और कुछ families issues के कारण, घर से भागना पड़ा, और बाद में किसी तरीके से अपनी पढ़ाई complete करी, सारी चीजे lecture के अंदर बताई जा सकती है, इसके अंदर बताना सही भी नहीं है, तो एक चीज मुझे जो समझ में आती है, वो आपके साथ शेर करूँगा, इफेक्ट हुआ होगा, इस हाई टाइम कि तुम जल्दी से जल्दी CA बनो, अपने ड्रीम सचीव करो और अपने घर के लिए एक financial planner बनो, अपने घर के लिए financial help create करो, आप मैं से बहुत लोग हैं जिनकी age आगे बढ़ रही है, जिनने तीन से चार attempt दे लिए हैं, उन सभी दोस्तों को मेरा एक चीज कहना है, आप यार सच में मेहनत कर रहे होंगे न, इसके पहले अगर आपको attempt लगा होगा आपको clear cut पता होगा, इसमें गलती कहां होई आपसे, अपने आप से मत छुपिये, आपको पता है आप कहां गलती कर रहा है, जितना possible और टाइम पास कम कीज़े, maximum practice, अपने आप से कुछ चीज़े जरूर पूचे, कुछ सवाल अपने आप से जरूर पूचे, पहला सवाल, if not me then who, not now then when, मतलब अपने रूम में यह सब लिख के रख दे, मैंने डाल के रखा है, मैं उसे realization कहता हूँ, motivation भी नी, वो एक बार जरूर देख लिजेगा, sir, बहुत उमीद है, इतनी मेहनत करे हो तुमने, तुमने अपना बड़े गवाया, तुमने अल्मूस्ट अपना हर मजे sacrifice करती है, जो शायद तुम करा करते थे, CA कूर्स में आने से पहले, इनफाक्ट इंटर में आने से पहले, बहुत महनत करी है साथ तुमने, थोड़े से के लिए इस महनत को मज गवाओ, और मैं तो उस हर बच्चे से एक ही बात कहना चाता हूँ, मेरे भाई अगर COVID-19 में जब तुझे एक्जाम इतनी पोस्पन, हर बार तुम दुआ करते आए हो जब जब भी एक्जाम दिया, काश ये एक मेना और मिल जाए, पंदरा दिन और मिल जाए, यहां तो naturally तुमको time मिल रहा है यार, इस बार तो तुमको rank के लिए prepare करना चाहिए, अगर तुम्हारा एक बार पढ़के हो गया है, दो बार पढ़के हो गया है, आप मेंसे कई लोग ऐसे होंगे, जो over confidence में बैटे होंगे, कि हाँ यार मेरा ये तो पढ़के हो गया, आप writing practice करिए, आपका ये घमन चूर-चूर हो जाएगा, मैं मेरे regular और fast track में बहुत ज़्यादा लिखवाता हूँ, बहुत ज़्यादा लिखवाता हूँ, आप शायद ही believe करेंगे, कई बार ऐसा भी होता है कि income tax की book ज़्यादा भरी भी होती है, accounts और costing से, मैं बहुत ज़्यादा believe करता हूँ, कि मेहनत, फटे से मेहनत कर, कोई problem नहीं है, और उसी basis पर आप देख सकते हैं, आप internet पर जितने शायद marathon सर्च करेंगे, ये शायद उससे सबसे बड़ा होगा, मैंने देखा नहीं है, बट मुझे ऐसा लगता है, कि उन सबसे सबसे बड़ा marathon होगा, सर, objective बड़ा clear है, कम पढ़ना और अच्छा पढ़ना और कम टाइम पर पढ़ना एक साथ possible नहीं है, तो आपको मेहनत करनी होगा, and there is no shortcut to success, आपको फटे हाल मेहनत करनी होगी, फटे हाल, अपने आप से पूछ, क्यों नहीं, क्यों नहीं, ऐसे कैसे नहीं होगा, जैसे कि मैं आपको बता रहा था थो थोड़े दिर पहले, ऐसे कैसे नहीं होगा अपने इस पर लिख करके रखनेगा, ऐसे कैसे नहीं होगा मेरे से, बिल्कुल होगा, मैं आपको बताता हूँ सर, I don't know about you पर मेरे 10th के percentage देखेंगे आप तो sir, it was 48% प्लस grace marks जो college देता है उसको मिला करके somehow जो school से result आता था उसके अंदर में 55 मिलता है 48% प्लस grace marks जो दिये जाते है जो activities होती है उसके लिए मेरे जैसा बनना अगर CA कर सकता है मेरे जैसा बनना अगर कर सकता है तो I think तुम लोग तो definitely कर सकता है तुम लोग सब मेरे से जाधा उशार होंगे आपको motivate करने के लिए मैंने इंस्टाग्राम के उपर एक fail का result डाला मेरा उन सभी मेरे जैसे average बच्चे को जो rankas है मैं आपकी बहुत इज़त करता हूं पट जो बच्चे हैं क्योंकि 10% result आता है अगर हम पकड़ लेते तो 90% fail होते हैं उन 90% बच्चों को मैं एक ही चीज़ से motivate करना चाहता हूं कि आज आप मुझे देख रहे हैं I have completed my CA earn from the God grace 13% बच्चों का बहुत प्यार मिला our team cannot बहुत ज़्यादा साथ मिला, right, final level पे बच्चे बहुत ज़्यादा अच्छे से जानते हैं, inter level पे बच्चे जानते हैं, तो बहुत ज़्यादा प्यार मिला, मैं सभी को कहना चाहता हूँ कि fail होना, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, fail हो गए हो ठीक है, it's okay, जो हो गया, हो past is past, never in future, कई बार ऐसा होगा, जो बाप पढ़ाई करते रहोगे, तो आपको ऐसा लगेगा, कि यार मैंने पढ़ा था, लेकिन अब मैं सब बूल गया हूँ, मैं सब बूल गया हूँ, मैं सब बूल गया हूँ, अगर ऐसा हो रहा है, chill, it's very normal, सब के साथ ऐसा होता है, सब के तो ओके मुँ बंद हो जाएंगे, जिसना तुझे नीचा दिखाया होगा, and एक सेकेंड के लिए, मैरे बाई, जब तो CA final में होगा, और तेरे parents कहेंगे न, ये बस एक last exam बाकी है, ये तो CA ही है, अलग level की जिन्दगी होती है, आर्टिकल सिर्फ अलग level का experience होता है, फटे स मेनत करो, और अगर इतना extended time मिलने के बावजूद भी अगर तुमने नहीं पढ़ाई किया, तुम fail हो गया तो 100% blame सिर्फ और सिर्फ अपने आपको देना, और किसी को मत देना, क्योंकि इतना time मिलने के बाद भी अगर तुम नहीं कर पाए न, तो भाई साब, सोच लो आप, कि क्या सच में वर्थ है क्या, हर बच्चे को मेरे तरफ से बहुत सारा प्यार, बहुत सारा आशिर्वाद, best of luck for the purpose of examination, विजय सहर्डा from Vsmart Academy, Vsmart Academy आपके साथ हमेशा है, मुझे पूरी उम्मीद है, आपको पसंद आया होगा, और हाँ, तो मैं आपके feedback का इंतजार कर रहा हूं मेरे इस नमबर के उपर, thank you for so much for patiently listening to me and bearing with me, रही बाद GST and other details आपको Vsmart की YouTube चैनल पे मिल जाएगा, right, आपका साथ, inter, final और आगे तक के भी मैं expect करता हूं, thank you so much, take care, bye-bye.